स्री गड़ेशाय नमहा, स्री हरही, स्री भक्त रत्न पहलाद, आईए स्री भक्त पहलाद जी की कथा सुरू करें। निवेदन, भक्त जगत में पहलाद सर्व सिरोमणी माने जाते हैं। भागवत रत्न पहलाद के आदर्स जीवन से भारत के नरनारी बिसेश लाग उठाएंगे। संसार के बिसेशकर भारत वर्ष के गौरव सरूप, धार्मिक जगत के सवसे बड़े आदर्स और आस्तिक आकास के सोडस कलापून चंद्रमा के समान, हमारे चरित्र नायक भागवत रत्न पहलाद को कौन नहीं जानता। जिनके चरित्र को पढ़कर संसारिक वंधन से मुक्ति पाना एक सरलकाम प्रतीत होने लगता है, कराल काल की महिमा एक तुछ सी पस्तु प्रतीत होने लगती है। और द्रनता एवं निश्यात्मिका बुद्धी का प्रकास इसपष्ट दिखाई देने लगता है, आज हमको उन्हीं परम भागवत देत्यर्शी फेहलाद के आविरभाव के समय को अंदकार मय एतिहासिक जगत के बीच में धूड निकालना है। जिनकी भगवत भक्ती की महिमा गाउं गाउं और घर घर में गाई जाती है, जिनकी कथा को आस्तिक और नास्तिक दोनों ही प्रेम से पड़ते और उनके पथानुगामी बनने की चेश्टा करते हैं। एवं जिनके ब्रतांत संस्क्रत साहित में विशेश कर पौरानिक साहित की प्रत्यक पुस्तक में अनेक बार आते हैं। उनहीं परम भागवत द्यत्यर्शी स्री पहलाद के आविर्भाव का समय आज एतिहासिक जगत के अंदकार में बिलीन सा हो रहा है। यह कैसे आश्यर की बात है पश्मी सब्विता से प्रभानवानवित एतिहासिक युग में अनुमान के बिमान में बैठ दोड लगाने वालों के विचारों से और उन विचारों से जिनके अनुसार इतिहासों और पुरानों की कौन कहे। अनादी अक्रत एवं अपव रिशेय बेदों तक की रचना का समय इश्वी सन के आगे पीछे की सताब्दियों में निश्चय किया जाता है। हमारे चरित्र नायक के आविर्भाव की समय का ठीक ठीक निश्चय करना सहज काम न होने पर भी असंभव नहीं है। अतहा हम प्रयत्न करेंगे कि भगवत भक्तों के हिर्दय को आलहा दित करने वाले अपने चरित्र नायक परम भागवत द्यत्यर्शी पहलाद के आविर्भाव का ठीक ठीक समय प्रमाड़िक रूप से जहां तक सम्भव हो दूड निकालें। इसमें संदेह नहीं है कि जिसका ब्रतांत जिस पुस्तक में मिलेगा उसी पुस्तक के आधार पर निश्य किया हुआ उसका समय भी सबसे अधिक माननिय और सत्य के समीप होगा। हमारे चरित्र नायक परम भागवत देत्यर्शी पहलाद का ब्रतांत जो अव तक मिलता है वह पुराणों और महा भारत में ही मिलता है। ऐसी दसा में हम को उनके आविर भाव का समय भी उनी पराणों और महा भारत के आधार पर ठीक ठीक मिल सकता है। हम अनन्यान साधनों की और समय का अबवे न करके तथा भारत वर्ष के प्राचीन इतिहास की अनन्यान सामिक्रियों को काल कोठरी में न जाकर महा भारत और पौरानिक साहित के आधार पर ही अपने चरित्र नायक के आविर भाव का समय निश्य करने की चेश्टा करते हैं। यह प्रिशिद्ध बात है कि भगवान निस्री निर्सिंग जी महराज का अवतार सत्युग में हुआ था यह भी सत्य है कि हिरन कस्पू के बद करने और हमारे चरित्र नायक देत्यर्सी पहलाद के वचन को सत्य करने एवं देवताओं की रक्षा करने के लिए ही भगवान निर्सिंग ने अवतार धारण किया था ऐसी दसा में हमारे चरित्र नायक के आविरभाव का समय भी सत्युग का समय ही मानना होगा अब विचारनी बात यह है कि सतियुग था कौन सा क्योंकि भारत वासियों के केवल विश्वास और पौरानिक प्रमाणों के आधार पर ही नहीं प्रत्य तहा समस्त संस्कृत साहित अनसार जो काल मान बतलाया गया है उसका बड़ा विस्तार है सरष्टी का क्रम अनादी है और प्रत्यक ब्रह्मांड की सरष्टीयों का क्रम भी अनादी है ब्रह्मांड भी अनन्त हैं और उनमें सरष्टीयों के करने वाले ब्रह्मा भी असंक हैं इस ब्रह्मान्ड के रचेता परमपिता ब्रह्मा जी अपने एक सो बरसों तक रहते हैं और उनके एक दिन को कल्प कहते हैं एक कल्प में एक सहस्र महायुग होते हैं जिनको चौदह मनमंतरों में बांटा जाता है एक एक मनु का मान एकहत्तर एकहत्तर युग का होता है और वहा युग चार युगों का महा युग कहलाता है प्रत्येक मनु की संध्या भी होती है जो एक सत्युग के मान के बरावर होती है इसी प्रकार कल्प के आदी में भी संध्या होती है और उसका मान भी सत्युग के समान ही होता है एक महायुग में जो चार युग होते हैं उनके क्रमशा नाम हैं सत्युग, तिरेता युग, द्वापर युग और कल्युग कल्युग का मान हमारे चार लाख और बतीस सहस्र वर्सों का होता है, कल्युग का दुना दुआ पर तिगुना त्रेता और चौगुना सत्युग होता है वर्तमान परमपिता ब्रह्मा के आयू का पूरवार्द अर्थात उनके पचास वर्ष व्यतीत हो चुके हैं और उत्तरार्द के वर्ष का इस समय पहला दिन है पहले दिन के चौदह मनुओं में इस समय छह मनु भी व्यतीत हो चुके हैं और साथ में व्यवस्त मनु के 27 चत्रयोग भी गत हो चुके हैं 28 में चत्रयोग के सत्योग, तेतायोग और द्वापरयोग भी ब्यतीत हो चुके हैं तथा बर्तमान कल्योग के भी 5031 वर्स सम्मत 1987 बिक्रमिय में ब्यतीत हो चुके हैं ऐसी दसा में हमारे चरित्र नायक के आविर्भाव का सत्योग कौन सा सत्योग था यही विचारनी विशय हैं हमारे चरित्र नायक भक्त पहलाद के पुत्र का नाम बिरोचन था और बिरोचन के पुत्र का नाम बली राजा बली के पुत्र का नाम बाण था जो हमारे चरित्र नायक का प्रपोत्र था स्री रामाड की कथा से यह पता चलता है कि बाण और रावड दोनों प्राक्रमी योद्धा थे और शमकालिन थे वर्तमान बैवस्वत मनु के चौविश में त्रेता में भगवान स्री रामचंद्र जी का अवतार हुआ था अतयेव स्री मद्वालमी क कि रामाड के अनुसार यह सिद्ध होता है कि हमारे चरित्र नायक का आविरभाव बर्तमान मनु के चौविश में सत्युग से पीछे नहीं हुआ स्री मद्वागवत सब्तम इसकंद के दसमे अध्याई के ग्यारे में स्लोक से पता चलता है कि भगवान निर्सिंग ने दैत्यर्सी पहलाद को जो बर दिया था उसके अनुसार उन्होंने तत्कालिन मनु के समय पर्यंत राजभुग किया था और महा भारत से यह व्यदित ह होता है कि दोवेज धारी इंद्र के इस द्वारा सील दान के पश्चात हमारे चरित्र नायक के राजभुग का अन्त भी हो चुका है अतायव यह सिद्ध होता है कि दैत्यर्सी पहलाद के आविर्भाव का समय कम से कम बरतमान वैवस्वत मनु के प्रथम किसी दूसरे मनव मतर में जिनका चाच्छुस नाम था सिद्ध होता है देवासुर संगराम समुद्र मन्थन के पश्चात हुआ था और उस समय हमारे चरित्र नायक के पोत्र राजा बली का सासन काल था इस प्रकार दैत्यर्सी पहलाद के आविर्भाव का समय चाच्छुस मनु के समय में नि इती सस्टेत्र चत्वारो निर्सिंग हाद्या प्रकीर्ति था अर्थात इस चठे चाच्छुस मनुमंतर में निर्सिंग कूर्म धन्मंतरी और मोहिनी ये चार अवतार हुए इस बचन के अनसार या निश्य हो जाता है कि आज से बहु संख्यक युगों के पूर्व चाच पहलाद का पवित्र आविर्भाव और भक्त वत्सल भगवान का निर्सिंग अवतार हुआ था आध्यक युके पश्यात्य बिद्वान तथा उनके ही प्रभाव से प्रभान वानुवित हमारे इतिहास प्रेमी भारती बिद्वान भी संबब हैं हमारे निकाले हुए भक्त स्रोमडी पहलाद के आविर भाव समय को संदेह की द्रश्टी से देखें और इस पर विश्वास ना करें किन्तो आस्तिक भारतवासियों के लिए सामने कोई ऐसा कारण नहीं है कि वे उस काल पर जो उनी गरंतों के आधार पर अवलंवित है जिनके आधार पर चरित्र नायक का पुनीत चरित्र संदेह करें हम आसा करते हैं कि अर्ध जरती यन्यान्य को छोड़ लोग एक द्रश्टी से विचार करेंगे और पौरानिक साहित की कथाओं के समय का निर्णे जब तक उसके विरुद्ध कोई पुष्ट प्रमाण ना मिले पौरानिक प्रमाणों के आधार पर ही मानेंगे जिस समय सन और सम्मत की सताबदियों में गिने जाने वाली घटनाओं के स्थानों का निर्णे करना कष्ट साध्य हो रहा हो उस समय केवल युग युगांतरों की ही नहीं दूसरी मनवंतर की घटनाओं के स्थानों का ठीक ठीक पदा लगाना कितना कठिन कार्य है इसके वतलाने की आविशक्ता नहीं जिस देश में सहस्रों बरसों से लगातार धार्मिक एवं राजनीतिक विपलव होते चले आ रहे हों और धर्म के मिटाने वाले नर पिसाचों के पासविक अत्याचारों से देश के असंख मंदिरों नगरों और तीर्थों के अस्तित मिटाने के पाप मयकार बरावर जारी रहे हों उस देश के किसी पवित्र तीर्थ स्थान का और किसी भगवत अवतार की लिला भूमी का एवं उस लिला भूमी का जिसकी लिला असंख्यात बरसों के प्रतम हुई हों यथार्थ पता लगाना साधारन कारे नहीं है इसी कारण से जिन परम भागवत देत्रसी पहलाद को हम पहलाद नारद पारासर पुंडरीक आदिस लोकों के द्वारा नित्प्रातह काल इस्मरण और प्रणाम किया करते हैं उनकी लिला भूमी को उनके आविर भाव के इस्थान को ना तो हम यथार्थ रूप से जानते हैं और ना हम जो कुछ जानते हैं उस पर पूरा पूरा विश्वास ही करते हैं महर्शी कश्यप कहां रहते थे उनकी धरम पतनी दिती का निवास इस्थान कहां था और हिरन्याक्ष एवं हिरन्य कश्यपू आदि दैत्यों का जन्म कहां हुआ था उनका राज्य इस धरामंडल में कहां था इसका यथार्थ पता लगाना मनुष सक्ति के बाहर की बात है मोलपूर का संबंद आदि दैत्यों हिरन्याक्ष एवं हिरन्यकश्यपू के नाम से संबंद रखता है और संभवत ह हिरन्य पूर उन्हीं की राजदानी के नगर का नाम भी था महर्शी कश्यप सूर्यों पासक थे यह प्रशिद्ध बात है और सारे शंसार के मूलपूरु महर्शी कश्यप हैं इसमें भी कोई अत्योक्ती नहीं इस आधार पर एक विचारशील इतिहा सग्य विद्वान ने लिखा है कि महर्शी कश्यप का मुख्य स्थान था पंजाब में इनकी नगर का नाम था मूल स्थान क्योंकि मूल पुरुस का जो इस्थान हो उसको मूल स्थान कहना उचिती ही है इस समय इस नगर को जो लोग कुछ अप प्रभंस के रुप में मुलतान कहते हैं इसमें कोई संदेह नहीं कि मुलतान नगर पंजाब का एक प्रशिद और प्राचिन तम नगर है और इसके पुराने के लिए के भीतर एक छिन भिन इस्थान है जिसको आज भी पहलादपुरी के नाम से लोग पुकारते हैं इतना ही नहीं इसी खंडहर में एक अति प्राचिन विसाल नर्सिंग मंदिर का भगना वविशिष्ट चिन आज भी बिद्धिमान है आदुनिक इतिहास के देखने से पता चलता है कि जिस समय सिखों के विरुद्ध मुलतान नगर और उसके किले पर सन अठारे सो अड़ालीस उननचास इसवी में आकर्मन किया गया था उसी समय यह पवित्र तम और प्राचीन तम पहलादपुरी एवं नर्सिंग मंदिर बारूद से उड़ा दिये गए थे जिस प्राचिन्तम भगवत अवतार की लिला भूमी को और उसके समारक सरूप पवित्र पहलादपुरी एवं निर्शिंग मंदिर को महमूद गजनभी और औरंग जेव जैसे मंदिरों और मूर्तियों के सत्रू ने भी नहीं तोड़ा था उसको धार्मिक निर्पेक्षिता के उपासक सासकों की फोजने बारूद से उड़ा दिया यह भी उस भूमी की एक विशेष्ता है इस समय उक्त पहलादपुरी एवं निर्शिंग मंदिर के भगना वसिष्ट चिन अंग्रेजी सरकार के अधीन मुलतान नगर के किले के भीतर बिद्धिमान हैं प्राचीन इतिहा से पता चलता है कि मुलतान नगर इसवी सन के पूर्व 327 वर्ष तक माली जाती के सासकों के अधीन था जिस समय सिकंदर ने मुलतान पर चड़ाई की और माली लोगों से उसकी फोज का घोर युद्ध हुआ था उस समय सिकंदर के सरीर म एक गहरा घाव लगा था वस फिर क्या था उसकी आग्या से सारे का सारा नगर नरहत्या से परपूर्ण कर दिया गया और माली जाती के आवाल व्रध्वनिता कतल कर दिये गए माली जाती का अंत करके सिकंदर ने इसवी सन से 327 वर्ष पूर्व मुलतान को अपने अधिकार में कर लिया था इसके पश्चात इस नगर पर कुछ दिनों तक यूनानियों का और गुप्त वंसी राजाओं का अधिकार रहा फिर जिस समय सन 641 इसवी में चीनी यात्री हैंग सांग भारत में आया था उस समय उसने मुलतान के किले के पश्मी भाटक के पास के भगवान प्राचीन तम एवं सोविसाल मंदिर में भगवान सूर की सुवर्ण की एक विसाल मूर्ती देखी थी उसी को तुड़वा कर मुलतान में पामर औरंग जेव ने जामा मस्जिद वनवाई थी और जिस समय सिक्षों ने उसको अपने अधिकार में किया उस समय उसको उन्हों उन्होंने अपनी सेना की मैगजीन रखने का इस्थान बना लिया इसमें कोई संदेह नहीं वह प्राचीन भासकर मंदिर महर्शी कष्चप के उपास्यदेव का इस्थान था और वह स्वण मई विसाल मूर्ती उनके उपास्यदेव सूर भगवान की थी यद्यपी मुलतान नगर पश्चात्य अत्याचारियों के आक्रमन का मुख्य स्थान था और कम से कम सिकंदर के समय से उस पर विधर्मियों के बरावर आक्रमन होते आए हैं ऐसी दसा में वहां यद्य हमारे धार्मिक इस्थानों का नाम वर निसान सेश न रहता तो कोई आश्चर की बात न थी तथा पे आज तक किले के भीतर पहलाद पुरी का तथा निर्सिंग मंदिर का भगना वेश चिन मौजूद है सूर्य मंदर के इस्थान का ग्यान आज भी बना है और नगर में आज भी एक विशाल निर्सिंग मंदिर है जिसमें विश्णु द्रोही अत्याचारी दैत्य हिरन कशबु का उदर विदीन करते हुए भगवान स्री निर्सिंग जी बिग्रे के रूप में बिद्दिमान है यह बिग्रे अत्याचारी दैत्य की कथा का इस्मरण दिलाकर धर्म प्राण भारत वाशियों को धार्मिक द्रणता अनन्य भगवद भक्ती और कश्ट सहिस्रणता की सिक्षा दे रहा है आज भी इस नगर में वैसाक सुक्ल चौदे को निर्सिंग जैनती का महुतसम मनाया जाता है और उस दिन एक बहुत बड़ा मेला होता है ये सब बातें कम संतोस जनक नहीं हैं सन एक हजार पांच इसवी में महमूद गजनवी ने मुलतान को जब अपने अधिकार में कर लिया था तव से बरावर इस पर मुसल्मानों का अधिकार था किन्तु सन 1818 इसवी में जिस समय बीरबर रणजीत सींग का डंका न केवल पंजाब में प्रत्युत कावुल तक बजने लगा तव मुलतान को भी उन्होंने मुसल्मानों के हातों से छीन लिया था रणबांकुरे रणजीत सींग का सरीर सांत हो जाने पर देश के दुरभागिवस सिख जाती में परस पर कलय उठ खड़े होने के कारण मुलतान फिर हिंदूओं के हातों से निकल गया मुलतान का गवर्नर मूल राज अंग्रेजी सरकार से बगावत करने के अपराद में पकड़ा गया और उसको काले पानी की सजादी गई किन्तो वह मार्ग में ही मर गया और उस समय से अर्थाद दो जनवरी सन 1849 इसवी से इस नगर और किले पर अंग्रेजी सरकार का अधिकार चला आता है हम आसा करते हैं कि धार्मिक भारत वासी बर्तमान समय की धार्मिक स्वतन तरता से लाव उठा अपने इस प्राचीनतम तीर्थ और अपने भगवत अवतार की इस लीला भूमी का तथा स्री पहलादपुरी भगवान निर्शिंग मंदिर एवं सूर्य मंदिर का अपनह निर्मान करा कर अपने करतब्ब का पालन करेंगे प्राचीनतम समय की घटना होने पर भी आज हम स्री पहलादगी कथा को भूले नहीं है देश भर में गाओं गाओं और घर घर में अत्याचारी देत्या हिरन कशपू और परम भागवत देत्यर्शी पहलादगी कथा की चर्चा हुआ ही करती है अतयव यद आज हम भी अपने चरित्र नायक देत्यर्शी पहलादगी लीला भूमी को भी नहीं भूले हैं तो यह कोई आश्चर की बात नहीं है फिर भी हमको चाहिए कि जान भूज कर हम उनको भुला देने की भूल ना करें और उसकी और सीग्र अद सीग्र ध्यान दें उपर युक्त प्रमानों से यह सिद्ध होता है कि बर्तमान समय का मुलतान नगर जो पंजाब का एक प्रिसिद नगर है हमारे महर्शी कस्यव की प्राचीन कालीन कस्यव पुरी है इसको प्राचीन काल के लोग मूल इस्थान के नाम से पुकारते थे इसी मूल इस्थान को कदाचित लोग हिर्ण पुरवी कहते थे और इसी के अंतरगत किले के भीतर हमारे चरित्र नायक की लीला भूमी श्री पहलाद पुरी थी जो इस समय अपने खंड हरों को दिखला कर भगवान स्री निर्सिंग का आवान कर रही है संबव है इस संबंद में समय पाकर कुछ और अधिक बातें प्रगट हों किन्तो इसमें संदेह नहीं कि हमारे चरित्र नायक देत्यर्शी पहलाद की लीला भूमी आधनिक मुलतान ही है भारत वर्ष के ही नहीं सारे संसार के इतियास में सवसे अधिक प्रसिद एवं सवसे अधिक महत्पूर्ण बंस यदि कोई माना जा सकता है तो वह हमारे चरित्र नायक परम भागवत देत्यर्शी पहलाद का ही बंस है सरश्टी के आदी से आज तक न जाने कितने बंसों का विस्तार पुराणों और इतिहासों में बढ़नित है किन्तो जिस बंस में हमारे चरित्र नायक का आविरभाव हुआ है उसकी कुछ और ही बात है इस बंस के समान महत रखने वाला अब तक कोई दूसरा बंस नहीं हुआ और बिश्वास है कि भविश में भी ऐसा कोई बंस कदाचित ना हो जिस बंस के मूल पुरुष नारायन के नाभी कमल से उत्पन जगत स्रिष्टा परंपिता ब्रह्माजी के पौत्र और महर्सी मरीची के सुपुत्र इस्थावर जंगम सभी प्रकार की स्रिष्टियों के जन्मदाता रिशी राज कश्चप हो उस बंस के महत्य की तुलना करने वाला संसार में कौन बंस हो सकता है क्या ऐसे प्रसंसित बंस के परचय की आवसकता है फिर भी आज हम इस बंस का परचय देने के लिए जो प्रयत्न करते हैं क्या यह अनावस्चक अथवाब्यार्थ है नहीं इस बंस का परचय देना परम आवस्चक और उपादिय है जिस प्रातह इस्मर्णिय बंस एक नहीं अनेक भगवत पारसदों के पवित्र अवतार हुए हैं जिस बंस में हमारे चरित्र नायक जैसे परम भागवतों का आविरभाव हुआ है और जिस बंस के पुन्ड आत्माओं के संबंद से एक दो बार नहीं कितनी ही बार भक्त वत् स्री लक्ष्मी नारायन को अवतार धारन करना पड़ा है उस बंस का परचय कराना उस बंस का परचय देने के लिए नहीं प्रत्यता पतित पामर नर नारियों के उद्धार के लिए अपनी लेखनी को सफल एवं पवित्र बनाने के लिए और भगवत चरित्र की चर्चा करन तथा उसके द्वारा अपने मानव जीवन को सफल बनाने के लिए ही है हमारे चरित्र नायक का आविरभाव जिस बंस में हुआ है यद्यपी वह पवित्र ब्रहमण बंस है और इसी कारण से आचार्यों ने भक्त पहलाद को समझाते समय कहा था कि आप पवित्र ब्रहमण कुल में जन्मे हैं आपको पिता की आग्या की अविल्ना नहीं करनी चाहिए तथा पे इस बंस का परचे संस्कृत साहित में देत्वंस के नाम से दिया गया है हमारे चरित्र नायक देत्यर्षी भक्त पहलाद का मातरी कुल जम्म वंस का दानव कुल है और पित्री वंस देत्यवंस भक्त पहलाद जी के पिता परंप्रतापी हिरन कश्पु को ही हम आद देत्य कह सकते हैं क्योंकि भगवान श्री लक्ष्मी नारायन के नाभी कमल से ब्रह्म और ब्रह्मा के मानश पुत्र मरीची आदि महर्शी हुए थे उन्हीं महर्शी मरीची के पुत्र कश्यप जी थे जिनकी सत्रे इस्त्रियों में अनन्यतम इस्त्री दिती थी जो दक्ष प्रजापती की कन्या थी इस दिती के गर्व से महर्शी का सब के परमप्रतापी प्रथमदो पुत्र हुए जिनका क्रमसह नाम था हिरन कशपू और हिरन्याक्ष। दिती के गर्व से उत्पन होने के कारण इन दोनों भाईयों को दैत कहा गया है और इनका जो बंस बिस्तार हुआ वही दैत बंस के नाम से विख्यात है। वही हिरन कशपू हमारे चरित्र नायक दैत्यर्शी पहलाद के जन्मदाता पिता थे और जम्व नामक दैत्य की पुत्री महारानी कयादु माता थी। अधिकांस प्राणों के मत से परम भागवत दैत्यर्शी भक्त पहलाजी चार भाई थे और उनके एक बहन भी थी। श्रीमद भागवत कथा के अनसार इसकंद छटमे में अध्याय अठारे इस लोग तेरे के अनसार चारों भाईयों के नाम थे। संगलाद, अनुलाद, पहलाद और हिलाद बहन का नाम था सिंगे का जिसका बिवा बिप्रचित्ती नामक दैत्य के साथ हुआ था और उसी के गर्व से राहू नामक दैत्य उत्पन हुआ था यह वही राहू है जिसने अमरत मंथन के पश्चात देवता वनावती रूप र लिया था एवं जिसका सिर भगवान ने काट डाला था किन्तो अम्रत के प्रभाव से उसकी म्रत्यू नहीं हुई और सिर एवं धन दो सजीव भाग हो गए इन दो भागों में से एक का नाम राहू और दूसरे का नाम केतु पड़ा ये दोनो राहू और केतु आज भी जोतिस सास्त्र में उपक ग्रह के नाम से तथा लोक में नवक ग्रहों के अभ्यंतर ग्रह माने जाते हैं किन्त बिश्नु धर्मोत तर पुराण प्रथम भंड अध्याई 121 इस लोक तीन के अनसार हमारे चरित्र नायक का एक भाई काल नेम नामक महा पराकर्मी दैत्य भी था यह तार का सुरकी लड़ाई में भगवान बासुदेव के हातों से मारा गया था पद्म पुराण में भी काल नेमी को दैत्यरसी पहलाद का भाई लिखा है बंगाल में अधिकता से प्रचलित ग्रतिवासी रामाण के अनुसार काल नेमी पूरवक हनवान जी को मारना चाता था किन्तो उसके विपरीत वह स्वयम मेव उनहीं के हातों मारा गया था इसी प्रकार स्री बालमी की रामाएन उत्तर कांड में लिखा है कि विश्न भगवान के भह से काल नेमी लंकेश्वर रावड के माता महा सुमाली के साथ लंका से भाग कर पाताल को चला गया था और वहीं रहने लगा था बात कुछ भी हो किन्त इसमें संदेह नहीं कि हमारे चरित्र नायक चार नहीं पांच भाई थे और उनका नाम था संगलाद, अनुलाद, पहलाद, हिलाद और कालनेमी तथा एक बहन थी जिसका नाम था सिंग्य का अपने भाईयों में जेटे थे या छोटे थे, अत्वा मजले थे, नाम के अच्छर में किसी इस्थान पर लकार सहित हिला का प्रयोग किया जाता है और किसी इस्थान में लकार सहित हिला का, यद्यपी, भक्त पहलाद और पहलाद इन दोनों सब्दों के अर्थ में कुछ भी संदे नहीं कि दोनों ही सब्द एक ही व्यक्ति वाची हैं और वह व्यक्ति हैं हमारे चरित्र नायक परम भागवत देत्रसी पहलाद ब्याकरण के अनसार यदे रलयो शावर्ण्यम मान लें तो दोनों सब्दों का भेद सर्वथा मिट जाता है अतयव नाम के संबं आली लेखकों ने अपनी रुची के अनुसार सोवर्ण लता के नाम से लिखा है सोवर्णा हिरन कश्चपू के ब्रद मंत्री वज्र दंद नामक असुर की एकलोती लड़की थी जो बड़े ही साधवी और पतिब्रता थी सोवर्णा ही एक मात्र भार्या थी जिसके गर्व से परम भागवत दैत्रसी फैलाद के पांच पुत्रों के होने की बात कही जाती है पुत्रों के नाम और संख्या में भी पुराणों में मत्वेद है महा भारत के उद्योग पर्व के 35 में अध्याय की कथा से तो एक मात्र बिरोचन को ही होना पाया जाता है किसी किसी के मत् गविष्ट को छोड़ दिया गया है और बिरोचन जम्म एवं को जम्म नामक तीन पुत्रों का वर्णन है पद्म पुरान स्रश्टी खंड के छटें अध्याय के अनसार चार पुत्र थे और उनके नाम थे आयुस्मान, सिभी, वासकली और बिरोचन विष्णु पुरान, हरवंस, मत्स पुरान, पद्म पुरान और सिभ पुरान की कथाओं में मतवेद है और दैत्यरसी पहलाद के पुत्रों की संख्या और उनके नामों के संबंद में भी मतवेद है बात कुछ भी हो किन्तो हमारे चरित्र नायक के दो पुत्रों के संबंद क कथाओं का अधिक प्रमाण मिलता है एक तो बिरोचन का जो अपने आपको बड़ा ग्यानी समझता था और बड़ा अभिमानी था दूसरे गविष्ट या गविष्ट का जो बड़ा बीर था तथा जिसके उपर राज भार देकर हमारे चरित्र नायक ने त्याग ग्रहन किया गविष्ट के सुम्ब और निशुम्ब नाम के दो पुत्र थे जो अपने प्रवल प्राक्रम से सारे संसार में हलचल मचाने वाले थे जिनकी कथाएं पुराणों में बिश्तरत रूप से मिलती हैं बिरोचन के एक मात्र पुत्र थे परम प्रतापी दानवीर राजा बली जिनके प्रवल प्राक्रम से देवताओं के हिर्दय कमपित रहते थे जिनके यग्य अनुष्टान से देवराज इंद्र घबडाया करते थे और जिनोंने अपनी दान वीरता से सारे सामराज्य को भगवान बामन के चरणों में अरपन कर पाताल का निवास्विकार कर लिया के नाम हैं धरतराष्ट, सूर्य, विवस्वान, अंसतापन, निकुम्ब, गुरवक्ष, कुली, भीम और भीशन, जेश्ट, पुत्र, बान को ही लोग बाना सुर के नाम से पुकारते हैं उसके आगे के वंस का ठीक ठीक पता नहीं चलता और ना उसकी यहां पर आवसकता ही परतीत होती है। भगवत पारसत परम भागवत एवं न्याय परायन दानविर कोई नहीं हुआ है और इस बंस के संबंद से जितने भगवत अवतार हुए हैं न उतने ही भगवत अवतार ही किसी दूसरे बंस के संबंद से हुए हैं इस बंस की पूरी-पूरी कताओं का उल्लेक करना इस छोट पुस्तिका में शंभव है अतयव हमने साधारण तह एवं संचेप तह अपने चरित्र नायक देवर्सी पहलाद के वंस का परचे देद दिया है जिसको इस्मरण करके आज भी न जाने कितने भगवत भक्त और भागवत भक्त आनंद के शंब्र में गोते लगाते हैं और भक् स्री लक्ष्मी नारायन की अहेतो की किर्पा के पात्र हो रहे हैं स्रश्टी के आरंब काल की कता है कि परंपता ब्रह्मा जी के मानस पुत्र योगी राज सनक आदिचारो भाई एक समय भगवत भक्ती के शंब्र में गोते लगाते हुए तीनों लोक और चौदेहों भोवनों में ब्रह्मन करते हुए आनंद कंद भगवान स्री लक्ष्मी नारायन की लीला मई अपार सोभा शवनविता बैकुंठ पुरी में जा पहुँचे यद्यपी बैकुंठ पुरी की सोभा और सुस्मा का वर्णन पुराणों और पांच रात्र ग्रंथों में बिस्तार से किया गया है तथा पे उसकी सोभा एवं सुस्मा वर्ण ना तीत है उसकी ना तो तुलना हो सकती है और ना उसके अलोकिक विश्यों का वर्णन लोकिक सब्दों में ही किया जा सकता है अतहा बैकुंठ पुरी की सोभा एवं सुस्मा का वर्णन ना करके उसके निस्रेय सवन की प्रिसंसा न करके हम अपने चरित्र नायक के चरित्र से सम्मंद रखने वाली कुछ कताओं का ही वर्णन करेंगे बैकुंठ पुरी में भगवान स्री लक्ष्मी नारायन जिस इस्थान में निवास करते हैं उस इस्थान के द्वारपाल जै और बिजै नाम के पुन्डने स्लोक भगवान के पारसद हैं जिस समय सनक सनंदन सनातन और सनत कुमार चारों भाई भगवान श्री लक्ष्मी नारायन के निवास स्थान पर उपस्तित हुए उस समय एक बिलक्षन घटना घटी जिस बैकुंट पुरी में स्वयम भगवान जन्मदाता महालक्ष्मी के सहित निवास करते हैं जिस पुरी के सारे चराचर जीव निर्विकार और भगवन मय हैं और भगवान के पारसदों भगवत सरूप गुनातीत हैं उस पुरी के उस इस्थान में उन्हीं भगवान के पारसद जै और बिजै में सहसा न जाने क्यों मानवी ही नहीं दानवी सभाव की छाया प्रतीत होने लगी और जो योगी राज अपने सरल एवं सुन्दर सभाव के लिए आरंव से प्रसिद्ध हैं जिन में क्रोध आदि विकारों का अस्तुत ही नहीं है और जो सदैव पांच वर्स के बालक के भेश में रहे तीनों लोकों और चौदे भुवनों में परिभ्रमण करते हुए न जाने कितने पतित पामर प्राणियों को अपने दर्सनों से क्रत्य क्रत्य किया करते हैं उनके हिर्दय में भी सहसा क्रोध की ज्वाला धदक उठी जिससे एक अगटित गटना हो गई जिस समय योगी राज सनकादिव महरसी बैकुंठ की द्वार पर पहुँचे उस समय जै और बिजै ने उनको अभ्यंतर प्रवेश करने से मना कर दिया इसमें संदेह नहीं कि भगवत प्रेणा से जिस प्रकार महा माया प्रकरती देवी सारी सरष्टी की रचना कर डालती है मानव जीवन के लिए उधारन सरूप दिब लिलाओं को दिखाने लगती है और ज्यानिनाम अपिचे तांसी देवी भगवती हिसा बलादा क्रिष्ण मोहाया महा माया प्रयच्षति ही श्री दुरगा सब्त सती इस्तरोत्र मारकंडे पुरान से इसलोग लिया गया है अर्थात ज्यानियों के निर्विकार चित्तों को भी वह महा माया भगवती प्रकरती देवी मोह में डाल देती है इस बचन के अनुसार ही निर्गुन एवं निर्विकार पुरी में और भगवत सरूप भगवान के पारशदों में ये भ्रम उत्पन हो गया कि ये परम भागवत बाल सरूप सनकाद महर्शी ब्रह्मेन देव भगवान स्री लक्ष्मी नारायन के परम प्रिय आराद्य देव नहीं साधारन छोकडे हैं और मोह बस होकर उन महर्शीयों को अभ्यंतर प्रवेश से रोक दिया इतना ही नहीं भगवान की महा माया ने चराचर की रचना करने वाली प्रकरती देवी ने उन परम भागवत योगी राज सनकादिकों को भी नहीं छोड़ा और उनकी योग सक्ती तथा भगवत भक्ती क को भी एक बार पचाड ही तो दिया जै और विजय कोरे द्वारपाल ही न थे प्रत्यत उनमें परम भागवत होने के लक्षण भी विद्धिमान थे उनहीं जै विजय ने योगी राज सनकाद महर्शियों को भगवत मंदिर में प्रवेश करने से रोका उस समय उन महर्शिय के निर्विकार सरीर में भी विकार उत्तन हो गया और परम भागवतों के शिद्धांत बचन अहम तू नारायन दास दास दासस्य दासस्य चदास दास अन्भेव्याईशो जगतो नराणाम तसमाद हम चान्य तरोस मिलो के अर्थात मैं नारायन के दास के दास के दास के दास के दास का दास हूँ और भागवत दासों के अत्रिक्त अन्य पुरुषों का स्वामी हूँ अतैव लोकिक पुरुषों से बिलक्षण मैं भागवत पुरुष हूँ का ध्यान नहीं रहा और क्रोध के बस हो महर्षियों ने भगवान के द्वारपालों को भगवान के पार्षदों को साप दे कर महा माया प्रकृति देवी को विजय माल पहना दे महर्षियों ने कहा हे द्वारपालो तुम लोग निर्विकार बैकुंट पुरी में निवास करने के योग नहीं हो भगवान के चरण कमल का रज तुम से दूर है क्योंकि इस सत्त गुन प्रधान धाम में इस निर्विकार बैकुंट पुरी में और भगवान के सन्निधी व जालकों के समान हम लोगों को भगवान के दर्सन करने से रोक दिया है ये बातें इस दिव्य देश की नहीं और ना भगवत भगतों की हैं अतयव हे मूर्खो तुम लोग सीगर ही इस बैकुंट धाम से ब्रेश्ट होकर आशरी योनियों को प्राप्त हो जाओ महर्षियों के घोर साप को सुनकर द्वारपालों के होस हवास गुम हो गए इस प्रकार महा माया ने जब अपना काम कर डाला तव पुना सभी के होस द्रस्त हो गए द्वारपाल साप को सुनकर थर-थर कापने लगे और महर्षि भी साप देकर चित्र लिखे से हो गए चारों और सन्नाटा चा गया और बैकुंट पुरी में सांती मई बैकुंट पुरी में असांती मई सब्द सुनाई देने लगा जियों ही साप का समाचार भक्त वत्सल प्रभु स्री नारायन के कानों में पहुँचा त्यों ही भगवान अपनी ब्रहम्मेन्यता का पर्चा देते हुए महालक्ष्मी सहित पाउं पे आदे उसी इस्थान पर जा पहुँचे जहां योगी राज सनकाद महर्शी खड़े थे वे अत्रिप्त नैनों से एक टक उनके मधूर दर्शन करने लगे भगवान के बंडनातीत सोभा धाम सरुप को देखकर उनकी चत्रभुजी मनोहर मूर्ती की मंद मुस्कान की छटा को निरखकर उस समय सभी लोग चित्र लिखे से हो गए सब के सब उपस्तित प्राणी अल प्रणाम किया किंद भगवान के दर्शनों से उनकी त्रप्ती नहीं हुई और उन्होंने एक साथ ही भगवान के संपून अंगों के दर्शन करने के लिए समाधी लगा ली और दिव्य दरश्टी द्वारा वे भगवान के बिराट सुरूप का दर्शन करने लगे इच्छ सर्व अंतर्यामी परमात्मन आपकी महिमा अपार है मनुष्यापकी माया का पार नहीं पा सकते और ना आपके सर्व व्यापी सुन्दर सरूप को अपने चर्म चच्चूंँ से देख ही सकते हैं विरले ही भग्यवान पराणी होंगे जो आपके इस अपूर्व दर्शन से बाउसर प्राप्त करेंगे किन्तो आज हमोगों पर आपकी अहे तुकी कृपा है अपार अनकंपा है और न जाने हमोगों के कौन से सुक्रित का फल प्राप्त हुआ है जो आपने हमोगों को अपने वास्तविक रूप का दर्शन दिया है भग्वन इसमें x नहीं कि आप सारे चराचर की स्वामी, सव के नियंता और सव के अंतरियामी है फिर भी आपका यह अलोकिक सरूप यह बिराट दर्सन आपकी अनो रणीयान महतो महियान की महिमा सहज में ही नहीं समझ पड़ती इसके लिए नजाने कितने ग्यानी जन, जन्म जन्मान तर तक तपस्याएं करते और भी फिर सफल मनोरत नहीं होते हेनाथ, यद्यपी, अद्यावधी हम लोगों के हिर्दे में कभी क्रोध का आविरभाव नहीं हुआ था और इस महा सत्रू से हम लोग बचे थे हम लोगों के हिर्दे कमल में इस पाप रूपी, क्रोध रूपी काटे को कभी इस्थान नहीं मिला था किन्त ना जाने क्यों आज यह अगटित गटना हो गई और हम लोगों का हिर्दे सहसा क्रोध से कल्षित हो गया हिर्दय कमल में क्रोध रूपी कांटे पैदा हो गए अतहा हम लोग बड़े चिंतित हैं कि अपने स्वामी को अपने आरहद देव को हिर्दय कमल में कैसे स्थान दें अपने हिर्दय कमल को कैसे निसकंटक बनावे और इसमें इश्थ देव को कैसे पधरामे इसमें संदेह नहीं कि पुष्प पराग का प्रेमी मदकर कांटों से आक्षादित पुष्पों की सुगंद को ग्रहन करता है और उस पर बारंबार मडराया रहता है इसी प्रकार आप हम लोगों के भक्ती भावपूर्ण हिर्दय कमल में क्रोध रूपी कांटों के होते हुए निवास करें यद्यपी ऐसा हम लोगों का द्रण विश्वास है तथा पर हम लोगों का उत्सा मंद पड़ रहा है और इस बात के पश्चा ताप से चिंतित हो रहा है कि इस आप अपने किये पर पश्ता रहे हैं और इसके लिए आप से छमा मांगते हैं महर्सियों की इस्तुती सुनकर ब्रह्मर्न देव भक्त वत्सल भगवान ने कहा हे तपोधन महर्सियों के आज आप लोगों के आनंद में दर्सन पाकर मैं दलक्षमी के सहित क्रत्त हो रहा हूँ आज समूचे बैकुंट सहित हम लोगों के सौभा के का सूर उदै हुआ है कि साक्षात बेद सरूप आप चारों महर्सियों ने किर्पया हमारे यां पधारने का कश्ट उठाया है तपोधन आपने क्रोध के शम्मंद में जो गिलानी युक्त बचन कहे हैं यह आपकी है और हम लोगों पर आपकी दया है किन्तो आपने जो कुछ किया है समुचित किया है और आपका ऐसा करना अत्यावस्यक था हम लोगों को अत्यंत खेद है कि हमारे इन जय और विजय द्वार पालों ने जो इस समय चित्र लिखे से खड़े हैं आप लोगों को द्वार पर रोक कर हमारा घोर अपकार किया है। हमारे सेवक होकर जो हमारे आरद देव महर्षियों को हमारे पास आने से रोकें, उनसे बढ़कर मूर्ख और दूसरा कौन होगा। सास्त्रों में लिखा है कि स्वामी की कीर्थी को दूशित करने वाले सेवक सदैव त्याग ने योगे होते हैं जैसे सरीर को कोड नश्ट कर डालता है वैसे ही स्वामी की सुकीर्थी चंद्रमा में अववेकी सेवक कलंक समान और उसको नश्ट करने वाले होते हैं मेरे पास रहते इन दोनों दौरपालों को न जाने कितना सुधिर्ग काल बीत गया किन्तो इनके हिर्दे में मेरे आरद दे ब्रहमणों का महत तो नहीं प्रवेश कर सका इसके लिए मुझे स्वेम लज्जा मालूम होती है और मुझे आंतरिक दुख है में ब्रहमणों को अपना इष्ट देव मानता हूँ ब्रहमणों ने स्रष्टी का कितना बड़ा उपकार किया है कैसे कैसे ग्यान फेलाए हैं और उनके द्वारा मेरे बैदिक धरम और मेरे यस एवं भागवत संपरदाय का कैसा अब्विदे हुआ है इसको मैं भली भाती जानता हूँ महर्सीगन मैं ब्रहमणों के हजार कटवचनों को सहने के लिए तैयार रहता हूँ और स्वपन में भी उनका अपमान करना गोर पाप समझता हूँ ब्रहमणों के दर्शन करके उनके चरणों की धूली को अपने सिरपर चड़ाने में अपना सौभाग एवं गोरव समझता हूँ अतैव जो ब्रहमणों का अपमान करते हैं वे मेरे कभी प्रिय नहीं हो सकते जो लोग ब्राह्मनों की सेवा नहीं करते उनके कड़वे वचनों को सहन नहीं करते प्रत्यत उत्तर देने की चेश्टा करते हैं वे महा मूर्ख और अपने स्वार्थ को लात मारने वाली प्रानी हैं मैं तो ब्रहमनों को ही अपना गुरू अपना इश्टदेव और पूजतम समझता हूँ तब उनके अपमान करने वाले मूर्ख की सेवाओं को मैं कैसे ग्रहन कर सकता हूँ ब्रहमनों की प्रसनता में ही मेरी प्रसनता है और उनकी अप्रसनता में ही मैं अप्रसन रहता हूँ अतैव लक्ष्मी सहित में आप से प्रार्थना करता हूँ कि मेरे इन द्वार पालों ने आपको रोक कर जो अच्छम में अपराद किया है उसके लिए इन लोगों को जो नाम मात्र का आपने साप रुपी दंड दिया है वह पर्याप्त नहीं उसके लिए तो आप मुझे समुचित दंड दें और दया करके मेरे उपर प्रसन हो क्योंकि सेवकों के अपराद का उत्तर दायत स्वामी पर होता है अतैव उनके किये अपरादों का में सर्वथा अपरादी हूँ आप लोग अपने क्रोध के लिए पच्तावा न करें क्योंकि आपका उह समुचित क्रोध था यद आप ही लोग अपने दंड के द्वारा हमारा सासन न करेंगे तो कौन करेगा भक्त वत्सल भगवान की सत्य एवं धर्म युक्त करुणा पूर्ण वानी सुनकर महर्शी गण गदगद हिर्दय हो गए दया मै दीन वंदु की ब्रहमनिता देखकर महर्शीयों का हिर्दय द्रवी भूत हो गया और उन्होंने कहा कि हे बैकुंट नाथ आप क्या कह रहे हैं आपके बचनों ने तो हम लोगों को इस्तम्वित कर दिया है कुछ करते धरते ही नहीं वन आता किन तो फिर भी हम आपसे यही प्रार्थना करते हैं कि हमने जो चंचल तावस क्रोध में आकर आपके द्वारपालों को साप दे दिया है इसके लिए हम लज्जित हो रहे हैं एक छुद्र भूल के लिए हम लोगों को इतना क्रोध नहीं करना चाहिए था हम आपके दर्सनों से हम लोगों का क्रोध सांत हो गया इन द्वारपालों के हित के लिए आप जैसा उचित समझें वैसा करें हम लोगों को कोई आपत्ती नहीं प्रत्युता इनके सापोध धार से हमें प्रसनता होगी तथा अपने किये हुए अनुचित क्रोध का पच्तावा मिटेगा महर्सियों के इस दयामय भासन के समाप्त होते ही जै और विजै दोनों साथ ही करण स्वर से बोल उठे कि हे स्वामिन हे महर्सिगन हम अधम अपरादियों के उद्धार के लिए हमें सीग्र कोई उपाय बतलाई है जिन भगवत चरणों के दर्सन के विना छडमप यामत यामो दिवसत दिवसाश कलपंती की कहावत चरितार्थ होने लगती है उन स्रीचरणों का बिनियोग हम लोगों के लिए असाहनी है स्रीचरणों की सेवा को छोड़ कर न जाने हम लोग किस घोर नरक में गिरेंगे और न जाने कब तक के लिए हम लोगों को घोर नरक वासी होना पड़ेगा द्वारपालों के करुण करंदन को सुन महर्सियों ने अपनी सुभाविक की दयालुता के बसिवूत होकर कहा हे बैकुंठनाथ इन दीन द्वारपालों के उद्धार का सीग्र उपाय कीजिए हम लोगों के प्रार्थना नुसार तो आप इनको साब मुक्त कर दें तो अधिक उत्तम होगा जै बिजै तथा सनकाद महर्सियों के बचनों को सुनकर भगवान स्री लक्ष्मी नाराण ने कहा कि हे महर्सिगन आप लोग ये क्या कह रहे हैं क्या ब्रह्म साब भी कभी अन्यता हो सकता है तरकाल में भी और तरदेव की इच्छा से भी इस अमिट ब्रह्म साब को मिटाने वाला तीनों लोग और चौदे भुवन में कोई नहीं है आप लोगों ने इन लोगों को जो साब दिया है वह इनके अपराद के अनुरूप ही है गुरू नहीं प्रत्ता लगू है और इनको अपना फल भोगना होगा ये मनिश लोग में जाकर सीगरी आसरी योनी में जन्म ग्रहन करेंगे जिसके योग इन लोगों ने अपराद किया है इतना कहकर भगवान स्री लक्ष्मी नाराइन ने अपने द्वारपालों को सम्मोधित करके कहा हे प्रियद्वार पालो तुम लोगों ने बड़ी भूल की है अब भविश्व में तुम लोगों के समान हमारे कोई पारसद हमारे आरद्य देव दुराराजों का अपमान न करे इसी अभिप्राय से इन सदा क्रोध विजयी महर्शियों ने तुम लोगों को जो साप दिया है इसके लिए तुम लोगों को दुख मानने का कोई कारण नहीं है हेनात यद्यपी अध्यावधी हम लोगों के हिर्दय में कभी करोध का आविर्भाव नहीं हुआ था और इस महा सत्रू से हम लोग बचे थे हम लोगों के हिर्दय कमल में इस पाप रूपी क्रोध रूपी कांटे को कभी इस्थान नहीं मिला था किन्त ना जाने क्यों आज यह अगटित गटना हो गई और हम लोगों का हिर्दय सहसा क्रोध से कल्षित हो गया हिर्दय कमल में क्रोध रूपी कांटे पैदा हो गए अतहा हम लोग बड़े चिंतित हैं कि अपने स्वामी को अपने आरहद देव को हिर्दय कमल में कैसे स्थान दें अपने हिर्दय कमल को कैसे निसकंटक बनावे और इसमें इस्थ देव को कैसे पधरामे इसमें संदेह नहीं कि पुष्प पराग का प्रेमी मदुकर कांटों से आक्षादित पुष्पों की सुगंद को ग्रहन करता है और उस पर बारंबार मडराया रहता है इसी प्रकार कांटों के होते हुए निवास करें यद्यपी ऐसा हम लोगों का द्रण विश्वास है तथा पे हम लोगों का उत्सा मंद पड़ रहा है और इस बात के पश्चा ताप से चिंतित हो रहा है कि इस निर्विकार पुरी में हम लोगों ने क्रोध करके अपने हिर्दय कमल को क् का कीर्ण बना लिया भगवन हम लोग अपने आप अपने किये पर पस्ता रहे हैं और इसके लिए आप से छमा मांगते हैं महर्शियों की इस्तुती सुनकर ब्रह्मल्य देव भक्त वत्सल भगवान ने कहा हे तपोधन महर्शियों के आज आप लोगों के आनंद में दर्श पाकर मैं दलक्षमी के सहित क्रत्त हो रहा हूँ आज समूचे बैकुंट सहित हम लोगों के सौभाग का सूर उदय हुआ है कि साक्षात बेद सरूप आप चारों महर्शियों ने किर्पया हमारे यां पधारने का कष्ट उठाया है तपोधन आपने क्रोध के शम्मंद में जो गिलानी युक्त बचन कहे हैं यह आपकी कृपा है सरलता है और हम लोगों पर आपकी दया है किन्तो आपने जो कुछ किया है समुचित किया है और आपका ऐसा करना अत्यावस्यक था हम लोगों को अत्यंत खेद है कि हमारे इन जय और विजय द्वार पालों ने जो इस स पित्र लिखे से खड़े हैं आप लोगों को द्वार पर रोप कर हमारा घोर अपकार किया है। हमारे सेवक होकर जो हमारे आराद देव महर्षियों को हमारे पास आने से रोकें उनसे बढ़कर मूर्ख और दूसरा कौन होगा। सास्त्रों में लिखा है कि स्वांी की कीर्थी को दूशित करने वाले सेवक सदेव त्यागने योगे होते हैं। जैसे सरीर को कोड नश्ट कर डालता है वैसे ही स्वामी की सुकीर्ती चंद्रमा में अववेकी सेवक कलंक समान और उसको नश्ट करने वाले होते हैं मेरे पास रहते इन दोनों द्वारपालों को न जाने कितना सुधिर्ग काल बीत गया किन्त इनके हिर्दय में मेरे आरद द ब्रहमणों का महत तो नहीं प्रवेश कर सका इसके लिए मुझे स्वेम लज्जा मालम होती है और मुझे आंतरिक दुख है मैं ब्रहमणों को अपना इष्ट देव मानता हूं ब्रहमणों ने स्रष्टी का कितना बड़ा उपकार किया है कैसे कैसे ग्यान फेलाए हैं और उ पहर्षीगन मैं ब्रहमणों के हजार कटवचनों को सहने के लिए तैयार रहता हूं और स्वपन में भी उनका अपमान करना गोर पाप समझता हूं ब्रहमणों के दर्सन करके उनके चरणों की धूली को अपने सिर पर चड़ाने में अपना सौभाग एवं गोरव समझता अतयव जो ब्रहमणों का अपमान करते हैं वे मेरे कभी प्रिय नहीं हो सकते जो लोग ब्रहमणों की सेवा नहीं करते उनके कड़वे वचनों को सहन नहीं करते प्रत्यत उत्तर देने की चेष्टा करते हैं वे महा मूर्ख और अपने स्वार्थ को लात मारने वाली प्राणी हैं मैं तो ब्रहमनों को ही अपना गुरू अपना इश्टदेव और पूज तम समझता हूं तब उनके अपमान करने वाले मूर्ख की सेवाओं को मैं कैसे ग्रहन कर सकता हूं ब्रहमनों की प्रसनता में ही मेरी प्रसनता है और उनकी अप्रसनता में ही मैं अप्रसन रहता हूं अतैव लक्ष्मी सहित में आप से प्रार्थना करता हूं कि मेरे इन द्वारपालों ने आपको रोक कर जो अच्छम में अपराद किया है उसके लिए इन लोगों को जो नाम मात्र का आपने साप रुपी दंड दिया है वह पर्याप्त नहीं उसके लिए तो आप मुझे समुचित दंड दें और दया करके मेरे उपर प्रसन हो क्योंकि सेवकों के अपराद का उत्तर दायत स्वामी पर होता है अतैव उनके किये अपरादों का में सर्वत्था अपरादी हूँ आप लोग अपने क्रोध के लिए पच्छतावा ना करें क्योंकि आपका उह समुचित क्रोध था यदे आप ही लोग अपने दंड के द्वारा हमारा सासन न करेंगे तो कौन करेगा भक्त वक्सल भगवान की सत्य एवं धर्म युक्त करुणा पूर्ण वानी सुनकर महर्शी गण गदगद हिर्दय हो गए दया मयदीन वंदु की ब्रहमनिता देखकर महर्शीयों का हिर्दय द्रवी भूत हो गया और उन्होंने कहा कि हे बैकुंठ नाथ आप क्या कह रहे हैं आपके बचनों ने तो हम लोगों को इस्तम्वित कर दिया है कुछ करते धरते ही नहीं वन आता किन तो फिर भी हम आप से यही प्रार्थना करते हैं कि हमने जो चंचल तावस क्रोध में आकर आपके द्वारपालों को साप दे दिया है इसके लिए हम लज्जित हो रहे हैं हित के लिए आप जैसा उचित समझें वैसा करें हम लोगों को कोई आपती नहीं प्रत्युता इनके सापोधार से हमें प्रसनता होगी तथा अपने किये हुए अनुचित क्रोध का पच्तावा मिटेगा महर्सियों के इस दयामय भासन के समाप्त होते ही जै और विजै दोन में सीग्र कोई उपायवत लाइए जिन भगवत चरणों के दर्सन के बिना छडमप यामत यामो दिवसत दिवसाष्य कलपंती की कहावत चरितार्थ होने लगती है उन स्री चरणों का बिनियोग हम लोगों के लिए असहनी है स्री चरणों की सेवा को छोड़कर न जाने हम लोग किस घोर नरक में गिरेंगे और न जाने कब तक के लिए हम लोगों को घोर नरक वासी होना पड़ेगा द्वारपालों के करुण करंदन को सुन महर्सियों ने अपनी सभाविक की दयालता के बसिवूत होकर कहा हे बैकु कर दें तो अधिक उत्तम होगा जै बिजय तथा सनकाद महर्सियों के बचनों को सुनकर भगवान स्री लक्ष्मी नाराण ने कहा कि हे महर्सिगण आप लोग ये क्या कह रहे हैं क्या ब्रह्म साप भी कभी अन्निता हो सकता है तरकाल में भी और त्रदेव की इच्छा से भ वाला तीनों लोक और चौदे भुवन में कोई नहीं है आप लोगों ने इन लोगों को जो साप दिया है वह इनके अपराद के अनुरूप ही है गुरू नहीं प्रत्ता लगू है और इनको अपना फल भोगना होगा ये मनिस लोक में जाकर सीग्रही आसरी योनी में जन्म ग्रहन करेंगे जिसके योग इन लोगों ने अपराद किया है इतना कहकर भगवान स्री लक्ष्मी नाराण ने अपने द्वारपालों को सम्मोदित करके कहा हे प्रिय द्वारपालो तुम लोगों ने बड़ी भूल की है अब भविश में तुम लोगों के समान हमारे कोई पारसद हमारे आरद्य देव दुराराजों का अपमान न करे इसी अभिप्राय से इन सदा क्रोध विजई महर्शियों ने तुम लोगों को जो साप दिया है इसके लिए तुम लोगों को दुख मानने का कोई कारण नहीं है आपकी क्रपा से मेरी समस्त सब पतनिया सोतें मेरी बहुश अंख्यक बहिने पुत्र पोत्राद शंतती सुख से संपन हो रही हैं किन्तो मुझ हत भाग्य पर आपने अविध्या वदी ऐसी क्रपा नहीं की यद्यपी सब पतनियों के शंतती सुख को देख मुझे बहुत दिन तथा पे लज्जा और भय बस मैंने अध्यावदी आप से कुछ भी नहीं कहा था किन्त इस समय मैं अधीर हो रही हूँ और मेरी प्रार्थना यही है नाथ कि आप मुझे पर किरपा करें और मुझे भी संतती सुक का सौभाग प्रदान करें श्रीकष्यप जी ने कहा प्राण प्रिये तुमने जो कुछ कहा उसको मैं प्रथम ही से जानता हूँ इस्त्रियों का सपत्नी ब्यवहार मुझे से छिपा हुआ नहीं मैं चाहता हूँ कि तुम भी अपनी बेहनों और सपत्नियों की समाने ही पुत्र पौत्राद सुक से संपन हो जाओ किन्तो समय पर शिग्र ही ऐसा समय आने वाला है कि तुम्हारा यह आंतरिक खेद मिट जाएगा और मनुरत पूर्ण होगा इस समय मैं संध्यों पासन करने जा रहा हूँ तुम भी जाकर अपना कार करो भगवान तुम्हारा मनुरत पूर्ण करेंगे माता दिती ने कहा जीवन धार श्वामिन आपकी आग्या मुझे शिरोधार है किन्तो आज ही मैं रितुष्नान से निब्रत हुई हूँ अतैव आपसे प्रार्थना करती हूँ कश्चप जी कहने लगे हे सुभगे धैर धारन करो हम तुम्हारे मनुरत को पूर्ण करेंगे जिस इस्त्री के द्वारा केवल अर्थ धर्म और काम ही नहीं प्रत्यत मोक्ष भी प्राप्त होता है उस इस्त्री के कारे को कौन ऐसा ज्यानी है जो स्रद्धा और प्रेम के साथ न करेगा गारहर्ष्ट जीवन का मुख्य अंग ही ग्रहनी है उसके बिना ग्रष्ट आस्रम का पालन करना ही असंबब है और ग्रस्त आस्रम के बिना चारों वर्णों और चारों आस्रमों का काम नहीं चल सकता ग्रस्त आस्रम के बिना चराचर की स्रष्टी नश्ट व्रष्ट हो सकती है और मानव जीवन ब्यर्थ हो सकता है अतयव कौन ऐसा मूर्ख होगा जो ग्रहस्त की मूल भूत अपनी धरम पतनी के संतान उत पादन संबंदी मनुरत को पूर्ण करने की चेश्टा ना करे हे माननी समस्त स्रेयस करकामों के लिए जिसको अरधंगनी कहते हैं जिस पर अपनी ग्रहस्ती का सारा भार रखकर अपने आप निश्चिन्त होकर संसार में विच्रण करते हैं उसकी इच्छा को पूर्ण करने की कौन चेश्टा ना करेगा किसी भी आस्रम में न जीती जाने वाली दुर्जे इंद्रियों को उनके विशे रूपी प्रवल सत्रूं को जिस धरम पत्नी की सहता से जिसके सहारे पुरुस किले में बैठे हुए किले के स्वामी जैसे अपने उपर आकर्मन करने वाले दस्यों चोरों और डाकूँ को प पराजित करने में सर्वता समर्थ होते हैं उसकी कामनाओं को संसार में कौन ऐसा ज्यानी होगा जो पूर्ण ना करे किन्तु जरा ठैरो दो एक घड़ी के पस्चात में तुम्हारा मनुरत पूर्ण करूँगा माता दिती ने कहा भगवन मेरा अपराद छमा केजिए मैं आपके सरण में आई हूँ नाथ सरणागत का पालन करना सभी धर्मों में स्रेष्ट धर्म है फिर आप जैसे महापुर्षों से अधिक कहना ब्यरते है आप तो अंतर्यामी और तरकाल दर्सी हैं स्वामिन चाहे त्रेलोके के सारे सुख प्राप्तों हों किन्त जो इस्तरी अपने प्राण पती से सम्मानित नहीं उसका संसार में आदर नहीं होता और उसका यस नहीं फैलता जब तक इस्तरी के पुत्र नहीं होते तब तक उसका जाया नाम ही सार्थक नहीं होता है इसी कारण से तज जाया जाया भवती यदश्याम जायते पुनहा इस सुरुती को लोग बड़ी स्रद्धा के साथ उच्चारण करते हैं अतयव मैं बिनीत भाव से आपके चरणों में प्रार्थना करती हूँ आप मेरी प्रार्थना सुईकार करें श्री कष्चप जी कहते हैं हे भामनी इस समय तुम सापत्नियों देश से बिवेक सुन्न हो रही हो और संध्या काल की घोर बेला की और तुम्हारा ध्यान आकरसित नहीं होता किन्तो तुम्हारे समान में बिवेक सुन नहीं हुआ हूँ अतयव कुछ समय ठहरो हे प्रियत में में तुम्हारे उपकारों तुम्हारी सेवाओं और तुम्हारे अधिकारों को भली भाती जानता और मानता हूँ यद्यपी मैं यह भी स्विकार करता हूँ कि तुम्हारे उपकारों का बदला मैं इस जीवन में चुकाने में असमर्त हूँ तथा पे इस समय मैं जो तुमको बारंबार ठहरने के लिए कहता हूँ इसका बिसेश कारण है हे ग्रेश्वरी यह संध्या का घोर्तम समय है इस काल को सास्त्रकारों ने महा घोर्तम कहा है क्योंकि इस समय भगवान भूत नात श्री संकर अपने भूत गण को साथ लेकर ब्रशब पर सवार हो संसार में बिचर्ण करते हैं समसान के पवन से बिताड़त धुम्र जोती के समान जिनकी बिखरी एवं प्रकाश मान जटाएं सोभाय मान हैं तथा सुवन के समान सुंदर सरीर में चिता की भस्म से जिनकी सोभा दुगनित बढ़ रही है वे ही तुम्हारे देवर देवाद देव महादेव अपने चंद्र सूर एवं अगनी रूपी तरनेत्रों से सारे चराचर को देख रहे हैं सुन्दरी भगवान भूत भावन संकर का संसार में ना कोई स्वजन है और ना सत्रू है ना आदर्णी है और ना निंदनी है अतेव इस घोर्तम समय में सास्त्र कारों ने आहार मेथुन अध्यन एवं सयन का निशेद किया है समस्त ब्राहमन समदाय उनकी चरणरज की माया का ही पासक है और उनकी माया के भिवूती रूप प्रशाद को प्राप्त करके वह अपने आपको क्रत्य क्रत्य समस्ता है अतेव इस घोर्तम समय को बीत जाने दो में तुम्हारे मनुरत पूर्ण करूँगा भगवद इच्छा की बर्श्वर्तनी सादवी दिती ने अपने हट को नहीं छोड़ा और विवस होकर महर्शी कस्यप ने भाग्य रूपी सर्व शक्तिमान परमात्मा को प्रणाम करके उसका मनुरत कूर्ण किया तदनंतर महर्शी कस्यप ने दिती से कहा कि हे कामिनी तुमने भावी के भसीवुत होकर हटात इस घोर्तम संध्याकाल में गर्वधारन किया है इससे तुम्हारे उदर से दो पुत्र उत्पन होंगे जो बड़े ही भहेंकर होंगे हे भामिनी तुमने हमारी आग्या नहीं मानी क्योंकि तुम्हारा चित भी देव द्रोष असुद्ध था संध्याका घोर्तम समय था और सबसे बड़ी भहेंकर बात तो यह है कि तुमने अपने हट से देवाद देव स्री महादेव का अनादर किया है अतयव तुम्हारे भावी दोनों ही पुत्र देव द्रोषी विश्नु द्रोषी अधम और अमंगल रूप होंगे और जब उनका उत्पात बढ़ेगा तव साक्षात भगवान स्री लक्ष्मी पती उनको मारेंगे स्वामी के इन बच्चनों को सुनकर पतिव ब्रता दिती ने बड़े ही बिनीत भाव से कहा कि है श्वामिन मैं अभोध अवला हूँ और काम क्रोध एवं देशाद दोसों की आकर हूँ अतयव जो कुछ मुझसे अपराद हुआ है उसे आप छमा कीजिए और आश्टोस भगवान स्री संकर को मेरी बिन्ती सुनाइए कि वे मेरे पुत्रों का कल्यान करें और गर्व को शफल एवं सबल बना में रिशी कश्यब जी कहते हैं प्रियत में तुम्हारा कोई अपराद नहीं है भावी बड़ी प्रवल है उसी के बसीवुत होकर तुमने प्रवल हट किया और हमने उस हट को स्विकार किया अवस ही गर्वाधान के समय तुमारा ध्यान अपने सापतने पुत्र देवों के प्रते द्रोह से पूरित था और हमारा ध्यान भगवान संकर के घोरतम समय की ओर था अतैव जो पुत्र होंगे वे देवताओं के घोर सत्रू होंगे और भगवान संकर के अनन्य भक्त भी हो पुत्र का उत्त्रादिकारी तुम्हारा पौत्र होगा वह परम भागवत और अपने कुल की कीर्ती कौमदी को तीनों लोक और चौदेहों भोणों में फैलाने वाला होगा। प्रतीत होने लगा और दिती को भी तरह तरह के भयावने स्वप्न दिखाई देने लगे। लोग हिरन्याक्ष को जेश्ट मानने लगे। अनुमान करने लगे। ऐसी भयंकर परिष्टती को देखकर उनकी माता दिती के हिर्दय में बड़ा ही त्रास उत्पन हुआ। और वह सोचने लगी कि हे भगवन क्या अनर्थ होने वाला है। क्या मेरे गर्व से उत्पन ये पुत्र द्वय संसार के सचमुच त्रासक अपने कुल की मर्यादा के नासक और देव द्रोही होंगे। माता दिती को चिंतित देख महर्शी कश्यप ने दोनों पुत्रों के पूर्व जनम की कथा के सारे रहस्य का उद्गाटन किया। तब उसकी चिंता दूर हुई। इसनिह माई माता अपनी सुभाविक की दयालुता वत्स वत्सलता के अनुसार पुत्रों के पालन पूशन में लग गई। महर्शी कश्यप जी ने पुत्रों के अथास में समस्त संसकार विधी पूरवग करवाए। नाम करण संसकार के समय जेश्ट पुत्र का नाम हिरने कश्यपू तथा छोटे का नाम हिरने आक्ष रखा गया। दोनों ही बड़ी प्रतापी और पराक्रमी प्रतीत होने लगे। धीरे धीरे हिमाले के समान दीरग एवं कठिन काय होकर दोनों बढ़ने लगे। और इन दोनों रिशी कुमार दैत्यों के आतंक से सारे मर्त लोकवासी आश्यार अनवित और देव लोकवासी भायवित हो गए। जिस समय सारे जगत में तीनों लोक और चोदें भूनों में देवताओं की तूती बोल रही थी। देवराज इंद्र का आदिपत्य ब्याप्त था और असरों का आस्रेदाता कोई नहीं था। उसी समय भगवन माया की प्रेणा से देवराज इंद्र को अभिवान हुआ और उनका विवेक और उनकी बुद्धी अभिवान के भसीवूत होकर अभिवेक नी वन बैठी। इसी कारण से अभिमानी देवराज इंद्र को राज लक्षमी उनके हित के लिए उनके अभिमान को मिटाने के लिए परित्या करना चाहती थी। उसी समय जब छटे मनवंतर का सत्यूग था महर्शी कश्यप के घर में पतिब ब्रता दिती के गर्व से अस्रों के आस्रे दाता एवं परम प्रतापी हिरन्याक्ष और हिंड कश्यपू नामक दो यमज पुत्र आद दैत्य के रूप में प्रगट हुए। हिरन्याक्ष और हिंड कश्यपू के जन्म ग्रहन करते ही देवताओं में भय छा गया और ज्यों ज्यों उनका तेज प्रता बढ़ता गया त्यों त्यों वह भय और भी अधिक बढ़ता जा गया। यहां तक कि दोनों भाईयों ने अपने बाहुवल से तथा असरों की सहायता से सारे जगत पर अपना आदिपत्ते स्थापित कर लिया। हिरन्याक्ष पू अपना राजकाज देखने लगा और यथा संभव साधारन तया न्याया नुकूल सासन करने लगा। किन्तो हिरन्याक्ष पर राजकाज का भार नहीं था अतहा वह उद्दंड होकर चारों और घूमता फिरता था कभी वह दिगपालों पर चड़ाई करता था कभी इंद्रासन पर आकर्मन करता था और कभी अनन्यान देवताओं को सताता था। उसके प्राक्रम से सभी भायवित थे उसके आतंक से सभी तरस्त थे और उसके उत्पात से मनुष्यों एवं देवताओं को समान रूप से असही दुख था। देवतागन अपने अपने पदों से चुत होकर चारों और मारे मारे फिरते थे। और मनुष्यों की दुर्दसाका तो कोई पार ही नहीं था। सारी प्रकरती उसकी अनुगामिनी थी अतेव सारे संसार मेहरन्याक्ष की बिजय दुन्दवी बज रही थी। अवस्य ही है सब कुछ होता था परंत फिर भी दीनमंदु दीनानाथ एवं विश्वंबर भगवान स्री लक्ष्मी नाराण का आसन नहीं हिलता था। मानोवे चुपचाप तमासा देखते थे और देवर इंद्राद देवताओं को उनके अभिमान के लिए जान बुझ कर इन असरों द्वारा दंड दे रहे थे। जब हिर्ण्याक्ष का अत्याचार बढ़ते बढ़ते चरम सीमा को पहुँच गया और देवराज इंद्र का दुर भिमान मिट गया जब हिर्ण्याक्ष ने सारी प्रतिवी को मटिया मेट कर रशातल को पहुँचा दिया तव भगवान स्री लक्ष्मी नाराण का आसन हिला देवताओं ने पुकार मचाई परंपिता ब्रह्मा आदे ने प्रार्थना की और जब भगवत पार्षदों के अवतार देत्यवर हिर्ण्याक्ष के उद्धार का समय उपस्तित हुआ तब प्रकरती देवी के अधिश्वर संसार के नियंता भगवान स्री लक्ष्मी नारा आदे ने अवतार धारण कर हिर्ण्याक्ष का संगार किया जिस समय हिर्ण्याक्ष को मार कर भगवान ने बरहक्स रूप से और लोगों को दरसं दिया उस समय सारे देवताओं ने जाकर इस्थतिकी और पुष्प ब्रष्टी करके दुंदवी वजा दी यद्यपी हिरन्याक्ष का बद हो गया और देवताओं ने बिजय की दुंद्वी बजाई तथा पे संसार व्यापी आसरी सामराज का आतंक नहीं मिटा और न देवताओं को अपने अधिकार ही मिले प्रत्य तहा उनको और भी अधिक कष्ट होने लगा जिस समय हिरन्याक्ष मारा गया था उस समय पुत्र वत्सलता माता दिती बिलब बिलब कर रोने लगी और हिरन्याक्ष के इस्त्री पुत्र आदे के करुण करंदन से आकास प्रतित धनित होने लगा उस समय समस्त कुटुम्वियों की सोक पूर्ण दसा को देखकर बीरवर हिंड कशपु ने माता को सम्मोदित करके कहा हे बीर प्रशविनी माता सोक न करना आपको उचित नहीं है आपको उचित है कि स्वेम ध्यर धारन करके अपनी पुत्र बदू और पौत्र आद को ध्यर प्रदान करें हम आपके पुत्र तथा अपने भाई के ये पुत्र मौजूद हैं फिर आप क्यों सोक करती हैं क्या आपको यह विश्वास है कि इस ब्रात्री बद का बदला लेने में हम लोग समर्थ नहीं हैं भाई हरन्याक्ष का बद सोक करने योग नहीं उनको भीर गती प्राप्त हुई है कायरों के समान उनकी मृत्यू नहीं हुई ऐसे सुपुत्र की माता को आनंदित होना चाहि हम आपके नाम को द्यत्यवंस को चलाने और अपने सत्रू देवताओं को उनके अपरादों का मज़ा चखाने के लिए तयार हैं आप सोका कुल ना हो सांत चित्त से देखें हम इस ब्रात्री बद का बदला सीगर ही लेंगे हम जानते हैं कि जिस विष्णू की आज ये देवता परमिश्वर करके इस्तुति कर रहे हैं जिसने हमारे बीर ब्राता को दोके से मारा है वह कभी ईश्वर कहाने योग नहीं है जो पक्षपाती हो और सदैव देवताओं का साथ देकर अस्रों का नास करना चाहे हम उसको इस्वर कैसे माने इस्वर ना तो पक्षपात है ना क्रोध है ना लोब है ना मोह और ना उसमें कोई बिकार ही है वह निर्विकार इस्वर इन बिकार युक्त देवताओं का साथ ही वनकर हमारे बीर श्रोमडी भाई को क्यों मारता उससे क्या प्रियोजन है हम दोनों का संबन्द है अपने अपने अधिकारों के लिए हम लड़ते हैं जगरते हैं और कभी हम जीतते हैं तो कभी देवता लोग जीतते हैं हमारे दोनों के बीच में इस तीसरे का क्या काम था और वह बीच में कूदने वाला निर्विकार इश्वर कैसे हो सकता है इश्वर की द्र टैब हम कहते हैं के हमारे बीरवर भाई को मारने वाला इश्वर नहीं कोई धोके बाज ब्यक्ति है और उसकी देवता लोग इसलिए इश्वर के नाम से सुती कर रहे हैं कि जिस से हम लोग भायवीत हों और यह मालने कि इन देवताओं के साथ ही इस्वर हैं सारान से यह है कि सोक ना करें हम देवताओं से अपने भाई का बदला सीगर ही लेंगे और इस विश्नु को भी हम देखेंगे कि हमारे भाई को मार कर ईस्वर के नाम से त्रलोकी में कैसे अपने को पुझवाता है पुत्र के बीरता पूर्ण बचनों को सुनकर पुत्र सोक से व्याकुल माता को कुछ धहर हुआ और उसने अपनी पुत्र वधूत था पौत्राद को सांतना प्रदान की हरन्याक्ष की पति ब्रता इस्तरी भानो मती अपने पती के सरीर के बस्तर को लेकर सती होने को त्यार हुई माता दिती ने बहुत तेरा समझाया उसने कहा बेटी सती ना हो अभी तो मैं हत भाग्या जीती हूँ मेरे सामने तु अभी दुद मुही बालका है तेरा सती होना उचित नहीं है देख तो तेरा यह सुपुत्र तेरी और करुण द्रश्टी से देख रहा है इसको छोड़कर सती होना तुझको उचित नहीं है सती होना और ब्रह्म चर्शे अपना जीवन ब्यतीत करना ये दोनों ही सादवी इस्त्रियों के लिए पती बेयोक के समय के समान करतब्य है किन्तो हिरन्याक्ष की इस्त्री भानू अथवा भानू मती ने कहा मता आप क्या कहती हैं मिथ्या मोह में पढ़कर आप जैसी बीर प्रशवनी मता के लिए नारी धर्म को भूल जाना या जान बुझ कर भूला देना उचित नहीं क्या साद्वी इस्त्रीयों के लिए प्राणपती के अवसान में अगनी प्रवेश से बढ़कर भी कोई धर्म है क्या सास्त्र में नगनी प्रवेशाद परोही धर्मा नहीं लिखा है आप मुझे अपने प्राणपती की पदा नुगामनी बनने से क्यों रोकती है आप आग्या दें कि मैं अपने प्राणपती की पदानुगामनी बन भविश्य की साधवी इस्त्रियों के लिए इस्त्री धरम के उज्जल उधारण की अनुगामनी बनूँ अन्यता सतीना होने पर मेरा हिर्दय सदैव अपने प्राणपती के घातक विश्णू तथा उनके अनुयाईयों के प्रतिशत्रता करने में लगा रहेगा और उससे मुझे सांती नहीं मिलेगी ब्रात्री बदू के विशेस हट का समाचार पाकर देत राजहर्ण कश्यपू स्वेम समझाने के लिए उसके पास गया और उसके समझाने बुझाने पर भानु मती ने इस सर्थ पर सती होने का हट छोड़ दिया कि प्रतिदिन एक ना एक विश्णू भक्त का सिर काट कर उस के सामने लाया जावे और जव तक ऐसा होता रहे तव तक या तो विश्णू मारा ना जाए या संसार से बैश्णमों का पूनत अभावना हो जाए धिरन कश्यपू ने अपने ब्रात्री बदू की ये सर्थे मालनी और तदन सार ही अपने असुर अधकारियों को आग्या द हिरन्याक्ष की पत्नी भानुमती ने अपना हट छोड़ दिया और हिरन कश्यपू ने बिलगते हुए अपने परिजनों को सांतना दे अपने भाई का साम पराय करम विदिपूर्वक सुसंपन किया साम पराय करम से निब्रत होकर दैत्तिराज सासंतों करने लगा किन्त उस को रात दिन इस बात की चिंता सताया करती थी कि भाई का बदला कैसे लिया जाए उसकी यह चिंता तव और वी अधिक बढ़ जाती थी जव वह अपनी ब्रात्र वधू भानुमती को बैधव्य दसा में दुखित देखता था जव से हिरन्याक्ष को बराह भगवान ने मारा तव से हिरन्यकस्पू का चित कभी सांत नहीं रहा यद्यपी वह राज-काज करता था खाता पीता था और यथा सकती सवकार करता था तथा पे चिंतित भाव से निश्चिंत होकर नहीं उसको रात दिन यही चिंता घेरे रहती थी कि हम अपने भाई का बदला कैसे लें और भगवान विश्णू तथा उनके नाम वा निशान को संसार से कैसे मिटा दें उसने अपने राज में आग्या दे रखी थी कि हमारे आज में कोई विश्णू की पooजा ना करें उनके मंदिर ना वनुवावे और जो मंदिर कहीं भी हो उनको नश्ट व्रश्ट करके उनके स्थान में भगवान स्रीसंकर के मंदिर बनवाई जाएं उसके आग्यानुसार उसके अधकारी असुर बरावर विश्णू मंदिरो और बैष्णों पर भीष्ण अत्याचार करने लगे। बेचारे निरिह बैष्णव छिप लुक कर अपना जीवन धन और धर्म बचाते और ये न केन प्रकार से भगवान के मंदरों की रक्षा करते थे। और असंभव है कि देवताओं का पक्षपाती विष्णु मुझ पर भी किसी अवसर पर आक्रमन कर सकता है। इसी भैसे वह राजी की कार्यों को करता हुआ भी अनन्यान्य राजाओं और देवताओं पर आक्रमन नहीं करता था। एक दिन रात का समय था उसकी पतिब्रता धरमपतनी स्री कयादू उसके समीप गई उसने जाकर देखा कि स्वामी न सोते हैं और न जागते हैं। समादी की सी दसा में चिंता ग्रशित बैठे हैं। महराणी कयादू के जाने पर भी जब देत्यराज सावधान नहीं हुआ तव महराणी ने हाथ जोड़ कर कहा प्राणनाथ इस समय जबके दीन दुखिया प्रजाजन भी अपनी अपनी चिंताओं से निब्रत होकर आनंद पूरवक्स हो रहे हैं। आप जैसे परम यसुसी और प्रतापी किस चिंता में लीन हो रहे हैं। भगवन क्या मुझ दासी से कहने योग कोई बात है जिसके कारण आपने अभी तक इस आनंद दायनी सैया को सुसोवित नहीं किया। तुम को इस समय चिंता है। उससे तुमारा भी गनिष्ट सम्मंद है। अतैव हम अपनी हिरदय गत चिंता की बात को तुमारे सामने प्रकट करते हैं। किन्तो तुम इसे अपने ही मन में रखना, किसी दूसरे से चर्चा मत करना। प्राण प्रिये। जव से हमारे ब्रात को विष्णु ने बरहर रूप धारन करके मारा है। और देवताओं की सहायता की है। तब से दिनों दिन देवताओं का उत्साह बढ़ता जा रहा है। और हमारे सेना नायकों तक के मन में उदासीनता चाही रहती है। ये लक्षन बुरे हैं। तुम्हारे पुत्र धीर ब चेड़े हैं कि जिन में उनके साथ युद्ध करना आवे सकता किन्त हमने अपनी परिष्टती को ध्यान में रख उन प्रसंगों पर युद्ध छड़ने नहीं दिया। और उनको टाल दिया किन्त जब सत्रू का उत्साह बढ़ रहा है और वह जानता है कि हम अपनी परिष् भयानक दिखलाई पड़ता है अतेव हम चिंतित हैं और सोच रहे हैं कि इस समय हम को क्या करना चाहिए। कयादू बोली जीवनधार आपके विचार यथार्त हैं सत्रूं से विशेष्टा अपने भाईयों से जब सत्रूरता हो तो अधिक सावधान रहना चाहिए। मेरे विचार में आप मेरे पिताजी की संपत्ती से दानवी सेना और देत्त सेना को सुसजित करके देवताओं पर पुना एक वार आतंक जमा में और उस समय उनसे संधी कर लें और ऐसी संधी कर लें कि जो इस्थाई हो ऐसा करने से आपकी चिंता दूर होगी और देत्त कु सबू बोला बल्लवे तुम्हारी बातें अवस्य ही नीती युक्त और विचारनी हैं किन्तो इस समय देवताओं का उत्सा ऐसा बढ़ गया है कि उन पर पुना आतंक जमा लेना सहज काम नहीं है और यदिवे ना दवे तो युद्ध की आयोजना करने के पस्चात युद्ध अपकिर्ति करोगा जो म्रत्यू से भी अधिक दुगधाई है युद्ध करने में हमको भय है कि भाई के समान ही विश्णू संबब है हमारे उपर भी आक्रमन करे हमको ना तो देवताओं का भय है और ना हमको युद्ध में मरने का ही भय है किन्त भाई का बदला ना लेकर योही मरने से हमारे सिमन की बात मन में ही रह जाएगी, अतेव हमने यह सोच रखा है, कि हम सिग्र ही जाकर एकांत में तपश्या करें, और अमर्त्व प्राप्त करके पश्चात लोटें, वर प्राप्त करके जब मैं लोटाऊं, तब इन देवताओं तथा इनके पक्षपती विष्णू की खबर लूँ, जब तक मैं तपश्या से निब्रत होकर घर को ना लोटूं, तब तक तु अपनी अवधानता में अपने पुत्रों तथा मेरे सुयोग मंत्रियों और सेनापतियों के द्वारा सासन सूत्र चलाना। श्री कयादू बोली स्वामिन यद्य पे आपका छणवर का भियोग मेरे लिए सर्वता असन नहीं है, तथा पे आपके तथा अपने हित के लिए ही नहीं, सारे असुर कुल के लिए आपका विचार अत्यंत हित कर है, जब देवताओं ने भगवान विश्नु का सहरा लिया है, तब आपको भी किसी ईसुरी सक्ती का सहरा लेना आवस्सक है। भगवान करें, आप अपनी तपस्या में सफल होकर, मुझे सिग्र ही पुना अपने चरण की धूली से क्रत्य क्रत्य करें, भगवन आपके आज्यानुसार मेरे पुत्र शासन भार को सम्हाल लेंगे, आप किसी प्रकार की चिंता ना करें, भगवान स्री संकर हमारी रक्ष और बारता समाप्त होने पर उसने निश्चिंत होकर सयन किया, प्रातहका लोटकर नित नैमितिक क्रत्यों से निब्रत हो, हिरन कशपू ने अपने पुत्रों तथा मंत्रियों को समय से पहले ही बुलवाया, संगलाद आदि पुत्र तथा राज मंत्रियों के आजाने पर, नियम के अनुसार प्रमाण आदि के पश्चात दैत्यराज स्रीहिरन कर्शपू ने अपना अभिप्राय प्रकट किया, और मंत्रियों पर राजभार शौंप कर, अपने पुत्रों को उनके अधिकार में दे, सुंदर सरवार्थ सिद्धिकारक मुहुर्त में तपश्या करन और मंत्रियों ने तथा बिद्वान ब्रहमणों ने यात्रा को इस्तगित करने की सम्मती भी दी, किन्तु दैत्यराज हिरन कर्शपू ने किसी की बात पर दिहान नहीं दिया, और अपने विचार पर द्रण रहकर यात्रा कर दी, हिरन कर्शपू अपने थोड़े से ब्रहमाचारों को सुनकर देवताओं के प्राण पखेर उड़ने लगे, सारे की सारे देवता अपने स्वामी इंद्र के पास पहुंचे, देवराज इंद्र ने देवताओं की बातें सुनी, और यह जानकर कि हिरन कर्शपू हम लोगों के साथ युद्ध करने के लिए ब्रहमाचारों जी ने देश अगनी से पीड़त देवताओं की बातें सुनकर कहा, कि आप लोग अपने अपने इस्थान को जाईए, हम इस सम्मंद में यतोचित विचार और उपचार करेंगे, आप लोग भैवीत होकर नहीं, सांत चित से भगवान स्री लक्ष्मी वे आप लोगों की रक्षा करेंगे, देवताओं के चले जाने पर जगत सरष्टा परम्पिता ब्रहमाजी विचार करने लगे, कि इस समय हमको क्या करना चाहिए, कौन सा ऐसा उपाय है, जिससे दैत राज हिरने का स्पू आपने घोरत अप से निब्रत हो जाए, इस चिंत पित्री चरण आप किस चिंता में इस समय लीन हैं, क्या आप दैत किराज हिरने कश्पू की तपश्या को भंग करना चाहते हैं, यद आप यही चाहते हैं, तो मुझे आग्या दें, मैं जाता हूँ, और अनयास ही उसको तपश्या से ब्रक्त किये देता हूँ, परम्पिता नारज जी ने मारग में परवत मुनी को भी साथ मिलिया, और दोनों ही महर्शी अपनी सिद्धी के प्रभाव से कलविंक नामक पक्षी वनकर केलास के सिखर की ओर चल दिये, थोड़े ही समय में, दोनों ही कलविंक पक्षी वहां जा पहुंचे, जहां दैत राज हिरन के लगन था, पक्षियों ने दैत राज के समीप जाकर उच्छ स्वर से कहा, ओम नमो नारायनायाए, ओम नमो नारायनायाए, ओम नमो नारायनायाए, ध्याना वस्तित दैत राज के करण में हमंत्र बज़रपात के शमान हुआ, और विष्णु नाम से उसका ध्यान भंग हो किन्त फिर भी उसने चित को सांत कर लिया और तपस्या छोड़ी नहीं कुछ ही समय बाद दोनों ही पक्षियों ने पुना उच स्वर से कहा ओम नमो नारायनाया ओम नमो नारायनाया इस बार देत्यराज हिरन कष्षपू से क्रोध समहारा नहीं गया और उसने तपस्या छोड़ अपना धनुस उठाया और पक्षियों को मारने के लिए बांढ चड़ाया ज्यों ही दैत्य राज धनुस उठाने लगा त्यों ही महरसी नारद और परवत्मुनी दोनों ही जो पक्षी के रूप में थे वहां से उड़ गए पक्षी तो उड़ गए किन्त हिरन कस्पू का क्रोध सांत नहीं हुआ और वह उसी क्रोध के वसीवुत हो तपस्या को परित्या कर अपने इस्थान को चला गया यद्यपी दैत्यराज असफल मनुरत होने के कारण उड़ासीन था तथा पि उसके आगमन से राजधानी में आनंद मनाया जाने लगा लोग प्रसंद चित्त से दैत्यराज की दर्सनों को पहुँचने लगे दैत्यराज ने भी दरवार में अपना अभिप्राय प्रकट नहीं किया और सांत चित्त से किंत उदासीन ताके साथ वह राजकाज की देखवाल करने लगा किसी प्रकार दिन बीत गया और रात्री का समय आया दैत्यराज भी अपने कार्यों से निब्रत होकर सय नागार में जाबिराजा और महरानी कयादु भी धीरे धीरे वहां जा पहुँची महरानी कयादू उसी दिन रितु इसनान से निब्रत हुई थी और अपने प्राणपती की सेवा के लिए लालायत थी महरानी कयादू ने जाकर पती को प्रणाम किया और आग्या पाने पर बैठ गया दोनों में बाते होने लगी और दोनों ही दामपत्य प्रेम में सलगन हो गए किन्त समय पाकर महरानी कयादू ने कहा प्राणनाथ आपने चरंकालिन तपश्या के लिए प्रस्तान किया था किन्तो आप तो सिग्र ही लोटाए हैं इसका कारण क्या है क्या हुआ कारण मेरे जानने योग है हिरन ने कर्षपू बोला हे कामनी हमने अपने मंत्रियों तथा बिद्वान ब्रहमनों के वचनों को नहीं माना और भाती भाती के अफसगनों के होती हुए भी यात्रा की थी उसका जो फल होना चाहिए था वही हुआ यही तुम कुसल समझो कि केवल यात्रा ही असपल हुई और कोई बिग्न नहीं हुआ कयादू बोली स्वामिन क्या तपस्या के योग्य समचित इस्थान नहीं मिला अत्वा तपस्या में कोई बिग्न उत्पन हो गया हिरन कर्शिप बोला प्राण प्रिये तपस्या के लिए इस्थान तो बड़ा ही सुन्दर और एकांत कैलास परवत का सिखर था और हमने तपस्या आरंब भी कर दी थी किन्त जहां पर हम तपस्या कर रहे थे वहीं पर दो कलविंक पक्षी पहुँच गए और वे जोर जोर से कहने लगे ओम नमो नारायनाया ओम नमो नारायनाया एक बार तो हमने अपना क्रोध समहाला और ध्यान तूटने पर भी हम पुना ध्याना बर्ष्तित हो गए किन्त जब बारम बार उन दोनों पक्षियों ने हमारे घोरशत्रू के इस्तुति रूपी ओम नमो नारायनाया मंत्र का उचारण किया तव तो हमारा क्रोध शीमा से बहार हो गया और हमने तपश्या करना छोड उन पक्षियों को मारने के लिए धनुस बान उठाया किन्त हमारे सावधान होने से पहले ही वे दोनों पक्षि न जाने किस तरह किस दिसा की ओर उड़ गई हमारा क्रोध इतना बढ़ गया था कि फिर सांत नहीं हो सका और हमने तपश्या छोड घर के लिए प्रस्तान कर दिया यही कारण है हमारे सिग्र एवं बिना मनोरत सिद्धी के बापस आने का जिस समय दैत राज हिरन के शपूने ओम नमो नारायनाया इस मंत्र को चारण किया उसी समय महरानी कयादू को गरवाधान हो गया मंत्र के प्रभाव से ही उस दैत राज के बीर और दानवी महरानी कयादू के गरव में एक ऐसा परमभागवत जीवजा पहुँचा जिसकी महिमा आज तक सारा संसार गा रहा है परमभागवतों की कताएं भागवत लोग गाते हैं किन्त वह ऐसा परमभागवत था जिसके यसको आस्तिक एवं नास्तिक सभी लोग गाते हैं और उसी के पदानुगामी बनने तथा अपनी संतानों को उनका पदानुगामी बनाने में अपने आपको क्रत्य क्रत्य समझत पाठगण दानवी कयादू के गरव में वह कौन महापुरुष्था, कौन सा परमभागवत था, कदाचित आप लोग समझ गए होंगे, किन्त हम भी इस पश्ट बतला देना चाहते हैं, कि वह महापुरुष्था, हमारा चरित्र नायक परमभागवत देत्यर्शी पहलाद। किन्त बस्तुता उनके गरवाधान का संसकार उनकी परमभागवत था के वड़ाने में एवं प्रशिद्य करने में अधिक सहायक हुआ होगा, इसमें भी संदेह नहीं। इसी को कहते हैं, कि जैसी हो भवतव्यता, वैसी उपजे बुद्धी, हिरन्याक्ष एवं हिरनकश्यपु के गरवाधान के समय की घोर संद्यावेला का फल, तदन रूप तथा परमभागवत पहलाद के गरवाधान के समय का नारायनाय। मंत्र का उच्चारण और उसका फल देखकर क्या भारतवासी अपने महरशियों के प्रतिपादित गरवाधान की सुद्धता और महत्ता का अनुमान करेंगे, तथा उन उधारणों से अपने तथा अपनी संतानों के लिए कुछ सिच्छा गरहन करेंगे। महरानी कयादु घरववती हैं इस समाचार को सुनकर देत्यराज ने अपने आचार चरण स्री शुक्राचार जी से प्रार्थना की कि आप इस बालक के यतोचित पुन्सवन आदि संसकार यथा समय करामें और मेरे लिए कोई ऐसा यात्रा का सुन्दर महुर्त बतलामें कि जिसमें मैं सफलता के साथ लोटकर आ सकूं देत्यराज की प्रार्थना सुरकर देत्याचार चुप रहे गए आचार चरण के मोना वलंवन को देखकर देत्यराज ने कहा कि भगवन आप मोन क्यों हो रहे हैं मैंने जो प्रार्थना की है उसके सम्मंद में आपने कुछ बतलाया कि आपकी यात्रा किस दिसा की ओर होगी और ना यही बतलाया कि किस कार के लिए होगी और जब तक वह बित्विवरण नहीं बतलाते तब तक ठीक ठीक मोहर्त बतलाना संभव नहीं है हिरन कश्यपू कहने लगे भगवन मेरी यात्रा तपो भूमी की और उत्तर दिसा को होगी और मेरी यात्रा का उद्दे से तपस्या द्वारा अपूर वर प्राप्त करना होगा स्री सुक्राचार जी कहने लगे हे कश्यपूत्र आपके समान इस समय कोई भी भागवान नहीं आपको ईश्वर ने दूद पूत से भरा पूरा कर रखा है आपका प्रताप सारे जगत में फैला हुआ है आपको तो आप में किसी बात की कमी नहीं प्रतीत होती फिर आप किस अभिप्राय से राज पाट के इस दुरलव सुक को छोड़कर तपस्या करने के लिए जाना चाहते हैं हम तो आप से यही कहेंगे कि आप राज काज देखें और तपस्या का विचार त्याग दें स्री हिरन कश्वू बोले आचार जरन आपने मेरे हित के विचार से जो उप इसे सड़ी अंत्र रचा करते हैं एक तो तितलो की दूसरे नीम चड़ी की कहावत के अनुसार उनको विष्णू सहयक मिल गए हैं ऐसी दसा में मैं अपनी बर्तमान सक्तियों से उनका सामना करने में अपने आपको पूर्ण तया समर्त नहीं पाता अतयव यदि तपस्वा द्वारा देवताओं से अभय हो जाऊं तो मैं अपने असुर समदाय को अधिक लाप पहुचा सकूंगा तथा अपने प्राण प्रिय भाई के बद का समुचित बदला ले सकूंगा भगवन आप सत्य मानिये जब से प्यारे भाई हिरन्याक्ष को इन धूर्तों ने धोके से डाल कर पाताल में जाकर के बरहा रूपधारी विश्नु द्वारा मरवा डाला है तव से मुझे रात दिन निद्रा नहीं आती और इर्षा द्वेश एवं क्रोध से मेरा सरीर जल रहा है जब तक मैं अपने सत्रूं को उनकी गती को नहीं पहुचा दोता तव तक अपने भाई का बदला नहीं ले लेता तव तक मुझे सांती नहीं मिल सकती अतेव आप अब मुझे रोके नहीं प्रत्ता आग्या दें और सुब मुहुर्थ बतला कर आसरवाद दें कि जिससे मैं अपने मनुरत को प्राप्त कर देत्ति कुल का उध्धार करूँ स्री सुक्राचार जी महराज हरन कशपु का समचित हट देख उसको आशिरवाद पूरवक तपो भूमी की यात्रा का उत्तम मुहुर्थ बतला कर अपने आसरम को गए और उधर देत्ति राज ने पुनह तपो भूमी के लिए यात्रा की तैयारी की यात्रा करने के पहले देत्ति राज हरन कशपु अपनी महराणी कयादू से मिलने के लिए अंतह पुर में गई महराणी कयादू भी प्राण पती के सुब आगमन का समाचार पाकर बड़ी प्रसन्न हुई और जोही देत्ति राज ने अंतह पुर में प्रिवेश किया त्योही उसने आगे जाकर सादर एवं सब प्रेम सबने करवद्ध प्रणाम किया और ले जाकर महराज को सुन्दर आ प्राण पर आसीन कराया स्री हिर्ण कर्षपू बोले है देवी आज हम तुम्हारे पास अधिक समय तक प्रेमालाप ने करने के लिए नहीं आये हैं प्रत्ता तपो भुमी की दिर्ग यात्रा के लिए बिदा मांगने आये हैं तुम हमारी ग्रहश्वरी तो हो ही किन्तु सा प्राणे स्वरी भी हो हम जानते हैं कि तुम जिस दानब कुल की दुहिता हो उस कुल के अनुरूप ही तुम में सारे सद्गुन बिद्धिमान हैं अतैव अब तुम हमारी दिर्ग कालीन अनपश्थिती में अपने पुत्रों के द्वारा सासन करना और अपने दोनों कुलो की मर्यादा का पालन करना महरानी कयादू ने यात्रा के समय रोकना असुब समझ कर सास्त्रू नयनों से प्राण पती की और करण पूर्ण द्रश्टी से देखा और कहा हे नात आपकी आग्या सिरोधार है किन्त इस समय ये देवतागन बड़े ही धीट हो रहे हैं और आपक की उपस्ति में भी जब ये उत्पात करने से नहीं बाज आते और समय समय पर आक्रमन करने की तैयारियां किया करते हैं तब आपकी दीर्ग काली नयात्रा का समाचार पाकर संभव है ये घोर उपद्रव करें उस दसा में मैं अवला क्या कर सकूंगी हिरन करशपू बोले हे प्राण प्रिये तुम ठीक कहती हो किन्त यथा सम्भव हमारी दीर्ग यात्रा का समाचार गुपत रखना और अपने पिताजी को भी सावधान कर देना यद हमारी अनपस्तिती में देवतागन कायरों और चोर डाकूँओं की तरह आक्रमन करेंगे तो भगवान तुमारी रक्षा करेंगे और मैं लोटकर उनको उनका मजा चखाऊंगा महरानी कयादू से बिदा हो देथ राज हरन करशपू दरवार में आये और मंत्रियों द्वारा पुत्रों को राज भार शोंपा यात्रा के समय आचार गण उपस्तित थे और सभी आज ने ऐसा भीषण तफ करना आरम किया कि जैसा कभी किसी देव दानव अथवा दैत ने नहीं किया था उसकी तपस्या का समाचार धीरे धीरे फैलते फैलते सरवत्र फैल गया और देवताओं में बड़ी खलवली मच गई सुर हों चाहे असुर जब तक भोगों से बेरा आंत नहीं हो सकता यही देवताओं की दसा थी उनको चिंता थी कि ऐसा ना हो कि कोई ऐसी तपस्या करें जिससे हमारे उपर विपत्ति आ पड़े इसी कारण से अपने प्रवल सत्रु दैत राज हर्ण कर्षपू की तपस्या की समाचार से देवताओं में हाहा कार मच गया और उनको नीद का आना दुरलब हो गया, उनके लिए सांती की प्राप्ती असंबब हो गई, और उन्हें चारों और भायत दिखलाई देने लगा। वो समाज में भय और चिंता चा गई, नद और नदियों के जल सूख गई, भूकंप एवं जौला मुखी के प्रकूप पारंबार होने लगे, जिससे बड़े बड़े अचल परवत भी हिलने डोलने तथा उड़ उड़ कर दूर गिरने लगे, समुद्र मानो खौलने लगे, उलका पात ही नहीं, बड़े बड़े तारे भी बहुत आयत से गिरने लगे, और दिगगहा से मानो दसों दिसाई जलने लगी, इन उत्पातों को अपने लिए असुब समझ कर भैवीत हो, देवता लोग जगत पिता परमपिता ब्रहमा जी की सरण में गए, परमपिता ब्र पिताया, देवताओं ने जगत सरष्टा परमपिता ब्रहमा जी को सादर एवं सबने प्रणाम करने के पश्चात, अपनी कथा सुनानी आरंब की, देवराज इंद्र ने कहा, हे सर्व जगत के पिता महा, हम लोगों को आजकल देथ राज हिर्ण कष्वकु की तपश्या से बड़ा ही कष्ट और भविष्च के लिए भय हो रहा है, हम लोगों को पता चला है, कि वह इस बार तपश्या द्वारा अमरत्त प्राप्त करना चाहता है, और हम लोगों ने यह भी सुना है, कि वह अमरत्त प्राप्त करने के पश्चात, हम लोगों के रक्षक भगवान व भोनों में तो हम लोगों को फिर कोई दूसरा आस्रेदाता ना मिलेगा। देवताओं को आस्वासन देते हुए परमपिता ब्रह्मा जी ने कहा। आप लोग भैवीत ना हो। भगवान विश्नु को मारने वाला कोई नहीं है। और ऐसा विचार करना नितांत मूर्ख था है। आप लोग सांत चित से अपने अपने स्थानों को जाएं तथा भगवान श्री विश्नु आपकी रक्षा करेंगे। आप लोग घबडाईए नहीं। देवता लोग अपने अपने स्थान को गए। किन्तो देवराज इंद्र को धैर नहीं हुआ। और उन्होंने जाकर मदरान्चल में देत्राज को तपश्या करते हुए स्वयम देखा। उन्होंने देखा कि वह कठिन तपश्या के कारण मृत प्राया हो रहा है। उसके सरीर में न रक्त है न मास वह सूख कर ठटरी हो गया। सरीर में केवल हड़ियां रह गई हैं। हड़ियों पर भी चीटियों से अपना घर बना रखा है। दीमकों ने चारों और अपना आदिपत्त जमा रखा है। और कहीं पर कोई चेतना के चिन दिखलाई नहीं पड़ते। ऐसा प्रतीत होता है। मानो किसी काठ के खम्मे में दीमक लग गई है। और वह निकम्मा हो गया है। दैत्ति राज हिरन कश्वपू की यह दसा देखकर देवराज इंद्र मन ही मन बड़े प्रसन हुए और कुछ और ही सोचते हुए अपने इस्थान को लोट गई। देवराज इंद्र हिरन कश्वपू की दसा देखकर जब अपने इस्थान पर पहुँचे तब उन्होंने अपने मंत्री वर्ग को बुलाया और उनसे प्रामर्श किया। सभी लोग एक मत हुए कि इस समय जब कि हिरन कश्वपू तपश्या के कारण निर्जीव सा हो रहा है हम लोग यद उसकी राजधानी हिरन पुर पर आकरमर करें तो अपने नैसरगिक सत्रू असुर समधाय को सदा के लिए नश्ट व्रष्ट कर सारे संसार में अपना प्राया हिरन कश्वपू के लोटने की आसा नहीं फिर भी यदि वह लोटेगा भी तो निस सहाय होने के कारण उससे हम लोगों को कोई भै ना होगा ऐसी मंत्रणा कर देवराज इंद्र ने शीगर ही अपने दलवल के साथ सहसा हिरन पुर पर घोर आकरमन किया हिरन कश्वपू की अनपस्तिती में उसकी राजधानी पर सहसा आकरमन होने से असरों को बड़ी चिंता हुई एक तो जव से हिरन्याक्ष का बद हुआ था तब इसे असरों के हिर्दय में देवताओं की ओर से भै बना रहता था दूसरे जो एक मात्र सहरा था वह देथ राज हैन्यकर स्वपू भी तपस्या कर रहा है इस कारण असरों की सेना में उत्साह नहीं था महारानी कयादू के उत्साहित करने पर देवताओं की सेना के सामने ये लोग गए अवस्य किन्तु अहतोत साह होने के कारण उनका सामना करने में असमर्त रहे थोड़े ही दिनों की लडाई में राजकुमार ने आत्म समर्पन कर दिया और असुर सेनापती भी बांध लिये गए न जाने कितने असुर लडाई में मारे गए और कितने ही अंग भंग हुए अधिकांस असुर भाग गए भाग कर घूर बनो तथा गिर कंदराओं में जा अनायास प्राप्त अपने इस अपूरु विजय से देवराज इंद्र तथा उनके सहयकों का मन बढ़ गया और वे मधांद एवं क्रोध के वसीवूत होकर देत राज हिर्ण कर्षपू के अंतह पुर में गुसने को देत हुए कुछ चतुर एवं न्यायप्री मंत्रियों ने उनको इस अनुचित कार करने से रोका भी किन्तो देवराज विजय के मद से मतवाले हो रहे थे अतहा उन्होंने किसी की भी बात नहीं सुनी अन्तह पुर में जा देवराज इंद्र ने वह काम किया जो देवताओं के लिए सर्वता निंदनिय था उन्होंने देथ राज के अन्तहपुर को जला कर भस्म कर दिया और उनके सारे एसर को लूट लिया इतना ही नहीं परमसती गर्ववती महाराणी कयादू को भी वे बरजोरी पकड़ ले चले महाराणी कयादू ने करण करंदन कर अपने छोट कारे की प्रार्थना की और गर्ववती होने के कारण अपने को पाउं पे यादे चलने में असमर्थ बतलाया किन्तु देवराज तो मदांद हो रहे थे उनको तो अपने अपोर्व एवं अनायास विजय का नसा चड़ा थ अतयव उन्होंने महाराणी कयादू की करणा पूर्ण समुचित प्रार्थना की भी अवेलना की और चलते बने मार्ग में महाराणी कयादू के करण तरंदन से सभी सहर्दय प्राणी दुखित हुए किन्तु मदांद देवराज के सामने जाकर कुछ कहने की कोई हिम्मत नह अरज्जी मिल गए महाराणी कयादू की करण बाणी उनका बिलाप और उनकी दसा ने महरसी नारद जी को बीच में पढ़ने के लिए बाद्द किया महरसी नारद जी को किसका भै था वे तुरंट खड़े हो गए और देवराज इंदर से कहा हे बिजय सुरण राज सावधा बिजय के मद में तुम जैसे बीरों को मदांद हो जाना उचित नहीं यही सत्य है जब तुमें अपनी छमा सीलिता का पर्चे देना चाहिए असुर तुमारे सत्रू है तुमने उन पर इस समय कायरों के शमा नाकर्मन किया है जिस समय उनका अगवा तपश्या में लीन है ऐसी दसा में बिजय की महता कितनी है इसको तुमारा हिर्दे स्वयम स्विकार करता होगा फिर भी तुम इतने मदांद क्यों हो गए हो कि इस परमसादवी गरववती महारानी कयादू को पकड़ कर ले जा रहे हो और पाउं पे आदे ले जा रहे हो तुमको इसमरन रखना चाहि होते हैं और अविमान तो भगवान का आहार है तुमको ऐसा दुसकार करना अच्छा नहीं लगता जिसे कल जब तक हिर्ण कस्वू तपश्यवदारा अमुक बरदान प्राप्त कर लोटे और तुमको पराजित करें तब लोग कहें कि तुमको तुमारे ही पापों का फल मिल रहा है हे देवराज इस साधवी को तुरंत छोड़ दो और सावधान होकर सीधे अपने स्थान को चले जाओ देवराज इंद्र बोले भगवन आपकी आज्या का पालन करना मेरा परमधरम है और आपकी आज्याएं मेरे लिए सदैव कल्यान प्रद होती हैं किन्तो आज जो आप इस दानब पुत्री कयाद उपर दयार्द हो रहे हैं और इसको छोड़ाने की आज्या दे रहे हैं इसमें कुछ मुझे कहना है महर सीवर दानब और दैत कुल हम लोगों के कैसे सत्रू है यह आप से छिपा हुआ नहीं है इस युद्ध में मैंने सारे असुर कुल का सं जान बचा सके हैं कायरों से भए नहीं और जो बंदी हैं उनसे भी भए नहीं है किन्त इस दानब तनया कयादू के उदर में गर्व है और इसलिए मैं इसको ले जा रहा हूँ कि जिसमें इसके गर्व से उत्पन दैत्त राजकुमार हम लोगों के लिए आगे बादक ना हो नीती में लिखा है कि सत्रू को निस्यस ही करके सांत होना चाहिए सत्रू पर दया करना दया नहीं कायरता है महरसी नारजी बोले हे सुर्पते तुम भूलते हो इस सादवी के गर्व में जो बालक है उसकी महिमा तुम नहीं जानते इसके गर्व में परम भागवत बालक है और उसके द्वारा न केवल देवताओं का प्रत्यता सारे जगत का कल्यान होगा। और अधरम मूलक असरों का संगार होगा। तुम इस साधवी को तुरंत छोड़ दो और अपने आरापराद के लिए इस साधवी से तुरंत छमा की याचना करो। इसी में तुम्हारा कल्यान है। महर्शी नारज जी ने कहा बेटी घबडाने का कोई कारण नहीं। बीर पत्नियों को ना जाने कैसे कैसे संकट में समय काटने लगते हैं। और अंत में सुख संपत्ती का उपभोग प्राप्त होता है। तुम धैर धारन करो। सेगर ही तुम्हारे प्राण पती दैत्तिराज मनोवांचित वर प्राप्त करके आमेंगे और तुम्हारे सौभागे को सुसोवित करेंगे। वे अपने बरदान के प्रभाव से संसार भर का सामराज पना प्राप्त करेंगे। देवदानव ही नहीं सारे दिगपाल भी आसा भरी द्रष्टियों से उनकी सेवा करेंगे और तीनों लोग तथा चौदें भूवनों में उनके बिजय का डंका बजेगा इतना ही नहीं तुम्हारे इस गर्ब से जो बालग उत्पन होगा वह तुम्हारे आगे और पीछे की न जाने कितनी पीडियों को तारने वाला होगा एवं उस पुत्र के द्वारा तुम्हारा दैत्य कुल संसार में अनंत काल तक प्रसिद्ध और प्रसंसित रहेगा यद तुम भैवीत हो और इस समय राजपाट छिन जाने तथा घरद्वार नश्ट वरष्ट हो जाने से तथा देवताओं के आतंक से तुमको कश्ट और भै हो तो भी तुमको घबडाने का कोई कारण नहीं तुम हमारे साथ हमारे आस्रम में चलो और सुक सांती के साथ रह हो हे बेटी दानव सुता तुम अधीर मत हो जब तुम्हारे पतिदेव तपस्या से लोटकर आमेंगे तब हम तुमको उनकी सेवा में सुक पूर्वक पहुंचा देंगे महरसी नारत जी के आग्या के अनसार महरानी कयादू उनके आस्रम को गई और उनकी पर्ण कुटी में रहने लगी यद्यपी प्रसब समय दीरे-दीरे समीप आने लगा तत्था पे महरानी कयादु को प्रसब की चिनता न थी क्योंकि महर्सी नारद जी की क्रपा से उनको इच्छा प्रसब की सक्ती प्राप्त हो चुकी थी और वे निश्चिंत थी किन्त देत राज हरन कश्पु की पटरानी और दानव राज जम्म की दुलारी पुत्री जो सदा राज भवनों में निवास करती थी सेक्णों दासियां जिनकी शेवा सुस्रुवा में लगी रहती थी और संसार का कोई ऐस और ऐसा नहीं था जो उनके पैरों पर लोटता न रहा हूँ वही आज जंगल की एक कुटी में महरसी नारज जी की कृपा से अकेली काल शेव कर रही हैं यह कुटल काल की गती और संसार के बिच्चित्र बिधाता की बिच्चित्र मती के अत्रिक्त और महरसी क्या है महरसी नारद के बचनों से महरानी कयादू बड़ी ही धीरता के साथ अपना काल छेप कर रही थी फिर भी समय नहीं काड़ता था और कभी कभी एकांत में बहुत सी उदास होकर चिंतित दीग पड़ती थी उनको चिंतित देखकर एक दिन महरसी नारद जी ने कहा हे बेटी तुम चिंता मत करो तुम्हारे दिन सीगर ही लोटने वाले हैं महरसी नारद के बचनों को सुनकर महरानी कयादू ने कहा भगवन मैं अपने साररिक सुख के लिए चिंतित नहीं मेरे पुत्र को देवराज इंद्र ने बंदी बना लिया था मेरे न जाने कितने पित्री कुल के सगे संबंदी बंदी बन गए उनकी क्या दसा होगी मुझे इसी बात की चिंता रहती है मुझे आपके बचनों पर और आपके आसिरवाद पर पूरा विश्वास है अतैव मुझे प्राण पती देथ राज की चिंता नहीं इस प्रकार इस समय समय पर महरसी नारत जी और महरानी कयादू के बीच बातें हुआ करती थी और समय भी अप्रहत गती से आगे बढ़ता चला जाता था एक दिन जब कि गरवस्त पहलाद अधिक चेतन हो चुके थे और पूर्व जनम के प्रभाव से उनको स्रवन आदी बिस्यों का यतिष्ट ग्यान प्राप्त हो चुका था तव महरसी स्री नारत जी ने एकांत में महरानी कयादू को सम्मोधित करके बहाने से करवस्त बालक पहलाद को ग्यान का मर्ग्व सुनाया था महरसी नारत जी ने जो महो पदेश दिया था वो संचेप में इस प्रकार था महरसी नारत जी बोले बेटी कयादू मानव जीवन छण भंगुर है अतयव इस सरीर को इस्थाई समझ किसी धार्मिक कारे को टालते हुए बियर्थ काल छेप करना भूल है बालकपन से ही जो भगवान स्री लक्षमी नारायन की अनने भक्ती अत्वा प्रपत्ती सरनागती में लग जाता है वही बड़ा पंडित और ज्यानी है यह मनश जनम महा दुरलव होने पर भी अस्ताई है अत्यव इसका सद्प्यो करना ही सवसे बड़ी बुद्ध मता है इस असार संसार में मानव जीवन के लिए सवसे स्रेष्ट भगवत चरनारविंद की सरनागती है सास्त्रों में भगवान विष्णू की छे प्रकार की सरनागती कही गई है परभ्रम परमात्मा भगवान विष्णू सर्व व्यापी समस्त आत्माओं के प्रिय और सुरद हैं उनके यहां किसी जाती किसी अवस्ता और किसी लिंग का भेदभाव नहीं है भगवान की प्रपत्ती साधना में मनुष्य मात्र अधिकारी है अर्थात इस भागवत धरम में इस प्रपत्ती योग में ब्रहमण आदी वर्ण एवं जाती की उत्मता अपेक्षित नहीं है इस्त्री पुरुस आदी की विशिस्ता नहीं है और ब्रहमचर आदी ब्रत पुर्ण तीर्थ इस्तान आदी पुर्ण काल के पर्व यग्यादी उत्तम कार्य तथा अवस्था विशेष भी अपेक्षित नहीं है अर्थात प्रपत्ती योग में भागवत धरम में एवं भगवान विश्नु की सरणा गती में सभी जाती सभी आस्रम और सभी अवस्थ के मनुष्य अदिकारी किसी देश इस्थान समय एवं गुण विशेष की नाव मात्र के लिए भी आवसकता नहीं है केवल द्रण विश्वास पूर्वक सरणागत होने की आवसकता है ब्रहमन छत्रिय वैस्य सूद्र अंत्यज आदी सभी जाती के लोग तथा इस्तरी एव हम बालक भी परम पितापरमेश्वर की प्रपत्ती करते हैं इसी कारण सादु जन सभी प्राणियों को प्रपत्ती का उप्देश देते और यथा सम्व प्रणियों को प्रपन्न मनाने की चेश्टा करते हैं यद बीच में कोई उपाई बिग्न ना आ पड़े तो प्रपत्ति का फल मानव जीवन को सबसे अधिक सीग्र फल दाई होता है और बिग्न आजाने पर वह निश्वल नहीं जाता फल में समय का बिलम्ब भले ही हो जाए किन्त प्रपत्ति का फल अक्षे है वह नश्ट नहीं होता और प्रपन्न सरनागत को एक ना एक दिन अवस ही मिलता है महरानी कयादू कहने लगी भगवन मेरा दानव कुल में जन्म हुआ और मैं दैत्तिराज की राज महसी हूँ अतैव मैं इस विशे में सरवता अनविग्य हूँ आपने मुझे भगवत प्रपत्ति अत्वा भगवान स्री विश्नु की सरनागती के जो छे भेद बतलाए हैं वे कौन-कौन से हैं और उनका पालन कैसे होता है इसको बतलाने की भी आप कृप्या करें महरसी नारजी बोले बेटी दानव पुत्री तुमने सरनागती के छे भेदों को ठीक ही पूचा है जव तक स्रोता वक्ता के कथन को आध्यो पांत यथार्त रूप से समझ नहीं लेता तव तक वक्ता का परिस्रम सफल नहीं होता अतायेव तुमने हमारे कथन को सरवांस में समझने की चेश्टा की है यह प्रश्णता की बात है बेटी का याधू सरणागती के छे भेद नहीं छे अंग हैं प्रपतिरा नुकूलश्य संकल्पो प्रतिकूलता विश्वासो बरणम्यासा कारपन्यामिति सर्विधा अर्थात अस्टांग योग के अनुशार प्रपति के छे अंगों को छे बेद के नाम से पुकारा गया है भगवान की अनकूलता का संकल्प करना भगवान की प्रतकूलता का वर्जन करना भगवान अवस ही हमारी रक्षा करेंगे यह द्रण विश्वास रखना रक्षक के रूप में भगवान का वरण करना भगवत चरणारविंद में आत्म समर्पन करना और अपने आपको सर्व असमर्थ जानना इनी छे अंगों के सहित प्रपत्ति के अर्थात सरणागति के धरम के अनेक भेद माने गए हैं, जो करता के स्वभाव आदी के भेद से सम्मंद रखते हैं। काय की वाच की एवं मानशी रूप में सरणागति तीन प्रकार की मानी गई है और उन तीनों में भी एक एक के गुण भेद से तीन तीन प्रकार माने गए हैं। जैसे सात्यक, कायक, राजसिक, कायकी, तामसिक, कायकी ये तीन भेद कायकी सरणागति के हैं। और सात्यक मानशी, राजसिक मानशी, तामसिक मानशी ये तीन भेद मानशी सरणागति के हैं। हे बेटी इन प्रपत्तियों के लक्षन का वर्णन सास्त्रों में बड़े विस्तार से किया गया है किन्तो संचेव तहा उनका सारांस हम तुम को सुनाते हैं। जो चिन्य स्वयम धारन करने के हैं उनको स्वयम धारन करना और जो आचार चरणों द्वारा धारन करने योग्य हैं उनको आचार चरणों द्वारा धारन करना चाहिए। जो भगवत प्रपन आचार चरणों के उपदेश अनुसार उनके अधीन होकर मंत्रार्थ को भली भाती न जानकर भी भगवन मंत्रों का मूल मंत्र उच्चारण करते हैं उनकी प्रपत्ती वाचिकी प्रपत्ती के नाम से कही जाती है और भगवान के आईूद आधी चिन्मों से युक्त जो प्रपन अपने आचार चरणों के द्वारा मूल मंत्र के अर्थ को प्राप्त करते हैं और उस मंत्रार्थ का अनूसन्धान पूर्वक आचार की आज्यानुसार आनकूल आधी प्रपत्ती के छह अंगों को धारन करते ह उन प्रपन्नों की सरनागती मानसी सरनागती कहलाती है बेटी कयाधू इन प्रपत्तियों में जो साथ्यों की राजसी और तामसी के रूप में भेद किये गए हैं उनको हम अब कहेंगे तुम ध्यान दे कर सुनना छेओं अंगों से युक्त उनकाय की वाचकी और मानसी प्रपत्तियों के तीन तीन भेद इस प्रकार माने गए हैं कि जो प्रपत्ति मोक्ष प्राप्त की विरोधनी तामसी होती है उसके करता के हार्दिक भाव भूत द्रोहात्मग भूत सिंहास आदी इच्छा से प्रेरित होकर सर्व भूतान उकंपी सर्व जीव दया पर भगवान स्री विश्नु के प्रशन होते ही जो प्रवत्ति राजिसी नाम से कही गई है उसके करता के हार्दिक भाव एहिक और आयुश्मिक इहलोग और परलोग के नाना प्रकार के भोगों को प्राप्त करने की इच्छा से अकामई कवत्सल निसकाम के एक मात्र प्रिया इंद्रिय गण के नियंता भगवान हिर्शी के इसके प्रसन होते हैं और जो विप्रपत्ती सात्व की नाम से कही गई है उसके करता के हार्दिक भाव समस्त त्रैवरकिक आर्थिक कामिक धार्मिक कामनाओं से परे सुद्ध दाश्य भाव भगवत कई रंगरूपी फलकी इच्छा वाले होते हैं इन तीनों सरनागतियों में तामसी सरनागती निंदनिय राजसी साधारण और सात्य की उत्तम मानी गई हैं इसलिए प्रत्यक भ्यक्ति को चाहे वह किसी जाती का हो किसी धर्म का हो किसी अवस्था का हो और चाहे किसी भी देश का हो भगवत चरनारविंद की अनन्य भक्ति भगवत चरनारविंद की सरनागति सात्य की सरनागति का एक वाचिक और मानसिक रूपों से अवस्ही करनी चाहिए मानव जीवन के लिए संसार में भगवत चरणार गती से बढ़कर कोई दूसरा स्रियस करकार तरकाल में भी नहीं हो सकता। कि आपके खतन अनुसार उससे बढ़कर कोई उपाय नहीं जो मानव जीवन को सार्थक बनावे किन्तो उसकी साधना के लिए हम जैसी अवला दानव दुहिता एवं दैत जाया के लिए क्या करतब्य है यह अभी तक मेरी समझ में नहीं आया। किरप्या करके बतलाईए महरसी नारज जी कहने लगे हे दैत राज महिसी इंद्रियों के जो सुख हैं सो सरीर के संबंद से देहधारी मात्र को सभी योनियों में भाग्य अनुसार प्राप्त होते हैं। अन्योनियों को नहीं सुख का तो दुख की तरही अपना अनिच्छा से भी प्राप्त होता है और अतयव भगवद भक्ती की और जो ध्यान ना देकर सुख की इच्छाएं प्रयत्मिशील देखे जाते हैं वे ज्यानी नहीं कहे जा सकते। छण छण में मानव जीवन बड़ी तेजी से छण हो रहा है इसको भियर्थ न जाने देना चाहिए और सिग्राति सिग्र भगवान की सरना गती द्वारा मोक्ष प्राप्ती का उपाय करना चाहिए। जव तक सरीर में सकती है जव तक कोई विपत्ती न आन पड़े तव तक काल की कुटिल गती से डर कर सिग्रता के साथ मोक्ष के अर्थ प्रयत्निशील होना चाहिए। पेदों में पुरुष की एक सत वर्ष की आयू कही गई है अपने अपने युग और योनी के अनुसार इसमें भले ही अंतर होता रहे किन्त मद्यम मान से पुरुष को सताय और सही पुरुषा कहा गया है। यदि हम सत वर्ष आयू मालने तो आधे आयू का भाग रात्री में सयन आधी में ब्यर्थ ही ब्यतित होता है। कभी ऐसा समय नहीं आता कि पुरुष धीर गंबीर होकर अपने आपको मानव जीवन के जंजटों से छूटा हुआ पावे अतयव ग्रह कार्यों में आसकत रहकर कोई भी पुरुष जितेंद्रिय हो माया मोह रूपी फांसी से अपने आत्मा को छुड़ा सके यह कभी नहीं प्राणों से भी अधिक प्यारी मनुष को धन त्रिशना कभी त्यागी नहीं जा सकती और धनों पारजंद्वारा यदि कोई धन त्रिशना को सांत करना चाहे तो सर्वता भूल है जैसे साहुकार आदी चोरों को अपना परुःव बनाकर अपने धन की रक्षा करान चाहे तो भूल है वैसे ही जो प्राणी धन प्राप्त करके धन त्रिशना को सांत करना चाहते हैं वे भूलते हैं दयालू एवं प्यारी इस्त्रियों का रहश्मय भासन सुंदर प्रामर्स और दामपत्य सुक्तता बालकों की मनुहर बानियां और सुहिर्दों के बियोग जनित दुख जिसके चित्त को फसा रखते हैं वे कवी सरनागती के द्वारा त्याग प्राप्त नहीं कर सकते मानव जीवन माया मुह में पढ़कर भगवत प्रपत्ती के बिना पुत्रों के इस्मरण बेटियों की चिंता भाई बहन दीन मा बाप और मनोहर घरवार की ममता त किया करते हैं जिनका अंत नहीं ऐसे जिवा और शिष्ण के विशेयों का वे सेवन करते हैं वे ना कभी तरप्त हो सकते हैं और ना उनको उन विशे वासनाओं से कभी छुटकारा मिल सकता है जो प्राणी अपने कुटम पालन पर कर परिपोशन तथा अपने परवार में मा इस प्रकार तरह तरह के माया मोह में पढ़कर बैकुंट जाने की चेश्टा ना कर न जाने कितने प्राणी अपने जाने अन जाने पापों के कारण घोर नरक में गिरते हैं जो नरक भी दीन नहीं रहते वे भी न जाने किस करम विपाक से अपने सरीर रक्षा में असमर्त ह कर भी कमनियों के बिहार में पढ़ते हैं और बेड़ी के समान उस नारी बंदन से छुटकार नहीं पाते अतयव अपने आत्मा के उद्धार के लिए अपने सरीर को सफले वन जीवन को बनाने के लिए प्रत्यक प्राणी को चाहिए कि वह आश्री माया मोह को त्याग कमल पत् रहकर देवाद देव जगत पिता स्री लक्ष्मी नारायन के चरणारविंद की स्रणागती के द्वारा मोक्षपद को प्राप्त करें बेटी कयाधु हमारे बिश्त्रत वर्णन से तुम घबडा सी गई हो पर तुमको घबडाना नहीं चाहिए भगवान अच्चुत के प् पर अपर जीवों में ब्रह्मा से लेकर इस्थावर जंगम सभी तीर्थों में तथा पांच भौतिक बिकारों में समान रूप से परमात्मा को देखो सबके प्रतिप्रीती करना ही उसकी बास्तविक उपासना है सभी गुणों में गुणों की बराबरी में गुणों के उल सब के आत्म सरूप देखने के योगे सरूप से वे कभी परम व्यापक नर्देश योग कभी दिखलाई नहीं पड़ते क्योंके वे तो संकल्प बिकल्प हीन भ्रम हैना अतयव वे केवल माया से अपने सभी ऐसरों को छिपा रखते हैं और अनभव से आनन्द सरूप परमेश्वर गुणों के रचने वाली माया से ही जाने जाते हैं इसलिए जीव मात्र में दया करना सुहिर्दत्दा करना और सर्वत्र ईश्वर को सर्व व्यापी रूप से देखना ही ईश्वर की परम उपासना है अनन्त आद देव भगवान स्री लक्ष्मी नाराण यदि प्रसन हो जाएं तो सभी बस्तु प्राप्त हो सकती हैं धर्म अर्थ और काम जो अपने आप सिद्ध हैं उनको ना उनके सहायक गुणों को जो निर्गणों की चाहना करने वाले भगवत प्रपन्न हैं कभी भी से प्रिति डंड और प्रकार की वारताओं से युक्त जो ग्यान है सो बेद की सार हैं परंत इनसे भी सारा तिसार सर्वस्रेष्ट है भगवत चरणारविंद की सरणागती को प्राप्त करना अतयव सभी सांसारिक बंदनों को मिथ्या मानते हुए भगवान को सर्व व्यापी मानकर उनकी सरणागती प्राप्त करना और अस्रों की तामसी प्रकरती का परित्या करना ही सर्वसेष्ट धर्म है महरसी नारज जी के महोप देश को सुनकर गरवस्त पहलाद पूरे ग्यानी तथा परंभागवत का पद पाने वाले हुए और महारानी कयादु ने भी सारी स अनसारिक चिंताओं की ज्वाला से मुक्त प्रसन्नमना को हो महर्सी के चरणों में प्रणाम किया तथा महरसी नारज जी अपने संध्यो पासन के लिए सरोवर की और पधारे संध्यो पासन से निब्रत होकर महरसी नारज जी पुना अपने आस्रम में आए और महरानी कयादू ने आकर पुना प्रार्थना की कि हे रिसिराज आपने जिन सर्व ब्यापी ईश्वर की सरनागती का वर्णन किया है उनके जानने का सरलतर मार्ग कौन सा है यह मैं जानना चाहती हूँ महर्सी नारजी बोले हे दैतिराज महिसी तुमने ठीक ही प्रश्न किया है धर्म के दो मूल है ग्यान और सरनागती पहले ग्यान प्राप्त होता है तब उसकी सरनागती सुलव होती है अवस्य ही ग्यान मार्ग रूखा और परिश्रम साध्य है अतयव साधरन प्राणी उससे घवडाते हैं किन्त वहा सरणागती की पहली कक्षा की समान ही है उसे जो नहीं जानते उनकी सरणागती में द्रणता नहीं आती अच्छा सुनो अब हम तुम से उस ज्ञान योग की चर्चा करते हैं जिसको सास्तर कारों ने बड़े बिस्तार से कहा है हे बेटी कयादू जन्म होना सरीर का बढ़ना उसकी इस्ति उसमें परिवर्तन उसका धीरे धीरे च्छय और अंत में नास होना ये च्छय दसाएं सरीर रूपी द्रस्च की होती हैं सरीर के स्वामी आत्मा की नहीं जैसे ब्रक्ष के कच्छे अदपके और पके फल नष्ट होते हैं वैसे ही इस मनुस्षिक सरीर की भी गती होती रहती है किन्त आत्मा अविनासी एवं नित्य है अनेक सुरतियां इसके प्रमाड रूप में कही जाती हैं उनका भाव है कि आत्मा अव्या है क्योंकि वह किसी भी योनी में जाने पर भी निर्विकार रहता है वह सुद्ध है एक है छेत्रग्य है आस्रे है अविक्रे है ब्यापक है असंगी है अनाब्रत है स्वद्रिक है सब का हेतु है और नित्य है ये बारें उसके व बिशेशगण हैं और इनी बिशेशगणों से युक्त आत्मा ब्रहत्तो आदी गुणों के सहित चैतन ब्रह्म है यह हमारा है और वह अमुक है यह असद भाव अर्थात जूंटे भाव हैं इनको देह घर संपत्ति आदी में जो लगा रखते हैं वे भूलते हैं ग्यानियों क इन असद भावों को त्याग कर आत्मा के वास्तविक रूप को पहँचानना चाहिए जिस प्रकार चतुर सुनार रासी सोने मिस्रित सोने को कसोटी पर परिक्षा करके उसमें मिस्रित धात्यों को गला कर जाला डालते हैं और असली सोने को उसमें से निकाल लेते हैं वैसे अध्यात्म ज्ञान को जानने वाले विद्वाण सरीरमध्धवर्ति जीव होकर आत्मा को ज्ञान योग द्वारा ब्रह्म के रूप में पहँचानते हैं मूल प्रकरती महत अहंकार और पांच तनमात्रा ये आठ प्रकरती हैं तीन गुण पांच ग्यानेंद्रियां पांच करमेंद्रियां एक मन तथा पांचों महाभूत प्रत्वी जल अगनी बायू एवं आकास इन विकारों को कहकर आचार्यों ने जीव और ब्रह्म में एकता दिखलाई है देह तो सबका सहकारी है इस्तावर जंगम इन दोनों वेदों से मनुष्य के देह में ही जीव द्वारा फुरस परब्रह्म की परिक्षा करता है सिरुतियां भी जिन परब्रह्म के ग्यान के संबंद में ये भी नहीं ये भी नहीं नेत नेत कहकर चुप हो जाती हैं ग्यान योग के सारे बिद्वान लोग उस परब्रह्म को जानते हैं मड़ी की माला को देखिए सभी मड़ियों में सूत प्रविष्ट है पिरोया हुआ है इसी को अनवय कहते हैं और सूत तथा मड़ी प्रतक प्रतक बस्तू है इस ग्यान को ब्यतरेक कहते हैं इसी प्रकार जगत की उत्पत्ती पालन एवं नास की बस्तू इस्तती के जानने ग्यान योगी धीरे धीरे परब्रम को जानते हैं जग्रती स्वपन एवं सुसु analyse ये तीन बुद्धि की व् manifestडियां है जो इन तीनों का अनवव नहीं करता वही सारे जगत का साक्षी फूत इस्वर है इन तीनों बुद्धि व्रत्तियों से बुद्धि में भेद होता है जो आत्मा से संबंद नहीं रखता जैसे पुष्प के गंद को बायू ले जाता है किन्त बायू में गंद नहीं है वैसे आत्मा को भी जानना चाहिए गुण और करम इनी दोनों से जीव का बंदन होता है ये ही संसार के द्वार हैं अज्ञान के फल हैं और बस्तुता मित्या हैं जो मनुस्यों को स्वप्न के समान सत्य मालूम पड़ते हैं अतैव तिर्गुणात्म कर्मों के बीज को नाच करने वाले ज्यान यूग को तुम धारन करो जिससे संसार का धारा वहिक संबंद दूर होकर परंपद अर्थात मोक्ष प्राप्त हो वही सवसे स्रेष्ट उ संबब हो सहस्र सहस्र उपायों से मनुस को चाहिए कि सर्व दुकहारी जगत द्विहारी भगवान को जाने और उन पर प्रीती करें गुरू की सुस्रु द्वारा भगवत भक्ती को प्राप्त करना ही परम स्रियसकर है गुरू की सुस्रु वा उनकी भक्ती सत्संग अभट और इन सब्भके द्वारा एश्त आधन नहीं धान假 करूं कि पुझा करें। उनके ही चरण कमलों में सिर जुका में उनको ही संसार यात्रा सबसे बड़ा साथी सखा मानें उन्ही की दास्ता को स्विकार करें और उन्ही के चरण कमलों में संपूर्ण तया आत्म समर्पन कर दें इस प्रकार से जो पुरुष भगवान की नबदा भक्ती करते हैं वे इस अन्सार के बंदन से मुक्त होकर परंपद मोक्ष को प्राप्त होते हैं। उनको सुने और जाने वही मनस्य सफल जीवन है जो पुरुष भगवान के गुणान वाद को सुनकर हर्स बिहुवल हो अस्रुपात करने लगते हैं उनके गुणान वाद को उच्छ स्वर से गाते और नास्ते हैं उनमत के समान भगवान की भक्ती में लीन होकर चारों और उन और प्रतिक्षण हे हरे हे जगत्पते हे नारायन इस प्रकार कहते फिरते हैं एवं जिनकी मिथ्या लोक लाज जाती रहती है वही जीवनमुक्त इस संसार के वंदन को तोड़ भगवान के चर्णों को प्राप्त होते हैं भगवान के द्वारा ही संसार वंदन छूट सकता है अतेव सब को उन्ही की भक्ती उन्ही का भजन और उन्ही का ध्यान करना चाहिए इस्वर जो अपने अंतरात्मा सदा विराजमान है उनकी उपासना में कौन सा परिस्रम है जो इस्वर सर्वव्यापी है उसकी उपासना में कौन सी कठनाई है जो इस्वर माता पिता ब्रात सखा सुर्द आदि सभी भावनावं से पूजा जा सकता है उसकी उपासना में क्या अर्चन है अर्थात कुछ भी नहीं अतयव मानव जीवन को पाकर प्रभ्रम परमात्मा की उपासना करके संसार से मुक्त होना सर्वसेष्ट धर्म है हरी इस्मरण ही परम्मंत्र है और हरी प याधू विशय वासनाओं में पढ़कर संसारिक बंद्रों में फसना मानव धर्म नहीं है इस्तरी धन पुत्र पसु घर भूमी हाती खजाने विवूती ये सब के सब मानव आयू के समान ही छण भंगुर हैं और ये सभी चलाए मान हैं ये कभी मानव सरीर से कोई प्रेम न प्रत्यक्ष देखते हैं वे नासवान हैं पुल्णय की निवना दिका के अनुसार ही इनकी अवदी होती है किन्तु मोक्ष में ये बाते नहीं हैं अतयव एक मात्र भगवान की भक्ति से प्राप्त मोक्ष ही अक्षय और सबसे स्रेश्ट है अतयव सभी मनुष्यों को भग डेखने में आता है कि लोग सुक के लिए प्रयत्न करते हैं किन्त उनको दुग प्राप्त होता है किन्त जो मने सिंश्काम हो भगवत करते हैं उनको अनयास ही सांसारिक सुख एवं परमपद मोक्ष की प्राप्ति होती है कुटम परिवार राजपाठ सुख सम्रद्दी ये अनित्य है छण भंगुर है पराया है अतेव इन कुटम आदि के संबंद से जो सकाम पासना आदिकार किये जाते हैं वे भी पराय के अर्थ नासवान और ब्यर्थ हैं परमानंद रूपी भगवत प्राप्ती के सम्मुक ये इस्तरी पुत्र आदि सुक तुछ तुछ हैं देह धारी मानव जनों को संसार में कौन सा स्वार्थ है देखो ना जन्म से मरण पर्यंत अपने अपने कर्मों के अनुसार ये किस प्रकार भातिभात से पीड़त रहते हैं अपने आत्मा के अनुसार ये जीव देह के द्वारा कर्मों को आरम करता है कर्मों के अनुसार ही देह प्राप्त होती है किन्त ये दोनों ही अज्ञान मय हैं अतेव अर्थ धर्म काम मोक्ष की इच्छाओं को त्याग कर निस्काम भाव से ईश्वर को भजने से ज्ञान योग द्वारा मोक्ष प्राप्त करना सबसे स्रेश्ट है समस्त जीवों के आत्मा और प्रियतम एकमात श्री हरी हैं जिनको योगी जन परब्रम परमात्मा के नाम से ध्यान करते हैं पंच महाभूतों से बने हुए इन सरीरों में अपने किये हुए करम अनुसार इन जीवों को अंतर्यामी रूप से उन्हीं को समझना चाहिए उन्हीं परमात्मा मुकुंद के चरणार बिंद को भजते हुए न जाने कितने देवता असुर मनुस यच्छ गंदर्व आदी सांसारिक बंदनों से मुक्त होकर परमानंद रूपी मोक्ष को प्राप्त हुए हैं हे बेटी जाती वरण अवस्ता ग्यान आदी कुछ भी भगवान के प्रसंद करने के लिए साधन नहीं हैं दान तब सोच ब्रत आदी पुर्ण कर्मों से बहुत अधिक काल में अंतरात्मा को पवित्तरता प्राप्त होती हैं किन्त भगवान की प्रसंदा के लिए और सिग्रात सिग्र प्रसंदा के लिए एक मात्र निर्मल भक्ती की आवसकता है अतयव कल्यान चाहने वाले मनुश्यों को हरी भक्ती करनी चाहिए और सर्वत्र समदर्शी बनकर सब को प्रेम की दरश्टी से देखना चाहिए ऐसा कर करने से ही परम लाव और अक्षय सुख प्राप्त होता है। धीरे धीरे दैत राज हिरन कश्वपु की तपश्या पूरी हुई और उसके समीप में दक्ष पुलस्त पुला क्रतु आदी अपनी मानस पुत्रों के सहित जगत स्रिष्टा परम पिता ब्रह्मा जी जा पहुंचे हिरन कश्वपु का सरीर हड्डियों की ठटरी मात्र रह गया था और उसके उपर भी दीमक लग गई थी। परम पिता ब्रह्मा जी ने कहा है कश्वप नंदन तुम्हारी तपश्या पूरी हो गई अब ओठो और मनो वांचित बर मांगू। मैं तुमसे प्रसन हूँ तुम कुमारे समान तुम ही को पाया है भला जल तक परित्या करके किसने इतने दिनों का कठिन तब किया है और यदि कोई ऐसा करता भी तो वह जीता ही कैसे रह सकता था हे दैतिराज उठो जो चाहू बर मांगो परंतु परम्पिता ब्रह्मा जी के इन बचनों को सुनने वाला थ था कौन दैतिराज तो तपश्या में लीन था और उसका सरीर हड़ियों की धटरी मात्र रह गया था उत्तर देता तो कौन देता कुछ समय तक ठहर कर भ्रह्मा जी ने अपने कमंडलू से जल निकाल और उसे मंत्र पूत करके जोहीं दैतिराज के उपर छड़का त्योहीं उस अस्थी मात्र अवसिष्ट दैतिराज के सरीर में अमोग बल उत्पन हो गया उसका सरीर पूर्व बत सुन्दरता युक्त पच्चीस वर्स की युवा अवस्था का और असीम सहा से पूर्ण हो गया जब मंत्र पूत जल के प्रभाव से दैतिराज हेंड कश्चपू को चेत हुआ और उसने अपनी आखें खोली तव उसने अपने सामने मानस पुत्र महर्शियों के सहित हंस बाहन जगत स्रष्टा परम्पिता ब्रह्मा जी को मुश्कुराते हुए देखा देखते ही उसने साश्टांग प्रणाम कर रोमांचित करने वाले भाव से कहा नाथ आपने असीम कृपा की है कि मुझ निर्जी ब्यक्ति को जीव निर्वल को बल और निराधार को आधार देने का अनुग्रे किया है भगवन मुझ में ऐसी सकती नहीं है कि मैं आपकी इस्तुती कर सकूँ और आपकी इस असीम अहेतुकी कृपा के लिए आपके प्रतिसब्दों द्वारा कृतक गिता प्रगट कर सकूँ इतना कहते कहते देत राज के नित्रों से आंसुओं की धारा बहने लगी और उसका सरीर पुलकित हो उठा परमपिता ब्रह्मा जी ने कहा हे पुत्र अव तक तुमने जो कठिन तप किया है उसका फल आज तुम्हारे सामने उपस्तित है जैसी तुम्हारी इच्छा हो वैसा तुम अव बर मांगो हम तुमको सब कुछ देने के लिए तैयार है हिरन कशप बोला हे भगवन यदि आप मुझ पर प्रसन्न है और वर देने के लिए तैयार है तो आप मुझ को अमरत्त प्रदान करें मैंने देवताओं के अत्याचारों से बचने के लिए ही यह तपस्या की है मेरा एक मात्र अ अविष्ट है अमरत्त प्राप्त करना परम्पिता ब्रह्मा जी कहने लगे हे दैतिराज यह सारा जगत प्रकरती के अधीन है मैं और भगवान शिवजी भी उसी के अग्यानुसार काम करते हैं इस जगत में अमर कोई नहीं है यहां तक कि मैं भी अपने एक सो वर्स की तक ही रह सकता हूँ अतयव तुम्हारे मांगे हुए बर को में देने में असमर्त हूँ मैं स्वेम ही जब अमर नहीं हूँ तव तुम को अमर बनाने में कैसे समर्त हो सकता हूँ हाँ अमरत्य के अत्रिक्त अन्य जो कुछ मांगना चाहो मांग लो मैं तुम्हारे उपर अत्यंत प्रसन हूँ और जो कुछ मेरी सक्ती में है उसको देने के लिए त्यार हूँ तब हिरने कर्षपू बोला हे जगत के सिर्जन हारे नाथ आपने ठीक ही कहा है किन्त में अब भी अधीर नहीं आप अमरत्य नहीं दे सकते तो ना दें मैं दूसरा बर मांगता हूँ आप मुझे यह बर दें कि आपने जो कुछ बनाया या सिर्जा है चाहे वह देव दानव देत आदि देव योनी के प्राणी हो और चाहे मानव आदि योनी के प्राणी अथवा कोई भी आपका सिर्जा हुआ प्राणी हो उसके द्वारा मेरी मरत्यू ना हो मेरी मरत्यू ना घर के भीतर हो ना घर के बाहर ना रात में हो ना दिन में मेरी मरत्यू ना प्रत्वी में हो और ना आकास में ना मुझे प्राणी मार सके न अप्राणी इतना ही नहीं मैं इसी सरीर से आपके समान ही समस्त लोगपालों का अधपती बना रहूं दैत राज के अधवत वर को स्विकार कर परम्पिता ब्रह्मा जी ने तथा अस्तु कहे अपने लोग के लिए प्रस्तान किया और महर सी गण भी अपने अपने आस्रम को पधारे हिरन कश्चपु भी मन ही मन बड़ा प्रसन हुआ और उसने सोचा कि मैंने परम्पिता ब्रह्मा जी को भी बुला दिया और प्रकारांतर से अमरत ही का बरप्राप्त कर लिया अब देखता हूँ मेरे सत्रु देवतागन और उनका पक्षपाती विष्णु जो मेरे भाई का घातक है किस कंदरा में छिपकर अपनी अपनी जान बचाते हैं और मेरे बिरुद कैसा सड़ियंत रर्षते और किसकी दोहाई देते हैं इधर देत्राज ने वर प्राप्त कर अपने घर के लिए प्रस्तान किया और उधर देवताओं में बरदान का समाचार सुन ऐसी खलवली मच गई कि जिसकी कोई सीमा नहीं देवताओं ने देत्राज के परिवार के साथ उसकी अनपस्तिती में जो सुलुक किया था उसका बदला लेने के लिए देत्राज आ गया अतेव देवतागन विशिसकर्व देवराज इंद्र क्रपाप राधा स्वमेव संकते के अनुसार अधीर ओठे देवराज ने जिन देत्र सैनापतियों को बंदी बना रखा था जिन देत्राज कुमारों को अपने जेल खाने में ठूस रखा था उसने चमा मांग मांग कर उन सब को छोड़ दिया और समस्त देवतात था दिग पालगन अपनी अपनी रक्षा के लिए उपाई डूड़न देत्राज हिरन कर्षपू अपूर्व वर प्राप्त करके अपनी राजधानी हिरनपुर में आ गया आज मुलतान नाम से प्रशिद्ध पंजाब प्रांत का एक नगर है जा पहुंचा राजधानी को देवराज इंद्र ने पहले से ही तरह स्नैस कर डाला था किन्त उसका भ क्रोध आया कि उसकी आखें लाल हो गई और वह दात कटकटाने लगा तथा पि उसने उस समय युद्ध ना छेड धैर धारन कर अपनी राजधानी को पुना सजाने और अपने समस्त सेनिक सामंतों को समालने का कार आरम किया थोड़े ही समय में बड़े बड़े सिल्पियों द्वारा हिरन पुर पुना हिरन पुर्ण हो गया उसकी सोबा देखकर देवराज इंद्र की अमरावति को भी लजा जान पढ़ने लगी इसी बीच में दैत्राज की राजकुमार जो देवराज इंद्र के यहां बंदी थे तथा सारे के सारे सेनापती भी आ गए और दैत् जी नारत जी ने गर्ब बती महरानी कयादू को भी लाकर उसके प्राण पती दैत्राज को सौंप दिया प्राण प्रिया पुत्रों तथा प्राण प्रिया भार्या के मुख से भी दैत्राज हिरन कशपू ने देवराज इंद्र के किरोडतापूर्ण अमानुस्चिक अत्य अत्याचारों को सुना अपनी अनपस्तिती में अपने अंतहपुर के उपर देवराज के आक्रमन का ब्रतांत सुनकर दैत्य राज के मुख से सहसा निकल पड़ा कि ये काम कायरों चोरों और डाकूँओं के हैं बीरों के नहीं हैं। इन अत्याचारों का उत्तर लंपट इंद्र के कार्यों के रूप में नहीं बीरता के साथ देंगे आप लोग धर धारन करें। दैत्य राज ने वर प्राप्त कर लोटने पर जब राजधानी एवं राज प्रसाद की रचना पूरुवत करा दी और पुना स्वस्त होकर सासन करने लगे तब उन्होंने अपने राज में दिनुरा पिटवा दिया कि यद कोई इस्तरी भी पुरुष और बालक किसी भी द पूजा अर्चना करेगा तो उसको कठिन से कठिन दंड दिया जाएगा इतना ही नहीं यद कोई विश्नु का नाम उच्चारन करेगा तो उसको भी कारागार में बंद करके कठोड दंड दिया जाएगा इस प्रकार का धिन्डोरा पीड़ते ही सारे सामराज में हल चल मच और बेचारे विश्नु भक्तों को जिस कठनाई का सामना करना पड़ा उसका तो अनुमान करना भी इस स्वतंत्र विचार की जमाने में असंभव हैं ना जाने कितने भगवत भक्त कारागारवासी हुए और ना जाने कितनों को तरह तरह की यातनाय भोगनी पड़ी तथा क इतने ही तलवार के घाट उतारे गए राज भर में अवैश्ण वता का अंदकार मय जड़वाद फैल गया और कहीं ढूडने पर भी देखने को भगवान विश्णु का मंदर नहीं मिलता था दैत राज हिरन कस्वु को परमपिता ब्रह्मा का वर्दान मानो अमोग ब्रह्मास मिल गया हो और अपना बैरभाव देवतां से चुकाने लगा कितने ही देवताओं को उसने अपने कारागारों में बंद कर उनके सारे के सारे अधिकार छीन लिये और सक्तिशाली लोग पालों को अपने अधिकार में रख दासता की बेड़ी में जकर दिया न जाने कितने ही देवता देत्राज के भैसे भैवित हो अपने लोग ही से चल दिये और मृत्य लोग में मनश्यों के वेश में रहने लगे तथा ये न केन प्रकारे न अपना जीवन यापन करने लगे उसके सामराज में देव ब्रहमनों की पूजा भात भांत के यग्ये और अनुष्टान का अंत हो गया तथा तामसी विद्याओं का खासा प्रचार होने लगा वैदिक ब्रहमनों तक में मारन मोहन उच्चाटन आदिकी ही सिच्छाएं अधिकता से प्रचलित हो गई और सात्व की विद्वाओं का लोपसा हो गया दैत्तिराज तथा उसके सभी अधिकारी सारे स अंसार की रिद्धी शिद्धी और अच्छण अधिकारों को पाकर मदांद हो गए और सारी चिंताएं छोड़ उन सब के अंता करण में एक मात्र विष्णू का बैर ही बैर रह गया दैत्तिराज को रात दिन यही चिंता रहती थी कि किस प्रकार से कहां विष्णू मिलें क उन से भाई का बदला चुकाऊं और उनको मार कर देवताओं का आस्रे मिटा दूँ उधर दैत्तिराज के तामसी सासनकाल से सारा संसार कमपाय मान हो रहा था और तामसी असरों की पांचों अंगलियों घीमे थी तथा इधर महारानी कयादू प्रसवकाल समीप आने से बड प्रसवकाल समीप आने लगा वैसे ही वैसे स्वपन भी अधिकादिक होने लगे महारानी कयादू स्वपन में कभी भात भात के देव देवियों के आगमन देखती थी कभी भक्ती में मगन होकर उनको नाचते गाते देखती और सुनती थी और कभी विश्ण भगवान का कभी कभी तो जग जाने पर भी वह कुछ ही दूरी पर हरिनाम कीर्तन की मदुर्धवनी और विश्ण भगवान के जैजयकार का सब्द सुनती थी इतना ही नहीं कभी कभी वह प्रत्यक्ष में भी बायू रूप देवों को भगवत भक्त का जैजयकार करते हुए भी देखत थी और यह सब कुछ देख सुनकर वह बड़े बिश्मे में समय बिताती थी महरानी कयादू बिश्मे में इस कारण पड़ी थी कि इन देवी घटनाओं को देख और सुनकर उनको महरसी नारद की बच्चन इस्मरण आते और वह विश्वास करती थी कि हमारे गर्व से संसार में कीर्थी फैलाने वाला एक महापुरुष उत्पन्न होगा किन्त उसके साथ उनको यह भी भह सताता था कि यद प्राण पती देथ राज को यह समाचार मिल गया तो संभवतहा वे गर्व ही क्यों नश्ट करवा ढालेंगे इसी कारण से वे अपने स्वपन की देखी और सुनी बातों को किसी के आगे प्रकट नहीं करना चाती थी और बिना प्रकट किये हुए उनका हिर्दय एक अपूर अवस्था को प्राप्त हो गया था अंत में कौमल रमडी का हिर्दय इन बातों को छिपा न सका और एक दिन जब प्रोहित जी उनके अंतप्र में आए तव उनसे एकांत में रानी ने अपने स्वपन की सारी बातें कह सुनाई प्रोहित जी यद्यपी राजा की आग्या के भैसे प्रत्यक्ष तहा विश्णु भक्त ना थे तथा पे बस्तु तहा वे थेप परम बैश्णव और दुज देवताओं के सुभचिन तक प्रोहित जी ने महरानी कयादू की ओर देखा सारी बातें सुनकर कहा कि हे दैत्त राज महसी हमने आपके सवी लक्षणों को देखा और स्वपन की सारी बातें सुनी आप चिंता दूर करें आपके गर्व से जो बालक होगा उसके द्वारा आपके दोनों ही कुल पित्री कुल संसार में प्रिशिद्ध होंगे वहा बड़ा यस्वसी होगा एवं धन्य धान्य से धन्य धन्य होगा और यह बालक संसार भर का हितकारी और महापुरस होगा वस इतना ही इस समय हम आप से कहते हैं किन्त इसी के साथ इस बात का अनरोध भी करते हैं कि यद अपना तथ अपने दोनों कुलों का कल्यान आपको इष्ट है तो इस बात की चर्चा अब किसी के भी आगे नहीं करना। महारानी कयादुजी ने पुरोहित की हितवरी बातों को सुनकर स्वपन चर्चा को गुपत रखने की पृतिग्या की और पृतिग्या को अंत तक निवाया। उस दिन के पश्चात किसी को कानो कान सुपन का समाचार नहीं मिला। इस घटना के पश्चात थोड़े ही दिनों पीछे परम पुनीत समय में परम भागवत प्रातास्मरिय भक्त स्रोमणी पहलाद का पवित्रेवं कल्यान प्रद आविर्भाव हुआ। मुलभक्त पहला दजे की जय। बालक के भुमिष्ट होते ही चारों और मंगल में बादत धनी होने लगे। नगाडे वजने लगे। और सारे राज महल में ही नहीं सारे नगर में मंगला चार होने लगे। नवजात सिसु के अपूर्व रूप लावन सुन्दर सारे गठन एवं सारे मंदिर को प्रवानवित कर देने वाली उसकी प्रभा को देखकर माता अपनी प्रशव वेदना को भूल गई और आनन्द मगन हो गई। माता सोचने लगी कि यह भालक साधरन राजकुमार नहीं है यह अदवत रूप धारी परम पावन ईश्वर दूत अथवा कोई ईश्वरी सक्ती संपन देवता का अवतार है और ईश्वर के किसी विशिस कार को संपन करने के लिए इसका आविरवाव हुआ है एक तो माता का पुत्र बातसल रस्यों ही प्रैम के रूप में सहस्र सार होकर प्रवावित होता रहता है दूसरे अपने पुत्र के अलोकिक तेजस्वी सरूप एवं चैतन सक्ती को देख तथा महरसी नारद एवं पुरोहित के बचनों को इस्मरण कर महारानी कयादू पुत्र इस्निह मे निमगन हो गई और बारंबार नवजात सिसु को चूमने लगी इतना ही नहीं दैत्त राज हिरन कर शपू तो जो कुछ कह रहे थे करते ही थे महारानी ने अपने अंतापुर के लिए आदेश दे दिया कि उस समय तक मुक्त हस्त से दानपुन बरावर होता रहे जव तक कि असोच नहीं लगता बात की बात में सारी राजधानी में हिरनपुर के महले महले में घर घर में राजकुमार के जन्म के आनंद में महुतसम मनाने का समाराओ होने लगा चारों और नवीन नगर में नगर उत्साह के साथ मंगल में उपकरणों से सुसजित नव युवतियों के जुंड के जुंड बधावा लेकर राज प्रशाद की और जाते दिखाई देने लगे गोण गर्मा गर्वित गवईये अपनी राग रागनियां अलापते हुए मांगलिक गाने लगे राज धानी में चारों और ऐसी चहल पहल मच गए कि कोई किसी की बात भी नहीं सुनता था दियताम दियताम के सब्द की प्रतित ध्वनी के समान ही गोईयताम गोईयताम की प्रतित ध्वनी से आकास प्रतित ध्वनित होने लगा महराज सुक्राचार के सुकुत्र स्री सम्मती के बालक के सविधी जात संसकार करवाए बालक अपूर्व था उसकी प्रभा बिलक् धीरे धीरे नहीं बड़ी बड़ी सीकृता के साथ सुक्ल पक्ष के चंद्रमा के शमान नित्य ही कुछ ना कुछ उन्नती करने लगा। समयानुसार उसके निस्करवन एवं नामकरण आदी संसकार भी सविदी कराए गए और आचार ने उसका नाम भक्त पहलाद रखा। यद्यपी है राजकुमार प्रथम राजकुमार नहीं था फिर भी इसकी सुन्दरता इसके भविस्य चरित्र का प्रभावत था इसके तेज पुझ्य मुख कमल को देखकर माता का तो कहना ही क्या था। दैत्राज हिरंड कश्रपु भी अपने आपको आनंद के अगाद सागर में निमगन देखने लगा। इस नवजात सिसु के सामने मानो पूर्वोत पन्न पुत्रों का इसने हिस्मरण ही जाता रहा। इधर असुर समदाय में चारों और आनंद बढ़ाई बचती थी और सब लोग राज कुमार के जन्मुत सब का आनंद मना रहे थी। उधर देवताओं में परम भागवत पहलाद के आविर भाव का समाचार पहुंचते ही। अपनी सारी विपत्तियों को भुलाकर दासता की बेडियां बजा बजा कर आनंद मनाया जाने लगा। भविर्षी की आसा पर जगत सरिष्टा परमपिता ब्रह्माजी के आस्वासन के भरोसे पर पहलाद के जन्मकाल में असरों की अपेक्षा देवताओं में कम नहीं प्रत्त तहा अधिक आनंद मनाया जाने लगा। किन्त असरों का आनंद प्रकट रूप में न था और देवताओं का आनंद हर्दैगत और गुप्त था। सारान से यह है कि पहलाद के आबिरभाव से सारा संसार आनंदित हो गया। देव दनुज मनुज आद सभी जातियों के घर आनंद का समुद्र उमढने लगा। सारे नगर ही में नहीं प्रत्तत सारे सामराज में कही और सुनी जाने लगी। उनकी सैसव कालीन मदुर हसी उनका मल चला और उनकी तोतली बोली के अस्पुट सब्दों एवं भावों को देखने और सुनने के लिए केवल दासदासी पुरजन परजन सगे सम्मंदी ही नहीं। प्रत्य तहा अगणत प्रजाजन भी लालायत रहते और अपने आनंद का सर्वोत्तम साधन समझते थे। दैत्य दानव असुर वरंद तथा उनकी प्रजाओं के न जाने कितने लोग यहां तक कि देवता गण भी भेश बदल बदल कर उन परम भागवत के अपूर्व दर्शन के लिए आने लगे। बालक पहलाद में आदर्स बालकों के सारे उत्तम गुण थे। अपने असुर एवं सुर्खुल के लोगों के हिर्दयों पर इतना प्रभाव जमा लिया था कि न जाने कितने लोग दिन रात में दो एक बार बिना उन बालक पहलाद के मुखारविंद को देखे अधिर से हो जाते थे। इसी प्रकार उनका अवोद वालकाल बड़ी ही बिलक्षन रीती से ब्यतीत हुआ। लोग समझते थे कि बालक होनहार है, सीधा है, सांत है और गंबीर है। बालक राजकुमार है, अतेव इसमें इन गुणों का होना अचरज की बात नहीं है, किन्त भास्तम में वहां कुछ और ही बात थी और उसके जानने वाले विरले ही थे। बालक पहलाद अबोद अवस्था में भी बस्तुता अबोद ना थे, उनको महरसी नारजी के उपदेश ने उस अवस्था में ही स्री हरी भक्ती में लीन और संसार बंदन से बिहीन कर दिया था। उनका मन सांत था और ज्यानी के समान वे सदा गंवीर रहते थे, इसी कारण उनमें अपने पराय का भाव नहीं था। वे सारे संसार को अपना और अपने स्वामी सर्वव्यापी भगवान विश्नु का सरूप समस्ते थे, तथा सब के प्रतिशमान प्रेम भाव रखते थे, एक दिन भी किसी ना किसी मानुसी अध्वा आश्री प्रकृती के अधिन उनको नहीं देखा। जड़ चेतन सभी चराचर उनकी प्रेम की बस्तुएं थी, समस्त फूल पत्तों, पसुओं एवं पक्षियों की हसी की साथ, वे हस्ते और उनके गाने की साथ हुआ गाते थे, और अपनी नन्नी नन्नी सी तालियां बजाते थे, साधारन बालकों की समान, उनकी चेश्टा क कभी देखी नहीं जाती थी, वे ना कभी किसी चीज को अपने हातों पकड़ने की चेश्टा करते थे, और ना कभी चिंता एवं कष्ट का अनवह करते थे, वे सदा प्रसन रहते, हाँ, उनको एक चिंता नहीं नहीं, एक अविलासा अवस्य थी, वह थी अपने नाथ को जा और खेल कूद मचाते और दोड़ धूप करते थे, उस समय भी वे सांत चित्त से एकांत में बैठ कर न जाने क्या सोचते और मन ही मन क्या मुस्कराया करते थे, जिस समय भक्त पहलाद के साथी बालक जोर जोर से सोर मचाते, नाचते कूदते और आपस में मार पिटोबल कर चिलाते थे, उस समय भी बालक पहलाद की सांती भंग नहीं होती थी, और वे अपने मान से गूण आनंद में मगन रहते थे, वे कभी स्वेम सोर गुल नोचाने में समलित नहीं होते थे, और ऐसे चुप बैठे रहते थे, मानो उनको ना तो वह सोर गुल ही सुनाई पड़ भगवद भक्ती की तरंगे हिलोरे मार रही थी, और वे सारे संसार को ही उस परमात्मा का रचा हुआ एक बिचित्र खेल समझते तथा स्वेम उसी खेल में लीन रहते थे, इसलिए उनको अपने साथी बालकों के नकली खेल तमासे और सोर गुल दिखाई और सुनाई नहीं पड़ते थे, उनकी और उनका ख्याल ही नहीं था, कभी कभी फहलाद के भाई बंदू और सगे सम्बंदियों के लड़के जो उनके साथ खेलने कूदने के लिए रहते थे, बलात उनको अपने खेलने के लिए पकड़ ले जाते थे, उस समय वे उन बालकों से अपने को पिस्ता ना कर ऐसी मधुर हसी हसते थे, कि उनको पकड़ ले जाने वाले भी बालक मोहित होकर हस पड़ते थे, और भक्त पहलाद को छोड़ अपने अनन्यान साथियों के साथ खेलने कूदने लगते थे, बालक पहलाद की इन सब अधुद लीलाओं को देख देख और सुन सुनकर उनके उपर प्रतिक्षण द्रश्टी रखने वाले उनकी जननी महरानी कयादु को बारंबार महर्शी नारज्जी के तथा पुरोहित के वचन इसमरण हो आते थे, इस सेवे जिस अपूर्व आनन्द का अनवव करती थी, उसको पुत्र बात्सल्यरस की जानने वाल माताएं ही अनवव कर सकती हैं, दूसरे तो उसका अनवान भी नहीं कर सकते, एक दिन प्रातह काल का समय था, भगवान भासकर की स्वर्ण मई किरने चारों और फैल रही थी, कमलिनी अपने मुखारविंद को संपुतित करने लगी थी, और कमल दल बिक्षित होने लगी थी चारों और प्राकिर्तिक एवं राज निर्मित सांसारिक सुसमाएं दिखलाई दे रही थी, उस समय बालक पहलाद अपने पित्री निर्मत नंद भवन से भी अधिक सोभाय मान राज की उध्यान में जा पहुँचे राज उध्यान में सुखद सीतल मंद एवं सुगंद युक्त समीर वहरा था, तरह तरह के मनोहर कलरव करते हुए बक्षी गण उड़ रहे थे, और न जाने कितने प्रकार के आकार वाले, मुखो मंदिरों से निकल निकल कर, निर जर्णियों की तरंग, तरल तरंगे अपन विरंगे कमल पुष्पों पर तथा प्रातह कालिन पुष्पित नवीन पुष्प राजों पर चारों और ब्रहमर ब्रंद गूंजते हुए मड़रा रहे थे, मानोबे सारे के सारे मदगर, धीरे धीरे प्रम भागवत पहलाद के गुणगान करते हुए अपने जीवन को पल बना रहे थे, उसी आनंद मय समय में, उसी आनंद के इस्थान में बालक पहलाद प्रसंद मन चारों और देख रहे थे, तथा मंद मंद हस रहे थे, मानो राजो ध्यान की सारी प्राकर्तिक एवं अप्राकर्तिक सोभाओं में, पुस्पों और पुस्प रागों, सरोव और पर्द्म निर्जनियों में तथा पक्षी ब्रंद एवं मदुकर ब्रंद में वे अपने आराद देव अपने सर्वस्व अपने इर्दयधन भगवान की माधव की महिमा और उसकी अपूर्व लीला को देख देख आनंद की हसी हस्ते हुए उनकी मानसिक आरादना कर रहे थे उसी समय बालक पहलाद को खोजती हुई मुन की माता कयादू भी वहां आप पहुँची और अपने बालक पुत्र की इस अदवत हसी को देख कर मंद स्वर से और इसनेह वरे सब्दों में कहने लगी बेटा पहलाद यह क्या हु रहा है यहां अकेले किस से हस रहे हो फक् प्रान धन और सारे संसार के स्रिजन हार स्री हरी की महिमा देख रहा हूं एवं उन्हीं से हस रहा हूं उन्हीं की लीलाओं की मानसी पूजा कर अपने अवोद जीवन के उद्धार के लिए उनकी सारी लीलाओं को अपने उनके प्रत्तिक नाम को इस्मरण कर रहा हूं माता कयादू कहने लगी मेरे जीवन धार पुत्र पहलाद तुम जो कुछ कह रहे हो और कर रहे हो यद ठीक भी हो तो भी तुम्हारे लिए है उचित नहीं बेटा तुम अभी बालक हो तुमको अभी अर्चा पूजा की क्या आवश सकता है तुमको तो खेलना कूदना और आनंद में शमय बिताना चाहिए जिससे तुम्हारे पिताजी भी आनंदत हो और मैं भी आनंद का अनभव करूँ भक्त पहलाद कहने लगे माताजी तुम कैसी बातें कर रही हो क्या स्री हरी की भक्ती में कोई अवस्था की अपेक्षा है यह तो बालपन ही से होनी चाहिए माताजी तुम तो अंजान सी बन रही हो भला इससे बढ़कर अच्छा खेल संसार में और कौन सा है और इससे अधिक सुक और किस काम में मिल सकता है परम परमात्मा की भक्ती में जो परमानंद है वह किशी भी सांसारे काम में नहीं है यद मेरे जीवन मेरे पिताजी मेरे आनंद से सचमुच आनंदित होते हैं तो मेरी इस हरी भक्ती से और मेरे इस परम आनंद से उनको निश्य ही अपार आनंद प्राप्त होगा माता कयादू कहने लगी बेटा पहलाद तुम नहीं जानते तुम्हारे पिताजी यदिया जानेंगे कि तुम स्री हरी की भक्ती करते हो तो वे तुम्हारे ऊपर अप्रसन होंगे क्योंकि वे स्री हरी से सत्रुता रखते हैं वे कहते हैं कि भगवान स्री हरी ने ही देवताओं का पक्ष लेकर और बराहर रूप धरकर पाताल में हमारे भाई को मार डाला है इसलिए हे बेटा मैं तुम से बिंती करती हूँ तुम अपने पूजपाद पिताजी को प्रसन रखने के लिए केवल स्री हरी की उपासना ही नहीं वलके उनका नाम लेना भी छोड़ दो भक्त पहलाद कहने लगे मां आज तो तुमने मुझे यह बड़े अचरज की बात सुनाई क्या सचमुछ पिताजी परम्पिता परमेश्वर के साथ सत्तृता रखते हैं भगवान विष्णु कभी पच्छपाती नहीं हो सकते भला जो देवदानव दैत्यराक्षस आद सभी के उत्पादक और सभी के परम्पिता हैं वे देवताओं का पक्छ लेकर हमारे चचा को आकारण क्यों मारेंगे क्या ऐसा होना कभी संभव है माताजी तुम ही बताओ कि तुम कभी हम और हमारे भाईयों के बीच पक्छपात कर किसी एक को जान से मार सकती हो यद नहीं तो तुम उन परम्पिता भगवान स्री हरी पर विश्वास रखो वे कभी भी ना तो किसी का पक्छपात करते हैं और ना किसी के साथ अन्याय ही संभव है तुम को मालुम ना हो और यह भी संभव है कि पिताजी को भी मालुम ना हो उनके अन्जान में चाचा जी ने अवस ही कोई ऐसा काम किया होगा जिसके लिए उस परम्पिता परमात्मा को कृपा पूर्वक अपने हातों उनको मारना पढ़ा होगा इसलिए तुम पिताजी को समझा दो वे भगवान से सतुरता न करें और उनकी भक्ति के परमानन्द का अनभव करें माता कयादू कहने लगी बेटा पहलाद तुम ना जाने क्या कहते हो पुत्र का परमधर्म पिता की आग्या मानना है जब तुम्हारे पिताजी विश्नु का नाम लेना पाप समझते हैं उनकी पूजा करना राज द्रोह समझते हैं और अपने सारे सामराज में इसके लिए डिनोरा पिटवा चुके हैं तथा उनकी आग्या का पालन सभी सुरासुर कर रहे हैं तब तुम उनके पुत्र होकर उनकी आग्या का पालन कियो नहीं करते जब तक पुत्र अवूद या अज्यान रहे तब तक उसे पिता ही को सबकुछ और उनकी आग्या को ही ब्रह्म बाके मानकर उसी के अनुसार चलना चाहिए क्योंकि संसार में पिता से बढ़कर पुत्र का कल्यान चाहने वाला दूसर कोई नहीं होता इसलिए बेटा बहुत क्या कहूं तुम्हारे पिता जी जो कहें तुमको वही करना चाहिए और जब तुमको मालम हो चुका है कि वे विश्णु को अपना सत्रू मानते हैं तब तुमको स्वैम ही विश्णु का नाम न लेना चाहिए माता की बातों को सुनकर बालक पहलाद खिल खिला कर हस पड़े और पेट भर हस लेने के पस्चात बोले माता जी तुम नाहक डरती हो जब पिता जी मुझे कहेंगे तव मैं उनको समझा लूँगा किन्त यह प्यारा हरी नाम तो मुझसे कभी छूटने का नहीं इसकी मदुरता की समता तुमारे अत स्वादिष्ट पकवान भी नहीं कर सकते अरी मा एक बार तुम भी तो इस मीठे रस का स्वाद ले लो कहो तो प्रेम से हरे मुरारे मद कैटब भारे कयादू ने समझ लिया कि इस समय सब को समझाना व्यरत है यह बाल हट है जो जो इस रोग के छुड़ाने की चेस्ता की ज जाएगा अतयव इस समय इसकी चर्चा ही न की जाए तो ठीक है माता ने कहा बेटा अब बहुत खेल कूद हो चुके कलेवा करने का समय हो गया है चलो भाई लोग तुमारी प्रतिक्षा कर रहे हैं माता के आग्या नुसार भगवद भक्ति के आनंद में मगन नास्ते कूद और हस्ते हुए बालक भक्त पहलाद उनके पीछे पीछे हो लिए जवसे राजुद ध्यान में माता के साथ बालक पहलाद की भक्ति विशेणी बातें हुई तवसे भक्त पहलाद की भक्ति रस्की धारा और भी अधिक बेग से प्रवावित होने लगी इससे माता कयादू क चिंता दिनों दिन बढ़ने लगी बालक पहलाद संसार में जो कुछ देखते अथवा सुनते थे सभी में अपने हिर्देश्वर भगवान स्री हरी की भावना करते लगते और इसी आवेश में वे कभी उछल पड़ते और कभी ना चुटते और कभी कभी गाने अथवा रोने लगते थे दिनों दिन उनकी दसा लोगों को पागलों जैसी प्रतीत होने लगी और उनकी इस दसा की चर्चा चारों और होने लगी लोग देखते ही राजकुमार कभी तो निर्जन स्थान में घंटों बैठना जाने क्या सोचते रहते हैं और कभी राष्टे चलते भी कू मुत्र की यह दसा देख सुन और देखकर उनको भी बड़ी चिंता हुई उसको बालक पहलाद की भगवद भक्ति का अभी तक पता नहीं लग पाया था किन्तों उसकी दा उदासी बरती से ही उसे चिंता होने लगी वह मन ही मन कहने लगा यह राजवंस का क्रकुमार होकर भ अभी से ब्यायाम करना चाहिए म्रगया सिकार को जाना चाहिए और इसमें राजोचित आत्म अभिमान होना चाहिए किन्तों मालुम नहीं क्यों इसमें राजकुमारों जैसे राजनीती के एक भी लक्षन नहीं देख पड़ते अंततो गत्वा दैत्तराज ने अपनी इस्त्री महरानी कयादू से कहा कि प्रिये इस बालक को धीरे धीरे तुम समहालो बालक काल में बालक पुत्र को सिक्षा देने का भार माता पर ही होता है जब तक बालक गुर कुल का अधिकारी नहीं हो जाता तब तक उसका स्रिष्ट आचार उसकी माता ही होती है प्रियता में क्या कारण है कि यह बालक इस प्रकार के सुभाव का हो रहा है बालकों में माता पिता के गुण होने चाहिए किन्तो इसमें ना तो तुम्हारे वे सहासी गुण है और ना मुझ जैसे निर्भै एवं उग्र विचार ही है अतहा अब इस ओर तुम भली भाती ध्यान दो और समुचित सिक्षा देकर इसको अपनी कुल मर्यादा के अनसार बनाओ स्वामी की आग्या को तो पतिप्रता कयादू ने सिरोधार किया परंत पुत्र की भगवद भक्ती की चर्चा पती के सामने बिलकुन नहीं की और मन ही मन चिंता में डोवती हुई बालक पहलाद की सिक्षा का उपाय सोचने लगी बालक पहलाद की भगवद भक्ती में द्रंडता महरानी कयादू पहले से ही देख चुकी थी अतयव उनको इस बात का विश्वास तो नहीं था कि पुत्र को सिक्षा दे उसको भगवद भक्ती की और से बिमुक कर दैत कुलान रूप राजकुमार की तामसी सिक्षा देने में वे सफल होंगी किन्तो स्वामी की आग्या और पुर्शार्थ को अजे सकती समझ कर उन्होंने बेटा पहलाद को सिक्षा देने का विचार किया महरानी जनी सोचा यद पहलाद को में भगवद भक्तीते सर्वता बिमुक होने की स्पष्ट तया सिक्षा दूंगी तो उसके उपर अच्छा प्रभाव नहीं पड़ेगा संभव है कि वह इससे मेरी सिक्षा ग्रहन ना कर अभिलना करने लगे इसलिए उसको ऐसी सिक्षा देनी चाहिए कि जिसके भगवद भक्ती का ब्रोद होने पर भी उसका प्रतिपादन प्रतीत हो इस प्रकार इस अभिप्राय से महरानी कयादू एक दिन एकांत में बालक पहलाद को इस प्रकार शिक्षा देने लगी महरानी कयादू बोली बेटा पहलाद उस दिन राजो ध्यान में तुमने जो हरी कथा कर चर्चा की थी और मैंने उसका बिरोद किया था वह तुमें याद है न इसमें कोई संदेह नहीं कि सास्तरा नुकूल किसी कार के किये जाने पर उसमें जैसी अधिक सफलता हो सकती है वैसी मनवाने धंसे काम करने में नहीं हो सकती तुमने अब तक जो हरी वक्ती की और उतने चित को लगाया है वह ना तो सास्तरा नुकूल है और ना गुरूत प्रिया भगमार्ग से ही वह कार किया गया है अतहा मेरी समझ से तुम भूलते हो संसार में माता के लिए पुत्र से अधिक प्यारी कोई दूसरी बस्तू नहीं और बेटा जिसको सबसे अधिक प्यार करे उसका विरोध भी माता नहीं करना चाहिए इसलिए हे पहलाद इस समय मैं तुमको सास्त्रा नुसार भगवद भक्ती की सिक्षा देना चाहती हूँ और भगवद भक्तों के उन लक्षणों को बतलाना चाहती हूँ जो महर से नारजी ने कहे हैं आसा है कि तुम ध्यान पूरवक सुनोगे भक्त पहलाद कहने लगे माता जी आपने सत्रा ही कहा है कि सास्त्र के अनुकूल अपना गुरुपदीश मार्ग से ही भक्ती साधन में सफलता मिलती है किन्तो गुरु तो वही हो सकता है जो स्वामेव भक्ती करता हो आप तो भगवत भक्ती का नाम भी नहीं सुनना चाहतें फिर आप मुझको भक्ती की सिख्षा कैसे दे सकेंगी माता कयादू कहने लगी बेटा तुम बातें तो बड़ी बड़ी करते हो किन तो यह नहीं जानते कि तुम्हारे पिताजी के भैसे हम क्या न जाने कितने लोग ऐसे मिलेंगे जो अंता करण से हरी भक्त के परम्भक्त होते हुए भी उपर से हरी द्रोही बने हुए हैं अतेव हम लोगों के आचरण पर नहीं वलकि उपदेशों पर भी तुमको ध्यान देना चाहिए पहलाद कहने लगे अच्छा अच्छा माता जी अप प्रसन मत हुजिए कहिए मैं सुनता हूँ किन्तु छिग्र ही अपना उपदेश समाप्त कर देजिए कहीं पिता जी न आ जाएं कयादू कहने लगी बेटा नारज जी ने कहा है जो सभी प्राणियों के हित चिंतक हैं इर् वचन एवं कर्म से किसी प्राणी को पीडा नहीं देते और इस्तरियों की आसकती से रहते हैं वे ही भगवद भगते हैं जो मनुस्य स्रेष्ट कथाओं के सुनने में मन लगाते हैं और कथा वाचक पर जिनकी भगती होती है वे भगवद भगते हैं जो लोग अपने माता को स्री गंगा और भगवान सिव के समान पूज मानते हैं एवं उनके आज्यानुसार सेवा करते हैं वे भगवद भकते हैं जो देवताओं की पूजा में रत रहते हैं और भगवान स्री हरी की पूजा को देखकर प्रसन होते हैं वे भगवद भकते हैं जो अपने बरण ए सदां परांग मुख रहते हैं वे ही भगवद भक्त हैं जो लोग सदां प्रिय वचन बोलते हैं कभी भी किसी को कठर वचन नहीं कहते तथा संसार में गुण को ग्रहन करते हैं और दोसों की और द्यान नहीं देते वे भगवद भक्त हैं जो सजन संसार में सभी प्राणियों को अपने ही समान समझते हैं और सत्रू तथा मित्र दोनों को ही समान भाव से देखते हैं अर्थात सत्रू से भी मित्र भाव रखते हैं वे भगवद भक्त हैं जो जन धर्म सास्त्र के वचनों में तथा धर्म सास्त्र के वक्ताओं के वचनों में विश्वास करते एवं उनक का पालन करते हुए सज्जनों की सेवा करते हैं वे भगवद भक्त हैं जो स्वयम पुराणों की ब्याख्या करते हैं पुराणों को सुनते हैं तथा पुराण उक्त भक्ताओं के भक्त हैं वे भगवद भक्त हैं जो जन गौं और ब्रहमनों की निरंतर सेवा करते हैं तथा तीर्थ यात्रा में परायन हैं वे भगवद भगते हैं जो दूसरों की बढ़ती देखकर पुरसन्न होते हैं तथा सदास्री हरी नाम जबते हैं वे भगवद भगते हैं जो मनुष्य बाग बगीचे लगाते ब्रक्षों का आरोपन करते हैं कूप तालाव एवं सरोवर खु और माता गायत्री को सदा जबते हैं वे भगवद भगते हैं जो जन विश्नु के नामों को सुनकर रौमांचत होकर पुलकित हो जाते हैं वे भगवद भगते हैं जो मनुष्य तुलसी बन को देखकर प्रणाम करते हैं तुलसी माला गले में धारन करते हैं और जो तुलसी ज स्याज को मस्तक पर चडाते हुए अपने आपको कृत्त्र क्रत्त्र ृस्याज समझ्च हैं वे भगवद्भक्त हैं जो मनुष्य ऑपने आस्रम धर्म का पावलन करते अत्तियों का यतोचित सत्कार वेदों के अर्थ उम्यादाईव मुस्ताई ॎ व spaghetti जो मनुष्य भगवान सिवजी के प्यारे एवं भगवान सिवजी पर आसक्त चित हैं तथा तिर्पंडर धारण करते हैं वे भगवद भगते हैं जो जन भगवान संभू के नामों का उचारण करते हैं और रुद्राक्ष की माला को धारण करते हैं वो भगवद भगते हैं जो लोग बड़ी-बड़ी दक्षणा से युक्ति एग्यों से भगवान शिवजी की पूजा करते हैं अत्वा परमभक्ती से भगवान विश्नु की पूजा करते हैं वे भगवद भगते हैं। जो सजन भगवान शिवजी में और परमेश्वर में भगवान विष्णु भगवान और परमात्मा में स्वान ब्रत्ती से बर्तते हैं वे भगवद भगते हैं। वे गुणी जन अपनी किर्ती से प्रकासित भगवद भगते हैं जो सजन सदावर्त देते अर्थात अन्न दान देते हैं और पौसला प्यावू चलाते हैं तथा सदैव एकादसी का ब्रत करते हैं वे भगवद भगते हैं जो दान सील जन गोदान और कन्या दान करते हैं तथ जो भगवद दर्थ कर्म क्रिया करते हैं वे भगवान के परम भक्त हैं जो सजन भगवान में चित लगाते हैं भगवद भक्तों को देखकर प्रसन होते हैं भगवान के नाम इस्वरण में लगे रहते हैं वे भगवद भक्त हैं विसेश क्या कहें बेटा देवर्सी नारज पिता जी ने अंत में कहा है कि जिन में मनुष्यों के स्रेष्ट गुण विद्धिमान हैं वे सव भगवद भक्त हैं अब तुमको इन लक्षणों से भगवद भक्त के उन लक्षणों को ग्रहन कर लेना चाहिए जो परस पर ब्रोधी ना हो जैसे पिता जी को भगवान सिव जी के समान पूझ मान कर उनके आग्या नुसार ही उनकी सेवा करना भगवान सिरी सिव जी की पूझा आरादना उनके मंत्र का जब ध्यान करना रुद्राक्ष की धारन करना और उनके प्रसनार्थ बहुत अक्षणा वाले यग्यों को करना इ एवं बेश्नु नाम जपने एवं वैष्णावकी सेवा सुस्रुवा के अत्रय क्तु तुम अनन्यान्य सवी धर्म का पालन कर सकते हो और भगवत भक्त बन सकते हो किन्तो भगवान विष्णु संबंद जोड़ने से पिता का विरुद होगा जो भगवद भक्त के धर्म के सर्वता विरुद पड़ता है अतयव मैं तुमसे यही कहती हूँ बेटा अपने दोनों लोक बनाओ और पुझ पाद पिता तथा माता पिता परमात्मा भगवान से संकर की भक्ती करके भगवद भक्त के उत्तम पद को ग्रहन करो यही सास्त्र सम्मत मार्ग तुमारे लिए सरल और हमारे लिए सुक प्रद ह भक्त पहलाद कहने लगे माता जी आपने भगवद भक्त के लक्षन सचमुच बड़े उत्तम कहे हैं और मैं भी भगवान विष्णू से यही प्रार्थना करता हूँ कि वे मेरी पित्री भक्ती सदा बनाए रखें और पिता जी के हिर्दय को ऐसा बदल दें जिसके भाव मिट जाए और आपकी कथन अनसार मेरे दोनों लोक बने और आपको भी मेरे द्वारा कष्ट एवं चिंता ना होकर परम सुख मिले पुत्र पर अपने उपदेशों का कुछ भी प्रभाव पड़ते ना देख माता को बड़ी चिंता हुई और वह सोचने लगी कि अब अस्त उद्यो करने का विचार उन्होंने भी नहीं त्यागा और बिलम होते देख बालक पहलाद को भोजन करने के लिए ले गई पुत्र को भोजन कराकर सुएम फिर अपनी चिंता में लग गई कि पुत्र को कैसे रास्ते पर लाया जाए जिस भगवत भगती रुपी रसा अधना किया करते हैं और जिस अलब्य पदार्थ के पाने के लिए नजाने कितने योगी जन कितने ही जन्म बिताते और जप योग की समाधी लगाते हैं उसी अलब्य पदार्थ को उसी भगवत भगती के रसामरत को जिस बालक पहलाद ने अपनी इस छोटी सी अवस्ता में पालिया है उसको समझाने वाला और समझा वुजा कर उसके हातों से नहीं उसके हिर्दे से निकाल फैंकने वाला संसार में कौन है अपने स्वार्थवस अत्वा प्रानपति एवं प्रानादिक प्रियपुत्र के बीच सदभाव बनाए रखने के लिए पतिब्रता एवं पु हरिनाम कीर्टन की अम्रत धारा का रुकना कष्ट साद्ध नहीं सरवता असंभव है। अव पहलाद का सारा समय भगवान की कीर्थी गाने और उनके नाम कीर्थन एवं चरण बंधना में ही बीतनी लगा। भक्त पहलाद का जीवन इस छोटी सी अवस्था में ही प्रेम मय हो गया और सारा संसार उनको अपना ही कुटम सा दिखाई देने लगा। उनके मन में राजपुत्र होने का भी कुछ अभिमान नहीं था। सादगी सरलता, सादुता और पवित्रता के अत्रिक्त उनके हिर्दे में किसी भी बिकार को इस्थान ही नहीं था। यह द्रण सिद्धान्त है कि बिना आधार के मन की अस्थिर्था दूर नहीं हो सकती। पहलाद जी सब कुछ जानते थे, उनको सब तत्य ग्यात थे, परंद अभी उनकी बुद्धी में कुछ चंचलता सेस थी, वह उसको दूर कर बुद्धी को एक परमात्मा में इस्थर करना चाते थे। इसी बिचार से पहलाद अपने आराद्य देव को निजहर्दय मंदिर के बाहर देखने के लिए भी लालायत हुए और पिता से छिपा कर उन्होंने भगवान स्रीहरी की एक मूर्ती रखी, उसी सुन्दर मूर्ती की वे उपासना करने लगे और उसी से उन्होंने अपना प उमड़ पड़ी कि वह फिर जीवन पर्यंत बढ़ती ही गई, एक और बालक पहलाद की अब्यवचारनी भक्ती रात दिन उनको भगवान विश्नु की ओर खीशती थी, दूसरी ओर हिरन कस्वु के अंतह करण की अटूट सत्रता विश्नु के न पाने से प्रतेक छण तेजी से बढ़ रही थी, दोनों ही पिता पुत्र रात दिन भगवान के ध्यान में लगे रहते थे, और दोनों ही के हिर्दय से एक छण के लिए भी भगवान विश्नु बाहर नहीं जाने पाते थे, हाँ, दोनों में एक अंतर था, और वह यह है कि पिता सत्रु भाव से उनकी चिंता में था और पुत्र भक्ती भाव से, हिर्ण कसपु ने देखा कि विश्नु का साधरन रीती से हमें मिलना संभव नहीं, इस कारण उसने बड़े-बड़े भयंकर उत्पात मचाने आरंब कर दिये, उसके असुर अधकारियों ने विशेष कर उसके छोटे साले दुम्राक्ष और कुम्बनाक आदी दानवों ने सारे सामराज में न जाने कितने निर्पराद विश्नु भक्तों को नश्ट कर डाला, ये दोष्ट दानव प्रत दिन कहीं न कहीं से एक ना एक बैश्नव का सिर काट कर लाते और हिर्ण्याक्ष की विदवा इस्तरी दुमती का प्रण था, वह जब तक एक बैश्नव का सिर सामने कटा हुआ न देख लेती, तब तक वह ना तो अपना लोकिक नितकरम करती और न जल पीती थी, दैतराज के असुर अदकारी सारे सामराज में अंधिर मचाये हुए रहते थे, किसी को कोलूह में पिस्पाते, क किसी को जीते जी भूमी में घड़वा देते, किसी को फांसी पर चड़वाते, तो किसी को योहीं ब्रक्षों पर नीचे सिर कर के लटकवा देते थे, असुरों के इन अत्याचारों से लोग गभडा गए, चारों और त्राहे माम, त्राहे माम के करनोत पाधक सब्द सुना बालक पहलाद अस्रों के इन अत्याचारों के समाचारों को सुनकर अत्यंत दुखी हुआ करते थे उनको इतना कष्ट होता था कि कभी कभी वह उनके दुख निवारनार्थ सत्या ग्रह पर बैठते थे दीन दुखियों के करण करंदन को सुनकर वह रो पड़ते और उनका सरीर कांप उठता था जब कभी बालक पहलाद के सामने कोई दीन दुखिया सताया जाता तो वह अपनी माता से उसके छोड़वाने के लिए हट करते और यदि वह नहीं छोड़ा जाता तो वह खाना पीना छोड़ अनसन रूपी सत्याग्रह करने लगते थे महरानी ने कई बार पुत्र के सत्याग्रह के कारण ना जाने कितने बंदियों को अपने भाई खुम्म नाक एवं धुम्राक्ष आदी असरों से कह सुनकर छुड़वा दिया था और कभी-कभी तो बालक पहलाद ने स्व अग्रह करने लगते थे इन बातों से उनके सारे सामराज में उनकी दयालता की बात चारों और फैल गई और दीन दुखिये रिसी देवता और पितरगन उन्हें मुक्त कंठ से आसरवात देने लगे इतना ही नहीं उनके भैसे दैतराज हिर्ण कर्षपु के करमचारियों के गोर अत्या चारवी सितल से होने लगे और इस बात की बिशेश सावधानी रखी जाने लगे कि किसी प्राणी को पहलाद के सामने दंड न दिया जाए उनके कानों तक किसी के रोने पीटने के सब्द सुनाई न पड़े और उनके सामने कोई दुखिया न जाने पाए जो दैतिराज इंद्र को बंदी बनाये हुए था विश्नु भगवान को मारने के लिए रात दिन उनकी खोज में लगा रहता था और सारे दिखपालों का तीनों लोक और चौदें भोवनों का अधिस्वर था वही हिरन कश्यपू इसने हवस अवोध बालक के हटके सामने जुक जाता था पुत्र के हटके सामने वह अपनी दंडग्या को रद कर देता था और पुत्र की आँख बचा बचा कर अत्याचार करता था वह सब क्या था किस भैसे वह ऐसा करता था वह उस छोटे से बालक के हाथ में वह कौन सा अस्त्र था जिसके कारण पिता पर उसका इतना आतंक था वह वही अस्त्र था जो निरस्त्र प्राणियों के हातों में होता है यह वही भै था जो निर्मल प्राणियों के साताने वाले के हिर्दय में इस्वर की प्रेणा से उत्पन हो जाता है और यह वही आतंक था जो एक सच्चे भगवद भक्त की द्रणता से अ कुत्र ही के रूप में खड़े होते थे पहलाद पिता का वैसा ही सम्मान करते थे जैसा एक पित्री भक्त पुत्र को पिता के प्रत करना उचित है पहलाद अपनी पिता के अत्याचारों का प्रत पाद करके ना तो कभी उनकी निंदा करते थे और ना अपने किसी आचरण से उनका अपमान ही होने देते थे वह पुत्र धरम का पून रित्या पालन करते थे और इसी कारण से उनकी एक दिन दैत्राज अपने अंतापुर में गया हुआ था महारानी कयादू और हिन कशपू दोनों ही अपने पुत्र के पहलाद के अनपम सील एवं अलोकिक सौंदर की परसंसा कर रहे थे इतने में पहलाद भी साथी बालकों के साथ नाचते कूजते न जाने कहां ध्यान में म और सिर सूंग कर उन्हें अपनी गोद में उठा लिया दैत्राज ने बड़े प्रेम के साथ पूछा बेटा पहलाद तुम्हारी बोली तो बड़ी मधुर है तुम्हारा हिरदे भी बड़ा कौमल है किन्तो हमारे साथ जब तुम सत्यागरह करने लगते हो तो बड़े आप से कभी निटराई नहीं की आख से जब जब मैंने किसी पीडित के मुक्त करने की विक्षा मांगी तब आपने दया करके अपनी उदारता दिखलाई किन्त जब कभी आपने मेरी प्रार्थना स्विकार नहीं की तब मैंने अपने मन में समझा कि मेरा पूर्व जनम का को और मेरे हार्दिक दुख का अनुभव नहीं कर पाते हैं। bathing आपको पूरु जनम मेरे पूरुजनम के मुक्त करने लिए धंडित कर acts now इसके लिए मेरे पास दूसरा अधिकार ही क्या है। इसलिए मैं केवल अंसन करने लगता हूं। इस प्रकार प्रायश्चित द्वारा मेरे पूरुजनम का पाप जब मार्जित हो जाता है तब आप मेरी प्रार्थना को स्विकार कर लेते हैं इसमें पिता जी मेरी कठोरता क्या हुई हिरने कर सबू कहने लगा बेटा पहलाद तुम्हारी बातें तो ऐसी होती हैं कि मानो कोई बड़ा चतुर सर्वसास्तर का वेता बोल रहा हो अस्तु हम चाहते हैं कि तुम आज हमसे कुछ मांगो बतलाओ इस समय तुम क्या चाहते हो भक्त पहलाद कहने लगे पिता जी आपक की आग्या को टालना भी नहीं चाहता यदे आप मुझे दें तो यही दें कि आज से किसी प्राणी को आपके समराज में कोई आता ता ही सताने न पावे और किसी को दंड देना ही हो तो उसके बदले मुझे दे दिया जाए हिरने कर सबू कहने लगा बेटा तुम कभी अवो नहीं दिया जाता तो वे चोरों डाकों और अनन्यान अत्याचारियों के अत्याचार और अपराद इतने बढ़ जाएं कि फिर उनका समालना कठिन हो जाएगा अवसी दया का भाग होना चाहिए पर अपरादी को दंड देना भी तो उस पर दया करना है दंड से सरीर सुद् और अधिक काल के लिए होता है सारांस यहां है कि राजा का धर्म है कि अपरादी को दंड दे यदि राजा अपरादी को दंड ना दे और उनके बदले निरपराद प्राणियों को दंड दे तो वह स्वैम अपरादी बनता है और यम दंड का भागी होता है भक्त पहलाद कह कारी असरों से कह दें कि ये निर्पराद देवताओं को तथा उनके अन्याईयों को कभी सताया ना करें हिरने का सिबू कहने लगे बेटा जब तुम्हारा जन्म हुआ था तब की बात है इससे मुझे पता नहीं देवताओं ने हमारी अनपस्तिती में अकारण हमारे नगर प यहां तक कि तुम्हारे गर्व में होने पर भी तुम्हारी माता को देवराज इंद्र वलात हरन करके ले जा रहा था यदि महर्शी नारद ना मिल गए होते तो ना जाने तुम्हारी माता की क्या दसा होती और तुम्हारी क्या गति होती अतैव देवता हमारे केबल साधार सत्रू ही नहीं आताता ही सत्रू हैं उनका बद करना ही धर्म और राजनितिक गिता है उनके शिवा अवसे अनन्यान निर्पराद प्राणियों को हमारे सामराज में कोई भी सताने नहीं पाएगा इस बात के लिए तुम निश्चय हो जाओ इतनी बात समाप्त होते होते किसी आवसक कार के लिए एक राजदूत ने प्रार्थना की और देत्त राज को राजसवा में जाना पड़ा प्राचीन भारत वर्ष में बिद्या का इतना अधिक प्रचार और महत्तु था कि प्रत्येक मनुष्च के लिए उसका प्राप्त करना अत्यंत आवसक समझा जाता था साधारन स्रेणी के प्रजाजनों को छोड़ सेश सवी दुजातियों के बालक उपनयन संसकार होने के साथ ही साथ सिक्षा प्राप्त करने को अपने अपने गुरुकुलों के लिए प्रस्तान करते थे गुरुकुलों में विद्या प्राप्त करने के पस्चात उनका समावर पतन संसकार होता था तवे लोटकर ग्रस्त आस्रम के नियमन अंसार अपना योग छेम करते थे गुरुकुलों में विध्यार्तियों को उनके वरण उनकी कुल परमपरा रुची एवं आवसक्ता के अंसार सांगो पांग वैदिक शिक्षा के साथ ही साथ सास्त्रात्र तथा विविद कलाओं की शिक्षा भी सुचारू रूप से दी जाती थी विध्यार्तियों के गुरुकुल बास से बहुत बड़ा लाव होता था ना तो माता पिता के अनुचित पालन में पढ़कर लड़की खराब होते थे और ना उनको अपने ब्रह्मचर पालन में गार बीर शंपन होता था इनी कारणों से प्राचीन भारतवर्स के संतान धीर बीर और गंबीर होते था अपने पूर्व पुर्षों की गौरव गर्मा को बढ़ाने में समर्थ होते थे जिस प्रकार अनन्यान दुजातियों के बालक शिक्षा ग्रहन करने के लिए गुरुकुल में राजकुमारों को भी विध्यार्तियों के सभी धर्मों का पूरा-पूरा पालन करना पड़ता था और राजकुमार के भेश में नहीं प्रत्यत एक साधारन ब्रह्मचारी विध्यार्ति के भेश में रहना पड़ता था इसका परिणाम यह होता कि राजकुमारों के हिर चलाते समय अपनी दीन हीन प्रजा के सुख का पूरा अनवव होता था और उससे राजा तथा प्रजा दोनों ही लाब उठाते थे इसी गुरुकुली सिक्षा के प्रभाव से प्राचीन भारत के नवयोवक विद्यार्ती सदाचारी धार्मिक और इश्वर भक्त होते थे और अपने गुरुवरों को गुरुदक्षना में अपने प्राणों तक को अरपन कर देते थे ना के आजकल के समान सदाचार हीन धरम विरोधी और इश्वर विद्रोही विद्या प्राप्त विद्यार्ती जो अपने आचारियों के प्रतिनष्ट देव की भ्रष्ट पूजा जो कुए लोकुकती को चर्तार्त किया करते हैं मनुसे ही नहीं सुर्ष असुर भी विद्या अध्यन करते थे और उससे पूर्ण लाव उठाते थे उस समय गुरुकुलों के संचला नार्थ ना तो कोई चंदाय कत्रत किया जाता था और ना उसके संचालन में गुरुओं की कठनाई होती थी राजाओं की ओर से उनके संचालनार्थ पूरा प्रवंद रहता था और सर्व साधारण भी यथा साध्य सहाइता एवं सेवा करने के लिए सदां तयार रहते थे और करते भी थे गुरकुल भी दो प्रकार के होते थे एक तो निर्जनवन की तपु भूमियों में जिनमें बिरक्त आचार अपने अपने आश्रमों में छात्रों को विविद प्रकार की विध्याएं पढ़ाते थे और दूसरे नग प्रेकार एवं आवसक्ता के अनसार कला, कुसलता, सस्त्र, अस्त्र, शिक्षा, यंत्र, विद्या, आदी के साथ सांखो, पांग, बैदिक धर्म की शिक्षा ग्रहन करते थे दोनों ही प्रकार के गुरुकुल रूपी आचारों के आश्रमों में दौनों प्रकार के विरक्त एवं ग्रष्ट आचार अपने अपने आश्रम वासिक विद्धार्तियों की देखवाल पालन पोशन एवं सिक्षा दिक्षा में उतने ही तत्पर रहते थे जितना के कोई भी ग्रष्ट अपने निजिके बाल बच्चे की देखवाल पालन पोशन एवं सिक्षा दिक्षा के ये ततपर रह सकता है इनी कारणों से उस समय आचार्यों का महत तो अथा उनके आस्रमों की प्रतिष्टा थी और साधरन स्रेणी के गरस्त से लेकर बड़े-बड़े राजा महाराजा एवं सम्राठ तक अपने-पने प्राणा दिक पुत्रों को गुरु कुलों में एक आएक की भेज देने में किसी प्रकार की अर्चन नहीं समझते थे हिरन पुर नगर में जो दैत्राज हिरन कश्वप की राजधानी थी और जिसको किसी-किसी ने मौली स्नान मूल इस्थान तथा कश्वपुरी के नाम से लिखा है और जो आजकल पंजाब सुबे का प्रशिद आश्रम में प्रायह सभी प्रकार के चात्र पढ़ते थे किन्तु दैत्य दानव वंसिय चात्रों की अधिक्ता थे इसी का आश्रम में यह कहें कि इसी गुर्खुल में दैत्राज हिरन कश्वपु के पुत्रों और भतीजों को भी शिक्षा दी गई थी दैत्राज हिरन कश्वपु का अनन्यान पुत्रों की अपिक्षा अपने छोटे पुत्र पहलाद पर अधिक प्रेम था उसकी बड़ी इच्छा थी कि पहलाद को स्वेम महर्शी सुक्राचार जी शिक्षा दें किन्त पहलाद के उपनयन का समय आ गया और महर्शी जो तीर्था टन के लिए वर्सों पूर्व गए हुए थे लोट कर नहीं आए उपनयन के समय अत्काल होते देख देथ राज ने आचार पुत्रों को ही बुलवाया आचार पुत्रों के आने पर उसने उनके आगे अपना आंतरिक अविप्राय प्रगट करते हुए कहा खेह आचार वरण अब तक नहीं आये हम उनी के दूरा पहलाद को सिक्षा दिलाना चाते थे परंद उपनयन संसकार का समय हो चुका है और समय पर संसकार करना ही उचित है अत Gobierno जब तक आचार चरण न आ जाए तब तक आप लोग ही इस बालक की सिक्षा का समुचित प्रमंद करें आचार पुत्र कहने लगे राज राजेस्वर आपके विचार उत्तम हैं जैसे सिक्षा आप चाहते हैं वैसे ही सिक्षा दी जाएगी पिताजी के आने पर हम लोग उनके आगे आपकी इच्छा प्रगट कर देंगे और विश्वयम राजकुमार को समचित सिक्षा अविप्राय नहीं है कि आप लोग किशी विद्या में कम हैं आप लोग हमारे अस्रों के राजबंस की सभा के रतन हैं और अपने पित्री चरण की करपा से सरु विद्या संपन हैं किन्तों हमारे कुल की रिति निती का यथार्थ अन्वव जैसा आचार चरण को है वैसा अताओं का बैरभाव हमारा विष्णू का बैमनश्य हमारे हिर्दे में सदा कसकने वाली ब्रात्री बद की बेदना तथा उसके बदला लेने का द्रण विचार आधी को आचार चरण जितना जानते हैं संभव है आप उतना न जानते हों अतैव हम आप लोगों से सिक्षा क की संबंद में कुछ अपना अविप्राई भी बतला दें तो आप अनुचित न मानेंगे पहलाद अभी अबोद बालक है किन्त उसकी बुद्धी बड़ी तीछन है उसके हिर्दे में सुभावत असुर कुल सुलब सुभाव की सर्वता विरुद्ध दया की भाव भरे होता है कि वह कदाचित हमारे आंतरिक भावों अविलासाओं और प्रवर्तियों का समर्थक ना हो अतयव आप लोग उसको ऐसी उत्तम सिक्षा दें कि जिससे वह हमारे ही विचारों का अनुगामी बन देवताओं और उनके पक्षपाती भगवान विष्णू का कटर पूरा पूरा बदला लें आचार पुत्र कहने लगे देतराज आप विश्वास रखें हमारी पाट साला में योही सारे के सारे विध्यार्थी घोर विष्णू द्रोही तथा देवताओं के अकारण प्रवल सत्रू हैं और उनको हम लोग सिक्षा ही विष्णू एवं प्रकाने वाली देते हैं फिर राजकुमार को आपकी आज्या पाकर भी हम लोग क्यों ना आपके चानुसार सिक्षा देंगे हम लोग अपनी पाट साला में आरम भी से यह सिक्षा देते हैं कि देवता हमारे देश के और जाती के सत्रू हैं इन लोगोंने अपने और दुनिया में इनका अस्तित रखना गोर पातक है और आत्म घात की समान है इसी सिक्षा के प्रभाव से धीरे धीरे सारे देश की नविवक गोर देव विरोधी हो गए हैं आचार पुत्रों की सिक्षा नीती को सुनकर देत राज बड़ा ही प्रसन हुआ और उसने कहा कि अ उपनेयन संसकार का सुन्दर महुर्त विचारिये सुभस्य सीग्रम इस नीती के अनसार महुर्त भी सीग्र विचारा गया और उपनेयन संसकार की खासी तैयारी होने लगी गुरुकुल गमन तथा उपनेयन संसकार का समय जयों जयों समीप आने लगा त्यों ही त्यों प्रातहकाल उठकर अपनी माता से पूछते और दिन गिनते थे कि अब हमारे उपनयन संसकार तथा विध्या अध्यन के लिए गुर्कुल गमन के कितने दिन रह गए हैं। बजने तथा गीत गाय जाने लगे। आचार पुत्र पुरोहित और सभी योगि विद्वजन बुलाए गए। चारों और से राज परिकर तथा असुर ब्रंद एककत्र होने लगे। और देखते ही देखते एक सुन्दर समारो हो गया। यग्यो पवित संसकार के लिए यग्य शाला की रचना की गई। और यथा विदी उपनयन संसकार कराया गया। आचार पुत्रों ने राज कुमार को देख्षा दी जिस समय पहलाद का उपनयन संसकार हो रहा था और उन्होंने माता को सम्मोधित कहा करके कहा भवत मातिर विक्षाम देही इस समय का द्रस्य ना तो लेखनी से लिखा जा सकता है और ना मुक से बढ़नन करने योगी ही है उस द्रस्य का अनवव वे ही कर सकते हैं जो तीनों लोग और चौदें भवन के स्वामी समरा धहरन कर्शपू जैसे प्रवल प्रतापी राज राजिस्वर के प्राणादिक प्रियपुत्र को सास्त्र विदी की मर्यादा के पालनार्थ अपनी जननी से विक्षा मांगते देख चुके हैं यथा विदी उपनेयन संसकार होते ही सद्यहा उपनीत ब्रह्मचारी राजकुमार के गुर्कुल जाने का आयोजन होने लगा यद्यपी गुर्कुल का इस्थान राजधानी एवं राजमहल से अधिक दूर नहीं था और ना घने बन में ही था तथा जिस प्रिय पुत्र को एक छण भी न देखकर माता घबडा जाती थी उसके गुर्कुल जाने का समचार पाकर महारानी कयादू बिकल सी हो उठी और उनके नेत्रों से जलकी धारा सी बहने लगी इधर पहला जी ने माता का साथ दिया और मात्र बेयोग का अन्ववव कर वह घब दारन किया और अपने आशूओं को पहुचकर पहलाद के आशूओं को पहुचते हुए उनको गौद में बिठा लिया गौद में बिठा कर महारानी ने कहा बेटा तुम रोने क्यों लगे अभी तो नित्य ही तुम आज के दिन को गिनते थे जब यह सुव एवं सुन्दर दिन आ गया है तब आप रोते हो तुम आचार के यहां बिद्या पढ़ने जाओगे और वहां से बड़े भारी विद्वान तथा युद्धा बनकर लोटोगे यह कितने आनंद की बात है जब कभी भी तुम्हारा जी उवे तब अपने गुरुजी से कहना वे तुमको यहा तुम्हारे पिताजी के साथ आचार चरण की दरसनों को उस स्थान में होगाई हूं और भली भांति उसे देख वाला है यदि तुम्हारे आने में कभी बिलंब हो तो मैं तुम्हारे पिताजी के साथ स्वेम महा जाऊंगी और तुम्हारे इस मुखार बिंद को और बेवी खिल खिला कर हस पड़े पहलाद ने कहा कि माता जी मैं तो पढ़ने जाता हूं तुम जरूर आना देखो भूल ना जाना तुमको अपने घर के कामों से आवकास बहुत कम मिलता है पुत्र और माता के बीच की ये बातें हो रही थी कि इसी बीच में दैत राज के द प्रवल यात्रा का मौर्त काल उपस्तित है शीगरा में दूत की बातें सुनकर एक बार फिर महरानी कयादू के इर्दे में प्रबल पुत्र बात सल की लहरें हिलोरें मारने लगीं किंत पुत्र की और देख उन्होंने दूत को उत्तर दिया अच्छा हम लोग सीगरी वहां चलें आगे आगे ब्रह्मचारी के वेश में राजकुमार पहलाद चल रहे थे और पीछे पीछे अपने राजसी ठाट वाट के साथ महारानी कयादू जा रही थी। धीरे महरानी और राजकुमार दोनों ही राजी सवा में जा पहुंचे महरानी को देखते ही सारी सवा ने अब भ्युत्थान पूर्वक उनका स्वागत किया और दोनों ही माता और पुत्र यतोचित अव्यवादन के अनंतर निर्दिष्ट इस्थानों पर जा विराजी देखत राज ने पहलाद को अपने पास बुला गोदी में बिठा लिया और सिर चूम कर हिर्दय से लगा लिया हिर्ण कश्चपू का हिर्दय भी पुत्र वात्सल से द्रवी भूत हो उठा और गुरुकुल की यत्रा का इस्मरण कर उसका भी जी भराया फिर भी वहा बीर पुरुस का हिर्दय था अतहा उसने समल कर कहा कि बेटा पहलाद तुम्हारे गुरुकुल जाने का समय आ गया है देखो ये तुम्हारे दोनों आचार पुत्र ही तुमको अपने आसर में सिक्षा देंगे ये तुम्हारे गुरु हैं इनकी आग्या का अच्छर सहा पालन करना और ध्यान रखना ही ये तुम्हारे लिए हमारे ही समान पूज और आदर्णी है तुम्हारे लिए ये संसार सागर की पार करने वाले करणधार हैं और जब तक तुम सिक्षा प्राप्त करके समावरतन संसकार के द्वारा इस राज महल में नहीं आओगे तव तक के लिए ये तुम्हारे सिक्षक ही नहीं सर्वता रक्षक भी होंगे देखना बेटा खूब रुची और परिश्रम के साथ शिक्षा ग्रहन करना पिता की बातें सुन पहलाद ने सिर्के सारे से तथा मदुर स्वर से कहा बहुत अच्छा गुरवरों की आग्या से पहलाद ने उठकर माता के चरण छुए पिता को प्रणाम किया और उपस्तित राज सवा के लोगों को यतोचित अवधन किया माता पिता तथा अन्य सभी सगे संबंदी और सभासदों ने आनंद आशुओं के साथ साथ आशिरवादे राजकुमार पहलाद को नहीं ब्रह्मचारी पहलाद को आचार पुत्रों के साथ गुरकुलवास के लिए बिदा किया महराज सुक्राचार के सुकुत्र संड और अमर्क यद्य भी बड़े योग विद्वान थे सास्त्रों में तथा लोग व्यभार में भी बड़े निपुन थे और दैत्राज की राज सभा में भी राज पंडित भी थे तथा पे उनकी बुद्धी क्रूर और उनका हिर्दय कठोर था असरों के संसर्ग उनके अनजल के प्रभाव और असुर वालकों को आसरी सिक्षा देते देते वे इतने निर्दय हो गए थे कि जो एक विद्वान के लिए स्री सुक्राचार के पुत्रों के लिए तथा अध्यापक जैसे पवित्र पद के लिए सर्वथा कलंक की बात थी एक और उग्र और क्रूर प्रकर्ती अध्यावक थे जो बात बात में बालकों पर क्रोध कर बैठते थे दूसरी और साथ्कों की बुद्धी संपन्न कौमल करुण हिर्दय पहलाद जो किसी भी प्राणी को पीड़त देखना ही नहीं चाते थे गुरू सिस्मे परस्पर या बड़े भारी ब्रोध की बात थी फिर भी ब्रह्मचारी पहलाद ने अपने गुरुवरों की बड़ी सुस्रूबा की और उनके पढ़ाए पाठों को श्वल्प समय में हिर्दय अंगम कर लिया और सहपाठी छात्रों के प्रती ऐसा प्रेम में बिवार रखा कि जिसके प्रभाव से उग्र चेता संड और अमर्क जो बालकों को यम्राज के समान दिखलाई देते थे ब्रह्मचारी पहलाद के लिए विश्णु रूप सांत एवं प्रसन दिखलाई देने लगे ब्रह्मचारी पहलाद पर गुरूवर और विद्ध्याल पाट साला में सर्वप्रिय और सर्वस्रेश्ट चात्र समझे जाने लगे और गुरूवर उनके उधारन पर अनन्यान असुर कुमारों को उत्साहित कर उन्हें आगे बढ़ने के लिए उत्तेजित करने लगे राज-राजेस्वर देत्यरं कषपू के पुत्र पहलाद अपनी पाट साला के छात्रों के हिर्दैस्वर के समान बन वैठे और जिसके मुखसे सुनिये उसी के मुखसे भक्त पहलाद की प्रतवा काही गान सुनाई पढ़ने लगा समय समय पर पहलाद अपने माता पिता की चरण दर्सन केलिए गुरुवरों के साथ राजधानी में जी जाते थे और उनी के साथ साथ लोट भी आते थे मानो यह भी उनके हर्दय की दयालता थी क्योंकि वे यह नहीं चाते थे कि उनके अधिक दिनों के बियोग से जननी माता कयादू और पिता देत्तिराज को किसी प्रकार की बेदना हो स्री पहलाद का हिर्दय मंदिर भगवान की दया मैं मूर्ती से सोभाई मान था वे कैसे किसी के हिर्दय को दुखाते और कैसे किसी की हार्दिक बेदना के कारण बनते कभी कभी जब कुछ समय तक ब्रह्मचारी पहलाद अपने पाठा नरोद के कारण माता पिता के दर्शन को न आने जाते तब उनकी प्रेम्वई माता कयादु स्वेम अपने प्राणपती देत्राज से अनरोध करके देत्राज के साथ गुरकुल में जाती और अपने प्राणों पम पुत्र ब्रह्मचारी पहलाद को देख और गुर्कुल वाशियों से उनकी प्रसंसा सुन मन ही मन आनंद के अपार सागर में मगन होती हुई लोट आती थी थोड़े ही समय में अपने पाठ को पूरा करके पहलाद भगवान की लिलाओं के श्मरण और दर्शन के आनंद में मगन हो रहते थे कभी एकांत में और कभी सब के बीच में बैठ कर वे भगवान का द्यान करते थे किन्त पाठ साला के छात्रों पर उनकी प्रत्वा इतना अधिक प्रभाव था नहीं कि कोई भी यह नहीं कूछता था कि पहला तुम आखें बंद किये हुए बैठे बैठे क्या करते हो जैसे जैसे पहलाद की सास्त्री सिच्छा बढ़ती गई वैसे ही वैसे उनकी विष्णु भक्ती भी बढ़ती तेजी से बढ़ती चली गई विद्ध्या लाव करने के लिए ही मानो उनकी भगवत भक्ती का रह्ष विद्ध्याले की छात्रों एवं अध्यापकों को तथा तत्य नहीं मालुम हो पाया इसी प्रकार पहलाद का समय गुर्कुल में भगवचिंतन के आनंद में बीटता गया और बरसों समय जाते किसी को ना मालुम पड़ा सब लोग यही समझते थे कि पहलाद तो अभी आये हैं अभी ये बहुत दिन रहेंगे और हम लोगों को इनके स सहवास का यह आनंद अधिक दिनों तक प्राप्त होता रहेगा समय की गती बड़ी बेगवती है अंत में वह समय भी आ गया जब स्री पहलाद ने बेद बेदांग तथा अनन्याने सास्त्रों की शेक्षा समाप्त कर ली अब उनके समावर्तन का समय उपस्तित हुआ पद्म गुरु नाम सहदैत्य जा पितो समी पमागत्य बबंदे बिनयान वितह अर्थाक दैत्यराज के पुत्र पहलाद जी समस्त वेदों तथा विविद सास्त्रों को पढ़कर एक दिन गुर्कुल से अपने गुर्वर के साथ पिता हिनकसपु के समीप गए और वहां कर उन्होंने पिता को सब ने प्रणाम किया दैत्यराज हनकसपु ने गुरु पुत्रों के साथ आये हुए ब्रह्मचारी पुत्र पहलाद को प्रणाम करते देख सहर्स अनेक आनेक आसिरवाद दिये और स्वयम आचार पुत्रों को प्रणाम किया आचार पुत्रों को सु स्रीप पहलाद की विष्णु भक्ति का पता लग गया था और पांच वर्स की अवस्ता में ही उन्हें सारी ताड़नाय दी गई थी कुछ पुराणों में भी आसपष्ट रूप से किंत विध्यारम्व से ही विश्नु भगवान की भक्ती चर्चा फेलने उनके पीड़त किये जाने एवं उनकी रक्षा में भगवान स्री निर सिंग के अवतार ग्रहन हिरन कश्पु के बद करने का उल्लेक है परंतो पूर्वा पर के विचार से पद्म पुराण की बाते हमारी बुद्धी में समाती है और संगती लगाने से किसी पुराण का मतवेद भी इससे नहीं होता अतयव हमारे बिचार में जिस समय पहलाद से पहले पहल दैत्तराज ने यह पूछा कि हे ब्रह्मचारी पहलाद हे सुप्रत तुमने जानने योग जो बातें गुरुवर से सीखी हैं वे हमें बतलाओ उस समय उनकी अवस्ता कुमार नहीं किसोर थी और वे निरेवालक नहीं बिद्धान ब्रह्मचारी थे ब्रह्मचारी पहलाद ने बड़ी नम्रता पूर्वक गुरु चरणों तथा पिता के चरणों में सादर प्रणाम कर अपना कथन प्रार्म किया योबैसर्व पनिस्वदामर्थ पुरसहाईश्वरह तंबैसर्व गतंबेश्णों नमस्कृत्व ब्रह्मी में ते अर्थात जो समस्त उपनिस्दों के द्वारा प्रतपादित सबका स्वामी पुरुष नाम ईश्वरह है उस सर्व ब्यापी विश्णू को में नमस्कार करके कहता हूँ जियों ही स्री पहलाद के मुख से अपने परमसत्रू उस विश्णू भगवान की जिसको मारने की चिंता में देत राज रात दिन ब्यग्र रहता था इस्तुती सुनी तो ही सहसा उसका क्रोध भड़क उठा चित बड़े बिसमे में पड़ गया और उसको पहलाद पर नहीं प्रतुता अपने आचार पुत्रों पर बड़ा क्रोध उपजा उसने कहा कि हे गुर पुत्रों तुमने अबोध जानकर पहलाद को यह क्या सिक्षा दी है मेरे लड़के को इस प्रकार जड़ता पूर्ण सिक्षा तुम लोगों ने क्यों दी मेरी समझ में यह बात नहीं आती तुम लोगों ने इतनी ढटाई की है कि जो मेरे लिए असःय है तुमने मेरे प्रम सत्त्रों की इस्तुति मेरे ही सामने और मेरे ही पुत्र के मुक्षे करवाई है यह क्या अच्छम में अपराद नहीं है इसमें संदेह नहीं कि इस ब्रहमचारी पहलाद ने को मैं अवस ही समचित दंड दूंगा एद दुजाधद प्रमाद बस किया है अतयव तुम लोग प्राणद दंड के योगे हो किन्त गुरू पुत्र होने के कारण मैं तुम लोगों को अभी छमा करता हूं परंत जब तक आचार बर सुक्राचार जी अमाराज नहीं आवेंगे तब तक के लिए मैं तुम लोगों को कारागार में बंद रखूंगा कारण मुझे यह भय है कि तुम लोग स्वतंत्र रहोगे तो बालकों में मेरे सत्रू की प्रसंसा के भाव फैलाओगे और सारे देश में मेरे प्रते द्रोह पैदा करने की चेश्टा करोगे आचार पुत्र कहने लगे है दैतेस्वर हम लोगों ने आपके पुत्र को यह सिक्षा कभी नहीं दी आप हम लोगों पर अकारण ही क्रोध कर रहे हैं हमारी शिक्षा तो सदैव विष्णु इस्तुति के विप्रीत ही होती है हमारे चात्र की दसा में ब्रह्मचारी पहलाद ने आपके सामने ही आपकी अवेलना करके जो विष्णु की इस्तुति की है इसके लिए हमको आंतरिक खेद है और इस निमित से हम अपरादी भी हैं कि ह हमारी शिक्षा का इसके मन पर कुछ भी प्रभाव नहीं पढ़कर उससे ठीक विप्रीत प्रभाव पढ़ा अतयव हम लोग अपने लिए छमा नहीं चाते आप जैसा और जित समझे हम लोगों को धंड दें हम लोग उसे सहर से स्वीकार करेंगे अपने गुरूओं को पित देत राज नहीं कहा हे पुत्र तुम ही सत्य सत्य कहो कि तुमको इस प्रकार बुरी सिक्षा किसने दी है तुमहारे गुरू कहते हैं कि हम लोगों ने ऐसी सिक्षा कभी नहीं दी यह क्या सत्य है यदि सत्य है तो तुम निर्वे होकर बतलाओ कि तुमको किस आताताई ने इस प्रकार मेरे परमसत्रू की मेरे सामने ही इस्तुती करने की सिक्षा दी है। बेटा तुम जानते ही हो कि मैंने ना जाने कितने ब्रामनों और विद्ध्वानों को केवल इसी अपराद के लिए कि वे विश्नु भक्त थे विश्नु का नाम लेते थे और विश्नु की पूजा किया करते थे प्रान दंदर दिया। अतयव तुम ही मुझ को उसका नाम बतलाओ। मैं उसको अभी समचित दंड दे कर बतला दूँगा कि इस प्रकार का राज द्रोह पूण अपराद कितना भयंकर होता है। पिता की बातें सुनकर ब्रह्मचारी पहलाद ने बड़े ही बिनीत भाव से हाथ जोड़ कर कहा। जगतो यो हिर्देष्थिता तम्रते परमात्मानम तात कहा के नसास्यते हे। अर्थात पिताजी सासन एवं उपदेश करने वाले तो एक मात्र परमात्मा बिश्नुही हैं। जो सारे जगत में सभी प्राणियों के हिर्दे में विराजमान हैं। उनके शिवा दूसरा कौन कि स्कोप देश दे कर सासित कर सकता है हिरन कस्पू कहने लगा बेटा तु बड़ा ही मूर्ख परती तो होता है जो मेरे ही सामने बारंबार विश्नु का नाम लेता है तीनों लोकों का तुम मैं अधिश्वर हूँ मेरे सामने कौन दूसरा इसर हो सकता है पहलाद बोले पिता जी जिस परमात्मा का परचे सब्दों द्वारा नहीं दिया जा सकता जो केबल योगियों के ध्यान में आता है तथा जिससे यह सारा विश्व उत्पन्न हुआ है और जो स्वेम विश्वरूप है वही परमेश्वर मेरा विश्वरू है हिरने कशपू बोला रे मूर्ख पहलाद मेरी उपस्तिती में कौन दूसरा परमेश्वर है तु बारंबार जिसका नाम लेता है वह कहां है मालुम होता है कि तेरी मृत्यू समीप आ गई है पिता के कोप को बढ़ते देख वक्त पहलाद ने बड़ी धीरता और सांती के साथ कहा के ना केवलम तात्मं प्रजानाम सब्रम भूतो भवतश्य विश्वरू धाता विधाता परमेश्वरस्या प्रसीद कोपम कुरुशे के मर्थम हे तात आप क्रोध क्यों करते हैं वह विश्वरू केवल मेरे ही इश्वर नहीं प्रत्तह सारी प्रजा के एवं आपके भी इश्वर हैं इतना ही नहीं सब का धारन करने वाले धाता और सब को रचने वाले विधाता भी वही है हरने कर सबू बोला ना जाने इस दुरुद्धी बालक के हिर्दय में किसका प्रवेश हो गया है जो यह इस प्रकार के असादू बाद कर रहा है और आवेश के साथ बख रहा है पहलाद जी बोले पिता जी जो बिश्नू मेरे हिर्दय में प्रविश्ट है वे केवल मेरे ही नहीं वे ही सारे संसार के और आपके हिर्दे में भी परविष्ट हैं और वही सब कुछ कहलाते और कराते हैं स्री पहलाद को सांत होते ना देखकर पुत्र प्रेमवस दैत्राज ने क्रोध को सांत करके कहा हे मंत्रीगण इस दुष्ट बालक को यहां से जल्दी निकालो इसको गुर्कुल में ले जाकर समझाओ मालम होता है किसी विपक्षी दल के व्यक्ति ने इसे हमारे सत्रू के इस्तुति करना सिखला दिया है इसका आदिक दोस नहीं है दैत्राज की आग्या पाकर ब्रह्मचारी पहलाद पुना गुर्कुल पहुँचाए गए और वहां आचार लोग उनको भली भाती नीती सिक्षा देने लगे उधर पहलाद पुना गुर्कुल में अध्यन करने लगे और इधर दैत्राज कठूर सासन करने लगा यो तो दैत्राज हंड कशपू के हिर्दै से विष्णू का बेरभाव एक छण के लिए भी दूर नहीं होता था किन्तो जवसे भक्त पहलाद के मुख से उसने विष्णू की इस्तुती सुनी तवसे तो मानो उनके बेरागनी में घीकी आहुती पड़ गई है उसने अपने असुर अधकारियों द्वारा सरवत्र बड़े जोरों से उत्पात मचा दिया देवताओं की तो जो दुरवस्था की सो की ही उन मनिश्यों की भी नाक में दम कर दी जिन पर नाम मात्र को वी विश्नु पक्षी अथवा देवानुयाई होने का संदे हुआ इस बात की खोज में असरों को गुप्त रूप से नियुक्त किया गया कि वे देखें कहां कौन विश्नु वक्त अथवा देवताओं का पक्ष पाती है दैत राजको भक्त पहलाद के बचनों से है पूरा पूरा विश्वास हो गया था कि उसके विरुद्ध विश्नु भक्ति के परचार को कोई दल है जो गुप्त रूप से लोगों में यहां तक कि राजकुमार के मन में विश्नुभक्ति उत्पन करने में लगा हुआ है इसी कारण उसने ऐसे सड्यंत्रकारी दल की खोज के लिए असरों को गुप्त रूप के नियुक्त कर दिया और कड़ी आग्यादी कि यदिवे असावध करेंगे और असरों और संसार में एक भी विश्नुभक्त व्यक्ति रह जाएगा तो उन लोगों का कोसल नहीं है असर तो योहीं देवताओं और मनिश्यों के सत्रू होते हैं फिर उनको दैत्राज की खुली आग्या मिल गई उनको मानो अपने सत्रूं पर अत्याचार करने और कराने का पूरा साधन मिल गया वे निसकारण ही देवताओं और मनिश्यों को ढूंड ढूंड कर सताने लगे एवं बियर्थ ही जूंटी जूंटे बाते बना लोगों को विश्नुभक्त अत्वा दैत्त सत्रू कह कह कर दैत्त राज के कोप वहिन का इंधन बनाने लगे नित्त ही न जाने कितने ब्रहमण मारे जाते फांसी पाते और उनकी सारी संपत्तियां जब्त कर ली जाती विचार धिन अपरादियों की संख्या दिन दूनी रात चौगनी बढ़ते देख मद मत दैत्तराज भी बिना कुछ सुने सुनाए ही लोगों को राज बिद्रो ही ठहरा प्राण दंद देने लगा इस प्रकार चारों और हाहा कार मच गया लोग खुले के रोने भी नहीं पाते थे सब लोग ओटों के भीतर ही भीतर त्राह भगवन त्राह भगवन का जप रात दिन जपने लगे देवताओं ने घबडा कर अपनी विपदा सुनाने के लि रशपू के बद का उपाए आप नहीं ढूंड निकालेंगे तो हम लोगों का अंत ही समझे हम लोग तुमें ढूंड ढूंड कर सताए और मारे जा रहे हैं हमारी जीवकाएं अर्थात यग आदी बंद कर दिये गए हैं और हम लोगों के सारे के सारे पद और अधिकार यही चिंता लगी रहती है कि अब अब गए अब गए ऐसी दसा में बिरले ही द्रण मनुस्य होंगे जो धर्म एव हतो हंती धर्मों रच्छती रच्छता पर द्रण रहकर काम करते होंगे सारांस यह है कि अब हम लोग सब प्रकार से अपमानित और पीडित हो चुके हैं य पिर जीवन की अपेक्षा दैत राज के क्रोध रूपी अगनी में हम लोगों को अपनी हा आहुती दे देनी चाहिए देवताओं की करुण कथा सुनकर बुद्धिमान स्री गुरु ब्रहश्पती जी ने बड़े ही शांत भाव से सांत्रां देते हुए कहा कि हे देवताओ अपने पद को पुना पाने तथा अपने संप्रतिक कस्टों के निवारन के संबंद में अधीर मत हो काल बड़ा बलवान है तुम लोगों को धेर धारन करना चाहिए और इस बात का विश्वास रखना चाहिए कि जब तुम्हारा वा सरवाधिपत्य सुक नहीं रहा ये वो इस काल चक्रिग की गति को जानते हैं और धीरधारन कर अपने दुखों को सहलेते हैं वे पुना सुक प्राप्त करते हैं इसमें संदेह नहीं करना संसार का यह साधरन नियम है कि जब दुख होता है तब लोग करुणावर्णाल के सब का इसमरन करते और दीनानात के सरन जाते हैं उनके हिर्दय दुखी होने से सांत दयालू और सहिष्णू हो जाते हैं अतयव दीन बंदु भगवान उनकी प्राथना सुनते और उनके दुखों को दूर करते हैं इस प्रकार जब अधिकार प्राप्त होता है और संसार के सारे सुक अपने चेरे बने हुए से करते हैं तथा मदोनमत हो भगवान के सरूप इस जगत को अपनी इच्छानुसार प्रकरती बुरुद्ध चलाने की बियर्थ चेश्टा करते हैं तथा अपने नियंता परमात्मा को भूल जाते हैं ऐसी दसामे भगवान उनके उद्धार के लिए तथा अपने सांसारिक न अंततो गत्वा ना सुधरते देख उनका भी बद करके उद्धार करते हैं अतयव घबडाने की कोई बात नहीं है अब दैत राज के अविमान की सीमा नहीं रही उसके अत्याचार की इती हो गई वह सीखर ही अपने अत्याचार और अविमान का सिकार होगा आप लोग कुछ दिनों तक और धहत धारन कीजिए देवतागन बोले है आचार जी महराज हम लोगों को तो दिनों दिन उसकी सक्ती बढ़ती ही दिखलाई देती है हमारे दुख का भी कभी अंत होगा इस पर हमें विश्वास ही नहीं होता फिर उसके बड़दान का बल सुनकर तथा अन्य क पत्ती में धहर धारन करते हैं वे अपने अपार दुख सागर से अनाया से ही तर जाते हैं इस समय आप दुखी हैं अतेव आप लोगों को देत राज के बुरे लक्षन दिखलाई नहीं देते हमारी समझ से इस समय उसके बड़े बुरे लक्षन है उसका अंत समय समीप आ ग नहीं है देवगण दैत्राज हिंड कर्षपू अप्राया छीन भाकी हो गया है क्योंकि उसके हिर्दय में सोक रूपी सत्रू ने अधिकार जमा लिया है सोक रूपी सत्रू ऐसा प्रवल होता है कि उस पर विजय पाना संभव तो दूर रहा उसे पिंड छुडाना भी यदि असंभव नहीं हो तो कष्ट साथ अवस्य है सोक बुद्धी को नास कर देता है और पड़े लिखे लोगों के बेद सास्त्र आदी के ज्ञान को भी भुला देता है सोक सभी प्रकार से मत्मानों की मत्य को नास करता है सोक बड़ा ही प्रवल है इसके आक्रमन को सहन करने की सक्ती प्राया किसी में नहीं है दारुन सास्त्रार्थों के आगात को मनुष सहन कर सकता है अगनी की उष्णता को सह सकता है किन्तो सोक रुपी दावानल को मनुष सहन नहीं कर सकता सोक को काल का संदेशा समझना चाहिए जिसको सोक रुपी सत्रू ने आगहरा समझना चाहिए कि उसकी मरत्यू समीप आ गई है इसी कारण हम लोग यह अनुमान करते हैं कि हिरन कस्पू के मरत्यू के दिन समीप आ गई है क्योंकि उसको सोक रूपी प्रवल सत्रू ने आगहरा है इतना ही नहीं आज कल जो दिब्ब अंतरिक्ष और भौतिक सकुन हो रहे हैं वे भी यही सूचित किया करते हैं कि दैत्यों के आद्यपत्य का बिनास होने वाला है और धरम प्रायन देवताओं का पुना आद्यपत्य स्थापित होने वाला है यही बात पंडित लोग भी कहते हैं कि अब दैत्यराज के अत्याचारी सासन के दिन समाप्त हो चले हैं सिगर ही देवताओं कहने लगे हैं आचार चरण आपके अम्रत तुल बचनों से हम लोगों को बड़ी सांती मिली है और आसा भी हो रही है कि ह नहीं आई उसको सोक किस बात का हो सकता है उसके बिरोधी बड़े से बड़े देवता और दिगपाल या तो कारागार की दारुन यातना भूग रहे हैं या उसकी दास्ता में अपना नार्किय जीवन बिता रहे हैं जो उग्र विचार के लोग उसके बिरोधी थे वे या त फांसी पर लटका दिये गए या कंदराओं में छुपे हुए अपने मृत्यू के दिन गिन रहे हैं सारे संसार में उसी का एकाद पत्य है सब और उसके बिज़े का डंका बज रहा है उसका ना तो कोई सत्रू है जिसके उसको भय हो और ना आजकल उसका सत्रू बनना ही सरल काम है ऐसी दसा में उसको किस बात का सोक होगा यह हमारी समझ में नहीं आया इस समय उसको दूद पूत दोनों ही प्रकार के सुक प्राप्ते हैं उसको कष्ट है ही किस बात का किरपया इसका रहस हम लोगों को समझाईए देव गुरूब रहस्पती कहने लगे हे देवतागन आप लोग उसके आंतरिक दुख को नहीं जानते उसके सोक को आप नहीं पैचानते यह आशर की बात है जब से उसके भाई हिरन्याक्ष को बरहा भगवान ने मारा है तब ही से वह सोका नल में जल रहा है और उसी सोक के आवेश में उसने विश्णु भगवान से और उनके भक्तों से सत्तुरता ठानी है अभी हाल में एक नई घटना और हुई है उसके छोटे पुत्र भक्त पहलाद ने भगवान विश्णु भक्ती की दुंदवी बजाई और उसकी राज सवा में उसी के सामने जाकर भगवान विश्णु की इस्तुती की उनकी इस्वरता सिद् राज की इस्वरता को त्रण के समान भी न समझा इस कारण अब उसके अपने ही अंग में रोग लग गया है जिसके सोक से वह ब्याकुल हो रहा है और रात दिन उसको यह चिंता घेरे रहती है कि पहलाद की बुद्धी कैसे पलटे भक्त पहलाद की बुद्धी पलटने वा इस बात को देत्राज हैने का शबु भली भाती जानता है इसलिए उसको सोक है और बहुत बड़ा सोक है हे देवगण अवसर सदा नहीं मिलता और अवसर पर काम ना करना आई तो हुई सफलता का अपने आप तरिसकार करना है इस समय देत्राज सोका कुल है सोक के आवेश मे वह ऐसे घोरत्याचार कर रहा है जिनको देखकर दयान धान भगवान स्री लक्ष्मी नारण का भी आसन डोल गया होगा अतैव इसी समय यदि तुम लोग भगवान के सरण में जाकर उन्हें अपनी बिपदा सुनाओगे तो वे तुरंत देत्राज के बिनास्का उपाय करे वैसे ही वे प्रसन होकर तुम्हारा कारिशा देंगे इसमें संदेह नहीं है देवतागन गुरुवर स्री ब्रश्वती के आदेश के अनुसार सिग्र ही जाकर भगवान विश्नु से अपनी बिपदा सुनाने का आयोजन किया यात्रा की सुन्दर तिथी में सब्दी पुन नहा वाचन और स्वस्ति वाचन कराकर देवताओं ने यात्रा की और सिफारिश के लिए देव देव भगवान स्री संकर को भी साथ लेकर आगे कर लिया सभी छीर सागर के उत्तर किनारे पर जा पहुंचे तथा इस्तुति करने लगे बेश्ण जेश्ण भिव देव मखेशा यग्य पाल प्रव बेश्ण सुरेशा लोकात्मा ग्रह सेश्ण जन पालक की जक्रपा सत्र कुल घालक केशव कल्प केशिहा स्वामी सवकारण कारण खगगामी कर्मकार बामता अधीसा बासुदेव पुर संतुत इसा माधव मद सूधन बाराहा आदिकर्त नारायन काहा नर अरुहंस हुतासन नामा बिश्ण सेन सवकूरण कामा जोतिश्मन ध्यतिमन स्रीमाना आयुष्मन पुरुषोतम माना देवताओं की ओर से एसंकर जी द्वारा गाई हुई इस्तुति को सुनकर भगवान स्री विष्णु प्रगट हुए और बड़ी प्रसंता के साथ सभी देवताओं का विशेशकर भगवान संकर तथा महरानी जगदम्मा पारवती का स्वागत और यतोचत अभाधन करते इससे हम अत्यंत प्रसंन हैं तुम लोग क्या चाहते हो बतलाओं हम तुमारा काम करने के लिए तैयार हैं देवताओं गड़ बोले हे नाथ आप तो अंतरियामी हैं हमारे सभी अर्थों को भली भात जानते हैं हे हिर्शीकेस हे पुंड्रीकाक्ष हे माधव हे भक्त वत्स आप सब जानते हैं आप से हम अपना कार क्या बतला में भगवान विष्णू कहने लगे अच्छा देवगण यदे आप स्वेम कुछ कहना नहीं चाहते हो तो आप लोग जाए हम आप लोगों के अभिप्राय के अनुसार आपके सत्रू हिर्ण कशबू का सीगरी वद और साथ ही हम यह भी कहते हैं कि भगवान स्री शंकर क्रत इस दिब नामा वली इस्तुती को जो करेगा उसका मनुरत सिद्ध होगा किन्त हे देवगण धैर धारन करो अभी आपके कार के पून होने में कुछ बिलम्म है अभी आप लोग कुछ काल तक इन कश्टों को सहन करे सीकर ही उसका नास होगा हिरन कशपु के छोटे पुत्र का नाम पहलाद है वह हमारा परंभक्त है उसको हिरन कशपु हमारी भक्ती करने से बरजने लगा है किन्तो वह मानने वाला नहीं वह ना मानेगा तो दैत राज उससे द्रोह करेगा उसको विवित प्रकार से मारने की चेश्टा करेगा और सतावेगा जब भक्त पहलाद को अधिक सतावेगा तब हम निशंग रूप में धारन कर उसको मारेंगे और तभी सारे देत्यों का अत्याचार मिठेगा अतयव अब इस समय हे देवाद दे महादेव आप अपने देवताओं को साथ ले अपने इस्थान को पधारिये भगवान विष्णू के बचनों से भगवान संकर देवताओं सहित बड़े ही प्रसन्न हुए और अपना मनोरत सफल समझ सब देवताओं ने अपने अपने इस्थान के लिए प्रस्थान किया स्री पहलाद जी गुरकुल में इसवार बड़ी निगरानी के साथ रखे गए उनके आचार साम दाम और भेद की नीती से उनको अपने बस में करने की चेश्था करने लगे बीच बीच में दंड का भी भय दिखलाने लगे जो स्री पहलाद संसार में किसी भी प्राणी के चित को किसी भी प्रकार से दुखाना चाहते थे वे भला अपने गुरवरों के तथा अपने जन्म दादा पिता के चित को दुखाना कैसे उचित समझ थे अतयव वे बारंबार इस बात की चेस्टा करने लगे कि मेरी हरी भक्ती का दुख गुरूओं को तथा पिता जी को ना होने पावे इसी अभिप्राए से वे गुरू के सम्मुख ना करके उनके परोक्ष में हरी भजन तथा उनका ध्यान करने लगे किन्तो कभी कभी उनके हिर्दय की भक्ती इतनी बढ़ जाती थी कि वे उसे सम्हाल न सकते इस से वे सहसा गुरूवरों के सामने भी भगवान के प्रेम में मगन हो जाते और जोर जोर से हरी कीर्थन करने लगते थे स्री पहलाद के साथ ही न जाने कितने और भी वालक उन्ही के स्वर में स्वर मिला कर गाने लगते थे कि माता पिता गुरूर सेसा कुला नुयाये स्वेष्टा मरह सुरदविष्ट पदार्थ दाई नान्योस्तिनाथ भवता क्वच देवकस्चित तत्स्री निवास किर्पयाच्छमता ममे नहम अर्थात हे मेरे नात भगवान स्री निवाश किर्पया करके मेरे अपराद को छमा कीजिए क्योंके आपके अत्रिक्त संसार में माता पिता गुरू कुल के असंखि लोग हमारे इस्टदेव एवं मित्रगन कोई भी हमारे मनोरत रूपी मुक्ति पद के देने वाले नहीं ह वे बालकों को सरवदा भगवद भक्ति की सिक्षा देने लगे और न जाने उनके कितने सहपाथी असुर बालक उनके अन्युयाई होने लगे धीरे धीरे बिध्याले में उनके अन्युयाई छात्रों की संख्या बहुत बढ़ गई बिरोधियों की संख्या हुआस हो गया जो छात्र उसके बिरोधी थे, उन लोगों ने एक दिन गुरुजी को पहलाद जी के इस गुप्त चरित्र का हाल सुनाया, संड और अमर्क पहलाद के साथ ही अधकांस बिद्यारतियों की हरी वक्ती की बातें सुन, आग बबूला हो गए, उनकी आँखें लाल हो गए, तथा होट फड़कने लगे, आवेश में भर उन लोगों ने पहलाद को अपने सामने बुलाया, पहलाद जी सामने आकर हाथ जोड़े खड़े हो गए, उन्होंने कहा आचार चरण क्या आ गया है, श्री आचार बोले पहलाद, हमने तुम्हारी सिकायत सुनी है, क्या यह सत्य है, कि तुम स्वेम हरी भक्ती और हरी कीर्दन किया करते हो, तथा अपने अनन्यान सहपाथियों को भी हरी भक्ती का उपदेश दे, उनसे हरी कीर्दन कराते हो, क्या तुम अपने पिता देतिरा महराज का आदेश भूल गए क्या तुम जान बूज कर मुरत्यू के मुख में पैर रखते हो श्री पहलाद बोले गुरुजी महराज आपने जो कुछ सुना है चाहे उसे आप मेरी सिकायत समझें और चाहे प्रसंसा किन्त है सर्वता सत्य जिन मेरे भाईयों ने मेरे छिपे ह हुए आंतर्क भावों को आप तक पहुंचाने की छेष्टा की है उनका में बड़ा ही अनुग्रीत हूं क्योंकि गुरुशे कपट करना घोरपाप है आपका चित रूपी दुखी ना हो इसलिए हम लोग आपकी अनुपस्तिती में सदेव हर कीरतन हरी का ध्यान किया करते ह आचार कहने लगे रेदुष्ट राजकुमार तू क्या करने पर उतारू है अपने पिता के बचनों की अभिलना करके संसार में तू क्या जीवित रह सकता है गुरु की अवग्या का पाप क्या तुझे नहीं मालूम बड़ा ग्यानी और धर्मात्मा बनता है किन्तो यह किस धर्म सास्त्र में लिखा है कि पिता और गुरु जनों की आग्या की अभिलना कर्मा धर्म है अपने पिता के सुभाव को तू भलिभात जानता है जिस समय उनको यह बिदित होगा कि केबल तू ही नहीं नजाने कितने तेरे सहपाटे इस पाट साला के छेत्र में भी हरी वक क्या गती होगी क्या हम लोग उस समय सूली पर नचड़ा दिये जाएंगे अत्वा फांसी पर लटका दिये जाएंगे क्या इतने दिनों तक हम लोगों से विद्ध्या अध्यन करके तू हम लोगों को अपने पिताजी से प्रांध दंड रूपी गुर्दक्षना दिला कर ह और इसी से संसार में तेरी सुकिर्ती होगी और परलोक में तेरे हरी तुझे मोक्ष देंगे क्या तुने गुरु से संबंद को ध्यान पूरवक कभी पढ़ा है। भगण आप ना तो अपने प्राणों का भय करें, और ना मेरे एवं मेरे सहे पाधियों का भय ही रखें, आप भी उन परैम्पिता भगवान विश्नु की भक्ती करें, उनको हिर्दय मंदर में इस्थान दें, फिर देखें आपका कौन वालबा का कर सकता है। भगवान विश्णु संसार के आस्रे इस्थल हैं जगद बंदू हैं वे सभी के प्राण के रक्षक हैं किसी के प्राण का नास नहीं करते वे सर्वता प्रेम मैं हैं और इसी कारण सब में अभेद भाव रखते तथा सब की रक्षा करते हैं उनका इस्निह सब पर समान रहता है इस बात को सभी ग्यानी लोग जानते हैं और इसी से उनसे प्रेम रखते हैं हाँ मूड लोग इस रहस को नहीं जानते अतयव उनसे द्वेश करते हैं आप लोग इस बात को निश्य जाने और उनकी भक्ती करके निर्भै रहें जो उनके भ गुर्वर क्या आप लोग उनकी महिमा से अनिविग्य हैं फिर आप लोग मुझको अन्यान बना कर क्यों बहकाते हैं क्या गुरुओं का धर्म यही है कि अथार्त ग्यान को छिपावें और मिथ्या ग्यान को सिखावें आचार कहने लगे बेटा पहलाद तुम जो कुछ कह र पूर्वक्ति फिर तुम अपने पिता के आदेश की अनुसार भगवान सरी शिव को परब्रह्म रूप में क्यों नहीं मानते और उनकी भक्ति करके पिता और परम पिता दोनों के अनन्य भक्त क्यों नहीं बन जाते? तुम्हारा जन्म असुर कुल में हुआ है इस कुल में भगवान संकर की ही अनन्य उपासना होती है तुम उनकी उपासना को छोड़ भगवान विश्णु की उपासना करके अपने कुल के विरुद्ध चलते हो सास्तर के आज्या के अनुशार कुलाचार और देशाचार का पालन करना धर्म है फिर तुम क्यों उसको छोड़ते हो तुमको यह भी जान लेना चाहिए कि हरे रुष्टे विदिस्त्राता विधव रुष्टे हरे इस्तता हरव रुष्टे गुरस्त्राता गुरो रुष्टे चकश्चरह अर्थात यदि भगवान संकर रूठ जाए तो परंपिता ब्रह्मा जी रक्षा कर सकते हैं यदि परंपिता ब्रह्मा जी रुठ जाए तो भगवान विष्णु रक्षा कर सकते हैं और यदि विष्णु रूठ जाए तो गुरुजन रक्षा करते हैं और यदि गुरुजन रूठ जाए तो संसार में कोई रक्षा नहीं कर सकता क्या फिर भी तुम हम लोगों की आग्या भंग करके हमारे किरोध के पात्र बनने में अपना कल्यान समस्ते हो भक्त पहलाद कहने लगे भगवन आप लोगों के आदेश और उपदेश का हम सब बालक सिरोधार करने के लिए तैयार हैं किन्त जो विष्णु हम लोगों को सारे चराचर में दिखलाई देते हैं ब्रक्षों के एक एक पत्ते में और प्राणियों के रोम रोम में बिराजमान हैं जो हम लोगों के प्रतिस्वास के साथ साथ आते और जाते हैं जिनके नाम और रूप का ही सारा संसार बना हुआ है उन परम पिता परमात्मा को हम लोग भुला में तो किस उपाय से और किस लिए हिर्दय पलट पर जिस मनोहर की मूर्ति एक वार खिच चुकी है वह मिटे तो कैसे मिटे जब तक वह नहीं मिटती तब तक उसी की सही किसी दूसरी मूर्ति को बिठा में तो कहां बिठा में वहां तो इस्थान है ही नहीं आचार चरण आप मुझे को हटी मानते हैं मूर्ख म मानते हैं किन्त बात कुछ और ही है मैं हटी मूरक और उन्चिर्खन नहीं हूँ हाँ परवस अवश्य हूँ और जैसे तीर जब धनुस्य छूट कर निकल जाता है तो उसे बापस बुलाना कठिन ही नहीं असंभव है वैसे ही मन भी जब अपने हाथ से निकल गया और भगवा के चरणार बिंद का मदकर बन गया तब उसको लोटाना मुश्किल है तथा दूसरी ओल लगाना असंभव है कम से कम मेरी सक्ति के तो बाहर की बात है अतयव आप लोग मेरे अपरादों को छमा करें और मुझे परतंतर जान मेरा पिंड छोड़ दें आचार कहने लगे भी तो समझना चाहिए के तुमको दैत राज के सिंगहासन का उत्तरा दिकारी बनना है भगवान विश्नु भक्त बनकर बैरागी नहीं बनना है अभी तुम बालक हो बालक पन में त्याग की मात्रा अधिक होती है जो जो संसार के सासन का भार तुम्हारे उपर पड़ेगा त्यों ही त्यों तुम अपनी आज की भूल पर पस्ताओगे अध्यापन कार भी बड़ा ही भैकारी होता है जिसमें अपनी नहीं छात्रों की तुर्टियों का उत्तरदाय तो अपने ही स्रिलादा जाता है यदे अब भी तुम और तुम्हारे सहपाटी बालक हरी कीरतन और हरी भक्ती न छोड़ेंगे तो हमारा किसी प्रकार से कल्याण नहीं हम लोग दैत्तियों के गुरू है देवताओं के नहीं देवताओं के यहां गुरूं का जितना सम्मान होता है उतना दैत्तों के यहां नहीं अतैव हम लोग दैत्तिराज के कोपालन से किसी प्रकार बच नहीं सकते यद पिताजी के प्रभाव के कारण वे अधिक ना करेंगे तो हमारी सारी संपत्ती जप्त कर अपमान के साथ देश निकालने का दंड तो हमें अवस्य ही देंगे इसलिए हम तुम से अपने प्राणों की गुरु दक्षना मांगते हैं भक्त पहलाद कहने लगे गुरुवर पूज पाद पिताजी का मुझ पर प्रेम अवश्य अधिक है किन्तों मैं उनके राज सिंगासन का अधिकारी नहीं हूँ मेरे जेश्ट भ्राता उसके उत्तराद कारी हैं फिर मुझे सासन की यंत्राण देखकर बड़ा तरास होता है उससे दूर रहना ही मेरे लिए अधिक कल्यान कारी है मुझे तफ से राज्य और राज्य से नरक की बात का बारंबार इस्मरन होता है यह बात बास्तम में ठीक ही है किन्तों फिर भी आप निश्य मानें कि मैं आज से आपकी आग्या का इतना तो पालन अवश्य करूँगा कि अपने आप जान बुज कर आपको तथा पिताजी को अपने मन की बात स्री हरी भक्दी को प्रकट करके किरुद्ध एवं दुखी करने की चेश्टा नहीं करूँगा अवश्य ही उसका छोड़ना तो मेरी सक्ती से बाहर की बात है आचार के हने लगे बेटा पहलाद बैश्णव धरम में सवसे अधिक महत्व गुरु का ही माना गया है इसलिए रिश्यों ने भी कहा है कि बालमूक जडांधाश्य पंगबो बदिराश्त था सदाचारेण संद्रष्ठाह प्राप्रण्यंते परामगतिम गुरुणाम्यो भिमनेत गुरुम्वायो भिमन्यते ताबुभव परमाम सिद्धिम नियतामाद पगच्छत हा नारद पांच रात्र में ये इसलोक इस्तित है अर्थात सिस्य चाहे बालक हो मूक हो जड़ हो अंद हो पंगु हो और चाहे वदिर हो किन्त मदियत के अविमान के साथ यदि उसको अच्छे आचार किरपरदस्टी से देखते हैं तो वे सिस्य अ पवस्य ही परमपद मोक्ष को प्राप्त होते हैं जिस सिस्य को गुरु अपना रक्ष मानते हैं अर्थात जिस सिस्य की रक्षा का भार सद गुरु अपने उपर समझते हैं और जो सिस्य सद गुरु को अपना रक्षक मोक्ष प्रदाता समझते हैं वे दोनों ही सिस्य प्र प्रपत्ति के नियम के अनुसार परम सिद्धी मोक्ष को प्राप्त होते हैं। अतयव हे राजकुमार तुम हम गुरूओं को अपना रक्षक मानो। हम लोग यदि तुमको अपना अपना रक्ष ना समझते तो तुम्हारे साथ इतनी मत्था पच्ची ना करते। और अब से बहुत पहले ही तुमको तथा तुम्हारे दूसरे साथियों को दैत्तिराज के कठोर हातों में सौपकर यह कह देते कि यह पागल हो गए हैं। और इनको समालना हमारी सक्ति के बाहर है। परन्तु हम तुमारा बद नहीं कल्यान चाहते हैं। तुमको अपना समझते ही तुम हम पर विश्वास करो। बैश्णव धरम के अनुसार ही तुम विश्वास करो। तुम्हारे स्री हरी तुमको परंपद अर्थात मोक्ष देंगे। स्री पहलाद कहने लगे है आचार चरण। इसमें संदेह नहीं कि आपने हमको सास्तरक ज्यान दिया है। आप लोग हम लोगों के गुरु हैं। और पिता के पद से भी अधिक भूजे हैं। किन्तु बैश्णव ता के गुरु नहीं। बैश्णव धरम में उपश्के उपदेश के लिए सद्गुरु की आपने जो महमा कही है। उसके लिए भी आप सद्गुरु पद के योग हो जाएं। तो मेरे हर्स का बारापार न रहे। इसी अभिप्राय से तो मैं आप लोगों से बारंबार कहता हूँ। कि आप लोग भी हरी भक्त होकर एक बार कहें तो फिर देखें हम लोग आपको अपना विध्या गुरु ही नहीं धर्म गुरु भी मानने लगें। और फिर आपकी यह पाट साला बैशनव साला बन संसार के न जाने कितने पतित पामर प्राणियों की उद्धार शाला बन जाए। गुरु जी बैशनव सास्त्रों में जहां सद्गुरु की इतनी महिमा कही गई है वहां उनके लक्षण और आचार भी तो कही हैं। रिशियों ने लिखा है कि स्वयंबा भक्ति संपन्नों ज्ञान बैरा अग्यभूसितह स्वकर्म निरतो नित्या महरत्या चार्यता अंद्वजः नाचार्या कुल जातो पी ज्ञान भक्त्या दिवार्जितह नाचाहीन बयो जाते प्रकिष्टा नाम नापदह। भारत द्वाज संगिता से ये इसलोक इस्तित है। ही नजाती का व्यक्ति आचार्यपद के योग नहीं होता। इसी कारण हम लोग चाहते हैं कि आप भगवद भक्त होकर हम लोगों के शर्वथा आचारवन हम लोगों का उद्धार करें। श्री पहलाद के सास्त्र एवं नीती युक्त बचनों को सुन और यह जानकर कि यह समझाने बुझाने से मानने वाला नहीं। आचार लोगों ने अधिक बात बढ़ाना उचित नहीं समझा और यह कहकर बात को टाल दिया कि अब अधिक पंड़ताई न दिखलाओ जाओ पढ़ो किन्त इतना इस्मनड रखो कि यदे हम लोगों के सामने अथवा अपने पिताजी के सामने तुम भवश में स्री हरी कीरत नथवा हरी भक्ती की चर्चा करोगे तो तुम्हारा कुशल नहीं है फिर तुम्हारी अच्छी तरह खवर ली जाएगी श्री पहलाद पुना अपना पाठ भड़ने लगे गुरू पुत्रों ने उनको सुक्र नीती के तत्तों को भली भांती पढ़ाया और अर्थ धर्म तथा काम इन त्रे वर्गों को समझाया साथ ही आचार पुत्रों ने शिव परत्त के न जाने कितने दार्षनिक सिध्धन्तों की सिक्षा दी और धीरे धीरे उनको यह विश्वास होने लगा कि अव पहलाद ठीक रास्ते पर आ गए हैं स्री विश्णु भक्त मुक्ती का भूत उनके उपर से उतर गया है क्योंकि अव पहलाद जी उनके सामने हरी कीरतन करना उचित ना समझ उनकी अनपस्तिती में ही सब कुछ करते हैं उनकी पाट साला के वे छात्र भी अव पहलाद के अनुगामी बने गए हैं जो पहले पहलाद की सिकायत करते थे अत्यव गुरुवरों को पहलाद की भगवत भक्ती की खवर ही नहीं मिलती थी अव उन्हें विश्वास हो गया था कि पहलाद वह लड़कपन की सनक थी जो अब मिट गई इसी कारण वे उसकी चर्चा करके पहलाद को उसका इसमरण दिराना उचित नहीं समझते थे इधर गुरुवर इस प्रकार निश्चिंत हो बैठे थे उधर ब्रह्मचारी पहलाद की भगवत भक्ती दिन दूनी रात चौगनी बढ़ती जा रही थी उनके सह पाठे उनको पूझ दरश्टी से देखने लगे और उनहीं के उपदेश के अनुसार हरी भक्ती के अम्रत रसका आस्वादन करने लगे क्या असुर वालक और क्या दुजातियों के वालक सभी भक्त पहलाद के अनुगामी बन अपने आपको कृत कृत मानने लगे एक दिन आचार गण अपने ग्रह कार से बाहर चले गए थे पीछे से सभी लड़के आकर वक्त पहलाद के समीब बैठ गए श्री पहलाद जी उन लोगों ने प्रार्थना की कि आप हमको कुछ हमारे जीवन के लिए हितकर उपदेश दें बालकों के प्रार्थना के अनुसार श्री इस समय मैं तुम लोगों से केवल इतना ही कहना चाहता हूं कि इस कुमार अवस्थाम से ही भगवान की सरनागती करनी चाहिए जो इस अवस्था से भक्ति करते हैं वे ही पंडित हैं जो यह सोचते हैं कि अभी खेनने कूदने का समय है फिर भक्ति कर लेंगे या जो सोचते प्रतम अवस्था में बिद्या पड़ें दूसरी अवस्था में धनो पारजन करें और तीसरी अवस्था में धनो पारजन के समय भगवत भक्ति कर लेंगे वे अपने आत्मा को ठगते और सर्वता भूल करते हैं भक्ति जैसे अम्रत बान के लिए किसी अवस्था विसेश की बाट देखना मूर्खता है अतैव हे मेरे सहपाटी बंधुओ असरों और दुजातियों के सुपूतों भगवत भक्ति ही में लग जाओ और जो लोग लगे हो वो अपने अनन्यान बंधुओं को भगवान के भक् और सब लोग कहो तो हरे राम हरे रामा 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 हरे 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 क्रिष्ण हरे क्रिष्णा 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 हरे हरे Hare Rāmu, Hare Rāma, Rāma Rāma, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Ram, Hare Rama, Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, थोड़ी देर इस प्रकार बड़े ही प्रहम से उन बालकों के साथ हर कीर्टन होता रहा इसके पश्चाद जब पहलाद चुप हो गए तब बालकों ने फिर कहा राजकुमार यद्य पे हम आप सहपाटी हैं सहधर्मी हैं सजाती हैं और संबयस्क हैं तथा पे आपकी देवी सक्ति आपकी अपूरु भक्ती तथा आपकी अपने उपर अनुरक्ति देख कर हम लोग आपके चरनों की दास बन रहे हैं और आचार पुत्रों के स्थान में हम लोग आप ही को अपना पूज्य गुरु मानते हैं हम लोग जन्म से अध्यावदी एक ही साथ रहे किन्त हम लोगों को यह पता न चला कि आपने है अम्रतो पम भगवत भगती रूपी ग्यान कब और किस गुरु से प्राप्त किया स्री पहलाद जी कहने लगे प्रिय बंदुबर्ग मुझको भगवत भगती का ग्यान महर्शी नारज जी के द्वारा प्राप्त हुआ था जो संसार में सर्व स्रेष्ट त्यागी और परंभागवत हैं बालगण कहने लगे हे राज कुमार जन्म काल से तो आप अपने अंतहपुर में रहते थे जब से गुरुकुल में आये तब से हम लोगों का और आपका रात दिन साथ रहता है कभी एक छण तो साथ नहीं छू हे मित्रगण आप लोगों का संदेह ठीक ही है मैंने जन्म ग्रहन करने के बाद आज तक महरसी नारज जी से या अन्य किसी महात्मा से भगवत भक्ती का उपदेश नहीं पाया मैंने यह उपदेश उस समय पाया था जव मैं अपनी माता के पवित्र गर्म में था बालगण क कहने लगे राजकुमार आपकी जैसी सभी बातें कौतुहल कारक होती है बैसे ही यह बात भी बड़े अच्रज की है लोग पहले अच्छरारंब करते हैं सास्त्र पढ़ते हैं और तब कहीं उनको भगवान की भक्ती प्राप्त होती है आपने गर्व ही में कैसे इस ग्यान क सामे रहता है उसके उपर ग्यानों पुदेश का प्रभाव ही कैसे पढ़ सकता है भक्त पहलाद कहने लगे भाईयो आप मेरी बात को हसीना समझें मैंने आप से सत्त ही कहा है कि मुझको हरी भक्ती की सिक्षा गर्व में मिली है इसका इतिहास इस प्रकार है कि मेरे पिता ज अंद्र ने उनको निर्जीव सा समझ कर हिरन्यपुर पर आक्रमण करके उसे तहस नहस कर डाला पिताजी के सारे सैनापती और सारे भाई लोग आत्म समर्पन कर देवराज के बंदी बन गए थे और कायर कुपूत असुर भाग भाग कर अपनी जान बचाते फिरते थे युद्ध विसारद वीर सैने की युद्ध में काम आ गए तथा विसाल अंतापुर अनात्सा हो गया अनंतर मधांद देवराज मेरी माता को अंतापुर्शे बलात अपने साथ ले जाने के लिए त्यार हो गए उस समय में माता के गर्म में था और बहुत ही दीन एवं दु देवराज इंद्र ने उनका पिंड नहीं छोड़ा इसलिए वह बड़े ही करण स्वर से रो रही थी उनके करणा पूर्ण रुदन को महर्शी स्री नारज जी ने सुन लिया अतह मार्ग ही में आकर देवराज को समझा भुजा कर उनसे माता जी का पिंड छोड़ाया उस सम पूर मटिया मैट हो चुका था अंतह पूर भी निर्दै देवताओं की कर्तूतों से निर्जन खंडहर के रूप में सेस रह गया था असुर्गन या तो मारे जा चुके थे या बंदी हो चुके थे अथवा सेस भाग भाग कर देश देशांतरों में लोग छिप रहे थे ऐ मैसी दसा में माता जी को कोन आस्रे देता महर सी नारद अपनी दिव द्रश्टी से है जान चुके थे कि मैं गर्व में हूँ अतेव उन्होंने मेरी अनाथा माता को उस समय अपने आस्रम में ले जाकर आस्रे दिया जव तक मेरे पिता जी तपश्या करके नहीं लोटे तव अब तक उहीं पर उनको सरक्षित रखा उस समय माता जी के ब्यास जे महर सी नारद जी मुझ गर्वर्ष्ट को नित्त ही भगवत भक्ति एवं भागवत धरम का उपदेश करते थे जो मुझे अब तक इसमरण है मैंने अब तक जो उपदेश आप लोगों को सुनाया है वह सब उनीका है माता जी तो कदाचित उन उपदेशों को भूल गई किन्त मुझे वे सब अच्छर सा याद है और ऐसे याद है मानो अभी अभी महर सी नारद जी सुना कर गए हैं बालगण कहने लगे राजकुमार अपने अनववता था महर सी नारद जी के उपदेशों का आ उसको मैं संचिप में कहता हूँ दिहान लगा कर सुनो विस्तारह सर्वभूत अश्या विष्णो सर्वमिदम जगत द्रश्टब्यमात्म वततश्माद भेदेना विजच चछनही समुत्य स्रज्या सुरंभावं तस्माध्यूयं तथावयं तथायत्नम करिश्यामो यथा पश्याम निब्रतिम या नाग्निनाम्न काचार किन नेन्युदुनाम्च बायुना परजन्य वरुन अभ्यांबा ना सिधर्ण चराक्ष सही ना यच्छर नच देतेंद्रा नोरगेर नच किन्न रही। ना मनुष्यर ना पसुभिदोसर नेवात्म संभवै। ज्वराचि रोगाति सारप्ली हा गुल्मा दिकतस्तथा द्वैसर्या मत्सरार्धे इर्वा रागलोभा दिविचयं। नाचा निर्नियते केष्चिन नित्यायात्यंत निर्मला तामाप्नोत्मले निश्या केषभेहिर्दयं नरह। असार संसार विवर्तनेशु मायातितोसं प्रशवं ब्रभीम सर्वत्रदेत्या समतामुपेता समत्व माराधनमचुतस्य। तस्मिन प्रशन्य किमिहास लभ्यम धर्मार्त कामेलपकल्पकास्ते समास्रतादा ब्रह्मतरोनन्ता निशंसयं प्राप्यसवय महत्फलम। अर्थात यह सारा विश्व भगवान का विश्तृत रूप है अते बुद्धमान को चाहिए कि सब को अभेद द्रश्टी से अपने ही समान देखे। हम और तुम लोग आसुर भाव को छोड़कर ऐसा यतन करें कि जिससे इस अपार संसार से निब्रत हो सांती लाव कर सकें भगवान केशव में हिर्द अरपन करके मनुस जिस सांती को प्राप्त करता है वह अत्यंत निर्मल और बायू नश्ट कर सकता है ना अगनी नश्ट क कर सकता है और ना चंद्रमा नश्ट कर सकता है परजन और बरुण भी उस सकती को नश्ट नहीं कर सकते ना सिद्ध गण ना राक्षस गण ही उसको देख सकते हैं यक्ष लोग भी उसका कुछ बिगाड नहीं सकते और ना दैत्त राज ही कुछ कर सकते हैं सर्फ किन्नर मनु पत्सर राग और लोग आदी बिकार भी उसको नश्ट नहीं कर सकते हे दैते पुत्रों इस असार संसार के उलट फेर के फेर में मत पड़ो सरवत्र संता का पवित्र भाव खिर्दय में रखो सर्व भूतों में संता रखना ही सबसे बड़ा भगवान का आराधन है उन भगव इस प्रकार भक्ति द्वारा प्रसंद कर लेने पर संसार में कौन सा पदार्थ अलब्य है उस परभ्रम परमात्मा रूपी अनंत कल्प व्रक्ष के आसरित होने पर धर्म अर्थ और काम जैसे अल्प अर्थ से क्या तुम लोग निश्चन देह परंपद मोक्ष रूपी महा फल को प्राप्त कर लोगे पहलाद जी के ग्यान उपदेश को सुन उनके सहपाटी सभी छात्र आनंद मगन हो गए और भक्ति रस के अगाद सागर में गोते खाने लगे थोड़े ही देर तक सब मौन रहे फिर पहलाद के आदेश नुसार सब के सब एक स्वर से हरी कीरतन कर करने लगे हरी कीरतन के अनंतर सभी छात्र अपने अपने बिश्राम इस्थल को चले गई कुछ समय पश्चात दैत्राज ने अपना दूत भेज कर गुरु पुत्रों के साथ ब्रह्मचारी पहलाद को गुलवाया और प्रेम बड़े प्रेम के साथ उनको अपनी गोद में बिठा कर पूछा बेटा इतने दिन हो गए तुमने जो विद्या का सार अपने आचार चरणों से प्राप्त किया हो उसको हमें सुनाओ बेटा पहलाद तुम्हारे गुरु तुम्हारी बड़ी प्रसंसा करते हैं और तुम्हारी माता तो तुम्हारे समान देव वालकों के ग्यान को भी नहीं मानती, इस प्रकार हम बारंबार दूसरों से तुम्हारी प्रसंसा सुनते रहे हैं, आज स्वेम तुम्हारे ही मुख से ग्यान चर्चा सुनना चाहते हैं, कहो। पहलाद कहने लगे पित्री चरण सवसे प्रथम में आपके पूज चरणों में प्रणाम करता हूँ, तत पश्चात अपने गुरुओं के चरण कमलों में साधर प्रणाम करके आपकी आज्या का पालन करूँगा। पिताजी स्रवणं कीर्दनं वेष्णों इस्मरणं पादसेवनं अर्चनं बंदनं दास्यं संक्यमात्मनिवेदनं इति पुन्सार पिताब्रिष्णों भक्तिष्चे नवलक्षणां क्रियते भगवत्यध्धा तन्मने धियमूत्तमं अर्थात भगवान की बारता सुनना उनके गुणान वाद का कीर्दन करना उन्ही का इस्मरण करना उनकी परचर्या करना उन्ही की द्रण विश्वास पूर्व कूजा करना उनके चरण कमलों में अपने समस्त सत्कर्मों का अरपर करना उन्ही को अपना उद्धार करता मान उन्हीं की बंदना करना उन्हीं को अपना एक मात्र परम स्वामी मानना उन्हीं को परम मित्र समझना और उन्हीं के सर्णागति में अपने आपको अर्पन कर देना यही भगवान की नवदा भक्ति है यदि पुरुशिस भक्ति को उन्हीं के चरण कमलों में अर्पन करके करे तो मैं इसी को उत्तम अध्यन समझता हूँ जिस प्रकार बेची हुई गौ के पालन पोशन का भार बिक्रेता अपने उपर नहीं समझता उसी प्रकार जो आत्म समर्पन करता आत्म समर्पन करके किसी भी बात की कोई भी चिंता नहीं करता वही ग्यानी है और इसी ग्यान को मैंने स्वयम सर्वत्तम ग्यान समझा और पढ़ा है दैतिराज कहने लगा हे ब्रह्मबंदो हे कृतकन गुरु पुत्रो तुम लोगोंने हमारे पुत्र को यह क्या पढ़ा दिया है तुम लोगों ने भ्रमचारी को सीधा साधा देखकर ये आसार बातें जो तुम्हारे बुरुद्ध हैं और हमारा अपमान करने वाली हैं पढ़ा कर कितनी बड़ी मूर्खता की है अवस ही संसार में बहुतेरे सत्रू ऐसे होते हैं जो छिपे हुए और मित्र के रूप में र रगट होई जाती है आज हम देख रहे हैं कि जिन आचार चरण को हम अपना सरवस्व समझते हैं उन्हीं के सुपत्र तुम लोगों ने हमारे उपकारों को भुलाकर हमारे ही भविश्व को बिगाड़ने के लिए एक सीधे साधे ब्रह्मचारी को कैसी भयंगर सिक्षा दी है क्या इस करतक गनता का फल तुम लोगों के लिए अच्छा होगा गुरु पुत्र कहने लगे दैतिराज आप क्रोध ना करें इस वालक की यह बिरोधनी बुद्धी ना तो हम लोगों की सिक्षा का फल है और ना किसी दूसरे की सिक्षा का ही फल है यह तो इसकी सुभाव की बुद्धी है हमारी बात पर आप विश्वास करें और संदे हो तो स्वयम परिक्षा करके देख लें दैतिराज कहने लगा हे पुत्र तुम ही सत्य सत्य बतलाओ तुमको बालक समझ कर किसने अपनी जाती कुल एवं स्वयम पिता के सत्त्रु विष्णु की भक्ती दिख तुमको ब्रहाम ने जिस प्रकार वहकाया है इसे प्रकार बालक पन में हमको अनोग्यों रहाया था किन्त जो हमारी कि अस्वच्थ था और बुद्धी परिपक्क हुई त्यों ही त्यों हम उनकी असार बातें छोड़ अपनी परम-मर्यदा के अनुसार कं करने लगे आज तुम हमको जो तीनों लोकों के स्वामी देख रहे हो यह ब्रहमणों की सिक्षा का फल नहीं है हमारे पुरशार्थ का फल है अभी तुम इन ब्रहमणों की माया को नहीं समझते ये बड़े ही कृतग्न राज द्रोही एवं आत्मा अभिमानी होते हैं बिक्षा टन करने आला ब्रहमण भी अपने आपको चक्रवर्ती सम्राट से भी उंचे पद का महराज समझता है अत्यव इनके संसर्ग से तुमको अब हम दूर ही रखेंगे और बेटा यह तो बतलाओ कि तुमको पाट साला में या बहार कहां किसने ऐसी सिख्षा दी है कि तुम सत्रु की अब हगत करने लगे तो सर्फ बिल्ली और मोर की इज़्जत मिट्टी में मिल जाएगी तथा चारों और उनके पौरस की निंदा होने लगेगी जो मने से सत्रु की सेवा करता है उसको लोग कायर अकरमर्ण और कुपूत कहते हैं इसलिए बेटा बतलाओ तो तुमको किसने इस राजकुमार के योग की सिक्षाना दे कर कुपूतों जैसी सिक्षा दी है भक्त पहलाद कहने लगे पिता जी आप मेरे गुरुओं की बात सत्ति माने मुझे ना तो गुरुओं ने सिक्षा दी है कि विष्णु भक्ती सर्वो परी है और ना किसी अन्य ब्रहमण ने ही आप ब्रहमणों पर क्रोध ना करें मुझे जिसने सिक्षा दी है हुआ मेरे अंतरात्मा में आपके भी अंतरात्मा में और सारे भक्तों के अंतरात्मा में बैठा है वह एक है अनेक है सरुव्यापी है और बिश्वरूप है आप उस स्री विष्णु की भक्ती को बुरा न समझें उसकी भक्ती से आपके सभी मनुरत सिद्ध होंगे अब आप अविलंब उसी की सरनागती को स्विकार करने की किरपा करें दैत राज कहने लगा हा देव यह कैसा अनर्थ है जिस अपने हिर्दय के टुकडे को हम तथा महारानी कयादू ने प्राणों से भी अधिक प्रिये समझा था आज उसकी दुरवद्धी के कारण क्या हमको कौमल कौमल वाली डंडी को तोड़ना मसलना पड़ेगा या हिर्दय विदारक कार विवस होकर क्या हमको करना ही पड़ेगा हे शंकर इस बालक का कल्यान करो और इसकी बुद्धी को सुद्ध करो बेटा पहलाद अब भी तुम्हारी बुद्धी ठिकाने नहीं आई या कितने दुखी बात है तुम जिस विष्णों की भक्ती करते हो हमारा घोर सत्रू है देवताओं का बड़ा पक्षपाती है उसकी जितनी ही निंदा की जाए थोड़ी है जिसके तुम्हारे चाचा को भी तुम्हारे परमप्रिय भ्राता तथा अकारण ही पाताल में जाकर मार डाला था क्या अपने चाचा के बद का बद करने वाले आताताई को भक्ती करने से संसार में तुम्हारी अपकीरती नहोगी तुमको लोग या कुल दोही कुपूत कहेंगे या कायर अतेव अभी समय है तुम उस हमारे सत्रू का नाम लेना छोड़ अपने कुल की मर्यादा के अनुसार वीर पुत्र के समान हमारी सिक्षा ग्रहन करो भक्त पहलाद कहने लगे पित्री चरण संसार में ना तो कोई किसी का मित्र है और ना सत्रू है जो व्यक्ति किसी को सत्रू मान कर उस पर क्रोध करते हैं, वे बास्तम में अपनी ही हानी करते हैं, संसार विष्णु मय है, अतेव यह विष्णु उसका सरीर है, जिसे बिराट पुरुष कहते हैं, सरीर का एक अंग दूसरे अंग का सत्रू कैसे हो सकता है, आप उस निर्विकार परभ्रम विष्णु को अपनी पक्षपातनी बुद्धी से, पक्षपाती अपनी सत्रू ता भरी बुद्धी से, सत्रू एवं अपनी न्याय रहत बुद्धी से अन्याई कहते और समस्ते हैं, बास्तम में वहा सर्वेश्वर ना पक्षपाती है, ना अन्याई है और ना आपका सत्रू है आप मेरे जन्मदाता पेता हैं आपकी आग्या मेरे लिए सर्वता सिरोधार है किन्त कृप्या पूरवक ना तो उस परंपिता की भक्ति को छोड़ाने की चेश्टा करें और ना आप मेरे अंता करण को चोट पहुंचाने की निंदा करें स्री पहलाद की बातें सुन दैतराज क्रोध और पुत्र बात्सल के दवन्द से उन्मत्सा हो उठा अंत में उसको कहा कि हे असरो मैं अपने हिर्दय को पाशान के शमान कठोर करके तुम लोगों को आग्या देता हूं इस असर कुल के कुलंकार को ले जाओ और अपने तीक जब इसका बद हो जाए तभी उनके कानों तक यह समाचार पहुँचे दैतराज की आग्या पाते ही न जाने कितने असर अपनी भैंकर भासा और बेश से भैवित करने की चेश्टा करते हुए एका एक ब्रह्मचारी पहलाद की ओर दोड़ पड़े और सहसा उनको उठा कर एक ऐसे निर्जन बन भैयावन में इस्थान पर ले गए जहां का द्रश्य शम्शान के शमान महान भाभ भैयावना था उस विश्त्रित निर्जन इस्थान में असरगन अपनी आश्री प्रकरती की निर्देता का पड़्चे देने लगे ब्रह्मचारी पहलाद पर वे करके आक्रमन करने लगे और ऐसा कौलाहल मचाने लगे कि जिससे एक का सब्द दूसरे को सुनाई ना पड़े सस्त्रों की मार से भक्त पहलाद का बाल भी माकाना होते देख देत्ति राज की आग्या का इस्मरण कर असुर बारंबार खिश्या खिश्या कर एक ही साथ आक्र करने लगे किंत भगवान के भक्त पहलाद अपने अंतर आत्मा विश्नु की भक्ती में निमंगन खड़े रहे भगवत क्रपा से उन्हें अपने शरीर पर किये गए अस्रों के सास्त्रा सास्त्रों के आक्रमन पुस्प व्रष्टी के समान प्रती तो होते थे उन पर जितन आक्रमनों की कथा बड़े लज्जा और बड़े आशर के साथ सुनाई असुरे स्वर्भी क्रोद और आशर वस उसी निर्जन स्थान में अपने असुर बीरों के साथ जा पहुंचे और उन्होंने वहां पहलाद की कौमल कमल जैसी कमनिय मूर्ती को इस्थिर ध्यान मगन ए पहलाद के सरीर से टकरा टकरा कर चूर मूर खोकर दूर गिर पड़े बड़े बज्ज्जर शमान सस्त्र सास्त्रों से इस प्रकार त्रण के सद्रश तूटते तथा मिट्टी के समान फूटते देख दैत राज के आशर की शीमाना रही उसने ध्याना वस्तित निस्तप्द मूर्ती पहलाद को संबोधित करके कहा पहलाद पहलाद तू क्या आई है बाजी गरी कर रहा है उत्तर कुछ नहीं मिला पहलाद ज्यों के त्यों इस निस्तब्द ही बैठे रहे उनका ध्यान नहीं तूटा इस घटनाओं को देख सारे के सारे असुरवीर उनके स्वामी असुरे सरहन का सपू चित्र के शमान खड़े रहे गए सव पत्थर की मूर्ती से बनकर एक दूसरे की ओर देखने लगे कोई किसी से कुछ भी नहीं बोलता था कुछ देरवाद भक्त पहलाद का ध्यान तूटा और उन्हों आखें खोली तो अपने पिता को असुर बीरों सहित खड़े देखा भक्त पहलाद ने पिता को सादर प्रणाम किया और मधुर स्वर से मोहित से करते हुए कहा कि पिता जी क्या आग्या है देतराज बुला पहला तुमको इन देत्यों ने बजर समान तीखे हत्यारों से ना जाने कितनी बार मारने की चेश्टा की किन्तु तुम्हारे कमल सद्रश कॉमल सरीर से टकरा टकरा कर सारे की सारे हत्यार बेकार हो गई पर वे तुम्हारे एक रौम को भी हानी नहीं पहुँचा सकी इसका क्या कारण है क्या तुमने कोई अस्त्र सस्त्र निवारन मंत्रशिद्द किया है अत्वा इसका कोई अन्य कारण है भक्त पहलाद बोले पिता जी इसमें अचरज की कोई बात नहीं है आप सत्त्य समझें ये केवल भगवान विश्णु की महिमा है अर्थात है पिताजी जो सर्व ब्यापी विश्णु भगवान आपके सास्त्रों में बर्तमान हैं वे ही मेरे सरीर में हैं दोनों ही में वे मुझे समान रूप से दिखलाई देते हैं इसी सत्य ज्ञान के कारणे आपके हत्यार मुझे पर आक्रमन नहीं करते देतराज बोला रे मूर्ख राजकुमार अब बीकुसल है तु सत्रुपक्ष को छोड़ दे हम तुझको अवैप्रदान करेंगे भयम भयान पहारने श्टते मनस्यनंते ममकुत्रते श्टती यस्मिन स्मृते जन्म जरांत का दे भयान शर्मार पयांतितात अर्थात है पिताजी जिन भगवान विश्नु के इस्मरण से इस संसार के जन्म जरा और यम आदि से उत्पन भय भाग जाते हैं उन भयहारी बिहारी के मेरे मन में रहते मेरे लिए भय कहा है स्री पहलाजी की बातें सुनकर दैतराज पुना क्रोध से उन्मत हो गया और बोला हे स्वेवको इस दुष्ट बालक को तुम लोग तुरंत अपने विश्की ज्वाला से भस्म करके हमारे आंतरिक सत्रु को नश्ट कर दो दैतराज की आग्या सुनते ही कोहक अंद तक्षकादी महा विश्दा सर्पों ने सहसा भ्रमचारी पहलाद पर आक्रमण किया और उनके सारे सरीर में लिपट कर वे उसे काटने लगे किन्त भक्त पहलाद के सरीर में ना तो उनके विश्दर दांत गड़े और ना उसको विश्की ज्वाला ही उन पर कोई प्रभाव पड़ा उन सर्पों के हिर्दे कापने लगे दांत तूट तूट कर हो गए मड़ी फूटने लगी और फड़ फूटने लगे सर्पों ने अपनी अदसा देख देतराज से कहा कहा जिसे सुनकर देतराज को बड़ा आशर हुआ एवं चिंता उत्पन हो गई उसने अपने बड़े बड़े मतवाले दिगजों को आग्या दी कि हे दिगजो तुम लोग जिस प्रकार रण में सत्रूं को धूल में मिला द देते हो अपने कौपा नल से भस्म कर देते हो उसी प्रकार इस राज कुमार को भी सत्रू पक्षी हो जाने के कारण तुरंत नष्ट कर दो आग्या पाते ही परवत सिखर के समान उंचे दिगजचे घारते हुए भक्त पहलाद पर एकदम तूट पड़े और उन्हें पैरो धिगजों के दांत तूट गए उनके पैर बेकार हो गए उनकी सारी सारी मस्ति बात की बात में उतर गई लाचार हो धिगजों ने भी जाकर देत्राज से अपनी दुर्दसा का बर्नन करते हुए अपने घावों को दिखलाया दिगजों की दुर्दरसा देख देत राज ने पुना पहलाद को बला कर पूछा कि रे हटी पहलाद तेरी है क्या बाजीगरी है अब भी कुसल है तू हट छोड़ अपने जीवन को सफल कर पिता के बचनों को सुनकर पहलाद ने पिता को सादर प्रणाम किया और कहा दंता गजा नाम कुलिसा ग्रनिस्टुरह सेश्णा यदेते नबलं ममैतत महा विपत्ता पनिनासनोयम जनार्दनानुस्मरनानुभावः अर्थात पिताजी कुलिस के समान ये गजराजों के निस्टुर दांत जो मेरे सरीर पर आगहत करने से तूट गए हैं और फट गए हैं इसमें मेरा भी कुछ भी बल्या पौरुस नहीं है यह तो महाविपत्ति और क्लेशों के नास करने वाले भगवान जनार्दन के नाम इस्मरन का प्रभाव है पुत्र की द्रणता और अपने उद्योगों की असफलता देख दैत्ति राज के क्रोतागनी में मानोगरत की आहुती पढ़ने लगी दैत्ति राज ने असरों को आदिश दिया कि इस राज द्रोही राजकुमार को कास्ट की महाचिता बनाकर उसमें फूक दो असरों ने दैत्ति राज के आग्यानुसारे एक महाचिता त्यार की और उसमें आग लगा दी जब महापवन की प्रेणा से आग धदक उठी तब उन लोगों ने पहलाद को उसमें जोक दिया असर गंड चारों और घेरे खड़े थे यह देख रहे थे कि पहलाद की एक एक हड़ी अब नहीं बचेगी किन्त जब आग सांत हुई और उसकी लपटे निकलनी बंद हो गई तब देखा गया कि अगनी के बीच में पहलाद भगवान के ध्यान में मगन खड़े हैं उनके सरीर पर और उनके किसी बस्तर पर अगनी का कुछ भी प्रभाव नहीं पड़ा है वे ऐसे विराजमान हैं मानो सीतल कमल की लाल लाल पंखुरियों के बीच में फल मुंझ सोभाई मान हो इसी प्रसंग में या कथा भी प्रसलित है कि डुंडा नाम की एक राक्षशी थी जो दैत राज की बहन कही जाती थी उसको यह सिद्धी थी कि वह जिसको गोद में लेकर आग की चिता में बैठ जाए वह जल जाए किन्त वह राक्षशी स्वेम न जले भक्त पहलाद को जलाने के लिए भी वह बलाई गई और जोंही वह पहलाद को गोद में लेकर चिता में बैठी और चिता में आग लगाई तिहों ही डुंडा तो भस्म हो गई परन्त भक्त पहलाद नहीं जले। अतेव उस दिन को लोग पवित्र तथा बाल घातनी डुंडा के नास का इसमारक समझ डुंडेरी के नाम से मनाने लगे जिसका सुद्ध नाम डुंडारी कहा जाता है बात कुछ भी हो किन्त प्रवल पवन प्रिरित महाचिता में विजव भक्त पहलाद नहीं जले तव उन्होंने देत राज से हाथ जोड़ कर कहा के अर्थात है पिताजी यह महापवन से प्रेरित प्यजृत अगनी मुझे नहीं जलाती मुझको तो सभी दिसाएं ऐसी सीतल प्रतीत हो रही हैं मानो मेरे चारों और कमल विछे हूं पहलाद को अगनी में न जलते हुए देख दैत राज ने असरों को आग्या दी कि इस बालक को ले जाकर बड़ी उंची पहाड की भयावनी चोटियों से नीचे पटक दो जिससे इसका सरीर चून बिचून हो जाए असरों ने वैसा ही किया किन्त वहां भी भक्त पहलाद का बाल माका ना हुआ वे जोंकेतियों आसानंद सानंद सान्त रूप पहाड की पचोटियों से नीचे जाखडे हुए जब दैतिराज ने असरों ने वहां का सारा समाचार सुनाया तो वे तो अत्यंत क्रोध और आश्चर के सागर में डूबने उतराने लगे दैतिराज की चिंता और विकलता देख प्रोहितों ने उसकी इस्तुति करते हुए कहा कि आप अपने देवतुलि पुत्र पर क्रोध ना करें और ना इसके संबंद की चिंता करें आपके उपाई इसके उपर शफल नहीं हुए इसकी भी चिंता आप ना करें इससे आप कोई अपमान नहीं है नीती सास्त्रों में लिखा है कि सर्वतो विजयम है छेदा पुत्रा छिद्दे तत्पराभवम अर्थात बुद्धिमानों को चाहिए कि सवसे विजय की इच्छा रखें किन्त पुत्र से तो यही इच्छा रखें कि वह महान बली होकर हमको ही हरा दे राजन आप प्रसन हो हम अब इसको फिर अपने साथ ले जाते हैं और इस वार इसको हम लोग ऐसी सिख्छा देंगे ऐसा त्यार करेंगे कि है विपक्षियों का पक्षपाती ना होकर सत्रियों का द्रणास करने वाला होगा आप इस अपने छोटे पुत्र और अपने हिर्दय के टुकडे पर करोध ना करें इसमें इसका नहीं इसकी अवस्था का दोस है बालपन में सबी दोस घेर रहते हैं इसी से बालपन को नीतिकारों ने दोसों का आस्रे कहा है और इसी से बालपन के दोसों से बचाने के और आपकी आग्या की अवेलना कर सत्रूं का गुणानवादी एवं राजद्रोही बना रहेगा तो हम लोग एक ऐसी क्रत्या को उत्पन करेंगे कि जो फिर किसी के लोटाने से भी न लोटेगी और इसको भस में ही करके छोड़ेगी परोहितों की प्रार्थरा दैत्राज ने स्विकार कर ली और भक्त पहलाद को पुनह पाट साला में जाने के लिए आग्या दे दी परोहितों के साथ पहलाजी पुनह बिध्याले में पधारे और वहाँ उन्हें नीती सास्र की सिक्षा दी जाने लगी बिद्याले में पहुँचकर पहलाद ने अपना कार फिर आरम कर दिया नगर भर में विशेशकर बिद्यार्तियों और बालकों में पहलाद के प्रत बड़ी ही सहनभूती तथा भक्ती दिखलाई देने लगी गुरुवरों के सामने ही जो ही पहलाद जी पिता के यहां से छुटकारा पाकर बिद्याले में पहुँचे तो ही सभी छात्रों ने आनंद धोनी की और उनका जैजैकार मनाया एक दिन गुरुजी अपने नित्य करम में लगे हुए थे इधर बिद्यार्तियों ने आकर पहलाद जी को चारा ओर से घेर लिया कुछ बिद्यार्तियों ने कहा कि राजकुमार अब आप अपने पिताजी से हट ना करें उनकी बातें माल लें पिताजी सदा बने थोड़े ही रहेंगे उनके बाद आपकी जैसी रुची हो वैसे ही कारे करना आत्मानम सर्वतो रक्षेत की नीती से ही आपको काम लेना चाहिए किसी ने कहा है कि भहिया पहलाद तुम्हारे उपर आकरमनों का हाल सुन सुन कर हम लोग तड़प रहे थे किन्तु तुम्हारे पिताजी के भैसे हम लोग मुख से कुछ बोल नहीं सकते थे एक ने कहा प्यारे पहलाद तुम्हारे उपर होते हुए आकरमनों का समाचार माताजी को आरम में नहीं बिदित हुआ किन्तु जैसे ही उनको समाचार मिला वे बेहुस होकर गिरपड़ी और बिदित हुआ कई दिनों तक उनका चित सावदान नहीं रहा इसके पश्चात एक बालक जो भगवत भक्ति में डूवा हुआ था बोला मित्र इन सब चर्चाओं को बंद करो कुछ भगवत संबंदी चर्चा होने दो जिससे हम सब का भविस्य सुधरे और जीवन सफल हो अपने प्रेमी सहपाटी बालकों की बातें भक्त पहला जी बड़े प्रेम से सुनते थे और मन ही मन यह सोचते थे कि अभी इन पर भगवान की भक्ति का सच्चा प्रभाव नहीं पड़ा अभी ये अदकचरे हैं अतयव इनको ऐसा उपदेश देना चाहिए कि जिसमें इनका और इन ही के द्वारा संसार कावी कल्यान हो भक्त पहलाद बोले हे भाईयो धन जन इस्तरी बिलास आदी बिसेवों से सोविते हैं जो मन को मोहित करने वाला संसार विवव है भला विचार की द्रश्टी से देखो तो कि ग्यानियों के सेवन करने योग है अत्वा त्या करने योग है मित्रो प्राणी जब गर्व में आता है तो विष्ठा क्रमी मूत्र के बीच एवं एक प्रकार के चर्म वंदन में किस प्र आवर्था एवं गुरू की प्रतंतरता में ब्यत्त होती है उसमें भी कोई आनन्द नहीं युवा अवस्था में इस्त्री के मायाा जालगार हस्त जीवन के अपार भार से जो कश्ट होता है उसका अनभव भुक्त भोगी प्राणी ही भलीभांती कर सकता है ब्रद्धा अवस्ता तो मानो नाना प्रकार की आपत्तियों का आगार ही है शरीर असकत एवं रोग से पीड़त रहता है और घर के लोग कोई भी उसकी बातों पर ध्यान ही नहीं देते इधर अपमान और उधर ममता इन दोनों के बीच यह अवस्ता नार की यातनाओं का आदर्स बन जाती है अतैव जीवन में कभी किसी भी अवस्ता में सुख नहीं किसी ने कहा है सुख की तो बौचार नहीं है दुख का मेह बरस्ता है ऐसी दसा में आप लोग सोचें तो यह संसार का असार बैभव मानव जीवन के सेवन करने योग है या नहीं प्रियमित्रों हम जैसे जैसे अधिक विचार करते हैं वैसे ही वैसे यह संसार दुखों की खानी की प्रतीत होता है इसलिए ग्यानी लोग इसके बंधन से मुक्त होने के लिए ब्याकुल रहते हैं जो प्राणी इस माया जाल की भहन करता नहीं जानते और इसमें मोहित हो जाते हैं वे ही इसमें फस्ते और नीचे गिरते हैं संसार रूपी अगनी में पतंग की शमान प्राणी गिरते और अपने आप अपने अमूल जीवन को जला कर खाक कर डालते हैं बड़े अश्रज की बात है कि लोग सुख की आसा में जान बूज कर दुख भोगते हैं और अपना भविश अंदकार में बना देते हैं भाईयो अन ना मिले तो चूनी चोकर खाकर जीवन यापन करना अनुचित नहीं किन्त समस्त सुखों के आधार भगवान विश्नु के अभै दायक चरण कमलों से बिमक होना सरवता अनुचित ही है उन चरणों की सेवा में ना तो कोई स्रम है ना कस्ट है और ना कोई बादा ह उनको छोड़ जो संसार के विश्यों में सुख समझ कर उनके पीछे भटकते हुए अपने प्राण तक गमा देते हैं वे बैसे ही मूर्क हैं जैसे किसी के हाथ पर सारी प्रत्वी का सामराज रख दिया जाए और वह उसे दूर फैंकर दीन मन हो अपने उदर भरने के लिए छमा मांगता फिरे अतयव मित्रो अव बियर्थ समय बिताना ठीक नहीं तुम सब लोग स्वयम भगवान विश्यों की भक्ती करो और अपने हित मित्र एवं सम्मंदियों को भी भक्त बनाने का प्रयत्न करो रात दिन उन भववय हारी मुरारी का ध्यान करो वे तुम लोग के साथ तुम लोग सारे जगत के प्रती प्रीती रख किसी के प्रत भी बैर्भाव ना रखो यही सब से बड़ी भगवत भक्ती है उपदेश समाप्त करते हुए भक्त पहला जी ने कहा कि संभव है अब तुम हम सब फिर एक स्थान पर इस प्रकार ना मिल सकें किन्त तुम जूंगा जब कि कल से ही सारा नगर प्रातह और सायम काल स्री हरी कीरतन में मगन बेदी मधुर्धोनी से गूंज उठेगा भक्त पहला जी के उपदेश को सुनकर असुर सुनकर बालकों ने कहा अवस्य हम लोग आपके आदेश के अनुसार ही कार्य करेंगे अंत में बालको गुरू पुत्रों के क्रोध की शीमा न रही हरी कीरतन सुन उनको बड़ा रोसा आया और उन लोगों ने बालकों को बहुत कड़ी ताड़ना दी तथा पहलात से कहा कि रे मूर्ख राजकुमार क्या तेरा काल ही आ गया है जिसको अपने प्राणों का भय नहीं उसे हम क्या कहें तू ना जाने इस दैतेकुल रूपी चंदनवन में कहां से बवूर के ब्रक्ष के समान उत्पन हो गया है तेरी माता हम लोगों से बारम बार तेरी प्राण रक्षा के लिए प्रातना करती है किन्तो तेरी मूर्खता के कारण हम लोग अव तेरे प्राणों की रक्षा करने में असमर्त हैं तेरी माता को आज हम तेरे इस कांड का समाचार देभिज देंगे तदनंतर हम लोग अपनी प्रतग्या के अनुसार कृत्या द्वारा तेरा बद करेंगे इसमें संदेह नहीं गुरू ने पहलाद का सारा ब्रतांत महारानी का यादू के पास एक द्वारा कहलवा दिया, ब्रतांत ले जाने को यह बात समझा दी गई कि यह संदेश महारानी को ही एक आन्त में सुनाया जाए दैत्तराज को इसकी खबर ना होने पावे। शात्र ने वयसा ही किया महारानी कयादू संदेश को पाकर भ्याकुल उठीह और तुरणत ही दैत् पुत्र से मिलने के लिए पाट साला में जा पहुँची ब्रह्मचारी पहलाद पड़ रहे थे किन्त माता जी को आई देख सहसा उठ खड़े हुए और साधर उन्हें प्रणाम किया माता ने प्रिय पुत्र को इसनेह आश्रवाद देकर हिर्दै से लगा लिया और प्रेम आशों की धारा से उसको मस्तक को छीचने लगी तदनंतर गुरु के चरण कमरों में प्रणाम कर महारानी उनकी आग्या से प्रिय पहलाद को एकांत में ले गई और बड़ी चिंता और ब्याकुलता के साथ पुत्र को इस प्रकार समझाने लगी महारानी का यादू कहने लगी बेटा पहलाद अब तुम्हारा बालपन बीत गया तुमको कुछ ही दिनों बाद राज जिभार अपने उपर लेना है अतेव बड़ी सावधानी से काम करना चाहिए तुम अपने प मैं तुमको हरी भक्ती करने से नहीं रोकती किन्त इतनी विक्षा मांगती हूँ कि मेरे जीते जी तुम उन्हें असंतुष्ट करके मेरा अकल ल्याड ना करो बेटा यह बात तुमसे छिपी नहीं है कि मेरा हिर्दय तुमको देखे विना अत्यंत ब्याकुल होट था है लगता है बेटा तुमने कहा था कि माता तुम डरो नहीं जब पिताजी मुझसे कहेंगे तम में उनको समझा लूँगा अब वही समय आ गया है परन्त जब तुम्हारे समझाने पर भी वे नहीं समझते तो अब तुम्हारे ही अपना हट छोड़ देना चाहिए बेटा एक और जिसको मैंने अपने प्राणों से अधिक माना हुआ मेरे रक्त से सीचा हुआ कौमल पौदा तु पहलाद है और दूसरी और मेरे ईशर सरूप प्राणपती दैत्तिराज हैं तुम दोनों के जगडों में मेरी कैसी सोचनी दसा हो रही है बेटा इस बात को तुम एक ही बार सोचो एक पति ब्रता पतनी और पुत्र वत्सला माता की पिता पुत्र के बैरभाव में नहीं दोनों के जीवन मरण और बैरभाव में कैसी संकट पन दसा हो सकती है यह तुम जानते हो इस अवस्ता के उत्पन करने वाले भी बेटा तुम ही हो इसी से मैं तुम से प्र को मिटाने के लिए तुम सब कुछ करते हो किन्त जिस माता ने तुमको अपने हिर्दे में रखा अपना दूद पिलाकर पाला और इसी आसा से पाला कि ब्रद्धा वर्स्ता में तुम मेरी रक्षा करोगे मरने पर शाम परायक कर्मद्वारा उद्धार करोगे क्या उसके प विष्णु भक्ती नहीं छोड़ना चाते तो ना छोड़ो किन्त दैत्तिराज को चड़ाने वाले काम तो मत करो उनको उपदेश देने की अपेक्षा उनकी ही बातें सुनो यदे तुमको उनकी बातें प्रिये ना हो तो यदे तुम ना मानो तो लो इस तलवार से मेरा सिर काट दड़ से अलग कर दो मैं तुम्हारे और तुम्हारे पिता के पहले ही तुम दोनों की मूर्तियों को हिर्दय में रख कर मरना चाहती हूँ यदे तुम मेरी बातें नहीं मानोगे तो मैं आत्म हत्या करके नरग घामनी बनूंगी बेटा क्या तुम यही चाहते हो इसने हमही ब्याकुल्त हिर्दया जननी की शोक भरी बातें सुनकर द्रण निश्चाई पहलाद बेनम्र भाव से माता को सांतुना देते हुए बोले कि माता जी तुम इतनी बड़ी बुद्धमती होकर भी साधरण इस्ट्रियों की सद्रस अजान किसी बातें कैसे करती हो तुम גबडाती क्यों हो ना तो मेरे पिताजी मेरे सत्रू है ना मैं ही उनका सत्रू हूँ उनका क्या मैं तो किशी का भी सत्रू नहुं हम दौनों के बीच कोई भी जगड़ा पसाद नहीं है तुम जो देखती हो सो यह तो एक सुभाविक घटना है जब रोगी को रोग सांती के लिए औसदी दी जाती है तब रोग के परमाड़ूं से औसदी के परमाड़ूं का युद्ध अथवा संगर्स होता ही है पर उनमे कोई किसी का सत्रू नहीं होता इसी प्रकार मेरे और पिताजी के विचारों का संगर्स है इसका परिणाम अच्छा ही होगा तुम चिंता ना करो माँ तुम सुषिख्षता हो कर भी क्यों अंج्जान बन रही हो मैं तुम और पिताजी की नहीं सबके सब जीव अजर और अमर है सरीर तो सभी के नासवान है अमर मर नहीं सकता और नासवान रहे नहीं सकता चाहे वो आज हो या अगले नास हो जाए पर चार दिन के बाद फिर ऐसे निश्चित दांत को भुला कर तुम ना सोचने की बात का सोच क्यों कर रही हो जाओ माताजी जाओ सांती के साथ हरी वजन करो वह तुम्हारा कल्यान करेंगे फुत्र की बातें सुन महरानी कयादू को बिश्वास हो गया कि पहलाद मानने वाला नहीं अतयव इसको समझाने की अपेक्षा दैतिराज को ही समझा लेना कदाचित सरल और संभव है पहलाद को हिर्दे से लगा कर अस्तु पूर्ण नेत्रों से कयादू ने बिदा मांगी भक्त पहलाद ने साश्टांग प्रणाम कर माता को बिदा किया महरानी कयादू पहला से बिदा हो गुरू जी के समीब गई और उन्हों से पहलाद की सारी बातें कह सुनाई साथ ही उन्होंने अपनी इच्छा दैतिराज से कहने को भी प्रगट किया गुरू जी ने उनकी इच्छा की पुष्टी और कहा कि इसके लिए आप सीगरता करें क्योंकि पहलाद की बातें दैतिराज तक पहुँचने में बिलम नहीं है गुरू के चरणों में प्रणाम कर महरानी कयादू बिदा हुई गुरू बरों ने आसरवाद दिया इधर महरानी कयादू अंतहपर में पहुँची ही थी कि उधर दैतिराज के गुप्त दूतों ने पहलाद की सारी कथा दैतिराज को सुना दी दैतिराज को बड़ा अश्चर हुआ बड़ा क्रोध हुआ उसने अपने सूपकारों रसूयों को बुला कर कहा कि आज पहलाद के लिए जो भोजन जाए उसमें ऐसे ऐसे कठिन विष मिला कर देना जिसमें उसको खाते ही वह सदा के लिए सांत हो जाए किन्तु खबरदार उसको विष का पता ना लगने पावे तुम लोग विषय वाले भोजन को लेकर उसको कहना कि यह तुमारी माता जी ने तुमारे लिए भेजा है क्योंकि उसकी माता के प्रत बड़ी भक्ती है और माता के नाम से उसको विष का संदे ही नहीं होगा सूपकारों ने बहसा ही किया वे महाविस मिस्रित मोदक लेकर गए और उन्होंने भक्त पहलाद से कहा कि माता जी ने इस मोदकों को तुमारे लिए भेजा है भक्त पहलाद ने माता के प्रेम का आदर करते हुए उन बिस भरे लड़ूं को भगवान के अरपन कर खा लिया परंत इससे अकाल मृत्तु हरन भगवान के चरणार बिंद के प्रेमी भक्त वतसल बाल विबाका नहीं हुआ सूपकारों ने बिस का परिणाम जानने के लिए कुछ समय तक वहाँ ठहर कर प्रतिक्छा की किन्त जव श्री पहलाद पर कोई असर नहीं हुआ तब आश्चर शकित हो सारी कथा जाकर दैत राज को सुनाई इधर सूपकारों ने बड़ी अपनी कथा सुनाई और उधर राजदूतों ने आकर फिर अपना रोना रोया राजदूतों ने कहा कि महराज अब अती हो गई नात जिस विष्णू नाम के एक वार उच्चारन करने के अपराद में हम लोगों ने असंक ब्रहमन को मार डाला है अब नगर भर के बालक उसी विष्णू के नामों का प्रातहकाल और संध्यकाल नित्त ही कीरतन करते हैं यदे आप उन बालकों को दंड देंगे तो आपके भाई बंदु और सेना के उचे उचे करमचारी सब बगावत कर बैठेंगे क्योंके वे सब उनहीं लोगों के लड़के हैं और यदे आप दंड नहीं देंगे तो यह रोग आगे चलकर घोर राजद्रो रूप धारन कर लेगा गुप्त दूतों की बात है सुन देत राज ने पुरोहित के पास एक दूत भीज कर कहला दिया कि पहलाद का सत्रु पक्षी विस दिनों दिन बढ़ रहा है उसके प्रभाव और शिक्षा से नगर के लड़के हरी कीरतन करने लगे नगर भर के लड़कों के बद की अपेक्षा कीवल पहलाद का बद करना उचित है और सरल है अतयव अब आप लोग अपनी पृतिग्या के अनुसार क्रत्या उत्पन करके उसका तुरंत बद कर डालें सावधान इस आग्या के पालन में बिलम ना हो यदे साग्या के तुम लोग किसी बंस में अभिलना करोगे तो तुम लोगों को हम इस राज द्रोह प्रचार का कारण ही समझेंगे और उस दसा में बिना किसी रूर रियात के कठोर दंड दिया जाएगा आचारियों के पास जाकर द्यत्राज क्रोद और छोब के आविश में बैठे ही थे कि इतने में समाचार मिला कि महरानी कयादू आ रही है द्यत्राज ने समझा कि असमय महरानी के आने का कारण कदाचित पहलाद की रक्षाब की बात हो इतने ही मैं सभा में महारानी जाप पहुंची महारानी के आते ही सभा सदों ने उठकर उनका उचित उस्वागत किया तदनंतर महारानी देत्राज को साधर प्रणाम कर अपने नियत इस्थान पर जा बैटी दैतिराज बोला प्रिये इस समय तुम कैसे आई क्या कोई विसेश कारण उपस्तित है महरा ने बोली हाँ कारण तो विसेश है किन्तुनाथ आपके चरणों की किरपा से हुआ विसेश भी साधारण ही हो जाएगा दैतिराज बोला बल्लवे क्या तुम कुछ कहना चाहती हो क्योंकि तुम्हारे आधी बात कहकर चुप हो जाने से जान पड़ता है तुम अपनी बात इस सभा में नहीं कहना चाहती महारानी बोली हाँ प्राणपती कुछ ऐसी ही बात है कि जो केवल आप ही की सेवा में कहने योगे है महारानी के साथ दैत्राज सवा के एकांत भवन में गए और वहां जाकर महारानी ने दैत्राज के चरणों को पकड़ कर पहलाद के प्राणों की रक्षा के लिए विक्षा मांगी बारंबार अस्विकार करने पर जब महारानी कयादू ने हट नहीं छोड़ा तव देत्त राज को क्रोध आ गया देत्त राज ने पहले ही से क्रोध और छोब में ब्याकुल थे फिर महारानी कयादू के हट ने उनको दूना कर दिया क्रोध बस दैत्य राज ने महारानी की पीठ पर एक लात्मारी बेचारी रोती हुई पुत्र बात्सल और पातिव ब्रत की भावों से परिपून दुखी हिर्दय को लेकर अपने अंतहपुर को चली गई इसी प्रसंग में पुराणानत की कता है कि जिस समय दैत्य राज ने साद्वी सती इस्त्री कयादी को लात्मारी उसी समय केलास पर महारानी सती का आसन डोल गया शरी सती जी ने अपनी प्रियतमा सखी विजया के पूशने पर आसन डोलने का कारण बतलाया जगन माता सती ने कहा हत भाग गहरन कश्चपू ने अपनी परम सती सादवी स्त्री कयादी को लात मार कर मेरा घोर अपमान किया है इसी कारण मेरा आसन डोल उठा बिजिया ने देखा तो जगन माता सती के पीट पर पादा घात का चिन पड़ा है स्री महादेव जी के पूछने पर स्री माता सती ने पादा घात के चिन का कारण बतलाया और कहा नाथ आप क्या किया नहीं जानते कि जगत की सारी सती इस्त्रिया मेरा ही अंसे हैं इस्त्रीह समस्ता सकला जगत्सू को कौन नहीं जानता अतयव किसी भी सती इस्त्री का अपमान मेरा अपमान है और उसका सम्मान मेरा सम्मान है बात कुछ भी हो किन्तो इसमें संदेह नहीं कि माता सती इस्तरियों का बास्तम में बड़ा ही उचा पद है इस बात का ध्यान न रखकर जो उनका अपमान करते हैं उनको दैत राज हरन कर्शपू से ही हम तौल सकते हैं और उनका कदाचित परिणाम भी उससे अच्छा नहीं होता होगा दैत राज की आग्या पाते ही आचार फुत्रों ने पहलाद को अपने पास बुला कर उनसे कहा हे राजकुमार तीनो लोक में विख्यात ब्रहम कुल में तुमने जन्म लिया है और दैत्य राज हरन का शपू तुम्हारे पिता है किसी ब्रहम कुल में किसी देवता अनंत भगवान थवा किसी के आस्रे बनने की तुमको क्या आवच सकता है तुहारे पिता जी स्वेम तीनों लोक के स्वामी है और तुम भी एक दिन उत्रा दिकार द्वारा तीनों लोकों के स्वामी बनोगे अतयव बिपक्षी लोगों की इस्थुति छोड अपने पिता की आज्या सुनो पिता समस्त गुरुओं के गुरु है अतहा तुम उन्हें की आग्या का अनुसरण करो भक्त पहलाद कहने लगे आचार चरण आपने अधिकांस मेरा कुल महरसी मारीच का जगत विख्यात कुल है पिता का प्रभुत भी यथार्त ही है और पिता परम गुरु है यह भी मिथ्या नहीं है किन्तो आपने जो अनन्त भगवान के आच्रे की अनावसकता बतलाई सो ठीक नहीं है गुरु जी की आप यदि कृद्ध ना हो और मेरे अपराद को छमा करें तो मैं यह बतलाऊं कि केवल मुझको ही नहीं प्रत्त तहा सभी प्राणियों को भगवान अनन्त के आच्रे की कितनी बड़ी आवसकता और उसके आच्रे से कितना बड़ा कल्यान होता है जिस अनन्त भगवान से धर्म अर्थ काम और मुक्ष चारों पदार्थ प्राप्त होते हैं उनके आच्रे की आवसकता वास्तम में क्यावत लाई जाए महर्शी मरीच दक्ष प्रजापती तथा अनन्यान रिशियों ने अपने अपने तपोवल से अर्थ धर्म तथा काम की प्राप्ती की है परंत उन में से अंत में कुछ लोगों ने समाधी द्वान द्वारा अनंत की आराधना करके ही तत्त ज्यान होने पर मुक्ती प्राप्त की है सारांस यह है कित्र वर्ग के देने वाले भले ही अनेक हों किन्तो चतुर वर्ग के देने वाले तो एक मात्र परमात्मा हैं उनके आस्रे की आवस्क्ता के शम्मंद में भी संदे हो तो बड़े अचरज की भात है मैं तो अल्पबुद्धी बालक हूँ किन्तो आप विद्वान हैं आप जो कुछ कहते हैं वही अथार्थ होना चाहिए किन्तो मेरे विवेक में तो यही आता है कि सबसे बड़ा आस्रे भगवान अनंत का ही है संड और अमर्क बोले बेटा पहलाद ये हमारे अंतिम बचन है अब हमारा तुमारा गुरु सिस्ष का संबंद छूटता है और यदि अब भी तुमारी हमारी आग्या मान कर विष्णू की चर्चा नहीं छोड़ोगे तो हम कृत्या को उत्पन करके तुम को भश्म कर देंगे भक्त पहलाद बोले हे गुरुवर आप लोग गुद्धमान होकर मुझको क्यों भ्रम में डालते हैं भला बतलाईए तो कौन किसको मार सकता है और कौन किसकी रक्षा कर सकता है मारने और रक्षा करने वाला तो आत्मा ही है जो अपने आप असाधू और साधू द्वारा अ उन्होंने तुरंटही मंत्रवल से एक महान विक्राल ज्वाला मै कृत्या को उत्पन्य किया, क्रत्या कृध्यो होकर बैलाजी की छाती में एक सूल मारा परंट जिनके हिर्दय में भय भय हारी सर्व शक्तियों के आधार भगवान विश्वू विराजते हैं, उनका क्रत्या के सूल से क्या बिगड सकता है सूल पहलाद के विचार बज्जर हिर्दय में लगते ही टूक टूक हो गया और सेकणों स्टुकडों में परणत होकर भूमी पर गिर पड़ा पहलाद के उपर जब क्रत्या का आगात सफल नहीं हुआ तव उसने अपने उत्पन करने वाले प्रोहितों पर आक्रमन किया और उनका बदकर स्वयम भी नश्ट हो गई अपने हेतु से प्रोहितों का मरना स्री पहलाद के लिए असही हो गया दयाद्र हिर्दय पहलाद ने कातर कंठ से अपने मारने वाले के लिए परमत्मा सिद्या विक्षा की याचना करते हुए कहा सर्वब्यापिन जगन्नाथ जगत स्रेष्ट जनार्दन त्राहि पिप्टा निम्यानस्ता ददु सहा मंत्र पावकात यथा सर्वे सुभूते सु जगद व्यापि जगद गुरू विष्णु रेवत था सर्वे जीवें ते पुरोहिता अर्थात हे सर्वब्यापि जगन्नाथ हे जगत स्रेष्टा जनार्दन आप इन विप्ट्रों की इत दुस्थ है मंत्र रुपी अगनी से रक्षा करें जिस प्रकार समस्त भूतों में आप जगद व्यापि जगद गुरू विष्णु उपस्तित हैं उसी प्रकार आप इन ब्रहमणों में भी हैं अतयव ये पुरोहित जीवित हो जाएं इतनी इस्तती करने पर भी जब पुरोहित लोग नहीं हुटे तव भक्त पहलाद ने फ जीवित हैं इतासर्व गतं विष्णु मन्यमानोन पावकं चिंत याम्या परिपक्षेपी जीवंतेत पुरोहित हां ये हनुमागतादत्तं येर्विषं येर्हुतासन ये दिग्ज्रहं चुर्णों दस्टं सर्पैष्चयेरपि तैस्वेवं मित्र भावेन समह पापोस मिना क्वचित यथातेना गसतेना जीवंता सुरजाय कहा अर्थात यद में आप विष्णु भगवान को सरवगत अनभव करके सत्रु पक्ष में भी अनिष्ट होना नहीं सोचता तो ये पुरोहित जीवित हो जाएं जो मुझे मारने आये जिनोंने विष्ट दिया आग में जलाया जिन दिग्जोंने मुझे रोंदा और जिन अस्ति के प्रभाव से हे भगवन ये पुरोहित जीवित हो जाएं और धन्य चमा के सागर भक्त वर पहलाद और धन्य तुमारी भक्ती का अन्पम आदर्स सत्यवादी अहिंसा मय सर्व भूतों में विष्णु दर्सी भक्त पहलाद की इस्तुती समाप्त होते ही भगवत क प्रभाव से प्रोहित उठ वैठे और परंप्रशन होकर कृतक की हिरदाशे स्री पहलाद जी को आशिरवाद देने लगे दीरगायुरा प्रतिहतो वलवीर्य समन्वेतां पुत्र पौत्र धने स्वर्यय युक्तोभात सभवोत्तमह अर्थात बेटा पहलाद तुमने हमार प्राण बचाये हैं इसलिए तुम दीरगायु हो तुम्हारा बलवीर अप्रतिहत किसी के जीतने योग ना हो हे उत्तम विचार के बालक तुम पुत्र पौत्र एवं धन एस्वर से युक्त होकर सदा सुखी रहो प्रोहितों ने आशिरवाद दे दैत्त राज के पास जाक कर उनको सारा ब्रतांत सुनाया दैत्त राज ने प्रोहितों के बचनों को सुनकर श्री पहलाद को राज सभा में बुलवाया श्री पहलाद ने जाकर अपने पिता जी को तथा पूझ जनों को सादर प्रणाम किया पिता की आग्या से भक्त पहलाद के आसन पर बैठ जाने के अनंतर देत्राज ने उनसे कहा के पहलाद सुप्रभाव सी किमत ते विचेश्टितम एतन मंत्राद निजमता हो सहजमतम तवह अर्थात हे बेटा पहलाद तुम बड़े प्रभावशाली हो भलाई है तो बतलाओ के तुम्हारे यह जो अद्वुत चरित्र दिखलाई देते हैं यह सब मंत्र तंत्र जनित कारे हैं अत्वा यह तुम्हारा सुभाविक प्रभाव है भक्त पहलाजी ने देत्राज के प्रश्णों के उत्तर में कहा के ना मंत्रा दिक्रतम्तात नाचा नैशर्गिकम्ममा प्रभाव एश समान्यो यस्य यस्या यस्या चुतो ह्रदी अन्ये साम्योन पापानी चिंत यत्यात्मनो यथां तस्य पापा गमस्तात हैत्व भावान विध्यते कर्मणामन सावाचा परपीडाम करोत्य तद्वीजं जन्म फलते प्रभुतं तस्यचा सुभं सोहं ना पाप मिक्षामी ना करोमि बदामिचा चिंत यन्सर्वभूतस्थ मात्मन्य पिचकेशवं सारीरम्मानसं दुखं दैवभूतं भवंतथा सर्वस्या सुभचित तस्या तस्यमे जायते कुतह एवं सर्वे सुभूते सु भक्ति रभ्या अभिचारिनी करतव्या पंड तर ग्यात्वा सर्वभूतमयम्हरिम् अर्थात है पिताजी जिन कार्यों को आप अचरज की द्रश्टी से देखते हैं ये ना तो किसी मंत्र यंत्र आदि के द्वारा की गए हैं और ना इन में मेरे ब्यक्तित का ही नैसर की प्रभाव है प्रत्यतहा ये प्रभाव उन सभी प्राणियों में रहता है जिनके हिर्दय में भगवान अच्चुत विराजमान होते हैं जो प्राणी दूसरों का अनश्ट करना नहीं चाते और दूसरों के कष्ट को अपने ही कष्ट के समान जानते हैं उनके उपर किये गए आक्रमन उनको कष्ट दाई नहीं होते क्योंकि उनके अंदर कष्ट के हित्व का अभाव रहता है जो मनुष्य मन बचन और करम से दूसरों को पीड़ा देने वाले करम करते हैं उनके करम रूपी बीज के ब्रक्ष का फल अत्यंत असुब होता है मैं ना तो किसी को कष्ट देने की इच्छा रखता हूं और ना कष्ट देने वाला काम करता हूं औरना ऐसी बात ही कहता हूँ जिससे किसी को कश्ट पहुंचे क्योंकि मैं जैसे अपने अंदर भगवान का अस्तित मानता हूँ वैसे ही समस्त प्राणियों में उनका अस्तित समस्ता हूँ इसलिए मुझ जैसे सव के सुवचिन तक को सारिक मानशिक देविक और भोतिक दुख दे कैसे हो सकते हैं अतय भगवान स्री हरी को सर्व भूत मैं जानकर अपना हित चाहने वाले सभी लोगों को खास करके सग्ञान मनुश्यों को तो सर्व भूत हितैस रूपा भगवान की अभ्यवचारनी भक्ति अवस्य करनी चाहिए श्री पहलाज जी के युक्ति युक्त उबदेश्मय धार्मिक बचन दैत्राज के हिर्दे में तीक्ष्ण बाणों की समान लगे कुछ समय तक क्रोध और चिंता में चुप रहने के पश्चात वह अपने मंत्री की ओर देखक परिणाम हुआ है अब इस बालक का नहीं नहीं इस दैत्त कुल अलंगार का अंत कर देने में ही हमारा भला है हे असुर बीरो इसी समय इसको इस समतंज मंजली से सत्मंजल से महल के उपर से इस प्रकार नीचे पटको के जिसमें इसकी एक एक हड़ी चूर हो जाए दैत्त र का कि जिस से नीचे गिरने पर उनका नाम निसान तक सेस ना रह जाए किन्तो जिन पहलाद के हिर्दय में जगत को धारन करने वाले भगवान केशब बिद्द्मान हैं जो सरवत्र अपने प्रियतम भगवान को देखते हैं उनके लिए तो सारा संसार शमान है वहां उचे न पहलाद के रूप में जगत धाता भगवान केशव को जगत धात्री माता प्रत्वी ने उपर से आते देखा वैसे ही उसने उचल कर उनको गोपनी गोदी में ले लिया श्री पहलाद पूरुवत स्वस्त होकर प्रासाद के नीचे प्रसन वद्नम खड़े हो गए और तनमे होकर भगवान का ध्यान करने लगे यह अदभुत लीला देखकर दैत राज के हिर्दे में बड़ा बिश्मे उत्पन हुआ उसने समझा कि अवज से ही इसमे कोई जादू है अतेव उसने अपने जादू गर मायावी संबर नामक असुर से कहा कि इस वालक में माया जाल मालम पड़ता है मैंने इसको मारने की अनेक चेश्टाएं की किन्तो है अव तक अपनी माया से बचता जा रहा है आप माया के आचार है अतेव अव इसकी माया को भली भांती समझ कर अपने माया वल से सिग्र ही इसका बद कर डालिये दैतराज की आग्या पाते ही संबर ने अपनी माया से स्री पहलाद को मारने की नजाने कितनी अस्पल चेश्टाएं की कभी वह उनको आकास में उड़ा ले जाता तो कभी ताला तल में जा गुस्ता कभी सीत उत्पन करके पहलाद को योही ठंडा कर देता चाता था कभी बारहों सूर्जों के तेज बुंज के समान भयानक अगनी ज्वाला उत्पन करके उसमें उन्हें भस्म करने की चेश्टा करता था कभी एकदम बायू को बंद कर पहलाद की दम घुर देना चाता था तो कभी ऐसी तेज हवा उत्पन करता था कि जो पहलाद के सरीर को प्रतुता उसके एक एक परमाडू को ले जाकर ना जाने कहां फैंक दे इस प्रकार संबर ने माया वल से बहुत से उपाय किये किन्त जिन भक्त पहलाद के इर्दय में महा मायेश और भगवान विष्णु स्वयम विराजमान हैं संबर सरीखे दैत्यों की लाखों माया उनका क्या कर सकती हैं संबर की माया का कुछ प्रभाव नहीं पड़ा उसके उत्पन की ये बायू को भगवान विष्णु ने ऐसे पान कर डाला कि उसका कहीं पता ही नहीं रह गया ऐसी विलक्षन माया भी जब ना चल सकी तव दैत्यराज की चिंता और अधिक बढ़ गई दैत् यह दूसरे के भूते की बात नहीं रही इसी विचार से दैत्यराज ने अपने पुरोहितों से कहा कि अब आप लोग इसको अपने साथ ले जाईए और जव तक आचारिक जी तीर्थ यात्रा से लोट कर नहीं आमें तव तक वहीं वहीं बड़ी बड़ी सावधानी के साथ रखिए समय समय पर इसे राजनीती की सिक्षा देते रहिए परन्तो इस पर किसी मंत्र यंद्र का प्रियोग करने की चेश्टा भूल कर भी न कीजिए अवस्य ही इसको असुर सेनकों के पहरे में रखिए जिससे या किसी बहरी आदमी से मिलन न न पावे संबब है दिन पा सामने इसकी एक भी माया नहीं चलेगी हिरन कर्शपु के इतना कहने पर स्री पहलाद अपने गुरुवरों के साथ पुनह विद्याले को चले गई स्री पहलाद जी इस वार गुरुकुल में राजनीती की शिक्षा पाने लगे और उनके सहपाटी देथ वालक भगवत भक्ती के रहस्यों की शिक्षा में लीन होने लगे गुरुवों को राजकुमार की बुद्धी प्रकरता देख बड़ी प्रसनता हुई उन लोगों ने समझा के अब ये राजनीती के चक्कर में पढ़कर भक्ती भावना को भूल गए हैं जब जब गुरुवरों ने पहलाद की परिक्षा ले तव तव उन्हें राजनीती में पूरा पंडिता पाया अतैव संड और अमर्क अब फूले नहीं समाते थे उन लोगों ने समझा के इस वार राजकुमार के पिताजी से हमको पूरा पूरा पार्य तोसिक मिलेगा इसी आनंद में एक दिन दोनों राज पूरोहित पहलाद को साथ लेकर राज दरवार में जाप पहुँचे उस समय की राज सभा का वर्णन पुराणों में बड़ा ही मनोहर और विस्त्रित किया गया है सभा की सोभा उसके अंगो पांग सरूप उपवनों सरोवरों निर्जनों और उनमें बिहार करने वाले तरह तरह के पक्षियों एवं पालतू बनचरों की सोभा सभा भवन की सजावट उसके उपकरणों की सुस्मा तथा सभा सदों एवं सभा में बैठे हुए असुर वी किन्तो इतना ही लिख देना पर्याप्त है कि जिस दैत्राज के अधिन तीनों लोक और चौदें भुवन हों जिसके सामने आठों सिद्धी और नव निदी हाथ जोड़े खड़ी रहती हों तथा जिसके कारागार में देवराज इंद्र एवं धनपती कुवेर आधी दिगप काल बंदी बनी रहे हों उसके ऐसरे तथा उसकी सभा की सोभा का वर्णन करना ही ब्यरत है पुराणों में जो वर्णन किया गया है वह भी अधूरा ही होगा पूरा पूरा वर्णन करना तो असंबभ ही है राज सभा ठटा ठस भरी हुई थी उसी समय राजकुमार सहित दोन उनके स्वागत में सब सभासद सहसा उठ खड़े हुए। राजकुमार ने देत राज के चरणों में बिनीत भाव से साश्टांग प्रणाम किया। तथा अनन्यान सभासदों के प्रतिवी यतोचित सम्मान प्रदर्शित किया। हिरण कश्चपु ने राज प्रोहितों को सादर प्रणाम कर उच्छ इस्थान पर बिठा पुत्र पहलाद को अपने समीप बिठाया। स्री पहलाद की सांती में मूर्ती को देख तथा प्रोहितों की प्रसंदता देखकर दैत राजमन ही मन बड़े ही प्रसंद हुए। उसने समझा कि राजकुमार अब ठीक मार्ग पर आ गया है। और इसकी भक्ति भावना की सनक मिट गई सी प्रतीत होती है। इसी प्रसंदता में दैत राजने कहा बेटा पहलाद हे देवताओं के नासक राजकुमार तुम अग्यान की खानी बाल अवस्ता से छूटकर अब कुमार अवस्ता को प्राप्त हुए हो। यह बड़ी प्रसंदता की बात है। बेटा देखो इस समय तुम बैसे ही सोभायमान हो रहे हो। जैसे धनादंदकार से निकलने वाले भगवान भासकर प्रकासित होते हैं। बाल पने की अग्यानता से मुक्त हो तुम आज राजनीती विशारत राजकुमार के रूप में दिखलाई देते रहो। इस से हमारा मन आनन्द मगन हो रहा है। बेटा अब राज भार को शमालने की योग गिता वाले तुमको निशकंटक राज भार सौपकर हम तुमारी र आज लक्षिमी को देख देख कर प्रसन्न होंगे। जो पिता अपने पुत्र की प्रसंसा सुनता है। उसके मन की शारी व्यथा दूर हो जाती है और वह परम आनन्द को प्राप्त होता है। अतैव हमारे कान तुमारे मुक से नीती चर्चा सुनना चाहते हैं। यह सभाव इक बात है कि लोग नित्रों से सत्रु की दरिद्रता और पराजय देखना चाहते हैं और कानों से पुत्र के सुन्दर बचन सुनना चाहते हैं। दैतराज के बचनों को सुनकर निसंक हो पहलाद ने कहा कि महराज आपने सत्त ही कहा है कि पुत्र के सुन्दर बचन सभी के क प्रवान सुनना चाहते हैं किन्तों जिन बचनों में कुछ बास्तविक सार हो वे ही बचन सुन्दर कहने और सुनने योगी होते हैं। जिस सास्त्र में भक्तों के वांग्षित फल देने वाले भगवान विष्णों की इस्तुति की जाती है। भाईयों पर तरह तरह के पाप में अत्याचार करने की शिक्षा दी जाती है। उसमें बहुत बड़ा भय है। उस सास्त्र से आत्मा ही मारा जाता है। क्योंके भगवान विष्णु के विष्णु के विष्णु रूप में सभी आत्मा उसके शरूप हैं। किसी आत्मा को आप मारेंगे, सताएंगे, जीतेंगे और कष्ट देंगे, तो अपने विष्णु भगवान के विष्णु रूप को ही मारेंगे, सतावेंगे। और गुरुवरों ने मुझे पढ़ाया है, वह विवेक सुनि पाप मूलक है। इसी कारण से मैं उसको आपके सामने कहने की इच्छा नहीं करता। अतयव मैं एक मात्र बैष्णव धरम के सुदार नीतिकों की सभी प्राणियों में परमात्मा को मानो और समता के भाव से सब के आत्मा को अपने आत्मा की समान समझो। आत्मनह प्रतिकूलानी परेशाम्न समाचरेत को मानकर अनन्य भाव से उस शर्व व्यापी शर्व भूत मैं परम्पिता परमात्मा विश्णु की आराधना करो कहता हूं देव्या मनुस्या पशवा पक्षि ब्रच्च शरीरिपहा रूपे ददन्यत्तस्य विश्णोर भिन्यमिवा इस्तरं एतद जानता सर्वं जगता इस्थावर जंगमं द्रभ्य द्रष्ट अभ्यात्म वदिश्णु त्योयं विश्णु रूप द्रका एवं ज्यातेश भगवान ननाधी परमेश्वरह प्रदीदत्य चुतस्मन्भन प्रसन्यक्लेश संगयह अर्थात देवता मनुस्य पसु पक्षी ब्रक्ष और सरीर श्रप ये सभी विश्णु भगवान के रूप से अलग ही की भाति इस्तित होने पर भी वास्तम में स्री अनन्त के ही रूपे हैं ऐसा जानने वाले पुरुष को चाहिए कि समस्त चराचर जगत को आत्म बत देखें क्योंकि भगवान विश्णु ने ही विश्वरूप धारण कर रखा है इस प्रकार जानने पर भगवान अनादी अच्चुत परमात्मा उसके प्रतिप्रसंद होते हैं और उनकी प्रसंदता से समस्त कलेशों का नास हो जाता है स्री पहलाजी के इन बचनों को सुनकर दैतिराज आपे से बाहर हो गया उसकी सारी अंसाल अताई मुर्जा गई और उसने क्रोध के आवेश में तड़कर कहा कि हे असुरबीरो इस बालक की दुष्टता पराकास्टा को पहुँच चुकी है अब इस पर दया करना पाप है के धिर लगा दो जिसमें फिर इसके जीवत रहने की कोई संभाव ना ही ना रहे दैतिराज की आग्या पाते ही असुरगन अपनी आश्री प्रकरती के अंसार प्रसंदता प्रगट करते हुए सांत मूर्ती स्री पहलाजी की ओर जपते और चारों ओर से उनको पकड़ ले च खाते हुए अपनी बीरता का बखान करते हुए वे उन्हें समुद्र तट पर ले गए शमुद्र के असिम जलरासी उत्ताल तरंगों में उचल रही थी उसकी गरजना के साथ साथ प्रचंद बायू के सर्राटों से दसों दिसाएं प्रति ध्वनित हो भयावनी बन रही थी आकास को गहरा देने वाली भहिन कर गरजना करते हुए असुर गण पहलाद को लेकर कहां जा पहुँचे मूर्ख निर्दै असुरों ने पहलाद को खूब कसके नाग पास में बांधा अपनी सक्ती पर उने ऐसा बांधा कि फिर कभ किसी कभी छूट ना सके तदनंतर समुद्र की उचलती हुई जलरासी के बीच उनको डुबो दिया और उपर से पत्थरों के धेर से मानो पहाड़ों की रचना कर दी इतना ही नहीं अगनित ब्रक्षों को खाड़ खाड़ कर उस पहाड़ पर ऐसा धेर लगा दी इतना ही नहीं जैसे मानो समुद्र के बीच में पहाड पर घना जंगल तयार हो गया हो यह सब कुछ करके असुर्गन बड़े ही प्रसन हुए और राजधानी में लोटकर अपनी सफलता का समाचार दैत्राज को सुनाया इधर असुर्गन और दैत्राज हरन कशपू अपनी सफलता के आनंद में रात बिता रहे और उधर इस समाचार को सुनकर महरानी कयादू प्रवल सोक सागर में डूब रही थी सारे अंतहपुर में रात बर पुत्र सोक से ब्याकुल महरानी कयादू के आर्थ क्रंदन से कोहराम मच रहा हिरन्यपुर में जहां तहां सोक से ब्याकुल बालक रो रहे थे साथ ही भक् को श्री पहलाद जी के मृत्तू सम्माद पर विश्वास नहीं था। कहीं कहीं असरों में पहलाद के मारे जाने की बात पर खुशी मनाई जा रही थी, तथा लोग देतराज के सहास और उन असरों के कौशल की प्रसंसा कर रही थी, जिन्होंने पहलाद को समुद्र में वोयो था इधर तो इस प्रकार सारे के सारे हिन्य पुरवासी अपनी अपनी भावना के अनुसार आनंद तथा सोक में जागरण कर रहे थे और उधर भक्त वर स्री पहलाजी की बड़ी ही बिलक्षण इस्तिती थी जोहीं स्री पहलाजी नागपास में बंदे जाने लगे त् ध्याना वस्तित हो भगवान के दर्शन करने लगे थे जिस समय वे अघाद समुद्र में डुबोए गए उस समय भी ध्यानमगन थे उन्हें भगवत दर्शन आनंद के अगंभीर सागर में निगमगन रहने के कारण किसी भी बात का पता नहीं था पहलाज ध्यानमगन होकर के इस्तुती करने लगे नमो ब्रह्मन देवाय गो ब्रह्मन हितायच जगधिताय क्रिष्णाय स्री गोविंदाय नमो नमहा ब्रह्मते स्रजते विश्वम इस्तितव पालयते पुने रुद्र रूपाय कलपांते नमस्त उभ्यं त्रमूर्ताय मय अन्यत्रत थान्येशु भूतेशु भूवनेशुच तवय व्याप्तरेश्वर्य गुणसंसूचि की प्रभु सर्भभूतेशु सर्वात्मन यासक्तिर परातव गुणा स्रया नमस्तस्ये शास्वताय seguro श्रेश्वर्य यातीत गूचरावाचाम मनसाम चाविशेषणा ज्ञान ज्ञान परिक्षिद्या ताम बंदेश स्वरीमपराम नमोस्त विष्णवेतस्मै यस्याविन्नमिदिम्जगत धियह सर जगदा माध्या सप्रसीदत मेब्यह यत्रोतमेत प्रोतम्च विश्व आक्षर्मब्ययं आधारभूतह सर्वश्या साप्रसीदत मेहरीम नमोस्त विष्णवेतस्मै नमस्तस्मै पुनहापुनह यत्रिशर्वह यतासर्वा यह सर्व सर्वसंसयाः सर्व गत्वादनंतस्या साएवाहम वस्तितह मतह सर्वमहम सर्व मै सर्वम सनातने अहमे वाक्षयो नित्याः परमात्मात्मसंस्रयाः ब्रह्म संग्यो हमे वाग्रे तथान तेचा परह अपुमान अर्थात जिन भगवान क्रिश्न के ब्रह्मन ही देवता हैं जो गोविंद गौओं के ब्रह्मनों के और समस्त जगत के हित हैं उनको मैं नमस्कार करता हूँ जो स्रश्टी के आदे में परम्पिता ब्रह्मा के रूप में सबको उत्पन्न करते हैं जो इस्तिकाल में बिश्नु रूप से पालन करते हैं और जो कलपांत समय में रुद्र रूप से संगहर करते हैं उन त्रमूर्ती धारी तुमको मेरा नमस्कार है मुझ में तथा अन्यसवी भूत प्राणियों में और सारे भुवन में तुम्हारे एसर और गुण को सूचित करने वाली तुम्हारी ही ब्याप्ति दिखलाई देती है हे सरवात्मन तुम्हारी गुणा स्रया जो पापरा सकती समस्त प्राणियों में सास्वत रूप से बिद्धिमान है हे सुरेश्वर उसको मेरा नमस्कार है जो गोचरा तीत है अर्थात इंद्रियों के द्वारा देखी सुनी नहीं जा सकती वचन एवं मन से जो कही और जानी नहीं जा सकती तथा जो ग्यानियों के ज्ञानदारा परिशेग्द है उस परमेश्वरी को में नमस्कार करता हूँ यह जगत जिससे अभिन्घ है उस भिष्णु को मेरा नमस्कार है वह जगत के आदिकारण अविनासी ध्यान करने योकी भगवान मुझपर प्रसन्न हो जो अक्षय और अब्या है यह सारा विश्व जिनमें ओथ प्रोत है जो सब के आधार हैं वह स्रीहरी मुझपर प्रसन्न हो जिनके बिराट रूप के भीतर सब संसार है जिनके सब उत्पन हुए हैं जो स्वेम सब के आस्रे दाता है जिन में सब लीन होते हैं उन भगवान विश्णु को मैं प्रणाम करता हूँ उन अनन्तहगी सर्व व्यापक्ता के कारण वह मैं ही हूँ सब मुझ में ही उत्पन है मैं ही सर्व सरूप से बर्तमान हूँ अईवम सनातन रूप मुझ मैं ही सवलीन होंगे वह अक्षय मैं ही हूँ मैं ही नित्य हूँ आत्म संस्रय ब्रह्म नामक परमात्मा मैं ही हूँ और स्रष्टी के आदी अंत में परम पुर्ष भी मैं ही हूँ इस प्रकार अभेद बुद्धी से इस्तुति करते करते स्री पहल अना के उत्पन होते ही उनके सारे कर्म जनित पाप नश्ट हो गए और उनके सुद्ध अंतह करण में भगवान विष्णु का आविर्भाव हो गया। श्री पहला जी के नाग पासों को भगवान के बाहन गरुण जी ने छिन भिन्न कर दिया। तफोवल भी जिनके दर्शन नहीं पाते और सदान लालायत रहते हैं। भगवान विष्णु के दर्शन मुझ जैसे देत्यकुल के दोसागार बालक को कैसे मिल सकते हैं। जिनकी चाया ब्रह्म आदी देवता बड़ी बड़ी इस्तुतियं द्वारा कठिंता से पर पाते हैं। और कभी-कभी दर्शन पाते हैं। उनकी दिव्य माधुरी मूर्ती के दर्शन की आसा करना मेरे लिए द्रश्टता की बात है। हां मैं तो उनकी दर्शन की सरवता आयोग्य हूं। जैसे ही स्री पहला जी मूर्चित होकर भूमी पर गिरे जैसे ही सर्व व्यापी भगवान विश्णु प्रगट होकर अपने परम भक्त पहलाद को चारों भुजाओं से उठा कर अपने हिर्दे से लगा लिया भगवान के इस पर्ष से भक्त पहलाद की मूर्चा जाती रही जैसे ही भक्त पहलाद की आँखें खुली उन्होंने देखा कि संक चक्रगदा पदमधारी भगवान विश्णु जिनका वे सदा ध्यान करते थे उन्हें अपनी गोद में लिये बैटे हैं वैसे ही थर-thर कापने लगे उन्होंने सोचा कि मैं यह स्वपन देख रहा हूँ और इसी भावना से वे आनन्द मगन हो फिर अचेत हो गए मूर्षित पहलाद प्रहु की गोद में पड़े हैं और भगवान अपने करकमल के उनके मुख पर मानुपंखा जल रही हैं बारम बार प्रेम बस उनके मुख को चूमते हुए अपनी भक्त वत्सलता की महिमा दिखला रहे हैं कुछ ही समय में स्री पहलाद ने अपनी आखें खोली स्री पहलाद ने देखा कि सेस सया एवं स्री महालक्षमी की गोद में सयन करने वाले भगवान अपनी अहेत की कृपा से मुझे गोद में लिये हुए भूमी पर बैठे और अपने करपलव से मेरे मुख पर हवा कर रहे पहलाद गोद से सहसा उठकर अलग खड़े हो गए और प्रणाम करने के लिए पुना भूमी पर गिर पड़े आनंद भी होलता के कारण उनके मुख से कोई सब्द नहीं निकलते हैं वे आवाक पड़े हैं स्री पहलाद जी की यह दसा देख वक्त वत्सल भगवान ने अपने हातों से उनको उठाया स्री पहलाद जी भगवान के कर इसपर्ष के आलहाद से आनंद आशू बहाते हुए कापते हुए चित्र लिखे से रह गए स्री विष्णु भगवान ने हस्ते हुए कहा हे वत्स सब प्रकार के भय और भ्रम को छोड़ो हमारे भक्तों में तुमारे समान प्रिय हमको दूसरा कोई नहीं है अब तुम हमको अपने ही अधीन समझ कर जो कुछ बर तुमें मांगना हो मांग लो स्री पहलाद बोले भगवन यह बर्दान का समय नहीं है आप सदा प्रसन रहे मुझे आपके चरणों के दर्सना मृत के शिवा दूसरा कोई बर अविष्ट नहीं है ब्रह्म आदी देवताओं को बड़ी कठिंता से मिलने वाला दर्सन आप अपनी अहेतु की कृपा से मुझे दे रहे हैं इसमें जैसी मेरी तरप्ती हुई है बैसी तरप्ती लाखों कल्प कल्पांतरों में किसी भी बर से नहीं हो सकती भगवान विष्णू बोले वत्स ठीक है तुमको हमारे दर्सन से अधिक प्रिय और कुछ नहीं है किन्तो हमारी इच्छा है कि तुमको कुछ दें अतयव हमारे अनरोद से ही तुमकुछ इस समय मांग लो स्री पहलाद बोले हिरनात यदे आप देना ही चाहते हैं तो मुझे यह बर दें कि मैं जन्म जन्मांतर में कहीं भी क्यों न उत्पन हूँ सदा ही आपके चरणों का अनुने दास बना रहूँ भगवान विष्णु बोले भक्त पहलाद तुमने जो कुछ मांगा उसे तो हमने दिया किन्त अभी हमारा हिर्दे संतुष्ट नहीं है तुम और कुछ मांगो श्री पहलाद ने बोले हे भगवान विष्णु के बारंबर आज्ञा देने पर अपने पूरुबर को दोहराते हुए कहा कि नात योन सहस्रेशु येशु येशु ब्रजामिहं तेशु तेशच्चुता भक्ते रच्चुताष्टु सदात्वई याप्रीते रव विवेका नाम बेशा जस्वन पायं नेम तौमनुसमर्तहसामे announcing समर परटु अर्थात हे भगवन मैं जिस जिस योनी में सहस्त्रों जन्म तक जाऊं उस उस योनी में मेरे हिर्दे में हे अच्चुत सदा आपकी अच्चुता भक्ती अनन्य भक्ती भनी रहे अव्वेकियों को हिर्दे में जो विसेयों में अनपायनी प्रीती होती है वही अनपायनी प्रीती आपके चरणारविंद को इसमरन करते हुए मेरे हिर्दे से कभी न जाए भगवान विश्नु बोले वत्स यह भी हमने तुम को दिया अब और क्या चाहते हो सो मांगो श्री पहलाद बोले भगवन आपके इस अविचारनी भक्ती के दान में में करत करत हो गया अब मुझे क्या चाहिए क्योंके धर्मार्थ कामहेकिमतश्या मुक्तिस्तश्यकरेश्थिता समस्त जगतामूले यस्यभक्ते श्तिरात्वई अर्थात धर्म अर्थ एवं काम की प्राप्ती से क्या अधिक लाग हो सकता है जिसके हिर्दय में समस्त जगत के मूल भूत आपके चरणारविंद की भक्ती इस्तिर है जिसके हिर्दय में भगवद भक्ती है उसी के हाथ में मुक्ती है इसमें संदिह नहीं परन्तु आपकी ऐसी आज्या है तो मैं एक बर और मांगता हूँ मै द्वेशा अनुबंधो भूत्य संस्तुस्ता वुद्यतेतव मत्पितुरस्कृतं पापं देवतस्य प्रणस्यतु सस्राणी पातितानंगे छिप्तो यच्चाग्नि संहरतव दंसितस्चोर गंधेरदत्तम यद्धिसं ममभोजने बद्धा समुद्रे यच्छिप्तो यच्चितो उसमिसलोच्य यही अन्यानी चाप्यसाधूनी यानि पित्राक्रतानि में त्वई भक्ति मतो द्वेशा दगं तत्स संभवं चयता तत्प्रशाधात्मरभो सद्यास तेनमो चेतमे पिताः अर्थात हे प्रभो मेरे पिताजी ने आपकी इस्तुती करने के कारण मुझ पर द्वेश करके जो पाप किये हैं वे नश्ट हो जाएं हे देव मेरे अंगों में जो सस्त्र चलाए गए हैं मैं जो अगनी की चिता में फेंका गया हूं सर्पों से कटाया गया हूं मुझे भूजन में जो विष्दिया गया है नाग पास में बांद कर मैं जो समुद्र में डुववय गया हूं उसे पहाड पर से गिराया गया हूं और आपके भक्त होने के कारण मेरे प्रत अनन्यान असादु व्यवार करके पिताजी ने जो आपका अपराद किया है उन सब पापों को हेनात मेरे पिताजी सीगरी मुक्त हो धन्य पहलाद तुम सरी के भक्त ही ऐसा बर्मांग सकते हैं भक्त राज पहलाद के इस अदवुत बरको सुन भगवान विश्णू ने मुस्कराते हुए एव मस्तु कहा तदनंतर भगवान अंतरध्यान हो गए बुलबक्त अत्सल भगवान की जये भगवान के अंतरध्यान होते ही पहलाद ब्याकुल हो उठे जैसे मड़ी के छिंजाने पर सर्फ ब्याकुल हो जाता है वैसे ही दसा स्री पहलाद की हो गई हानात कहां गए हानात कहां गए कहकर जट पटाते हुए श्री पहलाद को आका से एक सब्द सुनाई पड़ा हे पहलाद हमारे पुना दर्सन के लिए सोक मत करो इस रूप में तो इस समय अब तुमको दर्सन नहीं होगा पर सेगरी नर्सिंग रूप से हम तुमें दर्सन देंगे और देत्यों के अत्याचार का अंत करेंगे आका स्वानी सुनकर भक्त पहलाद का चित सांत हुआ और इधर रात्री का भी अंत हो गया प्रातह काल हो जाने पर स्री पहला जी पुना अपने घर की ओर चले और थोड़े ही देर में वे सुदूर अपने नगर हिरन पुर में अनायास ही जा पहुँचे और राज सभा में जाकर पित्री चरणों में साश्टांग प्रणाम किया सास्टांग प्रणाम करते हुए पुत्र को हिरने का सपू ने दोड़ कर ससने गोद में उठा लिया और सिर का आग्रान करते हुए आसरवाद दिया दैत्राज का गला प्रेमबस भर गया और पुत्र वात्सल की भाव से नित्रों से आंसु की धारा बहने लगे दैत्राज ने कहा बेटा तुम जीते हो यह परम आनंद की भात है उस समय विष्णु भगवान के बर प्रभाव से निश्पाप दैत्राज की बुद्धी सुद्ध थी और पहलाद के प्रत उसके प्रीति उमड रही थी पहलाद के बर प्रभाव से मानो अब कोई सत्तुरता ना रही पिता की आज्या से पहलाज जी पुनह अपने आच्यारों की सेवा में गुर्कुल भेजे गए और पूरुवत अध्यन करने चले यत पाद पद्मवन गम्य महाधमो पी पापं बिहाया ब्रजतीशमो विलासं तमसर्वदेवा मुकटेड़त पादपीठं स्री मनिर सिंगमनिशं मनसास्मरामी श्री पहलाज जी का समावरतन संसकार अभी नहीं हुआ था अतयव सिक्षा लाव करने पर भी वे अभी वे गुरु के आस्रम में निवास करते तथा पठन-पाठन के बिशन में ही लगे रहते थे एक दिन गुरु जी की अनपस्तिती में स्री पहलाज जी के सहपाटी द्यत्ति बालकों में उनसे पूछा कि राजकुमार आपके मारने के लिए इतने प्रवल प्रयत्न किये गए किन्तो आपका बाल भी बांका नहीं हुआ इसका क्या कारण है ऐसी कठिन आपत्तियों में आपकी किसने रक्षा की बालकों के बचनों को सुनकर स्री पहलाज जी ने इस्वर की महिमा का सविस्तर वर्णन किया और अंत में कहा कि हे असुर बालको भगवान स्री हरी ही सब के रक्षक और सायक हैं तुम लोग ध्यान दे कर सुनो मैं उनकी और उनकी भक्ति की कुछ महिमा तुम लोगों को सुनाता हूं बड़ों की सेवा भक्ति समस्त प्राप्त बस्तुओं का समर्पन सादु भक्तों का संग इस्वर का आराधन भगवान की कथा में स्रद्धा भगवान के गुण और कर्मों का कीर्तन भगवान के चर्ण कमलों क ध्यान भगवान की मूर्तियों के दर्शन और उनका पूजन एवं हमारे इश्वर भगवान स्री हरी ही सर्व भूत प्राणियों में विराजमान हैं इस निश्चे से सब जीवों में सम द्रश्टी रखना इन सब साधनों के द्वारा काम क्रोध लोब मोह मद और मत्सर इन छ सत्रूं को जीत कर भगवान की भक्ति करनी चाहिए ऐसा करने से बास्ति भगवान में अनन्य रती पैदा होती है भगवान में प्रेम हो जाने पर भगवान अपनी लीला से अवतार धारन करके जो बिलक्षण कर्म किये हैं उन्हें सुन सुनकर जब अतिहर्स के स्कारण पुलकित हो जाता है उसके आनंद के आंसु बहने लगते हैं कंट गदगद हो जाता है तवह उंचे स्वर से कभी नास्ता गाता हुआ आनंद की धोनी करता है कभी पागल की भांती हसता है कभी रोता है कभी ध्यान करता है कभी सव में स्री हरी जानकर सभी लोगों को प्रणा करने लगता है कभी बारंबार सांस लेता हुआ लाज छोड़कर हे हरे हे जगत पते हे नारायन पकारता है उस दसा में वह समस्त बंदनों से छूट जाता है भगवान की भावना से उसका अंतह करण विशुद्ध हो जाता है अनन्य भक्ति के प्रयोग से उसके वासना रूप संसार का वीज दग्द हो जाता है और वहाँ पूरन रूप से अदोचच भगवान स्री हरी को प्राप्त होता है भगवान विशनु का आशरही संसारा सक्त मन वाले लोगों के लिए संसार चक्र का नास करने वाला है इसी को विद्ध्वान लोग ब्रह्म निर्वान सुक कह अतयव तुम लोग अपने अपने हिर्दै में हर्दीश्वर भगवान का द्यान करते हुए उनका भजन करो हे असुरबालको सबके हिर्दै में आकास के समाण इस्तित आत्मा के परम सुहृर्द स्रीहरी की उपासना में प्रयास ही कौन सा है सांसारिक विष्यों के उपारजन से क्या प्रियोजन है धन इस्त्री पसू पुत्र आदी घर जमीन हाती खजाना आदी सभी अर्थ और काम छण भंगुर हैं इन चंचल पदार्थों से मनिश्च को क्या प्रसनता प्राप्त हो सकती है इनी बिसेयों की भाती यक आदी कर्मों के फल सरूप सरग आदी लोक भी स्थाई और निर्मल नहीं है अतैव जिसमें कोई भी दोस देखने या सुनने में नहीं आता आत्म सरूप की उपलब्धी के लिए उस परमेश्वर को ही अनन्य भक्ती से भजो अर्थ काम और धरम सबके जिसके अधीन है तुम लोग निसकाम भाव से उस निरी आत्म स्रीहरी ईश्वर का ही भजन करो सर्वेशाम अपिभूतानम हर रात्मै स्वरह प्रिया भूतर महाद्वे स्वक्रत्याई क्रतानाम जीव संग्यताः देवो असरो मनुष्योवा यक्षो गंधर्व एवचा भज मुकुंद चर्णम स्वस्तिमान स्वाध्यतावयम नालम्दुजत्वम् देवत्वम् म्रशित्वम् बासुरात्मजाः प्रिणनाथ मुकंदस्याः ना ब्रतम् ना भुग्यताः ना दानम् नतपोनेज्याम् ना सोचम् न ब्रतानिचाः प्रियते मलया भक्त्याः रिरन्या दुडम् मनम् ततव हरव भगवते भक्तिम् कुरतह दानवाह आत्मो पम्मेन सर्वत्रा सर्वभूता मनी स्वरे दैतेया यचरच्छांसी इस्त्रिया सुद्र ब्रजोकसह खगा म्रगह पापजीवाह संतिहा चुदताम गतह एतावाने वलोकेश्मिन पुन्सा स्वार्थ परस्म्रतह एकांतभक्तिर गोविंदे यत्सरवत्रत अदिक्षणम अर्थात हे असुरबालको समस्त्र प्राणियों के आत्मा और इश्वर और सवसे अधिक प्रिया एक मात्र स्रीहरी भगवान हैं वे अपने उत्पन किये हुए पंच महा भूतों द्वारा रचित प्राणियों के अंतर्यामी जीव संग्यक हैं तुम लोग इस बात का संदेह ना करो के हम दैते हैं अतहा इश्वर की भक्ती करने के योग नहीं है क्योंके जिस प्रकार हम भगवान की भक्ती के प्रभाव से कल्यान को प्राप्त हुए हैं भगवान मुकंद के प्रसन आर्थ ना तो केवल ब्रहमन होना और ना देवता होना और ना हिरुशी महर्शी होना ही पर्याप्त है और ना किसी ब्रत भग्यता दान तब यग्य आचार विचार और केवल ब्रत करना आदे ही पर्याप्त है वे भगवान तो बिशुद्दा अच्चता भक्ती से ही प्रसन होते हैं भक्ती रहत होकर अनन्यान कर्मों को करना तो बिडमना तमासा मात्र है हे असुरबालकों इसी कारण में कहता हूँ कि तुम लोग अपने कल्यान के लिए भगवान स्रीहरी में भक्ती करो और सारे प्राणियों को अपने आत्मा के समान ही मान कर उन सब के अंतर्यामी भगवान स्रीहरी का भजन करो हे मित्रों केवल उनकी भक्ती इसके प्रभाव से न जाने कितने दैत यक्ष राक्षष इस्त्री सूद्र ब्रजवासी पशू पक्षी तथा अनन्यान पापी जीव अम्रत तत्त को प्राप्त हो चुके हैं अतयव इस लोक में मनुश्यों का सबसे बड़ा स्वार्त यही है कि वे भगवान गोविंद की एकांत भक्ती करें जो उन्हें भगवान की द्रष्टी में सबसे बड़ा सम्मान प्रदान करने वाली है प्रोहित लोग छिपे हुए पहलाद का ब्याख्यान सुन रहे थे जैसे ही उनका ब्याख्यान समाप्त हुआ वैसे ही वे सामने आकर कहने लगे कि राजकुमार अब आप हम लोगों पर किर्पा करें और अपने इस्थान को चलें क्योंकि आपके यहां रहने से हमारे अनन्यान छात्रवी भक्ती भावना के पागलपन में पढ़ना जाने के किस दिन किस राजसवा के लिए प्रस्तान यातना प्राप्त करनी पड़े इतना कहकर पुरोहित जी ने पहलाद को साथ लेकर राजसवा के लिए प्रस्तान किया स्री पहलाजी के सहपाटी असुर बालकों को पुरोहितों का बरताव कितना अप्रीय लगा होगा इसका अनुवान सहज ही में किया जा सकता है किन्त उनमें चात्र धर्म था और गुरु की गुर्ता का आदर था इसका कारण यह था कि उन्हें योक धर्म शिक्षा मिली थी इसलिए असुर होने पर भी वे आज कल के धर्म हीन विदेशी शिक्षा के पात्र स्विक्षाचारी भूसर विद्यारतियों से उचे विचार के चात्र थे उनमें आज कल के चात्रों की जैसी दर्ष्टता उस शिरंकलता और गुरु द्रोहिता के भाव नहीं थे उस समय गुर्कुल में ना तो कोई पुलिस थी ना पल्टन थी तथा अब राजकुमार जैसे प्रभावसाली विद्यारती को अकेले स्री गुरु जी रा पाट साला के कोई भी असांती नहीं हुई वहां सांती ही का राज रहा और हिर्दय में चंचलता होने पर भी उन भगवद भक्त निर्विक छात्रों में से किसी का सरीर इतनी बड़ी घटना होने पर भी चंचल नहीं हुआ आज हमको यह आशर सा प्रतीत होता है किन्तो यही उस समय के विद्यालेओं गुरु और छात्रों का आदर्श था स्री पहलात जी के साथ उनके गुरु लोग राजसभा को चले गए और पाट साला में छात्र गण मर्यादा के अंसार सांत बैठे अपना अपना पाट रहे उधर पाट साला में है सब कुछ हो ही रहा था कि उधर तीत यात्रा से लोटकर स्री सुक्राचार जी महराज हिरनपुर में आ गए वे सबसे पहले राजसभा में न जाकर राज महल में पहुंचे गुरु के सुब आगमन का समाचार सुन दैत राज ने पाउं पे आद के द्वारा उनका यतोचित पूजन किया स्री सुक्राचार जी ने भी आसरवाद देकर कुसल प्रशन पूछा दैत राज ने भक्त पहलाद जी के सारे चरित्रों का वर्णन किया और अंत में कहा कि महराज आज रात को मैंने बहुत ही बिचित्र स्वप्न देखे हैं मैंने देखा कि राज सभा में मेरे सामने ही बज्जर पात हुआ जिससे सारी सभा नश्ट हो ब्रश्ट हो गई मैं सिकार खेलने गया तो मुझे जंगली हातियों ने खदेडा जिससे मुझे भागना पड़ा सब से बुरी बात मैंने यह देखी कि महरानी कयादू बड़ी ही विक क्या फल है आपके अत्रिक्त है सब मुझे और कौन बतला सकता है श्री शुक्राचार जी बोले हे वत्त तुमको जो सवपन हुए हैं ना तो वेही मंगलकारी हैं और ना ये भौम आंतरिक्ष और दिव्य सकुन रूप उत्पात ही सुभ है यसेते संप्रतश्यंते राग्य राष्ट्रे महासुर देशो वाहिनते तस्य राज्या वावद मरहती अतो बुद्ध्या समीछस्व यथा सर्वं प्रणश्यती ब्रद्भयं हे न चिराग्य भवेश्यती न संसय अर्थात है महासुरहन कश्यपू जिस राजा को ऐसी स्वपन दिखलाई देते हैं और इस राजा के देश में ऐसे उत्पात एवं अब सगुन होते हैं उस राजा का या तो देश छीना जाता है या वह स्वयम मारा जाता है अतैव इस बात को तुम खुब सोच लो कि तुम बहुत सी सीग्रह कोई बड़ा भय उपस्तित होने वाला है जिससे सर्वनास हो इतना कहकर स्री सुक्राचार जी ने बिना अरिष्ट सांती बतलाए ही देश राज को आस्रवात दे अपने आस्रम को जाना चाहा देश राज की दसा बुरी तरह हो गई थी अतैव भय इवं सोक से ब्याकुल देश राज ने उनको साधर सास्टांग प्रणाम कर बिदा किय इस समय दैत राज के चित पर अत्यंत विशाद चा गया था भय इवं सोक का पूर्ण आवेश था इसी समय ब्रह्म साप का भी काल आकर उपस्तित हो गया साप के प्रभाव से उसके हिर्दय में पुना अपने पुत्र पहलात की हरी भक्ति की और ध्यान गया यह सुभाविक बात है कि भयातुर व्यक्तियों को चारों और भया ही भया दिखलाई देने लगता है यही दसाहरन का शपूगी थी भया एवं सोक से ब्याकुल दैत राज कुछ देर बाद राज सभा को गया वहां पहुंचते ही उसने देखा कि सोक एवं चिंता युक्त गुरुपुत्र संड और अमर्क पहलाद को साथ लिये आ रहे हैं दैत राज एवं प्रोहित सहित राज कुमार सब लोग एक साथ ही सभा में पहुंचे और सब का यतोचित स्वागत वैवादन आदि हुआ पहलाज जी ने पिता के चरणों में साश्टांग प्रणाम किया दैत राज ने उन संड राज सभा समस्त एसर की मुर्तवां छटा रही थी भवी सोक की चाया मानो उस सवके हरदयाओं पर पड़ रही थी सारे सभासद चुपचा बैठे थे कोई किछी से कुछ भी कहता सुनता नहीं था राज सभा सांत थी दैत राज में चुपचा बैठे थे इसी बीच मे दैत गुरू उने पाट साला में छात्रों का पहला द्वारा दी जाने वाली स्री हरी भक्ती रूपी राज द्रोही भक्रताओं का समाचार सुनाया दैत्त राज का चit ब्रह्म साप के प्रभाव से पहले ही भय और सोक से संतप्त हो रहा था अतहा जैसे ही उसने गुरुवरों के मुक्षे पहलाद की बातें सुनी वैसे ही उसके सरीर में आक्सी लग गई उनके क्रोध पूर्वक विक्राल नेत्रों से पहलाद की और देखा और तड़कर कहा कि रे दुष्ट क्या अभी तक तेरी मूर्गता नहीं गई सुनता है तेरे गुर्वर क्या कह रहे हैं क्या सच्मत तु अब मेरे ही हाथों मरना चाहता है क्या अब भी अपनी दृष्टता छोड़कर मेरी आग्या का पालन नहीं करेगा मेरा यह अंतिम आदेश है कि अहमे बे सरोलो के त्रैलो क्या धिर पर्यता मामे वार्चर्य गोविंदम त्यजशत्रूं दुरासदम अर्थात तीनों लोकों का एक मात्र मैं ही स्वामी हूँ इसलिए तु मुझको ही इस्वर्मान और मेरी ही पूजा कर उस दुष्ट सत्रू गोविंद का नाम छोड़ दे देत राज के वचन समाप्त होते ही राज प्रोहितों ने भी उनकी ही हामे हामिला दे पिता एवं प्रोहित के वचन सुनकर परमभागवस्री पहला जी हसते हुए कहने लगे अहु भगवतह स्रेष्टम यन्माया मोहितं जगत अहु बेदांत बिदुषह सर्वलोकेशु पूजितह ब्रहमना अपिचा पल्याद वदंते वंबनान वितह नारायनं परब्रह्मा तत्वं नारायन परम नारायन परोध्यात्वा ध्यानं नारायनं परम गत्र विश्वस्य जगतह सास्वता सासिवोच्युतह धाता विधाता जगतह बासु देवह सनातना तेने वास्रष्ट भ्रम्मवसव सर्वदेवोतमाभुवव तस्य वाग्यां पुरस्ग्रत्य वर्तते ब्रह्म संकरव। तस्य विष्णो परम्धामं सदापस्यंति शूरयह। एवं सर्वोपनिसामर्थं हित्वादुज उत्तमह। रागानलोबाद्भयाद्वापि अन्यत्रमति मानशह। क्रिष्णम ध्यायन महात्मानो योगिनह सनकादयह। यमचर्यंति ब्रह्मेश सक्रांध्या देवतागणह। साएवरक्षकहस्रीशो देवानामपि सर्वदा तमेवपूजए स्यामे लक्षमा सैयूत्यमेश्वरम। अर्थात है बड़े आश्र की बात है कि बेद बेदान्त के जानने वाले विद्वान ब्रहमण जिनको सारा संसार आदर की द्रश्टी से देखता और पुझता है वे भी भगवान माया से मोहित हो द्रश्टता के साथ अविमान के साथ इस प्रकार की अनरगल बातें कहते है जिन भगवान की माया से है सारा जगत मोहित है जिनकी बड़ाई कहां तक की जाए मेरे बिचार में तो नारायन ही परभ्रम है नारायन ही परमतत्त्तो है नारायन ही सबसे बड़े ध्यान करने वाले और नारायन ही सबसे बड़े ध्यान है वे ही जगत की गती है वे ही इस अ नारायन संसार के धाता विधाता हैं और वे ही सनातन बास्देव हैं उन्हीं नारायन ने परम पिता ब्रह्मा और शिव इन दोनों सर्व देवताओं में उत्तम देवताओं को उत्पन्न किया है और उन्हीं की आग्या से वे दोनों अपना कार करते हैं उन्हीं भगवान तम विद्वान भी राग लोग अथवा भयविस ना जाने क्या कह रहे हैं और अपने चित्ट को दोसरी ओर बहका रहे हैं जिन प्रभभरम भगवाण कृष्ण का सनकाद जोगी राज द्यान करते हैं जिनको प्रभाण भगवाण शिव देवराज इंद्र आधी देवतागन पूजते हैं और जो एक ही देवताओं के भी रक्षक हैं मैं उन्हीं परब्रम नारायन की लक्षमी के सहित पूजा करूँगा स्री पहलाज जी के निर्वीक और ओजश्वी बचनों को सुनकर दैत राज के सरीर में आग लग गई क्रोद के मारे उसके अंग कापने लगे और वह तिरची नजर से पहलाद की और देखता हुआ घुड़क कर तरसकार युक्त बचन बोला के रुद्दुष्ट राज कुमार बता जिसकी तूने इतनी परसंसा की है वह तेरा विश्णु कहां है यद तेरा विश्णु सर्वव आपी है तो क्या इस राज सभा में आ सकता है यद है तो दिखला कहा है यद नहीं दिखलाता तो अब तेरा आश्णु समय आगया अब तक हमने तुझको अपना सुपुत्र समझ कर अपने हाथों बद करना उस्षित नहीं समझा था परन्तो अब ऐसा प्रतीत होता है कि ते तेरी मृत्तु हमारे ही हाथ है। शीक्र बतला और दिखला तेरा विष्णु कहां है। यों कहते कहते देत्राज आपी से बाहर हो गया। और बुला हे दुर्विनीत मंदात्मन कुलभेदकराधवं इस्तब्धं अच्छासनोद्रतं नेश्यत्वाध्ययमक्षयं। कृध्धस्ययश्यकंपंते त्रयोले लोका सहेश्वरा तस्यमेभीत मन्मूडा सासनं किम्मलोत्यगा। अर्थात अरे दुर्विनीत अरे मंदवुद्धिक उलंगाकार अधम मेरी आग्या का उलंगन करने वाले मैं तुझको अभी यमलोग पहुँचाता हूँ। जिसके कुपित होते ही लोकपालों के सहे तीनों लोग थर-थर कांपते रखते हैं। उस मेरे समान प्राक्रमी की आग्या का अरे मूड तु किसके बल पर निरर हो उलंगन कर रहा है। परंबिश्वासी श्री पहलाद ने सांती और गंवीरता के साथ उत्तर दिया। नकेवलं मेभवात अश्य राजन सैवै बलंबल नामचा परेशाम परेवरे मी इस्तिर जंगमाये ब्रह्मादयोये नवसं प्रणीताह। साईश्वरह काल उरक्रमो सावुजह सह सत्य वलिंद्रयात्मा साईव विश्वं परमा सुसक्तिवे सुस्रजत्य वत्यति गुनात्रैशा। जैयाशुरं भावमिमम्तमात्मना समम्मनो ध्वस्तन संति विद्विशह। रिते जितात्मन उपतस्तिवतत्ता दिद्धनतस्य महात्य सर्वनम। दस्युन पुराचन विचित्य लुम्पतो मन्यंत एके स्वजिता दिशो दस जितात्मनो ग्यष्य समस्य देहिनाम। साधो समोह प्रभवाकुतह परे। अर्थात है महराज जिनोंने परमपिता ब्रह्मा से लेकर एक तिनके तक समस्त इस्थावर जंगम जगत को अपने बस में कर रखा है। वे भगवान ही मेरे बल हैं मेरे ही नहीं आपके और अन्यन्याय शव के बल वे ही हैं। वे ही महा प्राक्रमी भगवान ईश्वर हैं, काल हैं और ओज हैं, वे ही साहस सत्त वल इंद्रिय और आत्मा हैं, वे ही तीनों गुणों के स्वामी अपनी परम सक्ति से विश्व की स्रष्टी, पालन और संगहार करते हैं। आप अपने इस आस्री भाव को छोड़कर सव में संभाव से परमात्मा को देखिए, फिर आपको पता लगेगा कि आपका ही क्या, किसी का भी कहीं कोई सत्त्रू नहीं है। कुमार्ग पर चलने वाला बिना जीता हुआ मन भी परम सत्त्रू है, अतयव मन को बस में रखने सत्तम को प्राप्त होना ही अनंत भगवान की मुख्य आरादना है, कुछ मूर्ख लोग अपने अंदर रहने वाले काम क्रोध लोग मोहमद और मत्सर इन छे डांकों को पहले न जीत कर ही मान बैठते हैं, कि हमने दसों दिसाओं को जीत लिया है, जिन्होंने अपने मनिंद्रियों को बस में कर लिया है, उन समश्त भूत प्राणियों में सम दरष्टी हुए बिद्वान साधोर के लिए अपने अज्यान से कलपित सत्त्रू कोई भी नहीं हैं, हे पि अब भी आप उन करणा करणा वर्णाले भक्ति में चित लगाईए फिर आप देखेंगे कि मेरा वह प्रहु आपकी इस राज सवा में बिद्धिमान है यदे आप ऐसा करें तो आप आज ही से परम सुखी और संतुष्ट होकर परम पद को प्राप्त कर सकते हैं स्री पहलाद के इन बचनों को सुनकर हिंड कशपु क्रोध से अधीर हो उठा और बोला रे मंद भागी अब निश्य ही तेरी मरने की इच्छा है बिनास काले विपिरी तबुद्धी ठीक ही है इसी से तू हमारे सामने द्रिष्टता के साथ अनाप सनाब बक रहा है इस द्रिष्टता का फल अभी तुझ को मिलता है अच्छा जब तू अपने विश्णू को हमारी राजसवा में बतात बतलाता है और उसे जगदी सर्मानता है तो दिखला हुआ कहा है क्या इस सामने वाले खम्मे में भी है यद है तो वह जल्दी दिखला नहीं तो अब में हम तेरा सिर इसी तलवार के द्वारा धर से अलग करतेंगे तेरा हरी कहां से आकर तुझे बचाता है पहला जी ने पिता की ओप्रणाम किया और हाथ जोड़ कर कहा कि पूझ पाज पिता जी आप सांत हों क्रोध ना करें मैंने जूटा नहीं सत्त ही कहा है मेरे विश्णू सर्व व्यापप हैं और इस खम्मे में भी है भगवन देख आपको भी दिखलाई पड़ती है या नहीं इसी प्रसंग में स्वावा बांधवी बांधवा दीशनी लिखा है पित बावरोत कच्छ न जाने नहीं प्रव में रोज सब थल में बेच रहे अवनी में अकास में सेलो सिंद में सो महतो मह जे भरे रग राज बढ़ो करुणा कर सो निज भक्तन को प्रण पूरो करे ये खम में मोह तो देख पर तो देख पर धो ना देख परे परमभागवत स्री पहलाज जी के इन बचनों को सुनकर देथ राज हरन कशपू राज सिंगासन से सहसा कूद पड़ा और क्रोध के आवेश में स्री पहलाज जी को ना जाने कितने कटू और अवाच बचन कहता हुआ खडग लेकर भांते भांते के रतनों एवं मोतियों की जालरों से सुसोवित सामने के स्पाटिक स्तंब की और लपक कर उस पर बड़े जोर से एक ऐसा मुष्टी प्रहार किया के जिससे नकेवल राज सवाही केंतो सारा भूमंडल डग मगा गया मुष्टी प्रहार के सब्द के साथ एक हम्मे में सहसा ऐसा भयंकर घोर सब्द हुआ जिससे तीनों लोक और चौदें भुवन सब्दाय मान हो गए ब्रह्मांड के फूटने के समान घोर बैरव सब्द को सुनकर सारे संसार समस्त भूत प्रानी घवडा गए लोगों ने समझा कि प्रलेकाल उपस्तित है अगनित असुर इस्त्रियों के गर्व असमेही गिर गए कायर असुर भयानक सब्द सुनते ही सभा से भाग निकले आका से तारे तूटने लगे दिगजों के दात हिल गए सहसा भूमंडल में भारी भूकंप सा आ गया और न जाने कितने उँचे उँचे पहाड और उनके स्रंग तूट तूट कर बेग से उचले और दूर दूर देशों में जागे रहे जब पहाड़ों की यह दसा हुई तब विशाल राज महलों की विशिशकर हिंणपुर के राज प्रसादों की दसा कैसी हुई होगी इसका अनुमान करना कठिन नहीं सारे नगर के लोग भैवीत होकर अपने अपने घरों से निकल निकल कर भागने लगे और सर्वत्र हाहा कार मच गया इस प्रकार महा भैरव सब्द के साथ ही दैत्य राज ने अपने सामने ही सहसा इस्थम को फूटते हुए देखा सत्यम विधातम निजव्रत्य भासितम व्याप्ती चभूते स्वखिले सुचात्मनह अद्रस्यतात्यद भूत रूप मुद्वहन इस्थम्वे सभायाम नम्रगम्नमानुशम अर्थात भगवान मुझे तो इस खम्मे में भी दिखलाई पड़ते हैं अपने भक्त पहलाद के इन बचनों को और अपनी शर्व व्यापकता को प्रत्यक्ष सद्द करने के लिए भक्त वत्सल भगवान स्री हरी सभा के बीचों बीच स्थम्व के भीतर से अदबत नरहरी की रूप में धारन करके प्रगट हो गए बोले भक्त वत्सल भगवान की जये बोले नर्शिंग भगवान की जये डैत राज ने परम आश्चर और भय के साथ अदभुत नर्शिंग रूप को देखा जिसका सारा सरीर तो चत्रभुज सुन्दर मनुश्य कासा है और सिर्व महा भयंकर सिंग कासा दीख रहा है प्रजुलित अगनी में तपाय हुए सोने के सिचम चमाते हुए भया वने नित्र हैं और सिर पर आकास तक फैले हुई सोने के सी जटाएं फैरा रही हैं बड़े बड़े तीखे भयंकर दातों और विजली की चपलता को भी लज्जित कर करने वाली चम चमाती हुई लप लप करती जिहुआ को देखकर अजे अभीर दैत्राज का हिर्द काप उठा और उनका मुक सहसा सूख गया भगवान निर्सिंग के परवताकार सरीर के विशाल भुजदंडों और ब्रमान्ड को फाड डानले योग के बड़े बड़े नको को देखकर दैत्राज का धीरज छूट गया और भैवित हो जाने के कारण उनकी आखें सहसा बंद हो गई यह पहला ही अवसर था कि दैत्राज को अपने जीवन में भैप्राप्त हुआ था उसने भैवित होकर सत्रू के सामने आखें मूंद ली लोग कह सकते हैं कि स्वामी को अपने सामने देख अपने उस अपराद का इसमर्ण किया जिसके कारण उसको सनकाद महर्षियों ने साप दिया था और अपने ही अपराद के कारण दया मय स्वामी को यह रूप धारन करने का कष्ट उठाना पड़ा था इसलिए उसे लज्जित होकर अपनी आख प्राय हो गया उदर घोर गर्जना करते हुए उन भेंकर मूर्तिधारी भगवान निर्सिंग जी ने तड़क कर एक छोटी भूमी के समान दैतिराज को उठा कर अपनी जंगा पर तीक्ष्ण नकों से उसका उदर विदीर्ण कर डाला और अंतडियों के निकाल कर अपनी गले तिमें माल जैमाला बिजैमाला के रूप में धारण कर लिया दैतिराज का अंत पलक मारते ही हो गया साथ ही उसके साथ ही अनन्या अशीर असूर भगवान निर्सिंग की कोपात ज्वाला में भस्म होकर वहां धेर हो गये त्रोवन बिजेता दैत राजहन कशपु के सहसा बद होने का कारण विजली के समान सरवत्र फैल गया देवताओं के अधिश्वर इंद्र और अनन्या दिखपाल कारागर्क से तुरंत मुक्त कर दिये गए सारे संसार में विशेशकर देवतार उनके भक्त धार्मिक विश्वनिवासियों में आनन्द मैकोला हल मच गया असरों से संतप्त देवताओं में उस समय जो आनन्द समद्र उमड़ा उसका वर्णन करना तो लेखनी की शक्ती के सरवता बहार है हाँ उस आनन्द का आनसिक अनभवे कर सकते हैं जो घोर अत्याचारी धर्म द्रोही प्रवलतर सासक के पश्चात उसके दुख सासन के अंत और सुखासन के आरम को देखने का सुख पा चुके हैं अस्तुम दैत्ते राज के वद के स्वर्ग के आनन्द का ठेकाना ना रहा जहां देखिये वहीं आनन्द धोनी हो रही है और भगवान नर्सिंग का जैजैकार मनाया जा रहा है चारों और मंगल में उत्षव होने होते दिखाई दे रहे हैं और पटह दुंद भी ही नहीं चारों और बड़े नगाड़ों से आकास मंडल घहरा उठा है गंधर्वों के संगीत और अफसराओं के निर्त से सारा स्वर्ग मंगल धाम बन गया है इस आनंद उत्षव में गंधर्वों और अफसराओं के साथ देवता लोग भी आकास मंडल में हिरन पुर के उपर टिड्डियों की तरह उड़ने लगे और विश्वंबर की विजद धनी से विश्व को कमपा एमान करते हुए भगवान निर्सिंग महराज के तथा उनके परमभक्त पहलाद के उपर पुष्व ब्रश्टी करने लगे अवसे ही दैत्तिराज हेंड कर्शपु का बद उसके बरदान की सर्तों को पालन करते हुए ही हुआ है उसने सर्ते लगाई थी कि न दिन में मरू न रात में अतैव उसका वद संध्या समय किया गया उसने मांगा था कि मुझे ना मनुष्य मारे और ना पशू ना म्रगम ना मानुषम निर्सिंग रूप भगवान को धारन करना पड़ा और उसने बर मांगा था कि मैं न अत्या नहीं स्वयंभु भगवान निर्सिंग जी ने उसको मारा उसकी यह भी सर्थ थी कि मैं ना भीतर मरूं और ना बाहर ना जल में ना थल में अते भगवान ने उसे देहरी पर और अपनी जंगा पर गिरा कर मारा था सारांस यह है कि भक्त वस्तल भगवान ने अपने पारसद की जो उससमें दैत्त राज के रूप में था सारी सर्थें पूरी की और उसने अपनी प्रतग्या के अनुसार सत्रता पूरवक उनका जैसा भजन किया उसके फल सरूप यह प्रतम जन्म का कांड समाप्त हुआ हिरन कश्चपु मारा गया सारे संसार में आनंद चा गया और देवताओं के दुख का अंत हो गया किन्त राज सवा के मद्ध भगवान निर्सिंग की उस बिक्राल मूर्ती के तेज से उनके सम्मुक डरके मारे किसी का भी जाने का सहास नहीं होता अन्य देवताओं की कौन कहे परमपिता ब्रह्मा भगवान शिवजी बहुत दूर खड़े हैं और उनकी छवी को देखते हैं भगवान की वह मूर्ती मानों मूर्ति मान क्रोध मैं मूर्ती बन गई है भगवान का घोर गरजन उनके गले में देत राज की आंतरियों की माला और रक्त रंजित शरीर की और किसी को देखने का सहास नहीं होता था अंट में सव देवताओं ने जगन माता महालक्ष्मी का इस्मरण किया उनकी इस्तुति की जगत जननी प्रसन होकर उपस्तित हुई ब्रह्म आदी देवताओं ने उनसे प्रार्थना की कि हे माता इस समय जगत पिता प्रहु का जैसा बिक्राल सरूप है उनका जैसा क्रोध है और वे जैसे घोर गर्जन से बारंबार भुममंडल को कमपाए मान कर रहे हैं ऐसा सरूप हम लोगों ने इस से पूर्व कभी नहीं देखा था अत्यव हम लोग भैवित हो रहे हैं किसी का साहस नहीं होता है कि उनके चरण कमलों तक जाए और प्रार्थना करके उनके कोप को सांत करावे इसलिए हम लोगों ने आपको कश्ट दिया है हे माता जी इस समय आप ही उनके करोध को सांत कर सारे संसार को इस महान आतंक रूपी संकट से मुक्त कर सकती हैं देवताओं के प्रार्थना अनुसार जगनमाता महालक्ष्मी कुछ दूर तक तो गई परंत भगवान का भयंकर निर्सिंग रूप और उनका प्रचंड तेज देखकर तुरंत लोट आईं श्री महालक्ष्मी इने देवताओं से कहा कि हे देवगण आज तक मैंने भी ना तो भगवान का ऐसा स्वरूप ही देखा और ना ऐसी क्रोध भरी प्रजलित आखें ही देखी हैं अतब मेरा सहास नहीं होता कि मैं उनके समीप तक जाऊं और उनके क्रोध को शांत कराऊं सेस मैं सव देवताओं की सम्मती से परंपिता ब्रह्मा जी ने पहलाजी से कहा बेटा पहलाद अब इस तरलोकी में भगवान का क्रोध सांत कराने वाला तुम्हारे अत्रिक्त कोई नहीं है यह क्रोध तुम्हारे पिता जी को मार कर तुम्हारी रक्षा करने के लिए ही भगवान के समीप जा पहुँचे और उनको साश्टांग प्रणाम किया जिस भयानक सरूप के भई से ब्रह्मा आदी देवता कोसों दूर भागते थे स्री निर्शिंग भगवान की उस मूर्ती के चरणों में पहला जिस निर्वे साश्टांग प्रणाम कर रहे हैं यहां है क्या किसके प्रभाव से आज पहला निर्वे हैं यह है भक्त का महत्तो और अनन्न भगवत भक्ती की अनन्त महिमा जिसके वस होकर भगवान को इस प्रकार की अलोकिक लीला करनी पड़ती है सभी देवता एक साथ मिलकर के भगवान की बोले नर्शिंग भगवाने की जय जयकार करने लगी भगवान ने देखा कि प्रियवालक पहलाद चरणों पर पड़ा सास्टांग प्रणाम कर रहा है किन्तो हमारे प्रभाव से उनकी बाणी रुक रही है वह भैवीत नहीं किन्तो आनन्द मुगद हो रहा है अतेव उन्होंने उसको अपने भक्त वैहारी भुजदंडों से उठा कर अपनी गोद में बिठा लिया और काल रूपी सरफ के भैसे भीत चित वाले लोगों को अभै परदान करने वाला अपना करकमल वे पहलाद के सिर पर फेरने लगे भगवान का कुप सांत हुआ और उनके हिर्दे में दया की बाड़ सी आ गई भगवान के करकमलों का मदुर इस पर से होते ही पहलाद की सारी किंकर तब्यता विमूरता जाती रही उनका सरीर असीम हर्ष से रोमांचित हो गया नेत्रों से आनंद आशूओं की धारा बहने लगी और उसी छण उनके हिर्दे में अपूर्व ब्रह्म ग्यान उत्पन हो गया स्री पहलाद परमानंद को प्राप्त होकर भगवान के चरन कमलों के ध्यान में सरीर की सुदभुद भूल गये भगवान ने इसनेह मही जननी की भाती स्री पहलाद का मस्तक चूमते हुए बड़े ही कौमल बचनों में संक्षित होते हुए से कहा क्वेदंब पुहो कचबया सुकुमार मेततो क्वेदंब प्रमत्त क्रतिदारुन यातनास्ते आलो चितंबिशयमे तदभूत पूर्वं चंतब्य अंगम्यद में समये बिलंबह बेटा पहलाद कहां तो तेरा कौमल सरीर और कहां तेरी सुकुमार अवस्था और कहां उस उनमत के द्वारा की हुई तुझ पर दारुन यातनाएं ओहो यह कैसा अभूत पूरु प्रसंग देखने में आया है प्रियवत्स मुझे आने में यदि देर हो गई हो तो तुझ मुझ पर छमा कर देना धन्य है भक्त वत्सलता भगवान के श्निह से बचन सुनकर पहलाद आनंद विवल हो गए फिर वे मन ही मन सोचने लगे जिन उग्र निशिंग रूप भगवान की आराधना और इस्तुती करने में ब्रह्मा आदि देवतागण मुनीगण और सत्तोगण में जिनकी अपार बुद्धी है वे सिद्गण भी जव समर्थ नहीं हुए तव इस प्रकार का साहस करना मेरे लिए कैसे संबब है फिर भी इन्ही की कृपासे में इस्तुती करूँगा एस्वर उत्तम कुल का जन्म सोंदर पांडित्य इंद्रियों की निपुडता कांती प्रताप बल उध्यम बुद्धी तपस्या अश्नचंग योग ये मनिश्यों की बारे गुण है किन्त परभ्रम परमात्मा की आराधना के लिए ये गुण मात्र ही पर्याप्त नहीं है उसके लिए तो एक मात्र भक्ती ही पर्याप्त है अतैव इन बारे गुणों की ना होने पर सरनागती भक्ती के द्वारा भगवान ने गजरा द्वारा उध्धार किया भगवान पद्म नाव के बादार बिंद की भक्ती से बिमुख ज्यान सत्य दम सुरुत अमार तर्ष्य ही तृतिक्षा अनुशुया यग्य दान तप धर्ती शम इन बाहरे गुणों से युक्त ब्राम्मन की अपिक्षा में उस भगवत भक्त स्वपक्ष को जिसने अपना मन वचन आदि सबकुछ भगवान के चरणारविंद में अरपन कर दिया है स्रेष्ट मानता हूं क्योंके भगवत चरणागत स्वपच अपने समस्त कुल को पवित्र कर देता है किन्त वह भगवत दुमक ब्राम्मन स्वयम अपना भी उद्धार नहीं कर सकता भगवान अपनी लाब के लिए नहीं चाहते प्रत्यता करता ही के लाब के लिए चाहते हैं जैसे तिलक आदि के धारन करने से धर्म पालन के साथ ही अपने मुख की सोवावी बढ़ती है वैसी ही भगवान का मान करने से अपना ही मान बढ़ता है यद्यपी दैत्य जैसे नीच कुल में उत् अनसार की नीच प्रवर्ती के बसवर्ती हूं तथा पे अपनी बुद्धी के अनसार भगवान की इस्तुती करूंगा क्योंकि भगवान की इस्तुती करने से इस माया ग्रशित संसार की बंदन से मुक्त और पवित्र होकर लोग आनंद प्राप्त करेंगे इन बातों को सोच बिचार कर श्री भक्त पहला जी इस्तती करने लगी। हे नात हे समस्त ब्रह्माद देवतागण जो आपके क्रोध से भैवित हो रहे हैं। आपके स्वत्त ही की आज्या का पालन करते हैं और आपके उपासक इवं भक्त हैं। दूसरे कोई नहीं हैं। हे देवगण हम असरों के समान बैरभाव से बिरक्त भक्त नहीं हैं। ये तो आपके रुचर अवतार के लिलाओं के विश्चु के कल्यान के लिए सरद्धा पूरवग देखते हैं। संसार को भैज लाने के लिए नहीं। अतहा इन देवताओं के भाया निब्रत्य अर्थ हे भगवन आप अपने क्रोध को सांत करें। जिस असर के मारने के लिए क्रोध था वह तो मारा गया। अब क्रोध का क्या प्रयोजन अत्यव इसे त्यागने की किरपा कीजिए। आपके द्वारा असुर के मारे जाने से सज्जनों को उसी प्रकार संतोस हुआ है। जिस प्रकार दूसरे प्राणियों को कष्ट देने वाले विश्पून, विक्षू और सरप के बद से साधू जन भी प्रसन होते हैं। आपने अपने क्रोध से संसार भैकारी असुर का बद करके लोगों के भै को दूर किया है। लपलपाती हुई जीव, प्रचंड शूर के समान नेत्र, कुटिल भ्रकुटी और उग्र डाणों को देखकर भैवीत नहीं हूँ। देत्राज की आतों की इस रुदिराक्त माला की धारण करने से, रुदिर से भीगे हुए बालों से खड़े हुए कानों से, दिग दिगंतं को कमपाय मान करने वाले आपकी तरजन गरजन से तथा सेल विखरों के विदारने योग भैंकर नकों से मुझे नाम मात्र भै नही है हे क्रपावत्सल मैं तो इस दुस्षा संसार रूपी क्रूर चक्र के भैसे भाईवीत हूं संसार का असहीय दुख मुझसे सहन नहीं हो रहा है भगवन इस संसार में जहां देखता हूं वहीं चारों और हिंसक जीवों ने डेरा डाल रखा है मैं अपने बचनों के अपने कर्मों में बंधन में बंदा हुआ हूँ और विन्य करता हूँ कि हे श्रिष्टतम आप अपने चरणों की सरणागती रूपी मुक्ष दे कर मुझे अपने समीप कब बुलावेंगे इस संसार में प्रिय के बियोग और अविप्रिय के संयोग तथा जन्म मरण आदी सोक रूपी अगनी से जलता हुआ मैं नाना प्रकार की योनियों में भर्मन करने के दुख से बचने के लिए ही आपके दासी योग को चाहता हूँ हे भुमन मुझे अपनाईए हे नाथ आपके दासी योग को प्राप्त कर लेने में संसारिक बिगन मेरा कुछ नहीं कर सकेंगे ब्रह्मा आदी देवताओं द्वारा कीर्टित आपकी करपा से आपके दासी योग द्वारा में उन समस्त बिगन बाधाओं को तर जाओंगा दुखों को मिटाने के उपाए संसार में बस्तुता आत्यंतिक नहीं है जो हें वे छंके हैं अथ्या भास मात्र हैं बालकों के रक्षक उनके माता पिताओं के होते हुए भी बालक दुखी देखे जाते हैं इतना ही नहीं कहीं कहीं तो आजीत गर्थ के समान पिता ही वदिक भी देखे जाते हैं रोग्यों के लिए उसदियां दुख विन्वारक मानी जाती हैं किन्तो बस्तो तहा वे भी कुछ नहीं है क्योंकि भाती भाती की ओसदी करने पर भी रोगियों की मरत्यू होती हुई देखी जाती है मनश्यों को समुद्र में नौका जहाज सरन है किन्त नौका और जहाज के साथ भी मनश्य डूवते हुए देखे जाते हैं अतयव हे नाथ ये सांसारिक उपाय छणक हैं और अनिश्चित हैं आपकी सरणागती आपका दास योग द्रण और आंत्यतिक उपाय है। भगवन कदाचित कहीं किसी कारणवस्यद कोई रक्षक के रूप में दिखाई पड़ता है तो वहाँ आपसे भिन कोई दूसरा नहीं है। पिता आदी अनवार्चिनिय अत्वा भ्रह्म आदी प्राचिन करता के रूप में जो दिखलाई पड़ते हैं वे आपके ही स्वरूपे हैं। रूपांतर मात्र हैं जिसमें जिस निमित से जिसके द्वारा जिसके लिए जिस हित्यु से जो कुछ कार पुरुष करता है। वहाँ आपकी अन्मती से ही आपकी अन्सपुरुष के मन को आपकी माया उत्पन करती है आपकी माया काल चक्र से फ्रेरित होकर ही मन को उत्पन करती है वहाँ मन कर्मय बलवान दुर्जय और बेदोक्त कर्म प्रधान माया के वशीवुत होकर उसके भोग के लिए सोड़स सक्ती विकार रूपी आरों वाला संसार चक्रात्मक है और बड़ा ही दुस्तर है अतेव आप से अलग रहकर अर्थात आपको न भजते हुए दास से भाव से रहतोस बली मन को कौन ने अंत्रित कर सकता है अर्थात कोई नहीं हे नात आप अपने परमधाम की चित रूपी सक्ती से सदा विजय हैं आपने अपने बुद्धी गुण को विजय किया है और माया प्रेरित काल के कार्यों को अपने बस में रखा है अतयव जैसे एक पैरते समय किसान उसको खींचता है उसी प्रकार आप मुझको अपनी और खींचें यदे आप कहें कि संसार से क्यों इतना घबडाते हो अपने पिता का राज भोगो और लोकपालों के भोगों का भोग करो तो यह ठीक नहीं मैंने देखा है कि जिन लोकपालों के एस्वर शंपदा वेवव आयू आदी मेरे पिता के प्रसन होने से बनते हैं और क्रोध करने से छण भर में बेगरते थे उनके भोग कुछ भी नहीं है अतेव मैं सव जान भूज कर भी उसकाल कलवल ब्रह्माद देवताओं कुछे लेकर असाधन जन के भोगों को भी नहीं चाहता मैं तो केवल आपकी दास्ता चाहता हूँ किरपया आप मुझे अपने समीब बुलाईए कहां तो कानों को सुख देने वाले मरग तिशना के समान आसिर वचन और कहां अवसेश रोगों का उद्वविस्थान यह सरीर फिर भी बड़े-बड़े विद्वान भी इस संसार मे कामना से विरत नहीं होते यह भी आपकी माया का जाल ही है बड़े-बड़े विद्वान काम रूपी दावा नल को नाम मात्र के सुख बिंदू से समन करने में ब्यग्र हैं और आपकी सरनागती के लिए अवकास नहीं पाते यह भी एक आश्यर मई आपकी माया ही है और जिस करव करमल आपके ब्रह्मा जी के सिर पर कभी नहीं रखा महादेव जी के सिर पर भी नहीं रखा करकमल अपना हे प्रभू हे जन्मदाता साक्षात रमा के ही मस्तक पर रखा है उसी करकमल को प्रसंदा पूरवक आप मेरे सिर पर फेरते हुए इस से अधिक रपा और क् सकती है यद्य पे आपने अपने पराय की बुद्धी जैसी मनश्यों में होती है वैसी आपमें नहीं है आप तो सारे संसार के अहता खिंत हो तथा पर अपर बुद्धी से नहीं कलप रक्ष के समान सेवा के अनसार सो फल देते हैं इसमें संदेह नहीं है हे भगवन आपके परमभक्त महर्शी नारज जी ने संसार रूपी महा सर्फ से ग्रशित भवकूप में परितप्त मुझको अपनी कृतक गिता से कृतार्थ किया है अपनाया है फिर मैं कैसे आपके दासों की सेवा का परित्य करूँ हे अनन्त आपने अपने भगतन स्री नारज जी के बचनों को सत्य करने के लिए पिताजी को मार कर मेरे प्राणों की रक्षा की है जिस समय असादो बुद्धी से मेरी पिताजी ने तलवार लेकर मुझसे कहा कि बतला तेरी रक्षा करने वाला मेरे अत्रिक्त कौन ह है यद नहीं बतलावेगे तो मैं अभी तेरा सिरकाट दूंगा उसी समय आप ने उनको मारकर मेरे प्राणों की रक्षा की मेरे ही क्या इस सारे जगत के एक मात्र आप ही रक्ष़क हैं इसके आधी मैं उत्पन्न करने वाले अंत में नाश करने वाले और मध्ध में रक्षा करने वाले एक मात्र आप ही हैं आप ही अपनी माया से इस विश्व को रचकर इसके गुणों से प्रतीत होते हैं और उसके पश्चात इसके एक-एक अंस में भी आप प्रवश्ट हैं है इश्वर जगत में सत आप हैं असत भी आप ही हैं अपनी और पराही बस्तूओं की बुद्धी जिस समय उत्पन होती है उस समय आप ही की माया की लीला रहती है विश्व की उत्पत्ति एवं नास की आपकी लीला है जिस प्रकार सभी बस्तूओं के उत्पन होने के समय बीज से ब्रक्ष का यह संसार भी जिरूप है जिस समय महा प्रलेकाल आता है आप उस समय इस विश्व को जल में रखकर योग द्रश्टी से नेत्रों को बंद कर सयन द्वारा आनंद का अनभव करते हैं तुरिया वस्था में प्राप्त होकर सारे गुणों का संसर्ग छोड़ सयन करते हैं हे स्वामिन इसी समय अपनी माया सक्ती से प्रेरित आपके इस लीला में सरीर से आत्मा में छिपे हुए ककुड़ा के समान वट सद्रश महा कमल की उत्पत्ती हुई है और आप सयन से जागे उसी कमल से ब्रह्मा जी हुए और उन्होंने उस समय आपके अत्रिक्त वहां कुछ नहीं देखा वे सौ बर्सों तक इस बात की चिंता करते रहे कि यह कमल कैसे उत्पन्न हुआ बिना भीज का यब्रक्ष कहां से आया परम्पिता ब्रह्मा जी ने विश्मे को त्याक कर तब किया और तीब्र तब के प्रभाव से उनको ज्ञान प्राप्त हुआ एवं उनके हि उद्दी होते ही जैसे भूम में सुगंदी उत्पन हो जाती है वैसे ही परम्पिता ब्रह्मा जी को अपने आत्मा में ही ब्रह्मा जी ने देखा जिसके हजारों सिर और चरण हजारों हात हजारों उरू और हजारों मुख नाक कान आभर आयो दिखलाई पड़े ऐसे माया म स्वरूप को जो साध्वों को योग द्रश्टी से देख पड़ता है परम पिता ब्रह्मा जी ने आपकी कृपा से और वे परम आनंद को प्राप्त हुए इतना ही नहीं आपने श्री ब्रह्मा जी पर अनुग्रे किया कि हयक ग्रीव अवतार धारन कर देद द्रोही महा और मधुप केटव नामक देत्तों को मारकर बेदों को लाकर परम्पिता ब्रह्मा जी को दिया उस समय रजॉ सत्व तम प्रिया आपके शरीर के प्रते सब लोगों ने प्रणाम किया इसी प्रकार मनुष से पसूर इसी देवता तथा जलचर की शरीर में अवतार धारन कर स असरों और मनिश्यों को मारते हैं, हे महापुरुष आप सदैव सनातन धर्म की और कली प्रभाव से लुप्त प्राय धर्म की रक्षा करते हैं, तथा युग-युग में सदा सत्वा वच्छन रूप धारन करते हैं, हे बैकुंटनात या पापी दुष्ट असादू एवं ती नादान पुरुष आपकी गत्ती को कैसे जाने, हे अच्छत रस विषय में लीनी है, जिवा सदेव अतरप्त रहती हुई, मुझे न जाने कहां से खींचे लिए जा रही है, सिष्ण विषय की और खींचता हूं, तचा अपनी और ले जा रही है, उदर ना जाने कहां ले जा रहा है, कान सब्द की और नाक घ्राण विषय की और और द्रश्टी सुंदर रूप की और खींच रही है, सभी कर्म सक्तियां जीव को अपनी अपनी और खींच रही है, जिस प्रकार अनेक इस्त्री वाले पुरुष को सब इस्त्रियां सोती हाडाग से अपनी अपनी पूर्ति के लिए कष्ट देती हैं उसी प्रकार इस जीव को ये सारी इंद्रिया सताती हैं इस प्रकार अपने कर्मों से संसार रूपी बैतरनी नदी में पड़ा हुआ या जीव अनेग जन्म लेता है मरता खाता डरता डराता एवं अपने पराय मैत्री बैर करता हुआ मूर पालन एवं नास के आप ही कारण है अतैव आपको इस मूर जीव के उद्धार करने में अधिक परिश्रम नहीं हो सकता है आर्थबंधो आप तो सदाही मूरों पर भोले भाले जीवों पर बड़ी किरपा करते हैं फिर जो आपकी सदा सेवा करते हैं आपके भकते हैं उन प दुरत्य बैतरनी से नहीं डरता किन्त जो मन से आपके चरणारविंद से भिमुक हैं और माया से मोहित हो इंद्रियों के सुक के लिए सांसारिक भार उठा रहे हैं उन मूरों के लिए मैं सोचता करता हूं हे भगवन यदि आप कहें कि तू अपनी मुक्ती को ग्रहन कर इन सब सांसारिक प्राणियों को तत्तदा हमुनी लोग उपदेश дेकर मुक्त कराएंगे तो ठीक नहीं क्योंकि प्राया देखा जाता है कि मुनीगण मुक्ती प्राप्त करने के लिए निरजन बन में जाकर मौन ब्रदधारण करते हैं और दूसरे पुरुषों को उपदेश द्वारा उद्धार करने की निष्टा नहीं रखते अतयव इन मूड प्राणियों के उद्धार के लिए आपके अत्रिक्त कोई दूसरा सरण नहीं है इनको छोड़कर मैं अकेला मुक्ष नहीं चाता यदि आप कहें कि ये सांसारिक प्राणि इस्त्री सुख आदी के सुखी है दुख और करपन नहीं है तो भी ठीक नहीं है क्योंकि जिस प्रकार एक हाथी की खुजली को दूसरे हाथ से खुजलाने किसे हुआ और भी बढ़ती है घटती नहीं उसी प्रकार ये मेथुन आदी सुख ग्रष्टों के लिए तरप्ती कारक नहीं लिप्त कारक है अतयव ये सांसारिक जीव सुखी नहीं करपन और दुखी है काम आदी सुख को खुजली के समान सांसारिक जीव लोग बिद्वान लोग सेवन से बढ़ने वाला रोग जानते हैं हे नाथ मौन ब्रत सुरुत तप अध्यान स्वधर्म ब्याक्या एकांत में ध्यान जब समादी ये सभी कर्म मोक्ष के साधन है दम्भी लोग उनकी नकल करते हैं और अच्छे लोग उनकी प्रसंसा करते हैं आपके अरूपी सत और असत रूप बेद के द्वारा रचे गए हैं और बीजांकुर के समान अनन्यो न्यास रह है योगी जन दोनों ही रूपों को ढूडते और योग द्रश्टी से प्रत्यक्ष देखते हैं जिस प्रकार वे अरनी काख से अगनी निकालते हैं उसी प्रकार आप में आपको प्रगट करके देखते हैं हे भुमन बायू अगनी प्रत्यविया का जलिये पंच महा तत्व इनकी मात्राएं प्रण इंद्रियां हिर्दय चित अनुग्रय यह जो कुछ सगुन निर्गुन हैं तथा मन भचंद्वारा जो कुछ जाना एवं कहा जा सकता है वह सब आप ही हैं आप से भिन संसार में कुछ भी नहीं है हे उरकाय हे सवगुन अवगुन एवं महदाद तथा मनुसे लेकर देव मनुस पर्यंत सवपाप आप ही मानते हैं इस बिचार से बुद्धिमान जन सब्द मात्र के उच्चारण से केवल सास्त ग्यान से बिराम को प्राप्त होते हैं ये पूज्यतम इसी कारण आपको नमस्कार आपकी इस्टुदी, आपकी पूज्या, आपका इस्मरण, आपकी कथा का सरवन, आपको आत्म सवनपन इस सडंग भक्ती बिना उत्ताम गति की प्राप्ति नहीं हो सकती इसलिए परमहंस की गती में ही लोग इस परमुत्तम भक्ती को प्राप्त होते हैं स्री पहलाज जी की इस्तुति के अंतिम भाग का वर्णन वांदवेश महाराज रगुराज रगुराज सिंग ने कविता में किया है नभु अनल समीरा धरनी तीरा इंद्रिय मन अरु प्राला गुण बिगण हुझेते मन बननेते सब में तुम भगवानाम सुर नर्मुन जेते बिन सहतेते पुन पुन जग जग माही बिद अद सुरेशा सेस महेशा तुम को जानत नाही यह गुन मन संता बैट अकंता तजह तुरत संसारे कर भग तहीं रीती तो पद फ्रीती तुम पन आसु सिधारे यह सरल उपाई अति सुखदाई के हुकि मन नहीं आवे ताती जग जीवा लह दुख सीवा मंगल का तव न पावे यह सट विद से भिन भिना कैसे भक्त न होए ताते की जै मोहिनिज दास दुरत सव दे उसियावर राम जै जै राम मेरे श्वमी राम जै जै राम इस प्रकार अपने भक्त पहलाद की विश्तृत इस्तृती सुनकर भगवान निर्सिंग जी ने अपना तेजों में विक्राल रूप स्वम में एवं मनोहर कर लिया और बारम बार की घोर गर्जना को बंद कर मधुर बानी से कहा हे पहलाद हे भद्र तुम्हारा कल्याण हो मैं तुमसे अत्यंत प्रसंग हूँ hon असरोथ तम तुमको जो अभिष्ट हो वही भर मांगो मैं तुम्हारा मनूरत पूर्ण करूँगा भगवान के इस प्रकार कहने पर भी परम भागवत पहलादने कोई बर नहीं मांगा उन्होंने कहा भगवन मैंने कामनाओं से पिंड छुडाने के ही लिए आपके चरणों की सरनागती की है फिर भी आप मुझे उसी कामना के बंदन में बांधना चाहते हैं यह बड़े अचरज की बात है अवज से ही आप मेरी परिक्षा ले रहे हैं किन्तो बस्तुता आप ऐस कभी करेंगे नहीं क्योंकि आप दयाने दी हैं आप अवस ही मुझे पर दया करेंगे और आप मेरी स्वामी से सेवा का बदला चाहता हूं वह दास दास नहीं पूरी बनिया है जो स्वामी अपने दास से सेवा करवा कर उसको कुछ दे कर टालने की इच्छा करता है वह स्व स्वामी भी स्वामी कहलाने योग नहीं है भगवन अहम्त्वकामस्त्व भगवतस्त्वं चास्वाम्यन पास्रयह नान्य थेहा बयोरर्थो राजसेव कयोरिवह तुम अकाम ममनात हो मैं अकाम तवधास लोभी चाकर स्वामिशम मैं तुम नहीं युतियास इतने पर भी यदि आप मुझको बर मांगने की आज्या देते हैं तो मैं आपकी इस आज्या का पालन करता हूँ इस दसा में आप से यही बर मांगता हूँ कि वह कामना है संरों भवर्तस तो ब्रणे बरम हे नाथ मेरे हिर्दय में कभी किसी बस्तू की कामना का अंकुर ही पैदा ना हो क्योंकि जैसे ही मन में कामना उत्पन होती है वैसे ही इंद्रिया मन प्राण आत्मा धर्म दर्ती मती लग्जा स्री तेज स्मृती सत्यनष्ट हो जाते हैं और जैसे ही कामना को मनुष्य अपने मन से निकाल फैंकता है वैसे ही वह भगवान की कृपा से अमरतत्त को कि मेरे मन में कभी बर्की इच्छा ही उत्पन ना हो ओम नमो भगवते तुब्यम पुरुशाया महात्मने हरए दभुत सिंगाया ब्रह्मडे परमात्मने अर्थात हे भगवन आपको मेरा नमस्कार है परब्रह्म परमात्मा को मेरा प्रणाम है आपके इस अदभुत सिंग रुपी मूर्ती को और महापुरुश्वरुव को मेरा बारंबार नमस्कार है पहला जी ने इतना सब कुछ कहने के पश्चात भगवान के बारंबार कहने पर एक बर मांगा और वहाँ यहा है कि नात मेरे पिताजी ने आपको अपने भाई के मरने वाला कहकर जो आपने अपमान किया है आपका आपके इसरत्व तेजगी जो निंदा की है और मुझे भक्त होने के कारण जो सताया है इन सब पापों से मेरे पूझ पाद पिताजी को आप मुक्त कर दें श्री पहला जी के बचनों को सुनकर भगवान निर्सिंग जी बड़े प्रसन हुए और कहने लगे कि तुम जैसे परम भागवत के लिए काम ना रहित होना ठीक ही है इसी तुम कोई बर नहीं मांगते किन्त मैं तुमको अपनी ओर से यह बर देता हूं कि इस चाक्षुस मनु के समय तक तक तुम अक्षय राज सुक भोगो और अंत में मेरे पद को प्राप्त हो अपने पिताजी के बस विसे में तुमको संद्याई रहना नहीं करना चाहिए क्यो तो मेरे हातों म्रत्यू को प्राप्त हुए हैं भगवान श्री निर्सिंग को प्रसन जान बहालक्ष्मी जी वी उनके निकट जाब राजी तदनंतर देवता यक्ष गंदर्वाद शवी लोग उनकी इस्तुती करने लगे सबसे पहले परम्पिता ब्रह्मा जी ने कहा भग कर संसार में सुक सांती की स्थापना की है अतहा यह समय बड़े आनंद का है भगवन आपके चरणों में बारंबार हमारा प्रणाम है भगवान सिव जी कहने लगे स्वामिन आज तो आपने पूरा प्रलेकाल का सद्रस से ही उपस्तित कर दिया था दैत्ते राज का नासकर आपने जो देवताओं का संकट काटा उसका सवसे अधिक्सरे परंभागवत पहलाज जी को जाता है अतहा हम उनको अंता करण से आसरवात देते हैं देवराज इंद्र बोले दीन बंदो असरण सरण नात आपने प्रबल प्रतापी असुरहन का श्रपु का बद करके हम दे देत्राज के बद में पहलाद की अवचल भक्ती ही मुख्य कारण है महरसी नारद बोले हे भक्त बतसल आपने देत्राज को मारकर परम भागवत पहलाद तथा अनन्यान भागवतों के धर्म और प्राणों की रक्षा की है इसके लिए आपके चरणों में मेरा प्रणाम है प्रजापती बोले हे नाथ हम लोगों ने आपकी आज्या से जो स्रष्टी की थी उसको नष्ट व्रष्ट करने वाला देत्राज आज आपकी कृपा से स्वयम नष्ट हो गया यह बड़े आनन्द की बात है श्री गंधर्व बोले हे भिवो हम लोगों को जो देत्राज बल स्री पितर बोले हे नरहरी जिस दैतिराज ने अपने बल से सारे संसार के पुत्रों के दिये हुए पिंडदान और तिलांजली को अपने पेट में भर लिया था उसका आपने पेट फार डाला इस कारण हम लोगों को बड़ा आनंद है अतयव आपके चरणों में हम बारंबार प्रणाम करते हैं नाग कहने लगे भगवन जिस पापी दैत ने हमारी इस्त्रियों रतनों को हर लिया था आज उसका हिर्द विदीन करके आपने जो हम लोगों को आनंद प्रदान किया है इसके लिए आपको हम बारंबार प्रणाम करते हैं इसी प्रकार रिशी गण, बख मनोवांचित वर्व अर्थात भगवान की अवचल भक्ति सदा बनी रहने का वर प्रदान किया भगवान श्री निर्शिंग जी महराज की आज्या से ब्रह्माद देवताओं ने तथा महर्शियों ने श्री पहलाद को दैत्य राज के राज सिंगासन पर अवशिक्त क उनको द्यत्यों का अधिश्वर बनाया पद्म पुराण में कहा है कि ततो देव गणई सार्धं सरवेशो भक्त वत्सलह पहलादं सर्वदेत्यानाम चक्रे राजानम अभ्ययम अस्वास्य भक्तं पहलाद मवचिष्य सुरोत्त में ददवतस्मै वरानेष्टान भक्तिम च अर्थात इस्तुतियों के पश्चाद देवगण सहित भक्त वत्सल भगवान के अनेक जेश्ट भ्राताओं के होते हुए भी समस्त देत्य सामराज के राज सिंहासन का स्वामी श्री पहलाद जी के बनाया और उनको आस्वासन देकर उनका राजवसेग भी किया तथा अने अनेक बरों के सहित उनकी मनोवांचित अपनी चरणों की अवचल भक्ती वी धी इतना सब हो जाने पर भगवान निर्सिंग जी ने परमपिता ब्रह्मा जी से कहा आप अब भविश में कभी किसी देत को ऐसा भर ना दें क्योंकि सर्फ को दूद पिलाने से बिस ही बढ़त है परमपिता ब्रह्मा जी ने आग्या सरोधार की और भक्त वत्सल भगवान अपने बात्सल रच की महिमा दिखला कर अंतरध्यान हो गई इसी कथा के प्रसंग का महात्म स्रीमत भागवत में इस प्रकार लिखा है या एतद पुन्यमा ख्यानम विश्णोर भीरो ब्रहंति कीर्त ये छिद्रया स्रित्वा कर्मपासर विमुच्यते एतध्यादि पुर्शा स्यम्रगेंद्र लेलाम देत्यंद्र यूत पबदं प्रत्यत पठेत देत्यात्म जस्य चसताम प्रवुरस्य पुल्णं स्रत्वानु भावमकुकुत भयमेति लोकं अर्थात जो मनुष्य भगवान विष्णू की प्रवता पूर्ण इस पुर्ण कथा को सुनते अथवा कहते हैं वे संसार के कर्म रूपी बंदन से मुक्त हो जाते हैं इस आदी पुरुस भगवान निर्सिंग की लिला को तथा देत्यराज के बदगी कथा को जो मनुष्य नित्त पड़ते हैं और परम भागवत पहलाज जी के पूर्ण प्रद उफाक्यान को सुनते हैं उनको लोक में किसी प्रकार का कोई भय नहीं रहता भगवान के अंतरध्यान हो जाने पर ब्रह्मा आदि देवता गण भी अपने इस्थान को चले गए और सुरुराज इंद अपने अपने स्थानों को गए और उधर महर्शी स्री सुक्राचारे तथा अनन्या निर्शी मुनी और पहला जी के दोनों गुरु संड एवं अमर्क भी दैत्त राज का बद सुनकर वहां जा पहुंचे दैत्त राज के सांप्रादय करम की तैयारी होने लगी और बिदव राज माता कयादू अपने प्राणपती के बयोग में ब्याकुल हो पती के सब के साथ सदी होने को तैयार हुई उस समय मात्री भक्त श्री पहला जी की दसा बड़ी सोचनिय थी वे कुछ बोलने का साहस नहीं करते थे अपने ही कारण पिता की म्रत्यू हो जाने के कारण पह थे किन्तो माता की इसने हमाई मूर्ती को बिलपते देख वे बहुत दुखी हो है लोकिक रूप में वे समझते थे कि माता के बैदब्य कारण मेरा ही शरीर है अतैव ये लज्जित थे और माता के सामने जाने का सहास नहीं करते थे स्री सुक्राचार जी ने उनके आंतरिक भावों को भली भाती समझ कर बिदवा राज माता कयादू को समझाया और कहा बेटी सोक मत कर भावी बड़ी प्रवल होती है जो अनिवार्य था वो हो गया तेरे ये पुत्र तुझको ही दुखित देख दुखी हो रहे हैं और तेर प्राण पहलाद तो अत्यंत ही ब्याकुल है तू सावधान हो और अपने पती देव के साम पराय कर्म कराने के लिए पुत्रों को उत्साहित कर इस समय तेरा सती होना उचित नहीं है तू राज माता है और आज भक्त पहलाद का समावरतन संसकार ऐसे अवसर पर हो रहा है कि जो संसार के रूप में नहीं एक आपती धरम रूप में है उसके विवा के पहले तेरा संसार से बिदा होना उसके गारहस्त धरम में बड़ा वादक होगा अवसे ही तू अपने प्राण पती की अननिभगता है अतहा पती देव की अनुगामनी बनना तेरे लिए स्वभाव की ही है किन्तु तू जैसी पतिव्रता है वैसे ही पुत्र वत्सला भी तो है यह सनातन प्रथा है कि पुत्र वत्सला माताएं आत्मा वई जायते पुत्रहा को मानकर पती देव का चिंतन करती हुई जीवत रहकर अपना पवित्र जीवन ब्रह्म चरशे विथाती है इस समय धैर धारण करके तू सोक को दूर कर और अपने प्राण प्रिय पुत्र पहलाद की ओर देख उसको दुखी छोड़ तुझको सती होना उचित नहीं है राजमाता का यादू कहने लगी भगवन आपकी आग्या सिरोधार है किन्तो क्या करूं ब्याकुल हिर्दय नहीं मानता चित यहीं चाहता है कि जिन इस प्राण पती के आग्या के अनुसार में सदा रहती थी जो प्राण पती मुझे अपनी हिर्देश्वरी मानते थे आज वे अपने सारे राजपाठ सारे परजन एवं पुरजन को छोड़ अकेले सुदूर यात्रा को जा रहे हैं उनकी शेवा के लिए मैं ही उनकी अनुगामनी हो सकते हूँ फिर भी मैं यदे उनको छोड़ संसार के बंदन में पड़ी रहूंगी तो मेरा कर्तब भी पूरा ना होगा और मैं सती कैसे कहलाऊंगी आचार प्रबर आप मुझे आग्या दें कि मैं प्राण प्रियपुत्र पहलाद का इसने हिर्दे में रखती हुई अपने स्वामी की सहगामनी बनने के लिए सती हो जाऊं पहलाद को आप समझा दें वह सोक ना करें और मेरे लिए स्वामी के साथ सती होने का उपकरण ठीक करा दें स्री सुक्राचार जी बोले राजमाता बेटी कयाधू हम तेरे हिर्दे को भली भाती जानते हैं जो कुछ तुने कहा है सास्त्र और लोक की मर्यादा की सर्वता अनरूप है किन्तो हमारी इस आग्या के पालन में भी सास्त्र और लोक की मर्यादा नहीं बिगड़ती एक और हमारी आग्या और सास्त्र लोक की मर्यादा है और दूसरी और सास्त्र लोक की मर्यादा तथा तेरा हारदिक दुख है अतयव तुझे जो अच्छा प्रतीत होता हो वही कर दोखित प्राणी को अपने विवे का ज्ञान नहीं रह जाता अतयव यद तु हमारी आग्या का पालन करेगी तो तेरा दोनों ही लोक में कल्यान होगा स्री सुक्राचार जी की आग्या मान माता का यादू ने सती होने का बिचार त्याग दिया पहलाद ने माता की आग्या से बड़े उत्साह एवं समारोह के साथ बैदेक बिदी से अपने पूझ पाद पिता देथ तिराज साम पराए करम किया साम पराए करम में सभी अस्रों ने और बिद्वान ब्रहमनों ने भाग लिया इस प्रकार देथ राज हिरन कश्यपू की अंतिष्टी क्रिया के साथ साथ उनको अंतिम कथा भी समाब्त होई यद्यपी भगवान निर्सिंग जी के सहित ब्रहम आदि देवताओं ने हिरन कश्यपू के बद के शमय ही पहलाद का राज्यवसे कर दिया था और वे नियमना उसार राजकार चलाने लगे तथा आप बिदी पूर्वक राज्यवसे को होना तथा राज्यवसे का महुत्समनाना सेश रहा था यद्यपी पहलाद जी गुरुकुल में सिक्षा समाब्त करके समावर्तित हो अपने घर आ गए थे तथा पे उनका सविदी गारहस्त धरम का गरस्ता आस्रम का आरंबना होने के कारण अभी नहीं हुआ था अतयव स्री शुक्राचार मंत्री गण तथा महर्शियों की सम्मती से राजमाता कयादू ने सवसे पहले भक्त पहलाद के विवा का प्रवंद किया स्री पहलाद के विवा के लिए उनकी ही योगिता की कन्याएं खोज होने लगी किन्त वैसी कन्या अन्नत्र कहीं नहीं मिली अन्त में राज माता को पता चला कि उनके पती देव बुड़े मंत्री बज्रदंत की एक मात्र कन्या सुवर्णा बड़े ही योग और सुवर्णा ही नहीं सर्वतो भाव से सुवलक्षना भी है राज माता को यह भी सूचना मिली कि जवसे पहला जी ने भगवत भक्ति का बरत इस पस्ट तया गियाने किया था और असुर वालकों में उसका प्रचार प्रारम किया था तभी से सुवर्णावी हरी भक्ति के साथ साथ स्री पहलाद की भक्ति में लीन रहती है और उसकी आंतर के इच्छा है कि वह पहलाद ही को अपना हिर्देश्वर प्राणपती बनावे अंततो गत्वा स्री राजमाता ने अपने भाई कुम्म नाक आदि की सम्मती लेकर स्री सुकराचारजी से बिवहा विधी मिलाने की प्रार्थना की आचारजी ने बिधी मिला कर कहा सर्वगुन शंपन मिला पक ठीक है बेटी इस बिवहा से बधु और बधु और दोनों ही को आनन्द होगा महराज पहलाद का बिवहा किस दूमधाम से हुआ उसमें कितना दान पुणने हुआ इसका कविता पूर्ण बणन करना इसके लिए बियर्थ है क्योंकि इस चोटे से ग्रंथ में उसका पूर्ण तया समावे सही नहीं हो सकता आतहा नाम मात्र के बणन की अपेक्षा इतना ही लिख देना पर्यापत है कि एक सम्राट के विवा में जितना बड़ा महुत्सव हो सकता है उतना ही महराज पहलाद के विवा उत्सम में भी हुआ और इस प्रकार उनका विवाश अंसकार सुवर्ना के साथ हो गया दोनों ही समान सीलिता के कारण पहलाद और सुवर्ना में दाम पत्य प्रेम का आदिक के होना सुभाविक था अतयव राजा धिराज पहलाद और राज राजेशुरी सुवर्ना अपना गारहस्त जीवन सुक्सान्ती से बिथाने लगे अव पहलाजी के राजवसेक का विधान और उसका महुत्सव होने वाला है इस समाचार से सारे सामराज में आनंद मनाया जाने लगा और राजदरवार की और से बड़ी धूमधाम से तैयारियां होने लगी राजवसेक का मुर्त निश्चित हुआ और धीरे धीरे वहाद दिन आ पहुँचा चारों और बाजे बजने लगे गंधर्मों और अफसराओं के सितार तमूरे और नूपुरों की धुनी सरवत्र छा गई सारे सामराज में विशेशकार दैत्यर्शी की परम रमडिये राजधानी हरंडपुर में बाजव गाज़ों और नाचगान की धुम मच गई सारा नगर मांगलिक बस्तूओं को मनोहर मालाओं और सुगंदित पुष्पों से सजाया गया एवं इस्थान इस्थान पर भात भात के सुगंदित जलों से मार्ग वैसे ही चड़के गए जैसे वे जल से चड़के जाते थे जिस और देखिये जिस मार्ग और प्रसाद को देखिये वही सुन्दर तोरणों से सुसज्जित दिखलाई पड़ता था देथिराज का नगर देवराज की अमरावति की चौगनी सोभा से संयुक्त दिखलाई पड़ता था ज्योंतियों कर दिन का अवसान और रात्री का सुब आगमन हुआ रात्री की समय नगर में भात भात के प्रकास ब्रक्षों की सुस्मा अनपम थी सारा नगर जगमगा रहा था कल प्रात्ह काल राज अवसेक होगा और चारों और यही चर्चा थी दर्सकों की भीड से सारा नगर खचा खच भरा था बड़े बड़े राज मारगों से लेकर छोटी छोटी गलियों तक खासी चहल पहल थी राज मारगों से लेकर छोटी छोटी राज अवसेक उत्सोत सब योग देने के लिए और देखने के लिए सामराज के लोग तो आये ही थे साथ ही तीनों लोग और चौदेहों भुवनों के देव दानव गंधर्व आद भी आये थे इस महराजाओं में बड़े बड़े राजाओं महराजाओं से लेकर तपोधन बनवाशी महरशी गंड तक बड़े प्रेम और उत्कंठा के साथ राजधानी में पधारे थे राज अवसेक उत्सव के पूर्व देवताओं की आराधना के लिए जो यगिमंडब बनाया गया था उसमें बैदिक बिधी से देवताओं की अर्चा पूजा होते ही होते राज अवसेक का सुन्दर सुखद मुहुरता गया ब्रह्मा आदिप देव ब्रंद महर्शी सुक्राचार आदि विद्वान तथा ब्रहमन ब्रंद की अपस्तिती में अवसेक का क्रत आरंब हुआ आरंब में महराज देत्यर्शी पहलाद को सब अतनीक मंगल इस्नान कराया गया तदनंतर राज दंपत्ती सुन्दर पवित्र बस्तरों तथा आगुशनों से अलंकरत किये गए इस्नान के पश्चात स्वस्ति वाचन पूर्वक राज दंपत्ती अवसेक के सुब इस्थान में पहुँचे और वहाँ उपस्तित देवताओं तथा ब्रहमणों को दोनों के साथ साथ प्रणाम किया देवताओं और ब्रहमणों ने आसिरवाद दिया राज दंपत्ती के यथा स्थान बैठते ही बेद मंत्रों के पाठ होने लगे अनन्या आवशक रत्यों के समाप्त होने पर गुरुवर तथा पुरोहित लोग समस्त तीर्थों के जलको बेद मंत्रों द्वारा राज दंपत्ती के उपर दुर्वा में भ्योगो कर छड़कने लगे इस प्रकार अवशक्त हो जाने के पश्चात आशार सुक्र जी के शुपुत्र संड ने महरा द्यत्तर सी पहलाद के मस्तक पर केसर का तिलक किया और स्वैम आचार ने सिर पर रत्न जटित सुन्दर मुकुट रखा और राज दंड हाथ में धारन किया इस प्रकार राज अवशक्त होते ही चारों और से अगनत प्राणियों के प्रसंड मुक्से सुहार्द पहलाद के प्रहुसरी हरी के जैजैकार की धोनी से आकास मंडल प्रतित धोने तो हो उठा इस राज अवसेख से सारी प्रजा का हिर्दय प्रसंन हुआ, सभी सुरासुर प्रसंन हुए तथा प्रसंन हुए जन्नी, जन्म भूमी और सवसे अधिक प्रसंन हुए राज माता का यादु सारी प्रजा दान पुन्य करने लगी धन धान लुटाए गए उसका वर्णन लेखनी के सक्ति के बाहर है राज अवसे के पश्षाद ब्रह्मा आद देवता महर्शीगण एवं विद्वत गण महराज पहलाद को आशिरवाद पून अनेक आने की बरदान देकर अपने अपने इस्थान को चले गई राज सिंगहासन पर बैठने के पश्षाद ही देत्यर्शी स्री पहलाद ने जिस सैयम और नेम के साथ सासन सूत्र को चलाया वह परम भागवत पहलाद के रूप में ही था देत्यर्शी स्री सत्यूग ने अपना सत्यूगी रूप धारण कर लिया पर लोकवासी हिरन्य कश्षपू के आतंक पून सासन काल में सारी प्रजामें विशिसकर सांती प्रिय बैशनव जनता में जितना ही अधिक भया कश्ट असांती एवं विपत्तियां च्छाई हुई सुसासन की सुवधा के लिए जितने नए नए नियमों के निर्मान की आवसकता होती उतने ही नियम देत्यर्शी स्री पहलाद अपने राजपंडितों और तपोधन महर्शियों से सम्मतीले और सत्प्रजाजन की रुच्ची के अनुरूप निर्मान कराते थे अतयव उनकी प्रजा में राज सवा में और धरम प्राण तपोधन महर्शियों में उनके सासन से पूर्ण सांती और संतोष फैल गया राज में जिन जिन प्राणियों के कारण सांती प्रिय प्रजाजनों को कष्ट था, दीन दुखियों को तराश था और निर्दोस धनियों के धन की लूट थी, जिन प्राणियों के अत्याचार से प्रजा के जानमाल की या ताउ हानी हो रही थी या हानी होने की संभावना थी उन सब अत्याचारियों को चाहे वे राज करमचारी थे चाहे राज सम्मंदी थे या प्रजाजन में से थे अधिकार युक्त कर धैत्यर्शी ने ऐसे आदर्श दंड दिये कि जिससे वे सदा के लिए सांत हो ही गए किन्त दूसरों की भी वैसे करम की वासना नहीं गई अंदरपालन होने लगा जैसे बहुत ही थोड़े काल में उनके पिता समय की धर्म एवं धनहीन प्रजा धर्म पराण एवं सर्वतो भाव से सम्रद्दी सालनी बन गई जैसे पिता अपने पुत्र की भलाई के लिए सोते जागते रात दिन चिंतित रहता है और उसके लिए नित्त नए नए उपाय किया करता है ठीक उसी तरह दैतर सी पहलादवी पुत्र शमान अपनी प्रजा की भलाई में लगे रहने लगे सारे सामराज में मात्र हीन और पित्र हीन पालन पूषण सिक्षा और सरववंधन के लिए ऐसा सुन्दर प्रवंद कर दिया किसी को किसी प्रकार की पीड़ा एवं असुविदा न रही सव लोग परम प्रसन होकर दैतर सी की जैजयकार मनाने लगे यद्यपी दैतर्शी के सामराज में कोई सासन संबंदी तुटी नहीं थी तथा पे अपने सासन संबंदी गुप्त समाचारों को पाने के लिए दैतर्शी की ओर से अनेक गुप्त दूत केवल इसी काम के लिए रखे गई थे कि वे देखते रहें कि सासन में कहां पर क्या त्रुटी है प्रजा में सासन की और से असंतोस तो नहीं है इतना ही नहीं उन गुप्त दूतों को यह भी आदेश था कि वे देखते रहें कि राजा के कार्यों की कहीं पर अनुचित आलोचना तो नहीं हो रही है दैत्यरसी पहलाद के सासन में देश के कला कौसल कृषिब व्यापार आदी लोकिक बिसेयों के जितनी उन्नती हुई उतनी ही उन्नती बेद बेदांग इसमर्ती प्राण आदे पारमार्थिक आवसक सिख्छाओं की हुई उनके पिता के समय सामराज में जितने ही विश्णू मंदरों और बैश्णमों के पवित्र स्थानों को तहस नहस कर दिया गया था उतने ही अधिक दैत्यरसी पहलाद के राज तत्त काल में नए नहस नए नए विश्णू मंदरों और बैश्णमों के चरित्र स्थानों का निर पहलाद को राज काज में रात दिन लिप्त देख कर कुछ मंद मती लोग मन ही मन कहते थे कि जब तक पहलाद के हाथ में राज अधिकार नहीं था तब तक तो ये बड़ी बड़ी त्याग की बातें करते थे और आज राजपाट को संसार का कठिन बंदन बतलाया करते थे किन्त जव से स्वेम सामराट हुए हैं तव से वे बेदविदान्त और भक्ती की बातें वे त्याग के उपदेश और वह मोक्ष की महिमा हवा हो गई है और राजपाट में स्वेम ही ऐसे चिपट गए हैं जैसे म अनुमान अनुचित भी था क्योंकि वे लोग दैत्यरसी पहलाद को अपनी द्रश्टी से देखते थे अपनी छुद्र बुद्धी के तराजु पर तौलते थे किन्त भक्त पहलाद में बस्त तहा ऐसी बात नहीं थी वहां का रहस से कुछ और ही था दैत्यरसी पहलाद के स सभाव में समराट पहलाद में तनिक्सा अंतर नहीं पड़ा था प्रत्यक्ष में जो कुछ अंतर दिखलाई पड़ता था वह लोगों के द्रश्टी गोचर का धोस था उनके सभाव का नहीं पहलाद जी जो कुछ करते थे सो सव भगवान के आग्या के अनुसार भगवत प अमराट होकर भी पूर्व ب्रत निर अभिमानी थे सासन दंड धारी होकर भी प्राणी मात्र के लिए दयान धान थे और ग्रस्त आस्रमी होकर भी परम विरागी थे। वे संसार को विधिवत पूरुबत ही बंधन ही समस्ते थे और उससे स्वेम दूर होने तथा समस्त प्राणियों को उससे दूर रखने की चेश्टा करते थे। वे जो कुछ करते थे सव इसी भावना से करते थे कि हसंसार हमारे प्रभु का विराठ सरूप है इसके एक एक अंग की भक्ती करना एक एक अंग की शेवा और पूजा करना हमारा धरम और करतब्य है। दैत्यर्शी अपने सामराज का सासन इसी द्रश्टी से करते थे और इसी लिये वे अपने आपको सामराज के अधिस्वर नहीं किन्त सामराज रूपी भगवत सरीर के करतब्य परायन सेवक समझते थे और इसी कारण उनके हिर्दय में ना तो अईमान का लेश था और ना क् चत्रों छेओं सत्रों के विकारी भाव ही थे दैत्यर्शी पहलाद के सर्वप्रिय होने का यही कारण था कि उनको सारा भाव सारा सामराज अपनी सारी प्रजासमान रूप से प्यारी थी वे सचमुच समत्वा आरधन मच्चुतस्य के पुजारी थे जो अनुबरत चलने वाला समय दैतराज हरिन कर्शपू के राज तत्तकाल में प्रजाजन के काटे नहीं करता था और छण मप यामत यामो दिवसती दिवसास चकलपन्ती अर्थात एक छण पहर के बरावर पहर दिन के बरावर और दिन कल्प के बरावर भारी पृतित होता था वही समय दैतर्शी पहलाद की अमलदारी में ठीक उसके विपरीत अर्थात युगों का समय दिनों के दिन समाने सिक्र बीतने लगा इस प्रकार बहुत काल हो जाने पर भी प्रजा को यही प्रतीत होता था कि भक्त पहलाद को अभी अभी सामराज प्राप्त हुआ है इश्वर करे अभी वे बहुत दिनों तक सासन करते रहें यह सब कुछ था किन्त काल तो किसी की प्रतिक्षा नहीं करता उसका चर्खा तो किसी समय बंद नहीं होता उसकी गती अनुवरत है वहाब किसी के मान का नहीं धीरे धीरे दैत्यर्शी पहलाद को अपने गारहस्त जीवन का भी आनंद मिन्ने लगा और पुत्र पौत्रादे के सुख का भी समय आ गया महारानी सुवर्णा उनकी एक मात्र धर्म पत्नी थी और वे एक नारी ब्रह्मचारी की उक्ती के अनसार सदा सास्त्र मर्यादा का पालन करते हुए ब्रह्मचारी रहते थे महारानी सुवर्णा के गर्व से पहलाद जी के कितने पुत्र हुए इस संबंद में लोगों में मतवेद है महा भारत के उद्योग पर्व के 35 में अध्याय में महर्शी सुधनवा के प्रसंग में जो उपाख्यान है उससे प्रतीत होता है कि पहलाद के बिरोचन ही एक मात्र पुत्र थे पद्म पुराण के अनुसार पहलाजी के चार पुत्र थे आयुष्मान सिभी वासकली और बिरोचन इसी प्रकार किसी किसी के मत्से गवेश्टी नामक एक पांचमा पुत्र भी था किन्त उनका मुख्य पुत्र या यों कहें कि राज वंसदर बिरोचन था इसमें संदेह नहीं दैत्यर्सी स्री पहलाद का सारा सामराज उनका परिवार था सारी प्रजाकोवे निज पुत्रवत प्रेम करते थे फिर भी सांसारिक द्रश्टी से उनको पुत्रों के जन्मकाल में अवस ही आनंद मंगलोत सब मनाना पड़ता था और विशेश का राजमाता कयादू के संतोस और अनमोधन के लिए धीरे धीरे राजकुमार बढ़ने लगे उनकी सिक्षा दिक्षा उनके पुत्रों में सभी राजकुमारों विशेश रूप से भरा था बिद्वान होने पर भी राजकुमार में अविमान था देव ब्रहम द्रोह था और आश्री भाव थे यद्यपी देत्रशी पहलाद के भैसे उनके देव द्विज द्रोही भाव प्रगट नहीं होते थे तथा पे भीतर ही भीतर भी भाव बढ़ते जा रहे थे और साथ ही द्रण भी होते जा रहे थे गुप्त दूतों द्वारा स्री पहलाद को अपने पुत्रों के हार्दिक भाव धीरे धीरे बेदित हुए और इसलिए ब्रह्मन देव विश्नु के अनन्य भक्त पहलाद के हिर्दय में एक भारी चिंता उत्पन हुई वे इस बात की चिंता करने लगे कि पुत्रों को देव द्रोही एवं दुज द्रोही आश्री भाव से किस प्रकार बचामें और उनको कैसे सुधार है एक दिन देथ तर्शी पहला राज सभाव बैठे हुए थे इतने में ही द्वार पालने आकर महर्शी नारज जी के पधारने का सम्माद सुनाया महर्शी का सुभ आगमन सुन स्री पहलाज जी के आनन्द की शीमाना रही वे तुरंत राज द्वार पर जा पहुँचे महर्शी नारज जी के चरणों में साष्टांग प्रणाम किया और आगे कर उनको राज सभा में ले गए राज सभा में महर्शी को अरग दे पदारग कर उनका सविधी पूजन किया और स्वेम महरानी सोवर्णा ने उनकी आर्ती की महर्शी नारज जी की आग्या से देत्यर्शी बैठ गए और महरानी सोवर्णा भी अपनी पुत्रों के सहित बैठ गई सारी राजसभा में प्रसनता चा गई सब लोगों ने एक स्वर से सम्राट पहलाद के सहित महरसी नारज जी का जय जय कार करने लगे सभासदों के यथाष्थान बैठ जाने और जनरव के सांत हो जाने पर महरसी नारज जी ने कहा दैत्तरसी पहलाद यद्यप्य हमारे आगमन से तुम बड़े प्रसन प्रतीत हो किन्त तुमारी आंतरिक चिंता के भाव छिपाने पर भी छिपते नहीं है यह क्या बात है तुमको किस बात की चिंता है जिसकी सहस्त्रों के आगहत की चिंता नहीं हुई मतवाले हातियों से कुछले जाने में चिंता नहीं हुई सर्फों से काटे जाने में चिंता नहीं हुई महा गरल की खिलाए जाने पर भी चिंता नहीं हुई बेटा जिसको प्रासाद और पहाडों की चोटियों पर से गिराए जाने की चिंता नहीं थी समुद्र में डुबाये जाने की चिंता ना थी अगनी की महत चिता में बिठाले जाने की चिंता नहीं थी प्रवल पराक्रमी देत राजरन कश्पू अचू खड़क प्रहार की चिंता भी नहीं थी वही आज चिंतित क्यों है तुरंत बतलाओ तुम जैसे परम भागवत की चिंता से भगवान स्वेम चिंतित होते हैं अतय मुझे बतलाओ कि तुम्हारी चिंता का कारण क्या है देतरसी पहलाद बोले भगवन आप तो अंतर्यामी हैं और इसी कारण आपको लोग भगवान का मन कहते हैं फिर आप मुझसे चिंता का कारण पूछते हैं यही अचरज की बात है महर्शी नारज जी बोले राजन जिस राजा के राज में गौध वज देवताओं की यतोचित रक्षा सेवा पूजा ना होती हो तो उस राजजा को चिंता करनी चाहिए जिस राजज में दीन दीन प्रजा को मदान दबल साली लोग सताते हों और उनको यतोचित दंड देने का विधान ना हो उस राज के स्वामी को चिंता होनी चाहिए जिस राजा के सासन में पक्षपाद किया जाता हो सामत भाव ना हो उसको चिंता होनी चाहिए जिस राजा के सामराज में नदियां जल पूर्ण ना हो सरोबरों में जल ना भरा हो बापी और कूप इस्थान इस्थान पर आविश्चता के अनसार ना बने हो तथा किसानों को खेती के लिए पसुँआ स्वतंत्र विच्रण के समय पीने के लिए नगर निवासियों को ग्र जल का प्रवंद ना हो उस राजा को चिंता करनी चाहिए जिस राजा की अधिक्रत भूम में लंगडे लूले अंदे अपाई और भात भात के पीडत रोगियों के बरण पोशन एवं और सदी के लिए सुचारू रुप से प्रवंद ना हो उस राजा को चिंता करनी प्रम पिवलव उपस्तित हो उस राजा को चिंता करनी चाहिए। उनके उपर प्रभाव ना हो उस राजा को चिंता करनी चाहिए। उपदेश दिया है उसके लिए मैं आपकी चरणों में बारंबार परणाम करता हूँ भगवन आपके उस समय के उपदेश ने जवके मैं गरब में था मुझे घोर संकट रूपी समुद्र में सुद्रण नौका का काम दिया था और उन्हीं उपदेशों के फल से मेरा यह नार कि जीवन स्वर्ग ही नहीं परंपद के सुख का अनवव कर रहा है किन्तो राज काज के माया जाल में पड़ भगवान की माया वस उस उपदेश का कुछ बिश्मरन सा हो रहा था अतयव मैंने अपने पुत्रों के आश्री भावों को मिटाने में अपने पुर्शार्थ का आसरे लिया और उसमें असफलता देख मेरे हिर्दे में चिंता उत्पन होई थी किन्तो आज आपके पुना इस्मरन दिलाने से और उपदेश के दोहराने से मेरा ब्रह्म दूर हो गया और मेरी सारी चिंता अपने आप बिलीन हो गई इसलिए नाथ आपकी इस अहेतुकी करपा के लिए में बारंबार आपके चरणों में सास्टांग प्रणाम करता हूँ अब मुझे कोई चिंता नहीं है दैतरसी पहलाद की चिंता दूर हुई तदनंतर महरसी नारज जी ने राज सवा से जाने की इच्छा प्रगट की स्री पहलाद ने अपनी महराणी और पुत्रों के सहित उनके चरणों में प्रणाम किया और उनको बिदा किया महराणी सुवणा अंतह पुरको गई और विरोचन आदिपुत्र अपनी अपने कामों में लगे दैतरसी भी अपने राज काज को देखने भालने लगे महरसी स् ब्रह्मन करने के बड़े प्रेमी थे वे बहुदा चारों और घूमा करते थे तीर्थ यात्रा से लोटे उनको अधिक दिन बीत गए थे अतायव एक जगे बहुत दिनों तक रहने से उनका जी उख जाता है उनका विचार फिर तीर्थ यात्रा करने का था और इस वारवे सम्राट पहलाद के साथ तीर्थ यात्रा करना चाहते थे एक दिन राज सभा में स्री पहलाद जी बैठे हुए थे इसी बीच में सहसा महर्षी स्री सुक्राचार जी वहां आप पहुँचे और देत्तर सी पहलाद ने उनको आते देख राज सिंहासन से उतर कर साष्टांग प्रणाम किया और एक उचे आसन पर बिठाया तदनंतर उनका सविधी पूजनकर हात जोड़कर कहा भगवन क्या आग्या है स्री सुक्राचार जी बोले वत्स देत्तर सी भगवत कृपासे इस समय तुम अपने मुख संपन हो दूद पूद से पूरे पूरे हो तुम्हारे धार्मिक बिचारों से सारा सामराज सुक सम्रदी पून हो रहा है तुम्हारे बेदान्त भाव का तुम्हारे प्रजाजनों पर भी भाती प्रभाव पड़ा है और लोग सर्व व्यापी जगदिस्वर को सर्व व्यापी मानते हैं और समता के भाव से पिरेरित परस पर सदवाव करते दिखलाई फड़ते हैं किन्तु सारा संसार समदर्सी नहीं हो सकता सारे प्राणी सर्व व्यापी ईश्वर की आराधना नहीं कर सकते इसी कारण स्रश्टी की रचना के साथ ही साथ जीवों के कल्यान आर्थ तीर्थ इस्थानों एवं दिव्य देशों की रचना भी भगवान की इच्छा से ही होती है तीर्थ यात्रा द्वारा साधरन से साधरन प्राणे भी अपने जीवन को सफल बना सकते ही और योगी दुरलब फल को प्राप्त कर सकते ही यह भी देखा जाता है जो आचरन बड़े लोग करते ही वही आचरन उनी के प्रमान से उनके छोटे लोग भी करते ही अतयों बड़े लोगों के आचरण के अनसार संसार बन जाता है यथा राजा तथा प्रजा की नीती से इस समय तुम्हारे सामराज में बेदान्त का अनसीलन बढ़ गया है इसमें संदेह नहीं है कि बहुत से लोग सच्चे बेदान्ती हैं किन्त उन्हीं की तरह न जाने कितने ढोंगी भी हैं जो कहा करते हैं कि अपने सरीर में ही सारे तीर्थें तीर्था टन करना ही ब्यर्थ है इस प्रकार तुम्हारे सामराज में तीर्थ यात्रा का महत तो धीर दीरे घरता जा रहा है परन्त ये लक्ष्मन अच्छे नहीं हैं दैतर्सी पहलाद कहने लगे आचार चरण अवस ही ये लक्षन बुरे हैं मेरा तो यह कभी अविप्राय नहीं था कि लोग जूटे बेदानती बने और ग्यानी के मानी तीर्थों की निंदा यग्यों की करना ही समझें किन्तो किया क्या जाए ऐसे ही भाव प्राय लोगों में देखे जा रहे हैं यह बड़े दुख और चिंता की बात है स्वामिन में उस प्राश्चित को करने के लिए अभी तयार हूं स्री सुक्राचार जिबोले वत्स पहलाद इसका प्राश्चित यही सर्व फुतम है कि जो प्रजा तुम्हारी पादानु गामनी बन रही है उसको स्वेम आच्रण करके संमार्ग दिखलाओ तुम अपने दल वल सहित स्वेम तीर्थ यात्रा को चलो और तीर्था टन करके अपनी प्रजा के लिए आधर्च बनो ऐसा करने से तुम्हारी प्रजा और अपने लड़कों को मंत्रियों की अवधानता में राज भार स्वोप तीर्थाटन के लिए तैयार की देत्यर्शी ने आचार जी से कहा कि भगवन यद्यपी लड़के राजनीती में निपुन हैं और अन्याज सासन संबंदी युगदा भी इनमें देखी जा सकती है तथा अभी तक इनोंने कभी राजभार अपने उपर नहीं लिया था अतैव संबव है कि इनमें कोई तुर्टी हो आप इनको राजनीती की सिक्षा देकर आसिरवाद देने की किरफा करें जिससे मेरी अनुपस्तिती में यथाउचित कराज काज करने में समर्थ हो और मेरी प्रजा को कष्ट हो ना हो पहलाज जी के प्रार्थना के अनसार महर्शी सुक्राचार जी ने विरोचन आदिपुत्रों को राजनीती के गूंड रहस्यों का उपदेश दिया तदनंतर समराट पहलाज ने दलवल सहित तीर्थ यात्रा के लिए प्रस्तान किया तीर्थ यात्रा के समस्त नेमों का पालन करते हुए स्री पहलाजी ने सरद्धा पूरवक समझत तीर्थों की यात्रा समाप्त की तदनंतर कुछ समय तक त्रकूट परवत पर विस्राम किया फिर पाताल के तीर्थों की यात्रा की और वहां से लोट कर महरसी चमन के साथ नेमी सारण में आए वहां स्री नर्णाराण की प्रसनता प्राप्त कर अपनी राजधानी हिरन पूर में लोट आए दैत्यर्थी पहलाद बड़े ही तत्य जिग्वासु थे उनकी सभा में विद्वानों का खासा संग्रे था इसके सिवा समय समय पर वे स्वैम भी रिशियों के आश्रम में जाकर तत्योपदे सुनते और अपनी संकाओं का निवारन कराते थे सादू संग सभाविक ही उन्हें बहुत प्रिय था एक दिन दैत्यर्थी पहलाद कुछ तत्योपदे सुनने के उद्देश से तपो भूमी की ओर जा रहे थे कि मार्ग में ही महर्षी अजगर मिल गए महर्षी हे ब्रह्मन आपको देखने से मालम होता है कि आप तपोनिष्ट योग बिद्वान हैं विशे बासनाओं से रहित एवं स्वस्त हैं आप दम्व आदी बिकारों से मुक्त सुद्ध और दयावान हैं इंद्रियों को जीतने वाले हैं किसी कार का आरम करना उचित नहीं समझत आप किसी में दोस नहीं देखते आप सत्य वक्ता म्रदु भासी और प्रतिभावन हैं पूर्व पक्ष तथा उत्तर पक्ष को भली महाती समझने वाले बड़े मेधावी और तत्त वेत्ता विद्वान हैं भगवन इन सब गुणों के होते हुए भी आप बालकों के शमान चारों और क्यों घूमते फिरते हैं हम देखते हैं कि आपको ना तो किसी बस्तू के लाब की इच्छा है और ना किसी बस्तू के प्राप्त होने पर असुंतुष्ट होते हैं सभी विषयों से सदां त्रपते ही भात रहते हैं किसी विषय की कभी अवग्या नहीं करते काम क प्रोध आधी विकानों के प्रवल बेग लोगों के चित को हरण कर रहे हैं परंतो आप विरक्त के सद्रश धर्म अर्थ और काम युक्त कार्यों में भी निर्विकार चित प्रतीत होते हैं यह क्या वाद है तपोधन आप धर्म और अर्थ का अनुष्टान नहीं करते तथा क में भी प्रवर्त नहीं होते और रूप रस गंध सपर्स आजीं इंद्रियों वेश्यों का अनादर करके करत्यत्व बहो क इर्थ्व आधि अविमान भी नहीं रखते प्रत्यत्यत्व शाक्षी के रृत्यत्व सद्रश विचरण कर रही हैं। इसका क्या रह्स है? त्याग मूर्ति ब्रह्मन यह आपका कैसा तत्तुदर्शन है कैसी ब्रत्ती है कैसा सास्त्र ग्यान है और यह किस प्रकार का धर्म अनुष्टान है यदे आप उचित समझें तो इन प्रश्णों के उत्तर देने की स्री ग्रिक्रपा करें देट्यर्सी पहलाद जी की दिग्यासा देखकर महरसी अजगर ने उनके प्रश्णों के उत्तर में बड़े ही मधुरवचनों से कहा हे देत्यरसी पहलाद आप ग्यानी हैं बिद्वान हैं और ग्यानियों की शंगती करने वाले हैं फिर भी आपको मेरी ब्रत्ती देखकर जो अचरज हुआ है इसमें कोई अचरज की बात नहीं है राजकाज का संबन्ध ही ऐसा होता है इसके द्वारा यतार्त ग्यान के प्रकाश में कुछ दुन्दला पंसा आ जाया करता है भक्त पहलाद मैं आपके प्रशनों का उत्तर देता हूं ध्यान पूर्वक सुनिए कारण रहित चित अचित से युक्त अद्तिय परभर्म परमपुर्स्य संसार की उत्पत्ति हवास एवं नास की बिसे की आलोचना बिद्वान capable किया करते हैं किन्त मैं इनकी आलोचना करके ही हर्षित तथा दुखित नहीं होता सुभाव के कारण वर्तमान प्रवर्तियों और सुभाव में रत सारे संसार को समझना चाहिए मैं इसी सिद्धांत को मानकर सुभाव में रत सारे संसार को समझता हूँ हे पहलाद जिन प्राणियों का बिनास निश्चत है उन बेयोग परायन प्राणियों के सैयोग और बिनास को बिचार की दृष्टी से देखिए इस प्रकार के किसी भी बिशय में मन नहीं लगाता जो लोग सगुन पदार्थों को नासवान समझते हैं और जगत की उत्पत्त की तथा उसके लएके तत्त को जानते हैं उनके लिए संसार में कोई कार अवशेश नहीं है हे दैतिराज मैं यह देखता हूं कि समुद्र के बीच बड़े चोटे सरीर वाले सभी जलचर जीवों का पर्याय कर्म से नास हो रहा है और इस्थावर जंगम सभी प्रकार के जी कि यथा सम्रत्य होती है आकास में घूमने वाले चोटे और बड़े तारे भी गिरते हैं और नश्ट हुए दीख पड़ते हैं किसी प्रकार संसार की सभी प्राणियों को म्रत्य के वसमें होते देखकर मैं ब्रह्मनिष्ट और क्रत्य क्रत्य होकर सुख की नीद सोता हूं म मैं कभी अनाया स्प्राप्त हुए उत्तम अन्न का भोजन करता हूं तो कभी कई दिनों तक बिना कुछ खाये ही रह जाता हूं कभी लोग मुझे बहुत सा अन्न दे देते हैं कभी थोड़ा सा भोजन कराते हैं और कभी कभी तो भोजन के लिए कुछ भी नहीं मिलता मैं कभी नाना प्रकार के फल भोजन करता हूं, तो कभी बिविद प्रकार के पकवानों को खाया करता हूं, मैं कभी सुन्दर पलंग पर, कभी प्रतिवी पर, कभी महल में सुन्दर महा रही, मैं और कभी बन की त्रण पूरित भूमी में सोया करता हूं, मैं कभी रेश्मी बस्तनों को धारन करता हूँ कभी म्रगचाला ही ओड़े रहता हूँ और कभी बहुमुल रत्न जड़ित पोशाक पहनता हूँ मैं ना तो यद्रिक्षा से प्राप्त धर्म युक्त बस्तुओं में अनास्ता रखता हूँ और ना सर्वता अभाव में उनके लिए भाव से इस्तिर भाव युक्त मरण विरोधी कल्यानकारी सोकहीन और अनपम अजगर ब्रत का आचरण ही करता हूँ हे राजन संसार के अजञानी लोगों के लिए इस अजगर ब्रत के आचरण की बात तो दूर रही वे इसका तत्त भी नहीं समझते हे पहलाद मेरा तो द्रण विश्वास है कि मानव जीवन के लिए सवसे सरल और सवसे उत्तम्य है अजगर ब्रत ब्रह्म प्राप्ती का प्रधान उपाए है अचलितह मत्य रच्चुतह स्वधर्मात परमित संसरण परावरग्यह बिगत भयकसालयो भर्मोहो ब्रजमिदा गजरं सुछिष्चरामी अनायत फलं भक्ष भोज जपेयं बेद परिणाम विवक्त देश कालं हिर्दया सुखव से वितं कदर्याई ब्रत मिदमाज गरं सुछिष्चरामी अर्थात मैं अविचल बुद्धी रहकर अपने धरम से कभी चुतना होकर एवं पूर्वा पर सभी बातों को जान परमित भावशे अपनी जीवका का निर्भा करता हुआ राग द्वेश आदी से रहित निर्भय निर्लोव और मोह हिन होकर अंतह करण की पवित्रता के साथ इस अजगर ब्रत का आच्रण करता हूँ जिसमें भक्ष भोज्य और पेय विश्यों का कोई नियम नहीं है अद्रश्ट के परिणाम के कारण देश और काल की विवस्ता नहीं है साधारन पुलुस जिसके आच्रण करने में असमर्त हैं उस हिर्दै शुक दायक अजगर ब्रत का पवित्र भावशे में आच्रण करता हूँ मैं अमुक धन और अमुक एश्वर प्राप्त करूँगा इस तरह की तरशना वाले लोवी को जब धन नहीं मिलता तव उसको महान दुख होता है इस तत्त को बुद्धी की निपृता के साथ आलोचना करके मैं पवित्र भाव से इस अजगर ब्रत का आच्रण करता हूँ दीन पुरुष अपनी दरिद्र दावस अच्छे और बुरे सभी लोगों के निकट धन के निमित हाथ फैलाते हैं फिर भी अपने मरुरत को प्राप्त नहीं होते संसार की यह दसा देखकर में उपवस्रम की अविलासा से चित को जीत कर इस अजगर ब्रत का आच्रण करता हूँ मैंने यह सुना है कि अजगर नामक जाती का सर्फ सदा यों ही पड़ा रहता है तथा यद्रिक्षा से उपस्तित फल का भोग किया करता है यह सुनकर राग भय मोह और अविमान से रहित द्रती मती और बुद्धी से युक्तेवं प्रशांत होकर में पवित्र भाव से इस अजगर ब्रत का आच्रण करता हूँ मेरे सोने और भोजन करने का कोई नियम नहीं है मैं सुभाव से ही द्म नियम सत्य ब्रत और सोच का पालन करता हूँ तथा फल संचे से रहित और आनन्दित होकर इस अजगर ब्रत का आच्रण करता हूँ हे राजन कामनाव के विषय में धन इस्त्री पुत्र आदी के निवंद का परणाम दुख का कारण है परंत विषय रहित प्राणियों के लिए समस्त दुख स्वैम ही परांग मुख रहते हैं इस कारण में ग्यान लाब करके अन्तह करण की तिष्णा और इस्तिरता को देखकर उसे संतुष्ट और इस्तिर करने के लिए पवित्र भाव से इस आत्मनिष्ट अजगर ब्रत का आचरण करता हूं मैं बचन मन और अन्तह करण का अन्रोध न करता हुआ सर्व प्रिय सुख की दुरलवता और अनित्यता को देखते हुए पवित्र भाव से इस अजगर ब्रत का आचरण करता हुए हे राजन बुद्धिमान कवियों और विद्ध्वानों ने अपनी कीर्थी को प्रशिद्ध करते हुए निजमत और पर्मत के उपपादन में यह सास्त्र ऐसा कहता है इस प्रकार अनेग तर्क बितर्क की बहुलता के सहित आत्म तत्त के विशय का वर्णन किया है किन्त मूर्ख मनुसे उस प्रत्यक्ष आदी प्रमानों से प्रिशिद्ध तर्क के द्वारा न जानने योग्ये आत्म तत्त को जानने में सर्वत समर्थ नहीं होते अतयव मैं अज्ञान आदी विकारों के नास करने वाले और अनंत दोसों के निवारन करने वाले तत्तो ज्ञान के द्वारा मनुस के बीच बालकों के शमान निर्वान हो बिचरण किया करता हूँ यह कोई अचरज की बात नहीं है महरसी अजगर के उपदेश पूर्ण बचनों को सुन दैत्तर्सी पहलाद बहुत ही संतुष्ट हुए महरसी अजगर इतनी बातें कहकर तपोवन की ओर चल दिये जाते समय दैत्तर्सी पहलाद ने उनको सास्टांग प्रणाम किया उन्होंने उदासीन भाव से ही आसिरवाद दिया महरसी के चले जाने पर पहलाद जी भी अपनी राजधानी को गए और उनके उपदेश के अनुसार बिरक्त भाव से सासन तथा काल छेप करने लगे समराट स्री पहलाद की भगवद भक्ती और धरम परायनता तो प्रशद्धी ही है किन्त उनकी न्याय सीलता भी किसी न्याय सील समराट से कम न थी प्रत्युता उनके समान न्यायसील सासक किसी इत्यास में कदाचित ही कोई मिलेगा राजा में सत्य की बड़ी भारी आविशत्ता होती है सत्य हीन सासक का कोई मित्र नहीं होता और उसके सब अरिकर सब अरिवार का सर्वनास हो जाता है जिस प्रकार लाठी लेकर चरवाहे अपने पस्वों की रक्षा करते हैं उस प्रकार किशी पर प्रशन होकर देवतालोग उसकी रक्षा नहीं करते वलके वे जिसकी रक्षा करना चाहते हैं उसको सुबुद्धी देते हैं सुबुद्धी प्राप्त होने पर मनों से सत्च चरित्र और सत्यवादी होकर अपने धर्म की रक्षा करती हैं एवं वह सुरक्षित धर्म उनकी सब प्रकार से रक्षा करता है समराट पहलाद की न्याय प्रीता के अनेक उधारन है उनमें सबसे अधिक महत्युका उधारन राज कुमार विमोचन और रिशी कुमार सुधनवा के प्राण पर वाले जगड़ी का है पांचाल देश में अत्त रूपवती केसनी नाम की ये कन्या थी वह कन्या स्वेंबरा थी और उसके पाने के लिए ना जाने कितने राज कुमार एवं रिशी कुमार पागल से हो रहे थे स्वेंबर होने की तिथी के पहले ही उसकी सेवा में अपनी अपनी गुरु गर्मा प्रकासित करने के लिए नित्त ही लोग जाया करते थे जितने लोग उसके पास पहुँचे थे उन सब में से उसका हिर्दरिशी कुमार सुधनमा की ओर अधिक जुखा था एक दिन उसकी सुन्दर्ता पर मोहित होकर दैत्तर्सी पहलाद के सुपुत्र राज कुमार बिरोचन भी उसके पास जा पहुँचे और उससे अपने को बरण करने की बिनीत याचना की बिरोचन एक छत्र समराट के प्यारे पुत्र थे बिद्धुआन और बिद्धुमान थे उनमें सभी गुण थे और उनके पिता का सुर असुर दोनों ही समधाय में बहुत मान था किन्त उनमें एक बहुत बड़ा दोस्त था वह था आत्म अविमान उनके हिरदय में इसी कारण देवताओं और ब्रहमनों के प्रत भक्ती नहीं थी प्रत तहा द्वेश के भाव थे वे अपने सामने किसी को भी विद्धुआन ग्यानी और कुली नहीं समझते थे रूपवती केसनी ने ना तो बरतमान काल की स्वेक्षाचार नी सिक्षिता यूती थी और ना अपने कुल धरम एवं सदाचार को तिलांजली देकर ही स्वेम बरा हुई थी केसनी विद्धुषी थी विवेक संपन्ना थी राज नीती पटु और बुद्ध मती थी वह अपने बिचारों में द्रण और निर्वे थी उसने राजकुमार बिरुचन से कहा हे राजकुमार आप में अन्य सभी योग्गिताएं बिद्धिमान हैं किन्तो आपके कुल की योग्गिता के संबंद में मुझे संदेय है विवा के संबंद में जितनी योग्गिताएं बतलाई गई हैं उनमें सबसे बड़ी योग्ग तक कुल की है अब तक मेरी द्रश्टी में मेरे बरने योगि बर महर सी अंग्रा के शुपुत्र रिशी कुमार बिद्वान शुधन्मा के अत्रिक्त दूसरा कोई नहीं है हे राजकुमार आप ही बतला में के कुल में ब्राहमण स्रेष्ट है या देत्या यदि देत्य की अपेक्षा ब्राहमण स्रेष्ट है तो मैं रिशी कुमार शुधन्मा के साथ बिवा क्यों न करूँ बिरूचन कहने लगे हे विद्वसी केसनी मैं केबल तुम्हारी सुन्दरता पर ही नहीं तुम्हारी गुण ग्राहकता और विद्वता पर मुग्द हूँ तुमने विवा के संबंद में जो कुछ प्रशन उठाया है वह बड़े महत्तुका और आवश्चक है तुम जानती हो कि मैं महर्सी मरीची के कुल में उत्पन हुआ हूँ और प्रजापती कश्यप जी मेरे प्रपिता महा है अतयव सुधन्मा के कुल की अपेक्षा मेरा कु स्रेष्ट है इसके सिवा सुयम मैं भी सुधन्मा की अपेक्षा स्रेष्ट हूँ मेरे पिताजी अखिल भूमंडल के शम्राट है ब्रहमन और देवता हमारे सामने किस गिंती में है श्री केसनी कहने लगी है बिरोचन कुल की परिक्षा कोई कठिन बात नहीं है कल प्रातहक काल आमें आप दोनों महापुरसों के सामने में इस बात की परिक्षा करूंगी कि कुल के विचार से ब्रहमन स्रेष्ट है अथवा देथ्या श्री बिरोचन कहने लगे है कल्यानी है धर्म भीरू जो कहती हो मैं वही करूंगा प्रातहकाल जब सुधन्मा आवेगा तब मैं हम दोनों के कुल की परिक्षा करना विरोचन यह कह अपने इस्थान को लोट गया उसको रातवर नीद नहीं आई सवेरा होते ही अपने नित्य कर्म से निब्रत होकर वह केशनी के यहां जा पहुंचा उसी दिन स्वैंबर होने का सुब महुर्त था स्वैंबर के लिए सुन अचार की साथ बिठाया थोड़ी ही देर के बाद रिशी कुमार सुधनमावी स्वैंबर मंडप में जा पहुंचा स्वैंबर मंडप में सन्नाटा देख सुधनमावी केशनी के निसवा सिस्थान पर चला गया केशनी रिशी कुमार सुधनमा को आते देख उठकर खड़ी ह और आसन अर्ग और पार्द्यार्ग द्वारा उसका सत्कार करने लगी यह देखकर राजकुमार विरोचन दूएस वस मन ही मन जनने लगा विरोचन ने रिशी कुमार सुधन्वा को प्रणाम तो नहीं किया परंतो उसे अपने आसन पर बैठने के लिए अनरोध किया विरोच को सुन रिशी कुमार सुधन्वा ने कहा कि हे राजकुमार तुम्हारे शुंदर शुण्ण मैं आसन पर तुम्हारे बराबर में नहीं बैठ सकता क्योंकि समान शील व्यक्तियों को ही समान आसन पर बैठना चाहिए स्री बिरोचन कहने लगे हे सुधन्वा तुमने मेरे साथ आसन पर ना बैठने की जो बात कही है सो ठीकी ही है बास्तम में तुम मेरे इस्वण मैं आसन पर नहीं बैठ सकते तुम्हारे लिए तो काठ के पीड़े अधवा कुस आसन ही उप्युक्ते हैं स्री सुधन्वा बोले हे राजकुमार बिरोचन तुमने जो कारण बतलाया है वह ठीक नहीं है सास्त्र का यह नियम है कि पिता पुत्र दो ब्रहमण दो छत्रिय दो बुड़े मनुस्रे दो सुद्र जो समान शील होते हैं वे ही इस आसन पर साथ साथ बैठ सकते हैं इसके विप्रीत एक ब्रहमण का एक दैत्त के आसन पर बैठना उचित नहीं जब मैं तुम्हारे पिता की सभा में जाता था तो वे मेरे आसन से नीचे बैठ कर मेरी सेवा करते थे मेरे समकक्ष आसन पर वे कभी नहीं बैठते थे और ना वे कभी मुझको अपने आसन पर बैठन नहीं है, स्री ब्रोचन कहने लगे, हे सुधन्वा, तुम अपने मुख से पहले ही अपनी बड़ाई वधारो, किन्तु मैं तुम्हारी बातों को नहीं मान सकता, इस प्रशन को किशी बिद्वान से पूछना चाहिए, और यों ही नहीं, कुछ सर्थ लगा कर पूछना स्री शुधन्वा बोले, हे राजन, हे बिरोचन, तुम्हारे गाय और घोड़े तुम्हारे ही रहे, मुझको उनकी आवश्चक्ता नहीं है, सबसे अच्छा यह होगा, कि हम और तुम अपने अपने प्राणों का बाजी लगा कर इस प्रशन को किशी पंडिजी से पूछे बिरोचन कहने लगे हे सुधन्वा, तुम्हारी सर्थ मुझे स्विकार है, किन्तो इस प्रशन को पूछने के लिए, किस के पास चलोगे, मैं देवता और मनुष्य के पास कदापे नहीं जाऊंगा, क्योंकि इन दोनों पर तो मेरा विश्वास ही नहीं है सभा में बैठे हुए, वक्त पहलाजी ने क्रोध में भरे हुए, इन दोनों को आते हुए देख कर कहा, ये दोनों बिशैले शाप के शमान क्रोध में भरे हुए एक साथ कैसे चले आ रहे हैं, अव से पहले तो इन दोनों को एक साथ हमने कभी नहीं देखा, बिरोचन तो ब्रामनों से वैसे ही दूर रहता है, जैसे कोई अपने सत्त्रू से दूर रहे। इतने में बिरोचन और सुधनवा सभा में जा पहंचे, शिरए पहलाजी ने अपने पुत्र से कहा है सभा में बैठे हुए वक्त पहला जी ने क्रोध में भरे हुए इन दोनों को आते हुए देख कर कहा ये दोनों बिशले साप के समान क्रोध में भरे हुए एक साथ कैसे चले आ रहे हैं अव से पहले तो इन दोनों को एक साथ हमने कभी नहीं देखा बिरोचन तो ब्रामनों से वैसे ही दूर रहता है जैसे कोई अपने सत्रू से दूर रहे इतने में बिरोचन और सुधनवा सभा में जा पहुँचे स्री पहलाज जी ने अपने पुत्र से कहा है बिरोचन क्या सुधनवा तुम्हारे मित्र हैं विरुचन ने यतोचित प्रणाम करके बादी प्रतवादी कहा उपर दोनों ने अपने अपने प्राणों की सर्थ लगा कर बिवाद किया और आपको निर्नायक माना है आप हमारे प्रश्ण का यतार्त उत्तर दें मेरे प्रेमबस जूट ना कहें श्री पहलाज जी ने जवरिशी कुमार सुधनवा से अरग पाद्द आदी ग्रहन करने की प्रार्थना की तव सुधनवा ने कहा राजन मैंने आपका जल एवं मदू पर्क मार्ग में ही ग्रहन कर लिया है अब इसकी आवशक्ता नहीं अब आपके सामने राजकुमार बिरोचन ने जो प्रश्ण उपस्तित किया है उसका सत्य सत्य उत्तर दीजिए वही मेरा अरग पाद्द एवं सत्कार है प्रश्ण यही है कि ब्रहमण स्रेष्ट है या द्यत्य अरथात मैं स्रेष्ट हूँ या बिरोचन द्यत्तर सी पहलाद कहने लगे है रिशी कुमार इस प्रश्ण में आप लोगों ने अपने अपने प्राणों की बाजी लगा रखी है और मेरे या एक मात्र प्यारा पुत बिमोचन है ऐसी दसा में भी आप मुझसे प्रश्ण का उत्तर चाते हैं यह कैसे सम्भव है आप ही बतला में कि मेरी दसा का मन से ऐसी परिष्टती में क्या कह सकता है विप्रवर आप तो धर्म सास्त्र के पूर्ण ग्याता है आप यह बतला में कि जो निर्नायक कुछ भी न जूटी ही उसकी क्या गती होती है और वह कहां जाता है शरीशोदनवा कहने लगे हे सम्भाट पहलाद जो निर्नेता सत्या सत्य का ग्यान रखता हुआ भी सत्य का सत्य भी कुछ नहीं कहता वह उसी गती को प्राप्त होता है जिस गती को सापत्न दुख सौतिया डाहा से भरी इस्तरी हारा हुआ जुवारी तथा दिनवर बोजा ढोने वाला कुली प्राप्त होता है अर्थात इस्त्रियों को सौधिय ढ़ा में जुआरी को हरने में तथा कुल को दिनवर बोज ढोने में जो कष्ट होता है वही कष्ट यम्राज के यहां उसको मिलता है जो निर्नायक होकर सत्या सत्य का ग्यान रखता हुआ भी कुछ नहीं कहता जो साक्षी होकर जुट बोलता है वह नगर द्वार पर सहर पनहा के फाटक पर भूंको मरता हुआ अपने अनेक सत्रों को सुखी देखने के समान दुख पाता है साधारन पसूओं के लिए जुट बोलने से पांच हत्या के समान गौओं के लिए जुट बोलने से दस हत्या के समान गोडे के लिए जुट बोलने से सो हत्याओं के समान मनुष्य के लिए जुट बोलने से सहस्र हत्या के समान पाप होता है सुञीड के लिए जूत बोलने वाले जो संसार में जतने प्राणी उत्पन हो चुके हैं तथा जतने अवी तक उत्पन नहीं हुए हैं उतने ही प्राणीों के मारने के बरावर पाप होता है और इस्त्री तथा भूमी के लिए जूट बोलने से समस्त प्रत्वी के मुनश्यों को मारने के समान पाप होता है अतायव हे राजन आप निर्नायक हैं आप सत्या सत्य को जानते हैं आप ना तो मौन ग्रहन करें और ना मिथ्या निर्ने लें स्री सुधनवा की धर्मयुक्त निर्वीक बातें सुनकर दैत्तर्शी पहलाद ने कहा हे सुधनवा अपने धर्मयुक्त बचनों से मुझको सावधान कर दिया यह ठीक ही है किन्तो आपके ऐसा ना कहने पर भी मैं कभी मिथ्या नहीं कह सकता था जवके मेरी ही आग्या से सारे सामराज में मिथ्या वासन के लिए कठोड दंड दिया जाता है जवके अनन्याय युक्त होने से मेरे अपने पूज चरण पिताजी की भी आग्या नहीं मानी तो मैं स्वेम मिथ्या वासन करूं पुत्र के लिए मिथ्या वासन करूं यह कभी स्वपन में भी न सोचें पिता पुत्र इस अनित्य देहे के साथ ही और सम्मंदी है किन्तु धर्म अनंत काल तक अजर अमर आत्मा का साथ ही रहता है जिसके लिए मुझको आपको तथा सभी ज्यान रखने वाले को सदा चिंतावनी रहती है बेटा विरोचन हम जानते हैं कि हमारे निर्ने से तुम्हारे प्राणों का अंत हो रहा है और तुम हमारे एक मात्र प्राण प्रिय पुत्र हो किन्त धर्म के सामने हम तुम्हारे प्राणों के कुछ भी परवा नहीं कर सकते हमारा धर्म है हमारे सामराज में यदि कोई मिथ्या वासन करे अतवा अनुचित न्याय करे तो हम उसको धंड दें फिर स्वैम हम भी यदि पुत्र के प्राणों के तुछ मोह में पड़ मिथ्या वासन अनुचित न्याय करेंगे तो इस राज सिंगासन का घोर अपमान होगा महान पाप होगा अंता करण में बिराजमान सरवांत अंतर यामी का घोर अपमान होगा महान पाप होगा और अतयव हम सत्य और पुत्र की तुलना में सत्य ही को अधिक महत देते हैं राजकुमार सुनो अपने मिथ्या अविमान को छोड़कर सुनो मेरा न्याय यह है कि रिशी कुमार सुधन्वा के पूझ पाद पिता महरसी अंगिरा मुझ से स्रेष्ट हैं सुधनवा जी पूजनिय माता तुम्हारी माता सुवर्णा से स्रेष्ट है और तुम से सुधनवा स्रेष्ट है अतयव तुम हार गए और सुधनवा जीत गया। अर्थात हे विरोचन अब तुम्हारे प्राणों के समान ये रिशी कुमार सुधनवा है चाहे तुमको जीवित रखें और चाहे तुम्हारे प्राणों को ले लें हे सुधनवा जी आप तो दयालू रिशी बंसजज हैं आपकी विजय हो गई विरोचन अब आपकी कृपा से ही जी सकता है और आपके क्रोध से एक छण में अपनी लीला संवरण कर मुरत्यू के मुख में जा सकता है किन्त मैं आप से विरोचन के प्राणों की याचना करता हूं स्री पहलाजी के बिनीत बचनों को सुनकर स्रिशी कुमार सुधनवा ने कहा है देत्यर्शी आपने पुत्र के प्रेम को धरम के सामने तुछ समझ कर सत्य नेर्ने किया है अतयव मैं आपके उपर अत्यंत प्रशन हूं मैं आपके पुत्र का बद नहीं चाहता किन्त बिरोचन ने मित्या अविमान वसकन्या केसनी के यहां मेरी तथा समस्त देव ब्रहमणों की बड़ी अप्रतिष्टा की है अतयव उस पाप के प्राशित के लिए आप इनको आग्या दें कि ए उसी केसनी के स्थान पर चलें और जहां पर इन्होंने हम लोगों का अरपन करने में प्रसन हो जाऊंगा श्री पहलाद बोले है सुधनवा आपने बड़ी किर्पा की और बिरोचन के देव दुझ द्रोह के अच्छम्य अपराद के लिए बहुत ही सरलेवं सुन्दर प्राशित बतलाया हम अपना परम सौभा की समझते हैं कि ब्रहमणों के व हम एक केशनी ही क्या सारे संसार के सामने करने में अपना गौरव समझते हैं ऐसी ही आदेश से आप हमारे कुलका सदा उद्धार करते रहें यही हमारी परार्थना है समराट पहलात की आज्या से घिरोचन रिशी कुमार सुधनवा के साथ गया और बिदुशी केशनी के शम प्रणाम किया। विरूचन ने केसनी के सामने सुधनवा से अपने अपराधौं के लिए छमा प्रार्थना की। और महर्शी कुमार सुधनवा ने उसको छमा के लिए सप्रेम आसिरवाद दिया। श्री पहलाद जी के इस अपूर्व नयाय से उनकी इस धरम परायनता से तथा उनकी इस ब्रह्मन भक्ती से उनके सारे सामराजियों विशेश कर धार्मिक भारत वासियों में उनकी चोगनी कीर्थी बढ़ गई लोग कहने लगे कि ब्रह्मन देव भगवान बास्देव के परम भक्त पहलाद ने यह सुन्दर नयाय अपने सरूपा नूप ही किया है देट करसी पहलाद मैं जिस परकार सभी सदगुणों के समूव थे उसी परकार उनमें सर्व शंपत्तियों और समस्त गुणों का आधार भूत सील इवी पर्याप्त था उनके सील सुभावत था उनकी छी सील परायनता से सारा संसार उनके भसीबूत था और वे त्रैलोक के केश्वामी थे उनके ऐस्वर को देख मनश को कोन कहे देवगण भी लल्चाते थे जिस प्रकार देत्यराज हिरन कश्वपू के शमय अधरम पूर्ण अत्याचार के बल सारे दिगपाल और देवराज इंद्र हिरन कश्वपू के उसके आग्यान वर्ति और कठिन कारागार के बंदी थे उस प्रकार तो नहीं किन्त धर्म पूर्ण सुसिलता के द्वारा देत्यर्शी पहलाद के समय केवल दिगपाल और देवराज इंद्र ही नहीं प्रत्ता सारे संसार के मनुझ दनुझ और देवतागन उनके शील सभाव के कठिन बंदन में बंदे हुए मानो इस उक्ति को च खलू संती बहूनी प्रेम रज्युक्रत बंदन मन्यता अर्थात संसार में बंदन तो अनेक प्रकार के हैं किन्त प्रेम रूपी रशी का बंदन कुछ और ही है वह सबसे बड़ा है स्री पहलाजी के सासनकार में यद्यपी देवताओं को सरूपता कोई इसपस्ट कष्ट नहीं था उनके यग्यादी संबंदी अधिकार छीने नहीं गए थे और ना उनमें से किसी को पदच्चुत किया गया था फिर भी सारे संसार में परम भागवत पहलाद संबराट के समान ही नहीं देवताओं के समान नहीं प्रत्त था उन सबसे बढ़कर अपनी आराद्य देव के समान पूझे जाते थे ऐसा महत्व और ऐसी प्रतिष्टा देवराज इंद्र को कव सहन होने लगी और यह सब सुनकर भी इंद्र देव कप चुप रहने लगे देवराज इंद्र के हिर्द में दैत्तर सी श्री पहलाद का महत्व सूल के समान साल रहा था और उसके मिटाने के लिए बिप्रत्यक्ष नहीं किन्त गुप्त रूप से तरह तरह के उपाए सोच रहे थे एक दिन इसी अविप्राय से देवराज इंद्र अपनी आचार महर्ची गुरु ब्रहश्पती के पास गए अपने गुरुवर के चर्णों में साश्टांग प्रणाम किया और हात जोड़ कर रका है भगवन मैं आपकी सेवा में स्रेय जानने की इच्छा से आया हूँ किरपया आप मुझे अपने उपदे सामरत द्वारा स्रेत कल्यान का मार्ग बतलाईए देवराज इंद्र की बातें सुन गुरु ब्रहश्पती जी परम कल्यान कारी एवं मोक्ष पयोगी ग्यान का प्रतपादन करने लगे गुरु ब्रहश्पती जी ने कहा संसार में सभी प्राणियों के लिए मुक्ती का मार्ग ही सबसे अधिक स्रेय है परन्त देवराज इंद्र के मन में तो दोसरी ही बात थी अतहा गुरुवर की बातें सुनकर देवराज इंद्र ने कहा हे भगवन इस पारलोकिक मोक्ष से भी अधिक कल्यान दायक लोकिक और पारलोकिक दोनों के लिए कोई दूसरा मंगल मैं मार्ग है अत्वा नहीं देवराज इंद्र के प्रश्ण को सुन और उनके हार्दिक भावों को जानकर ब्रहस्पती जी ने कहा हे सुरराज इस विशे का विशेश प्रतपादन महर्शी सुक्राचार ही कर सकते हैं आत्यव आप उनहीं के पास जाए उनके उपदेश से आपको संतोस होगा और आपका म पंगल होगा स्वार्थ वस्देवराज इंद्र देत्यों के आचार महर्शी सुक्राचार जी के पास गए और सास्थांग प्रणाम करके बैठ गए श्री सुक्राचार के पूछने पर देवराज इंद्र ने अपना अभिप्राय प्रगट किया और महर्शी सुक्राचार त रहा है देवराज जिस विशे को आप जानते हैं उस विशे का विशेस ग्यान दैत्तर्सी पहलाद को है अतयव आप उन्हीं के पास जाएए वे आपका मनुरत पूर्ण करेंगे। पूछा कि हे दुजवर आपका सुब आगमन कैसे हुआ और क्या आग्या है ब्रहमण बेशदारी इंद्र ने कहा राजन मैं आपको ना केवल समराट किन्तो एक आदर्स पुरुष्ट था लोक और सास्तर का ग्याता इह लोक और परलोक कल्यान के मार का तत्वक्य समझाता हू अतयव आप मुझे उत्तम आचरनिय विशय के उपदेश की विक्षा दें यह मेरी प्रार्थना है ब्रहमण के बचनों को सुन पहला जी ने सासन संबंदी कार्णों की अधिकता के कारण अवकास भाव की बात कही किन्तो ब्रहमण के यह कहने के पर के जब आपको अवकास म समय मिलेगा तब और उतना ही उपदेश देने की गिरपा की जिएगा श्री पहला जी ने ब्रहमण की प्रार्थना स्विकार कर ली और उसी समय उसको ग्ञान तक्त्यों की शिक्षा दी ब्रहमण ने सिस्धर्म का ऐसा सुन्दर पालन और प्रदर्शन किया कि दैत्तरशी पहलाद का हिर्दय उसके प्रति बहुत ही सानुवूति पूर्ण हो गया। देत्र सी पहलाद को प्रिशन देखकर विप्रबेश धारी देवराज इंद्र ने सुवसर देख उनसे पूछा हे त्रैलोक के नाथ हे अर्मदन आपने किस प्रकार तीनों लोग के राज को किर्पया उसका वर्णन कीजिए विप्र के वचनों को सुनकर स्री पहलाद जी ने कहा हे विप्र मैं अपने प्रभुत का बास्त्व कारण तो स्वेम भी नहीं जानता किण्ट जिस आश्रन से मुझे प्रभुत प्राप्त करने में साहता मिली है आप से मैं उसका वर्णन क अपने तर्क वितर्क के द्वारा सुद्ध हिर्दै से मुझे सुक्राचार की नीती का ब्याख्यान सुनाते हैं और उसके अनसार मुझे चलने के लिए नियंत्रित करते हैं। मैं ब्रहम्णों के उपदेश के अनुसार सुक्र नीती के ही अनुसार चलता हूं। ब्रहम्णों की सदा सेवा करता हूं और कभी भूल कर भी ब्रहम्णों की निंदा नहीं करता। मैं क्रोध को जीते हुए हूं। इंद्रियों को बस में रखता हूं। जिस प्रकार मदमक्यां अपने छत्ते में यतन के साथ मदु इखटा करती हैं। उसी प्रकार ब्रहमण लोग जो बस्ता सासक हैं। मेरे ग्यान ब्रक्ष को अपने उसी प्रकार उपदेश अम्रत द्वारा सिंचन करते हैं। वे मुझे धर्मात्मा जितेंद्रिय जित अडली के मद्द्य चंद्रमा के समान सोभाइमान हो रहा हूं। आचार के कहे हुए सास्त्र के अनुसार कार करने में प्रवर्त हो जाना ही प्रत्वी अम्रत रूप सरूप है। और वही ज्यानोपदेश वस्तता मनिश्र का नेत्र रूप है। इस समय अधिक कुछ ना कहक मैं तुमसे केवल यही कहूंगा कि इह लोकिक और पारलोकिक स्रेय कल्यान प्राप्ति करने का एक उपाय एक ही है सील और सील प्राप्ति का उपाय है अद्रोह सर्वभूतेशु कर्मडामन सागिरा अनुग्रहश्य दानम्चा शीलमेता प्रसस्यते यदन्ने सामहिता नश्या दात्मना कर्म पौरुसं अपत्रपेत वायेना नाना तत्या कुरात्यकस्यना तत्कर्म तथा कुर्या देन स्यालक जेते संसदी अर्थात किसी प्राणी के प्रति द्रोह ना रखना मन बचन और करम से कभी किसी का अनिष्ट ना चाहना सब के प्रति क्रपा पून द्रष्टी रखना तथा दान सील होना ये तीन गुण सील के समस्त गुणों में स्रेष्ट हैं अपना कोई काम पूर्षार्थ जो दूसरे लोगों के लिए हित कर ना हो और जिसके दूसरों के समार सामने लज्जित होना पड़े उसे कभी ना करें हे विप्र सदा ऐसे कारे करने चाहिए जिन से सभाओं में भले आदमियों के बीच बड़ाई प्राप्त हो और लोग अच्छा माने विप्र की शिष्धर्म निष्टा से प्रसन होकर वक्त पहला जी ने और भी कहा और कहा क्या मानो भावी ने ही उनके मुक से कहलवा दिया हे विप्रवर तुमने मेरे साथ यतोचित गुरू शिष्षभाव को निवाया है अतयव मैं तुम पर प्रसन हूँ तुम पर इस समय जो कुछ मांगना चाहो मांग लो मैं तुमको मनुवान्चित वर देने के लिए तयार हूँ इसमें संदेह नहीं है श्री पहलाज जी के बचनों को सुनकर देवराज इंद्र मन ही मन बड़े ही प्रसन हुए और उनसे कहा हे दैत्यर्शी आपकी प्रसंसा में कहां तक करूँ आपके समान उदारदानी संसार में कोई नहीं है राजन यदे आप मेरी इच्छा के अनसार बर देना चाहते हो तो किर्पया देजिए मैंने अपने मन में बर मांग लिया है श्री पहला जी ने कहा एव मस्तु दिया बर दान प्राप्त करने पर विप्र बेशधारी इंदर ने कहा कि हे देवेश्वर मेरी इच्छा आपके सील लेने की है किर्पया आप मुझे अपना सील देजिए श्री पहला जी के हिर्दय में इस बनर बर आचना से भय उत्पन हुआ वे इसका कारण नहीं जान सके और या देखे कि या चाक साधरन ब्रहमण नहीं कोई तेजस्वी पुरुष है बड़े बिश्मे को प्राप्त हुए किन्त वे बचन दे चुके थे अतहा वर देना पुरत होकर चले गए समराट पहलाद को चिंता सी लदेख सारी राजसवा में सन्नाटा सा चाग रहा है चारों और नीरव उदासींता चा रही है इसी बीच में दैतर्सी के सरीर से तेजो मै बिग्रय युक्त एक महा पुरुष चाया के रूप में प्रगट हुआ उस मैं सील हूँ आपने मुझे परित्या किया है अतयव जाता हूँ और जिस अपनी निकटस्त सिस्ष को आपने दिया है अव मैं उसी के सरीर में निवास करूँगा इतना कहकर वा तेजो मैं सरीरधारी सील अंतरध्यान हो गया और जाकर देवराज के सरीर में प्रविष्ट ह जाने पर उसी प्रकार का तेजो मैं पुरुष्ट पहलाज जी के सरीर से फिर छाया की समान प्रगट हुआ पहलाज जी के पूछने पर उसने कहा कि मैं धर्म हूँ हे राजन मैं सील का अनुगामी हूँ जहां सील नहीं रहता वहां मैं नहीं रह सकता अतयव आपका सील जह वैसे ही धर्म की मूर्ती अंतिर ध्यान हुई वैसे ही उसी प्रकार की किन्त उससे भी अधिक तेजों में तीसरी मूर्ती प्रगट हुई और स्री पहला जी के पूछने पर उसने भी उत्तर दिया कि हे राजन मैं सत्य हूँ आपके सरीर को धर्म ने परित्या कर दिया है अतय मैं भी आपके सरीर में नहीं रह सकता क्योंकि मैं वही रहता हूँ जहां धर्म का निवास होता है अब मैं भी धर्म के साथ उसी दुझवर के सरीर में जाकर वास करूंगा इतना कहकर सत्य भी धर्म का अनुगामी हुआ सत्य के अंतिर्धान होने पर स्री पहलाज जी के सरीर से उसी प्रकार की तेजो मैं एक चौथी मूर्ती प्रकट हुई जो देखने में बड़ी वलसालनी प्रतीत होती थी पूछने पर उसने कहा हे पहलाज मैं ब्रत हूँ जहां सत्य रहता है वहां मैं ही रहता हूँ ब्रत के सत्य अनुगामी होने पर स्री पहलाज जी के सरीर से एक महासब्द हुआ जिसने पूछने पर कहा मैं बल हूँ ब्रत जहां जाता है मैं भी वही गमन करता हूँ इतना कहकर बल भी ब्रत का अनुगामी हुआ अन्त में पहलाज जी के सरीर से एक तेजो मई देवी भी प्रवत हुई और पहलाज जी के पूछने पर उसने कहा कि सत्य पराक्रमी बीर वर दैत्तिराज मैं स्री हूँ और सदा तुम्हारे सरीर में निवास करती थी इस समय तुम्हारे सरीर से वला चला गया है अत्यम मैं भी जाती हूँ क्योंकि मैं सदा बल की ही अनुगामनी हुआ करती हूँ स्री जी के ऐसे बचन सुनकर स्री पहलाज जी के हिर्दय में एक प्रकार का भय सा उत्पन हुआ और उसने उस तेजो मैं मूर्ती से पूछा कि हे कम लाए तुम्ही सत्य ब्रतधारनी तीनों लोग की परमेशरी देवी हो तुम मुझे को छोड़ कर कहां जा रही हो तुम सरवग्य और जगत जननी हो क्या तुम मुझे को यह बतलाने की किर्पा करोगी कि वे दुजवर जिनोंने शिश्य तत्तो ग्रहन कर मुझे सील की विक्षा मांगी थी वो कौन थे श्री लक्ष्मी जी कहने लगी है राजन जो दुजवर के वेश में तुम्हारे निकट सिक्षित हुए थे वे देवराज इंद्र हैं तीनों लोक में तुम्हारा जो कुछ ऐस्वरे था उन्होंने सील के रूप में उस सब को तुम से मांग लिया है धर्मग्या तुमने सील के सहारे ही तीनों लोक में विजय प्राप्त की थी तीनों लोकों को बस में किया था सुर राज ने इस मरम को जानकर तुम्हारे उस सील वर याचना के रूप में हरन किया है हे महा बुद्धमान पहलाद सारे एस्वरे का मूल सील ही है धर्म सत्य वरत और वल मैं सभी सील हीन के अधिन हूँ जहां सील नहीं वहां हम लोगों का निवास कभी हो ही नहीं सकता इस प्रकार सील धर्म सत्य वरत वल और लक्षमी सव के सव दैत्तरशी पहलाद से अलग हो गए और दैत्तरशी पहलाद का सारा विसाद मिट गया और वे उदासीन भाव से निर्जन सगनवन में जाकर परमपुनीत नैमी सारण के समीप अपने आराद्य देव भगवान वि चरणों में चित लगाकर आनंद मगन होकर रहने लगे जिस समय चल से देवराज इंदर ने सत्य वरत पहलाद के ऐस्वरे को अपरण किया था जिस समय कपट विप्रवेश बनाकर इंदर ने दैत्तरशी पहलाद के सील की याचना करके उनको ठहगा था और जिस समय तीनों लोक के अदिश्वर परम भागवत पहलाद को छणबर में बिखारी बना दिया था उस समय का द्रश्य लोकिक द्रश्टी से बड़ा करणा पूर्ण था देवराज इंद्र द्वारा पहलाद के इस प्रकार चले जाने की तुलना हम राजा बली के बामन भगवान द्वारा चले जाने से भी नहीं कर सकते इसमें संदेह नहीं के इंद्र और भगवान बामन एक ही माता और पिता से उत्पन हुए और कार भी उनके इस सम्मंद में एक ही से हुए भगवान बामन ने राजा बली से छल द्वारा उनके सारे एसर को छीन लिया देवराज इंद्र को समर बना दिया था किन्तो उसके बदले में भगवान बामन ने जो कुछ राजा बली को दिया था उनके सारे एस्वर के मूल से कहीं अधिक मूलिवान था भगवान बामन ने छलके बदले अपने भक्त राजा बली को पाताल में भेज कर नित्त ही प्रातहकाल अपने बामन रूप का दर्सन देने का जो निश्चय किया था उसने राजा वली के राज्य चुत होने के दुख को एकदम मिटा दिया था किन्तो परम भागवत पहलाद को इंद्र ने जिस प्रकार राजा से रंक बनाया दिया था उस चल के बदले में तपो भूमी में राज्य चुत पहलाद को देखने और उनके एसर का अपरहत एसर का इसमन दिला कर उनके चित को दुखाने का जो प्रयत्न किया था वह नितांत निंदनिय तो नहीं तो कम से कम देवराज के लिए भगवान बामन के जेठे भाई के लिए कभी प्रसंसनिय नहीं का आ जा सकता यह सब हुआ परंत देथतरसी पहलाद ने विप्र रूपधारी देवराज इंद्र के द्वारा अपने एसर के अपरहन को भगवान की परमकृपा मान कर निश्प्रिय भाव से त्याग को स्विकार कर लिया उनको भगवान के ये बचन इस्मरण हुआए कि ये स्याहम ग्रहना मिहरिस्य तद्वनम सनई अर्थात जिस पर हम प्रसंन होते हैं उसका धन एसर धीरे धीरे अपरण कर लेते हैं देतर्सी पहलाद तपस्षी पहलाद के रूप में दुखी नहीं प्रतुता परम प्रसंन हैं अपने अराद देव भगवान लक्ष्मी नाराण के अनुचिंतन में सदा सलगन रहते हैं तपस्षी स्री पहलाद की अवस्ता देखने के लिए एक दिन उनके समीप देवराज इंद्र कपटी विप्र रूप से नहीं अपने असली रूप से फिर आ पहुँचे तप भुमी में तपस्षी पहलाद फल की अवलासा से सून्य पापहीन निरालसी निरहंकारी सत्गुणालंबी सम्व दम आदी गुणों में अनुरक्त और इस्तुती निंदा में इंद्धी रखते हुए जितेंद्रिय होकर रहते थे रात दिन सास्तरान वसीलन करते हुए वे एकांत में बैठ समस्त इस्थावर जंगम रूपी संसार की उत्पत्ति और प्रले के कारण सरूप परमात्मा का ध्यान करते थे कभी अप्रिय विशय में कृद्ध और प्रिय अस्या के इस मंत्र के उपासक थे अडो रडियान महतो महियान का जिन्होंने पूर ग्यान प्राप्त किया था एकांत में बैठे हुए ऐसे तपसी पहलाद के समीव जाकर उनकी बुद्धी की परिक्षा करने की इच्छा से देवराज इंद्र ने कहा कि है पहलाद इस लोक में जिन गुणों के रहने किसे लोगों के बीच पुरुष सबसे अधिक प्रसिस्तिर होते हैं वे सब इस्तिर गुण आप में बिद्धिमान हैं और आपकी बुद्धी बालक के सद्रश राग द्वेश से रहित दिखलाई पड़ती है बतलाइए आप आत्मा का मनन करते क्या कारण है हे द्यत्यवंस प्रशूद पहलाद आप बुद्धी लाव अत्वा संतोस ही से अपनी बिपत्ती को देख कर भी कैसे स्वस्त चित हो रहे हैं देवराज इंद्र के इस प्रकार बचनों को सुनकर धैर शाली तपस्षी पहलाद ने जो उत्तर दिया वह सर्व उनी के अनुरूप था तपस्षी पहला जी कहने लगे हे देवराज इंद्र जो लोग जीवों की प्रवर्ति और निब्रति की गती को नहीं जानते अर्थाद पुरुषों के भोग और अपवर्ग शाधन के निमित अनलोग प्रतलोग प्रणाम साली मूल पकरती में जने आत्म भिन ज्यान नहीं है आत्मा में बुद्धी धरम कर्तित भोकित्व आदी आरोपित करने वाले उन पुर्षों की बुद्धी मूरता के कारण इस्तंबित होती है परंत जिसे चीव और ब्रह्म में यथार्थ रूप से एक तत्त्य का ज्यान है उसकी बुद्धी इस्त भाव और अभाव रूप सभी पदार्थ सुभाव ही से प्रवर्त और निब्रत होते रहते हैं अर्थात जैसे बश्रा उत्पन होने के पहले ही गौओं के रुद्रपूरित इस्तनों में दूद उत्पन हो जाता है उस समय उसके प्रवर्तक बातसल भाव के ना रहने पर जैसे सुभाव की दूद की उत्पत्ति होती है ठीक वैसे ही सभी पदार्थ सुभाव ही की उत्पन होते हैं उनकी उत्पत्ति में किसी प्रवर्तक की अपेक्षा नहीं होती इसलिए अकारता होने से आत्मा के लिए भोग और मोक्ष रूप पुरसार्थ का भी कोई प्रयो तब उसका प्रकित तत्तु भी सिद्ध नहीं होता। उसके स्वयम अकर्ता होने होते हुए भी अविध्या के कारण अहंकार की स्पूर्ति होती रहती है। प्रकित किये हुए सवयकार अवसही सिद्ध होने चाहिए और उसको कभी पराभूत विफल मनुरत ना होना चाहिए। हो जाता है और इस्ट होते होते रुक जाता है और किनी किनी लोगों को परम सुन्दर और अत्यंत बुद्धिमान होने पर भी अत्यंत कुरूप और अल्प बुद्धि के लोगों से धन आदी लाब की इच्छा रहती है। हे देवराज इंद्र इस प्रकार जबके सब सुवासो गुण सुभाव से ही प्रेरित होकर पुर्शों में बिनिष्ट होते हैं तो मैं सुखी हूँ, मैं करता हूँ, मैं भोगता हूँ, इत्याद अभिवान करने का कुछ भी कारण नहीं है। सुख दुख आदी सभी विसे सुभाविक हुआ करते हैं, अतैव सुख से प्रसन और दुख से अप्रसन होने का कोई कारण नहीं है, हे सुरेश्वर मेरे विचार से तो मुक्ति और आत्म ज्यान भी सुभाव से स्वतंत्र नहीं है। इस लोग में सुभासु फलका भोगवी कर्म जनित ही है, इसे सब लोग सुविकार करते हैं, अतैव अम मैं सभी कर्मों का सेश विवरन कहता हूं, सुनो। आदी वरन गोन बस्त्र की विचेत्रता में कारण होते हैं, बैसे ही सुभाव ही मनुष्य आदी प्राणियों के जन्म आदी का कारण है। जो पुरुष धर्मा धर्म आधी समस्त बिकारों को जानते हैं और त्रगुण मई प्रकर्टी से परे उपादान प्रकर्टी अर्थात प्रभ ब्रह्म को नहीं जानते उन करम प्रधान एवं भेद दर्शी पुर्षों को ही मूरता से डरता हुआ करती है पर जो अधिष्ठान सरूप पराप्रकर्टी का ही अवलोकन करते हैं उनमें जड़ता नहीं होती जिनोंने सवी पदार्थों को निश्य रूप से ही सभाव से उत्पन हुए जाना है दर्प और अभिमान उनका कुछ भी नहीं कर सकता हे देवेंद्र मैं सर्वधर्म विधी और सर्वभूतों के अनितत्य को विशेश रूप से जानता हुआ हुँ शरूप इस्तिती से कभी बिचलित नहीं होता इसी से जीवों की उत्पत्ति और मिनास के परमकारण परब्रह्म परमात्मा को देखता हूँ हे सुक्र जो मनुश सुद्ध बुद्धी जितिंद्रिय परितरप्त और बासना रहत होकर सब विशियों को अब्या आत्म सरूप देखते हैं उन्हें संसार में कहीं कुछ भी कष्ट नहीं है जगत जननी प्रकरती और धर्मा धर्म के फल सरूप उसके बिकार सुख दुख आदी मुझे न परीती है न द्वेश इस समय में किसी को भी नहीं अपना फुसत्त्रू देखता हूँ और ना किसी को पुत्र मित्र कलत्र आदी की भांती ममता करने योगी ही देखता हूँ हे इंद्र मैं ना कभी सुर्गे की कामना करता हूँ ना पाताल की और ना मरत्लोग की मैं ऐसा नहीं के सकता कि ज्ञान के विशह में सरूप उप ज्ञान में अर्थाद बुधी टत्त्त्मे और आत्म सरूप चदात्मा में कुछ सुख नहीं है आत्मा धर्मा धर्म और उसके फल सरूप सुख दुख का आसरे नहीं है और इसलिए मैं कुछ कामना नहीं करता प्रतुता सब कुछ मानता हुआ भी मैं केवल ज्ञान से त्रप्ती लाव कर कामना रहित हो यहां आनंद पूरवक निवास करता हूँ इतनी फटकार सुनने के बाद देवराज इंद्र को हमारे चरित्र नायक परंभागवत्त पश्री पहलाद के बास्तविक शरूप का ज्ञान हुआ और उन्होंने लज्जत होकर बड़े ही विनीत भाव से पूछा कि एने शाल अभ्यते प्रग्या ये नसान तिर भाव प्यते ब्रब्रोही तम पायम में सम्यक पहलाद प्रच्छत अर्थात है पहलाद आपकी सद्रश ग्यान बुद्धी और शांती जिस उपाय से प्राप्त हो सकती है किरपया वह उपाय मुझसे भलिमात कहिए स्री पहला जी ने देवराज इंद्र के वचनों को सुनकर कहा कि हे सुरराज सरलता सावधानता इंद्रिय दमन बुद्धी की प्रशनता निर्मलता और ब्रद्धों की सेवा से पुरुष परम पद रूप मोक्ष को प्राप्त हो किते हैं वे सब गुन अत्वा दो सुभावे की हैं तपस्वी पहलाद के तत्त में बचनों को सुनकर तथा अपने कुटिलता इंद्रिय लोलुपता आदी दुरुगनों को इस्मरण कर देवराज इंद्र बड़े ही लज्जित हुए उन्होंने अपने किये हुए पहलाद के प्रत किये हुए कपट ब्यवहार के लिए उन्हें छमाया आचना की और कहा कि है तपश्वी पहलाद मैंने चल से जिस सील को आप से अपरहन किया था उसको आप ग्रहन करें मैं प्रसनता पूर्वक उसे आपकी सेवा में इस ज्ञान सिक्षा की गुरुदक्षना में समर एक बार स्वर्ग पधारने की किरपा करें देवराज इंद्र परशनता पूर्वक तपश्वी पहलाद को सील संपन कर उनक्रे विदाहो अपनी अम्राबरीपुरी को बापस लोट गए और तपश्वी पहलाद ने राजधानी हिरंडपुर की और प्रस्थान किया दैत्यर पहलाद के हिर्दय में एक ही एक खटकने की बात थी कि वे अपने चचा हिरंड्याक्ष के पुत्रों को भी राज का अत्रयाधकारी समझते थे और अपने पुत्र गविष्टी तथा बिरोचन को भी सासन सूत्र के चलाने के योग समझते थे किंतवे सिंता में रहते थे कि उनके बारंबार उपदिश देने एवं समुचित सिक्षा देने पर भाईयों लड़कों तथा बतिजों से ऐसा कोई न था जो दैत्तर सी पहलाद के सुभाव के अनुसार दुझ देवताओं का भकते एवं भगवान विष्णु का उपासक ह जितने भाई वतिजे थे जितने पुत्र थे सबके सब अपनी जाती के सुभावान रूप थे और सबके आंतरिक भाव कूरे पूरे आस्वरी थे तथा वे अपने भाव के अनुसार भगवान शंकर के उपासक थे विप्रवेश धारी इंद्र के द्वारा शील अपरहन से राज्य चुत होने के समय देत्यर्शी पहलाद की त्याग ब्रत्ती और भी बढ़ गई थी और वह त्याग ब्रत्ती शील के और समस्त सामराज के पुनव प्राप्त होने से भी कम नहीं हुई अतयव तपोवन से लोटकर द्यत्यर्शी पहलाद ने फिर से राजवार उपने उपर रखते हुए उस ममत को नहीं रखा फिर भी भगवद्वन बांधक जानकर वे राजवार से सरवदा दूर ही रहना चाहते थे अतयव उन्होंने अपने चचेरे भाई अंदक की अनमती से सारे सामराज को अपने भाईयों तथा पुत्रों में विवाज़त कर दिया तथा उन सब पर एकाद पत्ते रखा राजकुमार बिरोचन का अर्थाद सामराज का उत्तरादिकार बिरोचन को सौंपा और इस प्रकार राज़पाद सब को सौंपकर परम भागवत द्यत्तरसी पहलाद ने तपो भूमी में जाकर भक्तियों करने का निश्य किया उनके इस निश्य से उनकी छाया सरूप पति ब्रत पत्नी सुवर्णा बहुत घवडाई और उसने भी उनके साथ तपो भूमी मे जाने की इच्छा प्रगट की तिन्तो त्यागी पहलाद ने ऐसा करना उसे तरही समझा उन्होंने समझा बुजा कर सुवर्णा को पुत्रों की देखवाल करने के लिए हिरन पुर में ही रहने के लिए राजी कर लिया द्यत्तरसी पहलाद अकेले ही तपो भूमी नेमी सार जान को चले गए और वहीं वे अपना अंतिम जीवन भगवत इसमरण में बिताने लगे जो महापुरुष बाल काल में योगी था त्याकी मूर्ती था और संसार के इत्यास में बाल जीवन का आदती आदर्स था युवा अवस्ता में सामराज के पद पर रहकर भी जो सांत और दांत था एक श्त्रीवत्ती एक नारी ब्रमचारी था तथा आतंक एवं अत्याचार से नहीं अपने सील सौंदर से तीनों लोक का प्रभू था जिसने कारागार में नहीं प्रेमगार में भी सभी दिखपालों और देवराज इंद्र को भी अपने बसीवूत कर रखा और जो तीनों लोक का स्वामी और सरवाद पत्ति का पात्र था वही पहलाद इन सब बातों के होने पर भी पद्म पत्रवत राज लक्षमी से निर्पेल भगवद भक्ती में मगन था और राजा धिराज कहलाने तथा तपस्वी के भेश में तपो भूमी के निवास करने को समान समझता था वही महापुरुष यदि भगवान के उपदेश अनुसार ब्रद्धा वस्ता में त्यागी बन तपो भूमी में जावसे तो कोई आशर की बात नहीं जो मनुस्य गरवाधान के समय से ही ओम नमो नाराय नाय इस मंत्र का जाप करते करके नारत द्वारा अव जाने अगनी में जलाय जाने बिसके पिलाय जाने और सांपों के द्वारा कटवाय जाने से ली जा चुकी थी एक बार नहीं बारम बार समुद्र तटपर रासवा में नारण की युद्ध में और ना जाने कितनी बार भगवान के साक्षा दर्सन और बर्दान मिल चुके थ उस परम पावन पहलाद का ब्रद्धा वस्ता में योगी राजवन तपो भूमी में निवास करना सुभाव की ही था। अचरज की बात थी तो केवल यही की परम दयालू करुणा बरुणा लेने अपने ऐसे परम भागवत को इतने अधिक दिनों तक इस मृत्य लोक में किसी ना किसी रूप और किसी ना किसी अवस्ता में अपने अच्छुन कैंकर से दूर रखा। दैत्यर्शी पहलाद भक्ती योग में लीन तपो भूमी में रहते थे और ना जाने कितने त्यागी महात्मा और बिद्ध्वान ब्रहमण उनके शमीप जाते एवं भगवत भक्ती के अनन्य अता के आनन्द का अनभव करते थे। उधर त्याग मूर्ती पहला तपो भूमी भक्तियों की आरादना कर रहे थे और इधर देत राज विरोचन के सासन का समय बीत गया एवं उसके सुपुत्र परम प्रतापी राजा बली का सासन का ला गया राजा बली ने अपनी धार्मिक्ता और प्रताप से अपने सामराज्य का इतना प्रववशाली बनाया कि चारों और उनकी प्रसंसा ही प्रसंसा सुनाई पढ़ने लगी इसे पीच में देवराज इंद्र के भी बुरे दिन आ गए और उन्होंने महर्शी दुरवासा का साप हो गया साप के प्रवाव और अपने प्रवल पराक्रम से राजा बली ने इंद्र आसन पर अपना अधिकार जमा लिया और यहां का सासन मंत्रियों को सौप अपना निवास स्वर्ग की अमरावती पूरी में रखा स्वर्ग के सिंगहासन पर राजा बली राज करने लगे और देवराज इंद्र तथा उनके अधिकारी अनन्यान्य देवगन मारे वारे फिडने लगे साप का समय अभी समाप्त नहीं हुआ था अत्यव देवी सक्ती की रक्षा करने वाले दयालो भगवान विश्नुवी चुप चाप यह तमासा देखते थे स्वरग के सिंगहासन पर विराजमान परम प्रतापी राजा धिराज राजा वली अपने पुराने मंत्रियों से विशेश कर महर सी सुक्राचार से अपने पितामहा देथ तरसी पहलाद की अन्पम ग्यान गर्मा की प्रसंसा सुना करते थे और उनकी अलोकिक भगवत भक्तित था उनके त्याक की महिमा सुन कर वे उनके चरणों के दरसनों के लिए उतकंटे तो उटते थे एक दिन राजा बली ने महर सी सुक्राचार जी से प्रार्थना की कि यदे आप हमारे पितामह के दरसन हमें एक बार करा दें तो बड़ी करपा हो दयालु स्री सुक्राचार जी ने राजा बली की प्रार्थना को सुईकार कर लिया और प्रसंगवस तपो भूमी में जाकर उन्होंने पहला जी से उनके पोत्र की सारी कथा और उनकी प्रार्थना कैसुनाई स्री पहला जी संसार से नाता तोड़ चुके थे उनकी द्रश्टी में या तो उनका कोई पुत्र पुत्र था ही नहीं था या सभी पुत्र पुत्र उनी के थे किन्तो आचार चरणों का वे बड़ा आदर करते थे और वे अपनी सरीर के रहते उनकी आज्या टालना उच्छत नहीं समझते थे अतेव त्याग और विरागी होने पर भी पहलाद ने उनकी आज्या माली शुक्राचार जी के आज्या के उनसार वे एक दिन स्वर्ग की अमरावती जा पहुँचे पूज चरण तपस्षी भेशधारी पितामह पहलाद को देखकर राजा बली ने शिंगासन से उठकर उनके चरणों में साश्टांग प्रणाम किया और आग्रह पूर्वक उनको अपने शिंगासन पर बिठाया राजा बली ने हाज जोड कर कहा हे पूज चरण पितामह जी आज मेरे सौभागी की शीमा नहीं आज मैं आपके चरणों के दर्सन से क्रत क्रत हो गया हूँ आचार पिर ने चरवल से आप से चील सिक्षा विक्षा मांग आपको राजच चुत किया था यह बात मेरे हिर्दे में सूल सी साल रही है किन्तो मैंने तीनों लोगों के आदेपत्त को राजधरम के अनुशार अपनी बाहु वलता था आपके आसिरवात से प्राप्त किया और आपके चरणों की सेवा कर अपने जीवन को सफल बनाऊं देवराज इंद्र भी आपको फिर भी इसी सिंगाशन पर आसिन देखें यह मेरी आंतरिक कामना है राजा बली की प्रेम भरी बातें सुनकर योगी राज पहलाद ने हसकर कहा कि वत्स बेरोचन तुमने जो कुछ क पहले ही ठीक है किन्त मेरे लिए ठीक नहीं मैंने बहुत दिनों तक राज किया है मेरी वासना और राज करने की नहीं है मुझे देवराज इंद्र के कपट विवार का कुछ भी ध्धान नहीं है और उन्होंने स्वेम अपने की वह विवार के लिए छमा मांग ली है मेरे सा अतिक जीवन का लक्ष कभी ऐसा नहीं था कि किसी को सत्रू मान कर उससे बदला लेने की इच्छा करूँ पिर भी अवो तो मेरी दरश्टी तुम और सुराज दोनों ही समान हो दोनों ही पर मेरा समान प्रेम और मानम ममत्त है आतेव तुम राज्य करो किंत चत्रवर के पालक क साथ राज्य करो राज्य मत्से सदा बिरक्त रहो भगवान तुम्हारा मंगल करेंगे इसी बीच में महर्शी सुक्रा चार जी भी जा पहुँचे और उनके अनरोध से योगी राज पहलाद ने अपने पौत्र राजा बली को राज धर्म का स्वम्श्ट उपदेश दिया और ब्रहमनों को ढूंढ कर प्रति दिन उनका आदरसतकार और भरण पोषण करें तथा यतोचित रक्षण करें लोग और परलोग में दोनों ही यही कार शवसे अधिक कल्यान कारकें राजा को चाहिए कि धर्म के अनुसार चारों वर्ण और चारों आस्रमों का यतोचित पालन करें वर्ण पेवलव एवं आस्रम पेवलव ना होने दे राजा का सवसे परमधर्म प्रजा रंजन अते प्रजा में संतोस बना रहे राज भक्ती बनी रहे तथा राजा प्रजा का सादू संबंद बना रहे इसके लिए सदे प्रयतन शील रहना चाहिए ड्रस उपदेशा मिरत को जबान कर राजा बली परमानन्दित हो गए राजा बली से बेदा हो योगराज पहलाद कुना अपनी तपो भुमी को गए और वहीं भगवत चरनारविंद के अनुचिंतन में समादी लगा कर बैठ गए उनके चले जाने पर स्वर्ग में चारों और उनकी प्रसंसा होने लगे धीरे धीरे वहा समय भी आ गया जबकि देवराज इंद्र के साप का समय ब्यतीत हो गया देवराज का प्रताब बढ़ने लगा और देत्यों का बल घटने लगा राजा बली को अब सगुन होने लगे यह सब दसा देखकर राजा बली बड़े चिंतित हुए इसी चिंता से ग्रिस्त राजा बली एक दिन अपने पितामह की सेवा में तपो भूमी में जा पहुँचे स्री पहला जी समादी लगाए हुए बैठे थे राजा बली ने जाकर साश्ठांग प्रणाम किया और पहला जी के कुसल प्रश्न पूछने पर हाद जोड़कर घबड़ाए हुए चित्त से कहा पूज आचार चरण मुझे आजकल बहुत बुरे बुरे श्वपन दीख रहे हैं और देश में चारों और भात भात के दिव्या आंतरिक शता भौतिक अफसगुन और उत्पात हो रहे हैं इतना ही नहीं हर तरह से देवताओं का प्रभुत बढ़ रहा है दैत्तियों का बल प्राक्रम धीरे धीरे घट रहा है इन सब का कल्यान मेरी समझ में नहीं आता अत्यव मुझे बड़ी चिंता हो रही है मैं आपकी सेवा में आया हूँ अवस्य ही आप अपने योगवल से इनके कारणों को जानते होंगे मुझे बतलाने की किरपा करें योगी राज पहलाद अपने गोई योगवल से बर्तमान और भविशे सारा वहाल जानकर राजा बली से कहा हे बिरोचन बली इस समय देवताओं की उन्नती और देत्यों की अवनती के कारण तुम ही हो तुमने तीनों लोग को जीत समस्त देवताओं को अपने अपने पदों से चुत कर स्वेम उ उन्न की रक्षा के लिए अधिती के गर्व से अवतार लेना निश्य किया है वे बामन रूप से अवतार ले देवताओं के अधिकारों की रक्षा करेंगे जिससे देत्यों को अपनी करनी का फल मिलेगा इसी भावी के एक प्रकासनार थी तुम्हें बुरे स्वपनों और तुम्हारे सामराज्य में अब सगुन एवं उत्पात होने लगे हैं अभी समय है तुम सावधान हो देत्यों की रक्षा का उपाय कर सकते हो जैत्यराजवली योगी राज पहलाद की हित्पून सत्ते बातां को सुन बहुत ही घबडाया भावी बस उनकी बुद्धी नश्ट हो रही थी उसने क्रोध के आविश में कहा है आरिचरण आप कैसी बातीं कर रहे हैं यदि देवताओं की रक्षा करने में विश्णू समर होते तो अव तक भी क्यों चुप रहते ना जाने कितनी बार हमारे असुर वीरों ने देवताओं को सताया है और उनसे अपने जाती गत्वेर का बदला लिया है परन तो ना कहीं विश्णू आये और ना परंपिता ब्रह्मा अब इस समय भगवान विश्णू आवेंगे त शमाल लगी उनके सात्य किर्दे में नाटक वत्व क्रोध आ गया और फिर भी उन्होंने सांत स्वाव से कहा रे मूड विरोचान तू उस करुणा वढ़ना लेकिन इंदा कर अपनी जिहुआ को कलशित क्यों कर रहा है मैं जानता हूं कि भावी प्रवल है वह टलने वाली नहीं अतेव तेरी बुद्धि नष्ट हो गई है अज तू जैसा करेगा वैसा तुझ को फल मिलेगा किन्तो मेरे सामने भगवान की निंदा कर मेरे हिर्दय को कष्ट ना दे जा तू सीख ग्री चला जा यहां से तेरा कुछ काम नहीं है योगी राज के साप तुल्ले वच जी के बचनों को अपने आचरण से दिखलाया जिनके प्रिया ना राम बैदेही तजिये ताहे कोटि बैरी सम्यद्यपि परम सनेही बारंबार की प्रार्थना पर भी जब योगी राज पहलाद ने उनकी और आँक उठा कर नहीं देखा तब राजा बली असफल मनोरत हो अ उनके बापस जाने पर पहलाद जी अपने पापों में प्राष्चित स्वरूप हर कीर्थन करने लगे स्री पहलाद जी ने विचार किया कि ना केवलं यो महतो पभासते स्रणोते तस्मा दपयस पाप भाग अर्थात जो बड़ों की निंदा करता है केवल वही नहीं प्रत हिर्दे में बड़ी गिलानी हुई और राजा बली के प्रत जो उनके पहले सुंदर भाव थे वे जाते रहे जिस महापुरस ने बालपन में अपने प्रतावी पिता के मुख से भी भगवन निंदार सुनना और चुप रहना उचित नहीं समझा था वह अपने पौत्र के और जो योगी राज पहलाद ने कहा था देवताओं की रक्षा के लिए नहीं देवी संपदा की रक्षा के लिए और राजा बली के राज्य परण के लिए नहीं प्रत तहा आसरी भाव और सक्ति को मिटा कर स्रष्टी की प्राकरतिकता को कायम रखने के लिए भगवान ने अधिती के गरुशी बामन अवतार ले राजा बली के सारे एस्वर्य और प्रभुत को छण भर में दान के लिए रूप में ले लिया और राजा बली ना केवल राजा से रंक बन गए किन्तो राजा धिरास से भगवान बामन के बंदी बन गए जब राजा बली को भगवान बामन ने बंदी किया तब उनको फिर अपने पिता महरा राजा पहलाद नहीं भक्त गर्ण योगी राज पहलाद का श्मरन आया और उन्होंने त्राह माम त्राह माम त्राह माम कहकर उनको भुकारा योगी राज पहला तो दिब्विदरष्टी वाले थे उन्होंने देखा कि अब राजा बली को अपने पापों का फल मिल गया और उसका हिर्द अनुपात रूपी प्राश्चित द्वारा सुद्ध हो गया है उनके अविमान का मद लोप हो गया तब वे फिर पौत्र की रक रक्षा के लिए और भगवान बामन की अपूर मुर्ती के दर्सन के लिए वहीं जाप पहुंचे जहां भगवान बामन ने अपने दाता राजा बली को बंदी बना रखा था योगी राज परम भागवत पहलाद के अन्रोथ से राजा बली बंदन से मुक्त किये गए यह को दाता को बंदन से चुड़ाते हैं तो एक साधरन बात है हाँ राजा बली को पाताल का राज और भावी मनमंतर में इंद्रपद दिलाने का असरे एक असरज की बात ही कही जा सकती है और वह इसलिए कि जिस पद के दुरपयोग करने के कारण भगवान को बामन रूप धरन क पैसर बिकारी बनना पड़ा और एक दानी राज़ राज obviously छीनना पड़ा उसी को फिर वफद देने का बादा और वह भी थोड़े काल के के लिए नहीं एकısर चत्रय के लिए एक मनमंतर के लिए ऐस शर कारक है महा इस शर कारक है इतना ही नहीं स्री पहलाद की किरपा से राजा बली को जो एक तीसरी अलब विबस्तु मिली वह सरश्टी के आरम से आज तक के इतिहास में एक अबूर्ब बात है यह पाताल में नित प्राताकाल भगवान अपने उसी बामन रूप से राजा बली को उनके द्वार ही पर जाकर दरसंदिया करेंगे यह तीसरी बात सबसे बड़ी और सबसे अधिक अचरज की है किन्त जिन भगवान की लीला आशर मई है और जिनकी नहतुकी कृपा प्रशिद है और जिनकी भक्त वतसलता एवं भक्ती महिमा से न जाने कितने पौराने को पाख्यान भरे पड़े हैं उनके लिए कोई अचर इनकी अदबुत माया देखत बने भने को असे का बेसेस पार नहीं पाया राजा बली का अविमान जब सांत हुआ तब उनको भगवान के दर्सन हुए और रुष्ट हुए उनके पितामा फिर संतुष्ट हुए संसार में पहलाद की कृपा से राजा बली का यस चारों और फैल गया और देथ राज राजा बली जो किसी समय भगवान विष्णु को देवताओं का पक्षिपाती अपने से निर्मल तथा परभ्रम परमात्मा नहीं एक ब्यक्ति विशिश समझते थे वे ही राजा बली भ भाव उत्पन हुआ कि जब तक यह सरीर बना रहेगा तव तक देथ कुल का नाता छूट नहीं सकता और देथ कुल में हमारे ही पुत्र पात्रों एवं प्रपात्रों ना जाने कैसे कैसे आसरी भाव के प्राणी उत्पन हैं और भविश में होते रहेंगे वे उत्पात से विरत ना होंगे और उत्पाती प्राणियों पर विपत्ती का आना सुभाविक है जब विपत्ती में पढ़ेंगे तव हमारा इस्मरण ही करेंगे इस प्रकार हमको संसार त्यागी होकर भी बारं बार देत्य कुल सरान संगी होना पड़ेगा एवं अपने आराद देव भागवत योगी राज पहलाद ने अपनी जीवन लिला समाप्त की और भक्तियों के द्वारावे अपने अराद देव भगवान विष्णु के वरणांतीत सांतिमे वैकुंट धाम को पधारे एवं अपनी परंबावनी कथा को चरंकाल के लिए सांतिमे पतित पावनी अर्था जिस प्रकार समष्ट विपत्यों के समय करणान धान भगवान स्रीहरी ने हमारे चरित्र नायक भागोत रद्न पहलाद की रक्षा की है उसी प्रकार बे उनकी निंदावी सर्वता विपत्यों से रक्षा करते हैं जो इस चज़्द्र को सुनते हैं उनका कल्यान हो होता है जै स्री राम बुल भक्त वत्सल भगवाने की जै